Hello friends, आपका हमारे चानल कोस्तक पर एक बार फिर स्वागत है आज जो audiobook हम शुरू करने जा रहे हैं, उसका शीरशक है सफलता के साधन The Success Story ऐसे 12 तरीके जो आपको मन चाहे लक्ष़ तक ले जाएंगे लेखक, Brine Tracy मेरे जीवन का उदेश्य पांच मार्च 2006 को मेरे सामने तपस पश्ट हुआ जब मुझे Brine Tracy के एक दिवसे समिनार में हिस्सा लेने का मौका मिला इसमें बताये गए विचारों, रणीतियों और तखनीकों ने मेरी जिन्दगी का काया कल्प कर दिया मैं उत्साही पाठक बन गया और नियमित रूप से समिनारों में जाने लगा मुझे ये महसूस हुआ कि सीखे हुई बातों पर मैंने जितना ज़्यादा अमल किया मेरे संबंद उतने ही बहतर होने लगे और मैं आर्थिक सफलता का उतना ही ज़्यादा स्वात चखने लगा ये पुस्तक आपको विवहारिक, आजमाय हुए, सरल और आसानी से अमल करने लायक विचार, तकनीके और रणनीतियां बताएगी जिनकी मदद से आप पहले के मुकाबले कम समय में बहुत कुछ हासल कर सकेंगे ये किताब उन महत्वा कांशी पुर्षों और महिलाओं के लिए लिखी गई है, जो कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हासल करने के बारे में कमभीर है मुझे यकीन है कि हर इनसान में अपने जीवन में कुछ अद्भुत करने की योगिता है संभवत है, हम में से हर व्यक्ति का सरवोच लक्षय यही है, कि हम संसार में किसी तरह का फर्क डालें जब हमारे किसी काम से दूसरों का जीवन बहतर बनता है या सम्रिद्ध होता है, तब ही हम सचमुच मानविय और जीवन्त महसूस करते हैं शायद आपको जो सबसे अद्बुद अनुभव हो सकता है, वो ये एहसास है कि आप अपने खुद के और अपने भविश्य के पूरे नियंतरन में हैं ये बुस्तक आपको दिखाएगी कि आप अपने हाथ अपने भविश्य के स्टेरिंग वील पर कैसे रखें, अपने जीवन के एक्सिल लेटर को कैसे दबाएं और अपनी कलपना से भी जादा तेजी से जादा आगे तक कैसे पहुँचें इन विचारों पर अमल करने के रोमांचक महीनों और वर्षों में आपकी सफलता की कामना के साथ सुरेंदरन जे अध्याय एक अपने सभी लक्ष निर्धारित और हासिल करें लक्ष तै करने और उन्हें हासल करने की योजनाय बनाने की आपकी योगता सफलता की प्रधान योगता है इस योगिता का विकास करने और इसे आजीवन आदत बनाने से आप जितनी उची सफलता और उकलब्धिया पाएंगे उतनी संभवते किसी दूसरे योगिता को सीखने से नहीं पा सकते किसी भी चीज की तरहे आप लक्ष तै करने की प्रक्रिया के स्वामी तभी बनते हैं जब आप इसे सीखते हैं और फिर इसका बार-बार इस्तमाल करते हैं जब तक कि ये सांस लेने और छोड़ने की तरहे स्वचालित नहीं बन जाती आपके व्यवहार का उद्देश्य ये होना चाहिए कि आप हमेशा लक्ष तै करते रहें आप क्या चाहते हैं इस बारे में इतने स्पष्ट और एकाग्र बने कि आप हर दिन हर पल वही काम करें जो आपको अपने लक्ष की ओर आगे बढ़ाए कुछ समय पहले सबसे सफल कुछ लोगों का विस्तरित साक्षातकार लिया गया इसका मकसद ये पता लगाना था कि उनमें ऐसे कौन से खास गुण थे जिनकी बदौलत वे हमारे समाज के 99 परतिशत लोगों से उपर उठे सामने आने वाला एक गुण था बुद्धिमता जब उन लोगों पर दवाव डाला गया तो वे बुद्धिमता की परिभाशा बताएं तो जादतर का मत था कि बुद्धिमता का मतलब IQ या स्कूल के ग्रेट्स नहीं बलकि काम करने का तरीका है शोद करने वाले इस नतीजर पर पहुँचे कि जो लोग सफल हुए थे उन्होंने बुद्धिमता पूर्वक कारे किया था जो लोग असफल हुए थे उन्होंने बुद्धिमता हीन तरीके से कारे किया था कॉलेज के सबसे सफल विध्यार थी जिनके IQ का इस्तर उचा था बुद्धिमता हीन व्यवहार में सनलगन नजर आए दूसरी तरफ, सेमिश शुरुवात और विप्रित परिस्ततियों में रहने वाले कुछ लोग बहुत बुद्धिमता पूर्ण व्यवहार करते देखे गए सवाल ये है, बुद्धिमता पूर्ण व्यवहार की परिभाशक क्या है? जवाब आसान है बुद्धिमता पूर्ण व्यभार आपका हर वो कार्रे है जो आपको मनचाही चीज की दिशा में ले जाती है जिसके संबंद में आपने निर्णे लिया है कि आप उसे चाहते हैं मिसाल के तौर पर अगर आप उतकरिष्ट स्वास्ते और फिटनस को अपना लक्षे बनाते हैं तो इस लक्षे को हासल करने के लिए आप जो भी करते हैं वो हर चीज बुद्धिमता पूर्ण है स्वास्ते या फिटनस से दूर ले जाने वाला आपका किया हुआ या ना किया हुआ हर काम आपकी खुद की परिभाशा के अनुसार मुर्खता पूर्ण काम है यदि आपका लक्षे उची आमदनी पाना और आर्थिक द्रश्टी से आत्म निर्भरता हासल करना है तो आपका हर वो काम बुद्धिमता पूर्ण है जो आपका व्यक्तिगत पूर्ण बढ़ाता है और वित्य भंडार को भरता है जब भी आप कोई ऐसी चीज करते हैं जो आपको वित्य आत्म निर्भरता से दूर ले जाती है या जब आप कोई ऐसी चीज करते हैं जो आपको वित्य आत्म निर्भरता की ओर नहीं ले जाती है तो आप बुद्धिमता हीन व्यवहार कर रही है ये आपकी खुद की परिभाशा से तैह होता है कि आप वाकई क्या चाहते हैं एक उलेखनियक हूज पर गौर करें आपकी बुधिमता लगबग 25 IQ पॉइंट तक लचीली होती है इसका मतलब है कि आप अपने दिमाग का ज़्यादा अच्छा इस्तमाल करके अपना IQ बढ़ा सकते हैं जिस तरह आप अपनी शारिरिक मांस्पेशियों पर महनत करके शरीर को ज़्यादा शक्तिशाली बना सकते हैं उसी तरह अपनी मानसिक मानस्पेशियों पर महनत करके आप ज़्यादा चतुर बन सकते हैं। जब आपके पास पस्ट विशिष्ट लक्ष होंगे और आप उनकी दिशा में हर दिन काम करेंगे, तो आप पाएंगे कि आप हर चीज में ज़्यादा बुधिमतापून तरीके से काम कर रही हैं। शायद पिछले सौ वर्षों की एक बेहद महतपून खोज ये है कि आपके मस्तिश्क में एक स्वचालिक साइबरनेटिक लक्षक होजी यंत्र होता है। इनसान इस धर्थी पर एक मातर प्रानी है जिसमें ये खाल शमता है। इसकी बदौलत आप खुद बखुद उन लक्षों को अपने आप हासिल कर लेते हैं, जो आप तै करते हैं, चाहे वे लक्षक कुछ भी हों। ये सफलता का यंत्र दिन रात काम करता है, चेतन रूप से भी और अचेतन रूप से भी, ये आपको लक्षय हासिल करने के लिए प्रेरित और प्रोथसाहित करता रहता है। ये बिजली के स्विच जैसा होता है, एक बार जब आप इसे चालू कर देती हैं, तो ये चालू बना रहता है, जब तक कि आप इसे बंद करने के लिए कुछ ना करें। इस अध्याय के बाद में हम इसे जादा विस्तार से समझाएंगे। जादतर लोगों के साथ एक बड़ी समस्या ये है, कि उनके स्वचालित लक्षक होजी यंत्र का स्विच चालू ही नहीं होता। या फिर यदि ये चालू होता है, तो सिर्फ सीमित महत्व और मूले वाले लक्षय हासिल करने के लिए ही चालू होता है। सुबह ऑफिस आने के बाद, कुछ लोगों का बुन्यादी लक्षय ये तै करना होता है, कि वे लंच के समय क्या करेंगे। अखबार उठाने पर उनका बुन्यादी लक्षय पिछले 24 घंटों में देश में हुए हर मैच का स्कोर पढ़ना होता है। जब वे खरीदारी करने जाते हैं, तो उनका परात्मिक लक्षय ये होता है, कि वे अपने पर्स में रखे हर नोट को खर्च कर दे, और हर वो चीज भी जो उन्हें उधार मिल सकती है। उनके परात्मिकता लक्षय हासल करना नहीं है, वे तो बस तनाव रहित रहना चाते हैं। यहां सफलता का एक बेहत महतपून सद्धान्त बताया जा रहा है। हर चीज महतपून होती है, आप जो भी करते हैं, वो हर चीज या तो लक्षय की दिशा में बढ़ाती है, या घटाती है, हर चीज या तो मदद करती है, या फिर नुकसान पहुंचाती है। हर कार रह या अकार रह आपको या तो अपने लक्षे की ओर ले जाता है या फिर उनसे दूर ले जाता है। कोई चीज तथस्त नहीं होती, हर चीज महतपूर्ण होती है। आप संकल प्रवान और निश्चत काम करके जीवन का खेल जीत सकते हैं। दूसरी तरफ, आप खेल में शामिल ना होने से जीवन के खेल में हार सकते हैं। अगर आपने अपनी सफलता के यंत्र को चालू ही नहीं किया है, या तै लक्षे हासल करने तक चालू नहीं रखा है, तो जीवन के खेल में आपकी हार तै है। हर व्यक्ति के अपचेतन मन में एक असफलता यंत्र भी होता है। हर सुबह उटने पर आपके सामने इक चुनोती होती है। क्या मज़दार और आसान काम करें, या फिर वो काम करें जो मुश्किल लेकिन जरूरी है। क्या उटकर दिन के लिए खुद को तयार करें या फिर अकबार पढ़ें और टेलिविजन देखें। आपके विवहार के महत्व और मूले का विश्रेशन करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि इससे लंबे समय में कैसे परिणाम मिलेंगे वो कार्य मूलेवान और महतपूर्ण है जिसके आपके जीवन में महतपूर्ण सकारात्मक परिणाम हो सकते हैं दूसरी ओर वो कार्य व्यवहार महतविहीन और अप्रासंगिक है जिसके कोई महतपुन सकारात्मक परिणाम नहीं होते मिसाल के तौर पर अगर आप कॉफी पीते हैं, अकबार पढ़ते हैं और टेलिविजन देखते हैं तो इन कामों का आपकी सेहत, खुशी, सम्रिद्धी पर या तो कोई असर नहीं होगा, या सिर्फ नकारात्मक असर होगा आप ये चीजें कई गंडों तक कर सकते हैं, भले ही आप मानवजादी के इतिहास में सबसे कुशल अकबार पाठक, टेलिविजन दर्शक और कॉफी पीने वाले बन जाएं, लेकिन इसका आपके भविश्य पर शून्य प्रभाव पढ़ेगा इसलिए परिभाशा के अनुसार, ये महतवहीन, कम महतव के काम हैं, क्यूंकि इनके कोई सकरात्मक परिणाम नहीं होते हैं दूसरी ओर, हर सुबह उठकर आधा या एक गंड़ा पढ़ने, सब्ताह में तीन-चार दिन व्यायाम करने और समय के सबसे मुलेवान उपयोग पर हमेशा ध्यान केंदरत करने से आपको भविश्य में महतवपून परिणाम मिल सकते हैं इन कामों के आदर डालने से इस बात की लगभग गारंटी मिल जाती है कि आप जिन्दगी में आम आदमी से बहुत जादा हासल कर सकते हैं हर सुबह जब अलार्म घड़ी बचती है तो आपके पास हर बार ये चुणने का मौका होता है कि आप इन दो दिशाओं से किस दिशा में जाना चाहते हैं हर चीज महतवपून होती है एक गुण युगो युगों से जीवन में सफलता या असफलता प्रसंता या अप्रसंता सम्मान या असम्मान का अति महतवपून निर्धारक रहा है ये है आत्म अनुसाशन का गुण सबसे सफल और खुश लोग, हमेशा सबसे कम सफल और सबसे कम खुश लोगों से हमेशा ज़्यादा अच्छी तरह अनुसाशत रहते हैं अलबर्ड हबर्ड ने लिखा था आत्म अनुसाशन खुद से वो काम कराने की योगिता है जो आपको करना चाहिए जब आपको उसे करना चाहिए, चाहे आप उसे पसंद करते हो या ना करते हो उस काम को करना आसान होता है जिसे करने का मन हो, जो मज़दार, आसान या आराम दे हो लेकिन जब किसी कठोर और मुश्किल काम को करने की बात आती है तो आपको नियूंतम प्रतिरोध वाले मार्क पर चलने की अपनी इच्छा से जूजना पड़ता है इसी समय अनुसाशन के जरुवत पड़ती है अचरच की बात ये है कि आप खुद को जितना ज़्यादा अनुसाशत करते हैं आप स्वयम को उतना ही ज़्यादा पसंद करते हैं और स्वयम का उतना ही ज़्यादा सम्मान करते हैं आप ज़्यादा अच्छे और शक्तिशाली बन जाते हैं आप जितने ज़्यादा अनुसाशन का इस्तिमाल करते हैं आप उतना ही ज़्यादा काम कर बाते हैं और उतना ही भैतर महसूस करते हैं। आत्म अनुसाशन सिर्फ व्यवहारिक नतीजों के संदर्ब में ही परिणाम नहीं देता है। ये सकरात्मक नजर्ये और आत्म सम्मान वा आत्म गौरब के उचे स्तरों के संदर्ब में भी परिणाम देता है। आत्म अनुसाशन शाय जीवन के किसी दूसरे शेत्र में इतना महतपोर नहीं होता, जितना लक्ष तैय करने और हर दिन उसकी दिशा में काम करने में होता है। कुछ वर्ष पहले न्यूँ यॉर्क में डॉक्टर केरेन हार्नी ने एक अध्यन किया। इसमें प्रतिभाग्यों को लक्ष तैय करना सिखाया गया और आने वाले महीनों तथा वर्षों में उनको मिलने वाले परिणामों के निगरानी की गई। उन्हें बड़ी उलेकने बात पता चली। प्रतिभाग्यों ने अपने लिए जो लक्ष तैय किये थे। उन्होंने उनमें से 95 प्रतिशत लक्ष हासल कर लिये। इस बारे में सोचें, लक्ष तैय करने बालों की सफलता की दर 95 प्रतिशत थी। ये बेहद आश्चर जनक बाद है। हालाकि ये उससे मेल खाती है जो हम इस विशे के बारे में जानते हैं। वे विज्ञान के सहारे जिस नतीजे पर पहुँचे उसे हम सद्यों से व्यवहारिक रूप से जानते हैं। हर मानव्यकार हुदेश्यपून होता है। इंसान स्वचालित रूप से और आसानी से लक्ष तैय वह हासल करते हैं। बशरते वे लक्ष तैय करें। एक बर जब आप पूरी तरह से इस पर्ष्ट कर लेते हैं कि आप क्या चाहते हैं। और फिर उस दिशा में बढ़ाने वाले कामों को जादा करने के लिए खुद को अनुसाशित करते हैं। तो आपकी सफलता के लगभग पूरी कारेंटी है। सवाल ये है, यदि लक्ष तैय करना और लक्ष हासिल करना स्वचालित है और आपके तंतर में ही बुना हुआ है, तो फिर इतने कम लोगों के पास लक्ष क्यूं होते हैं। बहुत से अध्यनों में पताया गया है कि सिर्फ तीन प्रतिशत व्यस्कों के पास योजनाओं के साथ सपष्ट, लिखित, विशिष्ट लक्ष होते हैं, जिन पर वे हर दिन काम कर सकें। करियर के अंत में लिखित लक्ष वाले ये तीन प्रतिशत लोग, बाकि 97 प्रतिशत लोगों से जादा दौलतमन बन जाते हैं। लक्ष तै करने की साथ कुंजिया हैं। ये सामाने सिर्धान लगबग हर लक्ष पर लागू होते हैं। जब आप किसी ऐसे व्यक्ति को देखें, जो अपने लक्ष हासल नहीं कर रहा है, तो ये समझ लें, कि वो इन साथ मुखे छेत्रों में से किसी एक में कमजोर है। पहली कुंजी ये है कि लक्ष स्पष्ट, विशिष, विस्तृत और लिखित होने चाहिए। लक्ष अस्पष्ट और आम नहीं हो सकते, जैसे सुखी होना या ज़्यादा पैसे कमाना। लक्ष विशिष्ट, मूर्थ, ठोस होने चाहिए। लक्ष का मतलब है किसी ऐसी चीज जिसका स्पष्ट चित्र आप अपने मन में देख सकें और उसकी कलपना कर सकें। लक्ष तैक करनी की दूसरी कुंजी ये है कि लक्षों को नापनी योग्या और वस्तुनिष्ट होना चाहिए। वे ऐसे होने चाहिए कि कोई भी उनका विशलेशन और मूल्यांगन कर सके। बहुत सारे पैसे कमाना लक्ष नहीं है। ये तो सिर्फ एक इच्छा या फैंटेसी है जो हर इंसान के मन में होती है। दूसरी और विशिष्ट समयावधी में निश्चत धनराशी कमाना एक सच्चा लक्ष है। तीसरी कुझी ये है कि लक्षों के साथ समय सीमा होनी चाहिए। यानि लक्षे में समय सारणी, डेडलाइन और उप डेडलाइन का उलेक होना चाहिए। वास्तव में कोई भी लक्षे हवाई नहीं होता है, सर्फ डेडलाइन हवाई होती है। एक बार जब आप अपने लक्षे के लिए एक सबस्च समयावधी या डेडलाइन तै कर लेते हैं, तो फिर उस समय तक लक्षे हासल करने की दिशा में काम करते हैं। यदि उस डेडलाइन तक लक्षे हासल न हो पाए, तो दूसरे डेडलाइन तै कर लें, और ज़रुवत पढ़ने पर तीसरे डेडलाइन तै कर लें। इसी तरह लक्षे के दिशा में तब तक काम करते रहें, जब तक कि आप अंततह काम्याब न हो जाएं। भारत में लाखो करोणों लोग हर साल विमान यात्रा करते हैं। हजारों हवाई जाज लाखो लोगों को बठाकर हर दिन देश में उडान भरते हैं। लगभग हर शहर और कजबे की जमीन को छूते हैं। एरलाइन्स अर्बो डॉलर का उध्योग हैं, जो हम सभी को सपर्ष करता है। एरलाइन उध्योग और हर यात्री की सफलता। फून तह सू नियोजित, कंप्यूटराइज, वचालित, राष्टे लक्षे नरधारन का परिणाम है। जब भी आपको यात्रा करती हैं, तो आपके मन में एक खाश शहर या लक्षे होता है। आप सटीकता से निर्न लेते हैं कि आप कब यात्रा करना चाहते हैं और इसमें कितना समय लगेगा। आप हवाई अड़े तक की दूरी और सुरक्षा जाच आदी के लिए आवशक समय का अनुमाल लगाते हैं। आप ये आंकलन करते हैं कि अपने मन्चाहे शहर तक उड़ान भरने में कितना समय लगेगा और फिर हवाई जहाद से उतरने के बाद अपनी मन्चाही जगय तक पहुँशने में कितना समय लगेगा। आप अपनी यात्रा के हर किस्से के लिए निश्चित समयसारणी बनाते हैं। हर साल करोणों लोग यही करते हैं। वे अविश्वस्नय सटीक्ता और समय बद्धता के साथ अपनी वर्तमान जगह से अपनी मंचाही जगह तक सफलता पूर्वक यात्रा करते हैं। ये बड़े पैमाने का लक्ष निर्धारन है। यही प्रक्रिया व्यक्तिकत तरपर आपके लिए भी काम करती है। लक्ष निर्धारन की चौथी कुंजी ये है कि आपके लक्ष चुनौती पूर्ण होने चाहिए। उन्हें हासल करने के लिए आपको थोड़ा अतिरिक्त प्रियास करना होता है। आपने अतीत में जो हासल किया है वे उससे आगे के होने चाहिए। आपके लक्षियों के सफलता की 50-50 संभावना होनी चाहिए। इससे लक्ष की दिशा में बढ़ने की प्रक्रिया थोड़ी तनाव प्रूँ बन जाती है, परन्तु ये आपको अतिरिक्त प्रियास करने के लिए विवश्च करती है, जिससे आपके कई सर्वश्रेष्ट गुण निकल कर बाहर आ जाती है. पांचवी कुणजी ये है कि आपके लक्ष आपके मूलियों के सामन जस्य के होने चाहिए और एक दूसरे के साथ भी सामन जस्य में होने चाहिए. आप परस पर विरोधी लक्ष नहीं रख सकते, मैं ऐसे लोगों से मिल चुका हूँ जो कारोबार में सफल होना चाहते हैं, ल आपके लक्ष संतूलित होने चाहिए, आपका करियर या कारोबार, आपका वित्य जीवन, आपका परिवार, आपका स्वास्त है, आपका आध्यात्मिक जीवन और आपकी सामुदाईक तंबधता. जिस तरह सुचारों रूप से घुमने के लिए पहिये को संतूलित होना च चाहिए ताकि आप खुश और संतुष्ट रह सके। साथमी कुण्जी ये है कि आपके पास अपने जीवन के लिए एक बड़ा निश्चित उद्देश्य होना चाहिए। आपके पास एक लक्षय होना चाहिए जिसे पा लेने से आपका जीवन इतना ज़्यादा बहतर बन सकता है जितना किसी दूसरे लक्षय से नहीं बन सकता। आपका जीवन महान बनना तभी शुरू होता है जब आप एक बड़े दिश्चत उद्देश्य का निर्णय लेते हैं और फिर अपने सारी उरजाएं उस एक लक्षय को पाने पर केंद्रत कर लेते हैं आश्यरे की बात ये है कि जब आप अपने बड़े लक्षय को हासल करने की दिशा में बढ़ेंगे तो कई छोटे छोटे लक्षय अपने आप हासल हो जाएंगे लेकिन आपके पास अपने जीवन के लिए एक बड़ा निश्चित उद्देश्य होना ही चाहिए लक्षय हासल करने की साथ कुंजियों के अलावा आपके पास लक्षय निर्धारन वा लक्षय प्राप्ति की पदती भी होनी चाहिए जिसे आप अपने जीवन के किसी भी लक्षय पर लागो कर सके यहां 12 कद्वों की लक्षय निर्धारन प्रक्रिया बताई जा रही है जो 10 लाग से जादा लोगों को सिखाई जा चुकी है यह किचन में कोई वेंजन बनाने की विधी जैसी है अपनी इस्तिती और खास आवशक्ताओं के मताबिक आप इन तत्वों में परिवर्तन कर सकते हैं ताकि आप अपने मन चाहे लक्षयों और जीवन का स्रेजन कर सके सफल और सुखी लोग हर समय इन सद्धानतों का इस्तमाल करती हैं चाहे बें उनके बारे में जागरुप हो या ना हो जब भी आप किसी ऐसे व्यक्ति को देखें जो कम हासिल कर रहा है तो ये बात तया है कि इन तत्वों में से कोई एक तत्व कम है या नदारद है लक्षय निर्धारण में पहला कदम है इच्छा अपने खास लक्षय को पाने की गहरी धधकती हुई इच्छा ये इच्छा खुद के लिए होनी चाहिए यानि ये कोई ऐसे चीज होनी चाहिए जो आप खुद के लिए चाहते हो आप किसी दूसरे के लिए लक्षय कभी नहीं चाह सकते ना ही आप कोई ऐसा लक्षे हासल कर सकते हैं जो कोई दूसरा आपके लिए चाहता हो आपको अंतते जो बड़ा प्रशन पूछना चाहिए और जिसका जवाब देना चाहिए वो ये है मैं अपने जीवन में सचमुच क्या चाहता हूँ आप दिल की गहराई में अपने लिए सचमुच क्या चाहते है आप व्यक्तिगत रूप से क्या हासल करके सबसे ज़्यादा रोमान्जित या उटसाहित होंगे यदि आप पूरे सनसार में केवल एक लक्षे हासल कर सकें और आपको उस लक्षे को हासल करने में सफलता की पूरी गारंटी दे दी जाए तो वो एक लक्षे कौन सा होगा आपकी व्यक्तिज़त इच्छा की तीवरता और गहराई से ही ये तै होगा कि आप अपने तै लक्षे को पाने के लिए कितनी उर्जा और संकल्प लगाते हैं आप सच मुझ क्या चाहते हैं और आप उसे कितने शिद्दत से चाहते हैं लक्षे निर्धारन में दूसरा घटक या कदम है विश्वास आपको अपने दिल के गहराई में पूरा विश्वास होना चाहिए कि आप लक्षे के हगदार हैं और उसे हासल करने में सक्षम है विश्वास वो उत्प्रेरख है जो आपकी तमाम मानसिक और शारिरिक शक्तियों को सक्रिय कर देता है आद्यात्मिक संदर्ब में विश्वास को आस्था कहा जाता है हर शेत्र में उची सफलता पाने वाले सभी लोग जबरदस्थ आस्था और विश्वास वाले इस्त्रे पूरश होते हैं उन्होंने अपने लिए जो लक्षत तै किये हैं उन्हें हासल करने की अपनी शम्ता में उन्हें गहरा विश्वास होता है आश्चर जनक बात ये है कि जब आप खुद के लिए एक सपश लक्षत तै कर लेते हैं कोई ऐसी चीज जिसे आप सच्मुच, सच्मुच चाहते हूं और आप हर दिन उसकी दिशा में काम करने लगते हैं, तो आपकी इच्छा प्रबल बनती जाती है और आपका विश्वास गहरा होता जाता है। आगे उठाए गए हर कदम के साथ आपका ये विश्वास गहरा होता है कि आप ये कर सकते हैं। यही कथन का अर्थ है, हजार मील लंबी यात्रा भी एक कदम से शुरू होती है। तफल होने के आपकी चरम योग्यता में आपके विश्वास का इस्तर, आपके संकल्प और लगन का मुख्य निर्धारक है। इसलिए ये अनिवारे हैं कि आप ऐसे लक्ष बनाएं जो विश्वास करने और हासल करने योग्य हों। खास तोर पर शुरुवात में। उधारन के लिए आप ये लक्ष तै नहीं कर सकते कि आप एक साल में गरीवी से वित्य आत्म निर्भरता तक पहुँच जाएंगे। ऐसे लक्ष का नाकाम होना तै है क्योंकि ये आपकी शमताओं से बहुत ज़्यादा परे है। आपको तो कोई ऐसा लक्ष तै करना चाहि ये इस पर पहुचा जा सके और फिर उसके बाद एक और लक्ष है और फिर एक और लक्ष है। एक समय में एक एक छोटे लक्ष हासल करने से आपका आत्म विश्वास बढ़ जाता है। आप गती में आ जाते हैं। अंततह आप उस बिंदू तक पहुच जाते हैं जहां आप आपको विश्वास हो जाता है कि ऐसा कोई लक्षे नहीं है जिसे आप हासिल न कर पाएं बशर्ते ये स्पष्ट हो और आप इस पर प्रयाप्त लंबे समय तक कड़ी महनत करें लेकिन लक्षताय करने के मामले में आपको दौड़ने से पहले चलना होता है तीसरा कदम ये है क कि आप इसे लिख ले जो लक्षे लिखा नहीं जाता है वो लक्षे ही नहीं होता जो भी इंसान भारी सफलता पाता है वो सपर्ष लिखित विशिष्ट विस्तरत लक्षियों वो योजनाओं के अनुरूप काम करता है वो इनकी नियमित समिक्षा करता है कई बार तो हर दि इससे आपके अवजेतन मन में इन लक्षियों के गहरी प्रोग्रामिंग हो जाती है जहां वे सजीव और शक्तिशाली बन जाते हैं लगातार खुझ से पूछते रहें मुझे इस लक्षे में सफलता मिल रही है ये मैं किस तरह नापूंगा मैं किन मान दंडों का इस्तमाल करूंगा मैं अपनी प्रगती मापने के लिए किन मान दंडों या स्कोर बोर्ड का इस्तमाल कर सकता हूँ चौथा कदम ये है कि अपने मुख्य लक्षे या लक्षियों को हासल करने से पहले अपने शुरुवाती बिंदू का विशलेशन करें आप इस वक्त कहां हैं? यदि आप निश्यत दौलत हासल करना चाहते हैं तो एक व्यक्तिकत वित्य स्टेट्मेंट बनाएं और पता लगाएं कि आज आपके पास कितनी दौलत है जब आप अपने शुरुवाती बिंदू का विशलेशन करके अपनी इस्तिती का आकलन करते हैं तो आप इमांदार होने के लिए विवश होते हैं इसकी बदौलत आप ऐसे लक्ष तै नहीं करते हैं जो हासल नहीं हो सकते और जिनमें आपकी हार तै है इसकी बदौलत आप ऐसे लक्ष तै करते हैं जो विश्वास करने और हासल करने योग्या हो पांच्वा कदम ये है कि आप ये निर्ने ले कि आप उस खास लक्ष को क्यों बाना चाते हैं ये हमें एक बर फिर इच्छा के बिंदू पर ले आता है किसी लक्ष को हासल करने से आपको कौन-कौन से लाब होंगे उन सभी की सूचि बना ले कारण सफलता की भटे का इंधन है यदि किसी लक्ष को हासल करने के सिर्फ एक दो कारण है तो आपके पास बहुत कम प्रोथसाहन या प्रेरना होगी लेकिन यदि किसी खास लक्ष को हासल करने के लिए आपके पास 40-50 कारण है तो आप सफल होने के लिए इतने ज़्यादा प्रोथसाहित और संकल्प वान बन जाएंगे कि कोई भी वस्तू या व्यक्ति आपके सामने नहीं टिक पाएगा आप जितने ज़्यादा कारण सोचेंगे आपकी इच्छा उतनी ही ज़्यादा प्रबल होगी और आपका विश्वास भी उतना ही गहरा होगा कि आप उस लक्ष तक पहुँच सकते हैं छड़ा कदम ये है कि आप अपने लक्ष के डेडलाइन तै करें डेडलाइन एक आपलन है कि आप अपना लक्ष कब तक हासल कर लेंगे ये किसी लक्ष पर निशाना साधने जैसा है आप बीचों बीच प्रहार कर सकते हैं या आप एक तरफ या दूसरी तरफ प्रहार कर सकते हैं आप अपने आधे लक्षे शायद डेडलाइन से पहले ही हासल कर लेंगे और बाकी आधे शायद डेडलाइन के बाद हासल कर पाएंगे लेकिन फिर भी आपके पास एक डेडलाइन होनी चाहिए जिस तरह किसी विमान का एक निश्यत प्रस्थान समय होता है चाहे वो आपके टिकेट में दिये खास समय पर चले या ना चले यदि आपका लक्षय प्रयाप्त बड़ा है तो इसे छोटी-छोटी समय सीमाओं में तोड़ लें इससे बहुत मदद मिल सकती है जब आप अपने लक्षयों को दिनों और घंडों की मात्राओं वो गतिविद्यों में बाट लेते हैं तो आप ये देखकर चकित रह जाएंगे कि आप कितना ज़्यादा कर सकते हैं लक्षय तै करने के प्रक्रिया में सात्मा कदम ये तै करना है कि आपके और आपके लक्षय के बीच कौन सी बाधाएं खड़ी हैं आप अपने लक्षय पर अब तक क्यों नहीं पहुँचे हैं आपको कौन रोक रहा है किसने आपको पीछे रोक रखा है आपके लक्ष को हासल करने से जो चीज़ें आपको पीछे रोक रही है उनमें सबसे बड़ी अकेली बाधा कौन सी है जो बाधाएं और मुश्किलें आपको लक्ष हासल करने से रोक रही है आप उन पर 80 by 20 का नियम लागू कर सकते है ये नियम बताता है कि अगर आप अपने लक्ष हासल नहीं कर रही है तो जादातर मामलों में 80 प्रतिशत कारण आंतरिक होते हैं वे आपके आसपास के संसार में नहीं बलके आपके भीतर होते हैं सिर्फ 20 प्रतिशत बाधाएं ही भाहरी होती है यानि उनका संबन्द आपकी इस्तिती या दूसरे लोगों से होता है औसत और दोयम दर्जे के लोग जब प्रकती नहीं कर पाते हैं तो वे अपनी असपास के लोगों और परिस्तितियों को देते हैं लेकिन श्रेष्ट लोग हमेशा अपने भीतर जांकते हैं और पूशते हैं मेरे भीतर वो कौन सी चीज है जो मुझे पीछे रोप रही है। आठमा कदम ये है कि आप ये पता लगाएं कि अपना लक्षय हासल करने के लिए आपको किस ज्ञान, जानकारी और अतिरिक्त योगताओं के जुरत पड़ेगी। याद रखें, सूशना युग में ज्ञान ही सफलता का कच्चा माल है। पुदेशे जुड़ा होना चाहिए, आपका लक्षय जो भी हो, आपको ये पता लगाना चाहिए कि इसे हासल करने के लिए आपको क्या सीखना होगा और किस चीज में माहिर बनना होगा। खुद से पूछें, वे कौन सी योग्यता है, जिसे अगर मैं विक्सित कर लूँ और उतक्रिष्ट अंदाज में करूँ, तो मुझे ये लक्षय हासल करने में सबसे जादा मदद मिलेगी। आपका जवाब जो भी हो उसे लिख लें, एक योजना बनाएं और फिर हर दिन उस योग्यता को निखारने की महनत करें, जब तक कि आप उसमें माहिर ना हो जाएं, सिर्फ इसी निरने से आपकी जिन्दगी बदल सकती है। नवा कदम ये तै करना है कि लक्ष हासल करने के लिए आपको किन लोगों के सहयोग और सहायता की जुरुत होगी। अपने परिवार, बॉस या सह कर्मियों से शुरुवात करें। अपने ग्राहकों, अपने सप्लायर्स और अपने बैंकर के बारे में सूचे। आपको किसी मदद की जुरुत होगी और उनसे मदद लेने के लिए आपको क्या करना होगा। आप किसी तरह से उनकी मदद करके, बदले में उनका सहयोग कैसे पा सकते हैं। संबंद ही सब कुछ होते हैं, कोई भी महतपूर्ण चीज हासल करने के लिए आपको बहुत से लोगों की मदद की जुगत होगी। आप जितने जादा और बहतर संबंद बनाते हैं, लक्षे उतनी ही तेजी से हासल होगे और आपके जीवन का हर हिस्सा उतना ही बहतर होगा। आपके कामकाजी और निजे जीवन के वे मुख्य लोग कौन हैं, वे कौन होंगे, उनकी सहायता और सहयोग हासल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं। दस्वा कदम ये है कि आप अपने लक्षे को हासल करने की एक योजना बना ले। योजना उन कामों की एक संगठित सूची होती है जिने आपको पूरा करना होगा, तभी आप अपने वर्तमान जगह से अपनी मन चाही जगह तक पहुँच सकते हैं। ये काफी हद तक उस योजना जैसी है जो आप छुट्या मनाने या सेर पर जाते समय बनाते हैं। आप ये तै करते हैं कि आप सटीकता से क्या चाहते हैं और उसे लिख लेते हैं। आप अपने शुरुवाती बिंदु का विशलेशन करते हैं और लिखते हैं कि आप किन कारणों से उन लक्ष को हासल करना चाहते हैं। आप एक समय सीमा और उप समय सीमा तै करते हैं। आप सूची बनाते हैं कि आपको किन बाधाओं से उबरना होगा और किन समस्याओं को सुलजाना होगा। आप तै करते हैं कि अपना लक्ष हासल करने के लिए आपको किन योगयताओं, ज्यान और मानव संसादनों को सीखना या ग्रहन करना होगा। आप ये पता लगाते हैं कि आपको किन लोगों की मदद के जुरुत होगी और उनकी मदद वह समर्थन हासल करने के लिए आपको क्या करना होगा फिर आप इन बिन्दों के आधार पर एक कार्य योजना बना लेते हैं योजना समय, क्रम और महत्व के आधार पर व्यवस्थित गतिविद्यों की सूची है आपको सबसे पहले क्या करना है और दूसरे नंबर पर क्या करना है ज्यादा महतपून क्या है और कम महतपून क्या है दूसरी चीज़ें की जा सकती है इसके पहले क्या करने की जरूरत है वे गतिविदियां कौन सी है जो लक्ष पाने के लिए किसी दूसरी चीज से ज़्यादा महत्वोन है लक्ष निर्धारण में 11 कदम ये है कि आप हर दिन अपने लक्ष का मानसिक चत्र इस तरह देखें जैसे वो पहले ही हासल हो चुका हो अपने मन की आँख से अपना लक्ष स्पष्टता से देखें कल्पना करें कि हासल होने पर ये कैसा दिखेगा वो भावना जगाएं जो लक्ष हासल होने पर आपके मन में होती उस गर्व, संतुष्टी और खुशी के कलपना करें जिसका अनुभव आप अपने मन चाहे लक्षों के पूरा होने पर करते अगर आप वैसे इंसान बन चुके होते जैसे आप बनना चाहते थे दिन में कई बार इस मानसिक चितरन को दोहराएं और इसे भावना से सराबूर कर दें जब भी आप मानसिक चितर देखते हैं और इसे भावना से सराबूर करते हैं तो आप हर बार अपने अवचेतन और अतिचेतन मन में अपने लक्षे की ज़्यादा गहरी प्रोग्रामिंग कर लेते हैं अन्त तह आपका लक्ष एक प्रबल अचेतन शक्ती बन जाता है और आपको दिन रात प्रोथ साहित वप्रेरित करता है अन्त में हमने इस अध्याई में जिन चीजों पर बात की है उन सभी को एक आसान प्रक्रिया में फिरोने वाला एक अभ्यास यहां दिया जा रहा है कोरे कागस के उपर लिखें लक्ष आज की तारीख डालें फिर कम से कम दस लक्षों की सूची बनाएं जिने आप अगले बारा महीनों में हासल करना चाहते हैं इन लक्षों को वर्तमान काल में लिखें जैसे एक वर्ष गुजर चुका हो और आप लक्षे हासल कर चुके हूँ मिसाल के तौर पर अगर आप अगले बारा महीनों में अमुग डॉलर कमाना चाहते हैं तो आप लिखेंगे मैं इस वर्ष इतने डॉलर कमाता हूँ अपने दस लक्षे लिखने के बाद अपनी सूची की समिक्षा और विशलेशन करें खुद से ये सवाल पूछें इस सूची में वो एक लक्षे कौन सा है जिसे हासल करने से मेरे जीवन पर सबसे ज़्यादा सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा आप अपनी लक्षे सूची का विशलेशन करके उस सबसे महतपूर लक्षे को चुनते हैं ये लक्षे निकट भविशे के लिए आपका मुख्य निश्चित उद्दिश्य बन जाता है ये लक्षे आपका प्रात्मिक व्यवस्थापक सिध्धान्त बन जाता है ये वो लक्षे बन जाता है जो उपर बताई गई 12 हिस्सों की लक्षे निर्धारक प्रक्रिया से होकर गुजरता है इसे एक अलग कागज पर लिख ले और एक डेडलाइन या समय सीमा तै कर ले अपनी शुरुवाती इस्तिती का विशलेशन करे और उन कारणों की सूची बनाए कि आपको लक्षे क्यूं हासल करना चाहते हैं उन बाधाओं का पता लगाए जो आपके और उस लक्षे के हासल होने के बेच खड़ी है पता लगाएं कि लक्षे हासल करने के लिए आपको किस ज्यान और योग्यता की जुर्वत पड़ेगी पता लगाएं कि आपको किन लोगों के सहयोग और सहायता की जुर्वत पड़ेगी लक्षे हासल करने की एक योजना बना ले फिर योजना पर काम करने में जुट जाएं और हर दिन कुछ न कुछ करें जो आपको अपने लक्षे की ओर ले जाता हो जब आप अपने जीवन में इन सिद्धानतों पर अमल करने लगते हैं तो आप इतना ज़्यादा हासल करने लगेंगे कि आपको खुद को भी हैरानी होगी आप ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभाविल इंसान बन जाएंगे आप में ज़्यादा आत्म गौरव और आत्म विश्वास होगा आप हर दिन, हर पल, विजेता जैसा महसूस करेंगे आप व्यक्तिकत नियांतरण और दिशा का जबरदस्त एहसास अनुभव करेंगे आप में ज़्यादा उर्जा और उत्साह होगा फल स्वरूप आप चंद हफ्तों या महिनों में इतना ज़्यादा हासल कर लेंगे जितना आम आदमी कई वर्षों में भी हासल नहीं कर सकता जब आप अध्यन और बारंबार अभ्यास करके अपने आजीवन लक्षे निर्धारक बन जाते हैं तो आपके अव चेतन मन में सफलता के प्रधान योगिता की प्रोग्रामिंग हो जाएगी आप हमारे समाज के शीर्षत तीन प्रतिशत उच्छ सफल लोगों की श्रेणी में पहुँच जाएगे आपकी गिंती संसार के सबसे सुखी और सफल लोगों में होगी अध्याय दो, जीवन में अपना सचा लक्षक हो जएगे अपनी जीवन यात्रा में आप कभी खुद से जो सबसे महतपून परशन पूछ सकते हैं वे ये हैं, मैं यहां क्यों आया हूँ, मैं जीवन में सच मुझ क्या चाहता हूँ, मैं कहां जा रहा हूँ और अगर मैं अपने सारे लक्षा हासल कर लूँ, तो मेरी जिन्दगी कैसी दिखेगी 80 by 20 का नियम कहता है कि आप जो 20% काम करती हैं, वो आपके पूरे कामों के 80% पूले का प्रतिनिधित्व करती हैं इसके अलावा आपके जीवन पर 20 by 80 का नियम भी लागू होता है ये नियम कहता है कि आपके लिए जो भी वाकई महतपून है, उसके बारे में सोचने और योजना बनाने में आप पहले जो 20% समय लगाते हैं, वो अंततह मिलने वाले 80% मूले और परिणामों को तैय करता है सबसे सफल और सुखी लोग वही होते हैं, जो जादतर समय ये सोचने में लगाते हैं कि वे सच मुझ कौन हैं और वे सच मुझ क्या चाते हैं वे अपने सच्चे लक्षियों और इच्छाओं की रोश्णी में लगातार अपनी प्रगती का आंकलन और मोल्यांकन करते हैं वे ये सुनिश्चित करते हैं कि सफलता की सीड़ी पर चड़ते समय ये सही इमारत से तिकी रहे इस अध्याय में आपको विचारों और प्रश्णों की एक श्रंकला बताई जाएगी जिसका इस्तमाल करके आप जीवन में अपने सच्चे अर्थ और उदेशे का पता लगा सकते हैं इन प्रश्णों पर पूरी तरह सोचने और इनका जवाब देने की आपकी इच्चुकता वा योग्यता का आपकी दिर्ग कालीन खुशी वा सफलता पर जितना प्रभाव पड़ सकता है उतना किसी दूसरी चीज से नहीं पड़ेगा इन प्रश्णों का पूरी तरह सोचने और इनका जवाब देने की आपकी इच्चुकता वा योग्यता का आपकी दिर्ग कालीन खुशी वा सफलता पर जितना प्रभाव पड़ सकता है उतना किसी दूसरी चीज से नहीं पड़ेगा व्यक्तिगत महानता का शुरुवाती बिंदू ये एहसास है कि आप सचमुझ असाधारन हैं पूरी स्रिष्टी से हूबहू आप जैसा कोई इंसान पहले कभी नहीं रहा आप में ऐसी उलेखने योगिताएं, कुशलताएं, रुजहान, ग्यान और विचार हैं जो आपको संसार में अब तक आए लोगों से भिन्द और स्रेष्ट बनाते हैं इस समय भी आपके भीतर इतनी शमता है कि आप उससे ज़्यादा हासल कर लें जितना आपने आज तक हासल किया है आप सफलता के जीव के रूप में रचे और बनाए गए हैं आपके अंदर उन चीजों को जादा करने की प्रेणा भरी गई है जिनसे आपको अपनी मन चाही सफलता और खुशी मिल सकती है अफसोस के बात ये है कि जादतर लोग अपनी सच्ची शमताओं से कम पर काम करते हुए जिंदगी गुजार देती हैं और फिर अपना संगीत अपने भीतर लिये हुए ही मर जाते हैं वे दबावों और घटनाओं पर अभिभावकों और अधिकारियों पर बिलों और जिम्मेदारियों पर प्रतिक्रिया करते रहते हैं जब तक कि ये जीवनशैली, स्वचालित और निर्विवादत नहीं बन जाती वे कभी शान्ती से बैट कर सोचने का समय ही नहीं निकालते कि वे दरसल खुद के लिए क्या चाहते हैं लीडर्स का एक गुण ये होता है कि वे जानते हैं कि वे कौन हैं लीडर्स वे इस्तरी पुरुष हैं जिन्होंने समय लगाकर ये पूरी तरह पश्ट कर लिया है कि वे किसके पक्ष में खड़े हैं और किसमें यकीन करते हैं वे जानते हैं कि वे कहां जा रहे हैं और वे वहां कैसे पहुँचेंगे लीडर पैदा नहीं होते हैं लीडर तो बनते हैं आप ऐसे विचार सोचकर लीडर बनते हैं जो लीडर सोचते हैं आप ऐसे काम करके लीडर बनते हैं जो लीडर करते हैं नेतरत्व का अर्थ पद नहीं है, ये तो कार्य है, नेतरत्व किसी कार्ड बर लिखा हुआ पद नाम या पद भी नहीं है, ये तो उन चीजों से तैह होता है, जो आप हर दिन करते और कहते हैं. जब आप किसी लीडर की तरह सूचते, चलते, बात करते और काम करते हैं, तो आप लीडर बन जाते हैं. आप अपने जीवन और भविशे की बागदोर अपने हातों में थाम लेते हैं. आप अपनी तकदीर के स्वामी और अपने भविशे के आर्केटेक्ट बन जाते हैं. करने में अपने पूरे दिल को जूखना है। आपके जीवन का सिर्फ एक उदेश्य हो सकता है, जैसा मदड एरिसा का था। या फिर आपके जीवन के कई क्रमिक उदेश्य हो सकते हैं, जब आप विकास करते हुए ज्यादा अच्छे इंसान बनते हैं। सबसे सफल पूर्षों और महिलाओं में एक गुण समान होता है स्पष्टता। उन्हें बहुत स्पष्टता से पता होता है की वे किसके पक्ष में खड़ी हैं, किसमें विश्वास करते हैं और कहां जा रही हैं। ये आपको भी स्पष्टता से पता होना चाहिए। ये ऐसी महतपून और अनूठी चीज है जिसे उतकरिष्ट अन्दाजमी करने के लिए आप अनूठे रूप से उप्योगते हैं। जिन्दगी में आपका प्रात्मिक लक्ष अपनी हिर्दे की इच्छा खोजना होना चाहिए। सिर्फ तभी आप वाकरी खुश, सचमुच सफल और पूरी तरह संतुष्ट होंगे। आपका काम भी अपना होली ग्रेल खोजना है। इस सवाल का जवाब देकर शुरुवात करें। आप किस महान चीज का सपना देखने की हिम्मत करेंगे। अगर आपको ये पता हो कि आप असफल नहीं हो सकते। खुद को सपने देखने की अनुमती दें और बड़े सपने द चाहें वो बन सकते हैं, पा सकते हैं या कर सकते हैं। कल्पना करें कि आपके पास वो सारा समय और पैसा है जिसके आपको कभी जरुवत होगी। कल्पना करें कि आपके पास वो तमाम अफसर और संसादन हैं जिनसे आप किसी विसंभावना का लाब ले सकते हैं। कल्पना करें कि आपने जिस लक्ष का सपना देखा है और जिससे तै किया है उसे हासल करने के लिए आपके पास हर मंचाही चीज है। बस ये कल्पना करें कि आपके पास कहीं पर भी किसी तरह की कोई सीमा नहीं है आप जो बन सकते हैं, कर सकते हैं या पा सकते हैं अगर इसकी कोई सीमा नहीं होती तो आप अपने लिए कौन से लक्ष तै करते यदि आपको अपनी चुनी हुई किसी भी चीज में जब बरदस सफलता की गारंटी दे दी जाती चाहे वो बड़ी हो या छोटी अल्प कालीन हो या देर्ग कालीन तो आप खुद के लिए कौन सा एक बड़ा लक्ष चुनते इस प्रशन का आपका जवाब आपको अपने सचे व्यक्तित्व और चरित्र के बारे में इतना कुछ बता देगा जितना तमाम मनोव व्यग्यानिक परिक्षन भी नहीं बता सकते जातातर लोगों के साथ समस्या ये है कि वे रोज मर्रा के जीवन की संक्री और बंधनकारी सोज के दलदल में धसे रहते हैं जब आम आदमी कभी कभार सितारों की तरफ निगाह उठाता है तो उसे अपने पसंदिदा काम की जलत दिखती है तो उसके दिमाग में तुरंथ ही तमाम कारण आ जाते हैं कि ये क्यों संभव नहीं है हम अपनी जहांकी पर खुद ही पानी फिर देते हैं अगर हमारे मित्रों या परिवार वालों के पास सपने या लक्षे हैं तो हम अक्सर उनकी जहांकी पर भी पानी फिर देते हैं अपनी सोच को बंधन दहित करने के लिए नीचे दिये गए कुछ सवाल पूछें और उनका जवाब दे इससे आपकी आँखें इतनी बड़ी संभावनाओं के प्रतिक खुल जाएंगी जिनकी आपने पहले कभी कलपना भी नहीं की थी पहला सवाल ये है यदि किसी प्रतिस परदा में आप कर मुक्त 10 लाग डॉलर का इनाम जीज लेते हैं तो आप अपने जीवन में क्या परिवर्दन करेंगे कलपना करें कि आपके पास एक फोन आया है कि आपने 10 लाग डॉलर का इनाम जीज लिया है इस इनाम को हासल करने के लिए आपको बस एक अनिवारे प्रशन का उतर देना है आपके सामने वाले को विस्तार से बताना होगा कि बैंक खाते में 10 लाग डॉलर आने की वज़े से आप अपने जीवन में कौन-कौन से परिवर्दन करेंगे आपका जवाब क्या होगा ये एक मुक्तिदायक प्रशन हो सकता है ये आपको आजाद कर सकता है लोग अपने सपनों का अनुसरन नहीं कर पाते हैं इसका बुन्यादी कारण ये है कि वे अपने बिलों द्वारा अटके हुए महसूस करते हैं और सीमाओं द्वारा अपंग महसूस करते हैं लेकिन आप पल भर के लिए ये कल्कना कर लेते हैं कि आपके पास 10 लाग डॉलर हैं तो आप ये कल्कना भी कर सकते हैं कि आप इस समय कोई भी चीज चुनने के लिए स्वतंत रहें जो आप बनना, पाना या करना चाते हैं जब हम ये सवाल पूछते हैं तो जादतर लोग सबसे पहले यही सोचते हैं कि वे अपनी वर्तमान नौकरी तुरंत छोड़ देंगे और कोई दूसरा काम करेंगे जो लोग कहते हैं कि वे अपनी वर्तमान नौकरी से खुश हैं वे भी अचानक बहुत सारा पैसा मिलने पर उसे छोड़ने की सोचने लगते हैं अगर बहुत जादा पैसा मिलने पर आप अपनी वर्तमा नौकरी छोड़ देते हैं तो इसका मतलब ये है कि वर्तमा नौकरी आपके लिए सही नौकरी नहीं है आप शायद इस नौकरी में संयोग से आ गए हैं और आप इसे हर वक्त इसले कर रही हैं क्योंकि आपको नौकरी और आमदनी की जुर्वत है जो लोग सही नौकरी में हैं वे उसे कभी छोड़ने की बात सोचेंगे भी नहीं भले ही उन्हें इनाम में बहुत सारा पैसा मिल जाए वे बस अपनी नौकरी को ज़्यादा अलग और बहतरीन तरीके से करने के बारे में सोचेंगे चायद किसी अलग जगय या किसी अलग कंपनी में लेकिन वे अपनी नौकरी नहीं छोड़ेंगे यदि आपके पास 10 लाग डॉलर होते और आप अपनी नौकरी छोड़कर कोई दूसरा काम करने के बारे में सोचते तो आप किसे चुनते यदि आप किसी तरह का कोई काम करने का चुनाव करते तो वो काम कौन सा होता पलभर के लिए ये भूल जाएं कि किसी खास शित्र में आपके पास आवशक योगताएं या अनुभव नहीं है पलभर के लिए बस इतना सोचें कि अगर कोई सीमाई नहीं होती तो आप क्या करना सबसे ज़्यादा पसंद करते आपको सबसे ज़्यादा भुकतान और खुशी हमेशा तभी मिलती है जब आप कोई ऐसी चीज करेंगे जिसमें आपको सचमुच आनन्द आता है करियर में सफलता के फॉर्मूले के तीन हिस्से हैं आप क्या कर रही हैं ये जानना आप जो कर रहे हैं उसमें विश्वास करना और आप जो कर रहे हैं उससे प्रेम करना सचमुच सफल लोग अपने काम से प्रेम करते हैं इस कारण वे अपने काम में अपना पूरा दिल जोंग देते हैं वे अपने काम करने के जगह पर पहुँशने के लिए बेकरा रहते हैं और वहां से लोटने से नफरत करते हैं उनके लिए काम और आनंद को अलग करने वाली कोई रकीर होती ही नहीं है जब वे काम नहीं करते हैं तब वे अपने काम के बारे में सोचते और बात करते रहते हैं उसे ज़्यादा अलग वो बहतर करने के तरीके सोचते रहते हैं यदि अपनी वर्तमान नौकरी के बारे में आपकी यही भावनाय नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आपके लिए कोई दूसरी नौकरी जादा उप्योगत है ये पता लगाना आपकी जिम्मिदारी है कि वो कौन सी है अपने हिर्दे की इच्छा और अपने सचे मिशन वो जीवन के उद्देश का पता लगाने के लिए एक बहुत अच्छा अभ्यात ये है कि आप अपने भरविश्य के लिए एक आदर्श स्वपन देखें खुद को पाँच साल आगे ले जाएं और कल्पना करें कि आपका जीवन हर माइने में आदर्श है कल्पना करें कि 5 साल की इस अबधी में आपके जीवन की हर समस्या सुलच चुकी है और हर लक्ष्य हासिल हो चुका है यदि आपका जीवन हर मायने में आदर्ष होता तो ये कैसा दिखता यदि आप जादू की छड़ी लहरा कर अपने जीवन को आदर्ष बना सकते तो आप कौन सा काम करते आपके आमधनी कितनी होती आप अपने पेशे या नौकरी में किस तर पर होते आप किस तरह के लोगों के साथ काम कर रहे होते और उट बैठ रहे होते अपने नीजी जीवन में भी जादू की छड़ी लहराएं यदि आपका जीवन हर मायने में आदश होता तो आप क्या कर रहे होते और आप किस के साथ होते आप अब क्या नहीं कर रहे होते आप अब किन लोगों के साथ नहीं होते आपके जीवन शैली कैसी होती आप अपने दिन सप्ता और महीने कैसे बिताते आपका स्वास्ते कैसा होता आप कितने फिट होते आप कौन सी कार चला रहे होते आप किस तरह के घर में रह रहे होते आपके पास बैंक में कितना पैसा होता आप अपने छुट्टियां तथा फुर्सत का समय कैसे बिताते जब आप भविषय में कलपना करते हैं और अपने आदर्श जीवन के सपने देखते हैं तो आप एक भावी स्वपन का स्रेजन करने लगती हैं अपने मन्चाहे भविषय के सपष्ट तस्वीर देखकर आप आकरशन के नियम को सक्रिय कर देते हैं जो फिर आपके जीवन में किसी चुम्बक की तरह काम करता है आप ऐसे लोगों, विचारों और संसाधनों को आकरशित करने लगते हैं जो आपके मानसित चित्रों के सामनजस्ते में होते हैं आपका भावी स्वपन आपको अपनी और खीचता है, जिस तरह आप इसे अपनी और खीचते हैं जब आप अपने आदर्श भविषय के बारे में बिलकुल स्पष्ट बन जाते हैं तो उस भविषय को हासल करने के संभावना बहुत जादा बढ़ जाती है आपने अपने लिए जिस भविषय के कलपना की है, भू बहु वैसे ही भविषय के इस रिजन में मदद करने वाली सभी तरह की चीजें होने लगती हैं हारवर्ड के विलियम जेम्स ने लिखा था मेरी पीडी के महांतम खोज ये है कि आप अपने मस्तिश्क के अंदुरनी पहलूओं को बदल कर अपनी जिंदगी के बाहरी पहलूओं को बदल सकती हैं रैफ वाल्डो इमर्सन ने लिखा था इंसान वही बन जाता है जिसके बारे में वो दिन भर सोचता है अर्ल नाइटिंगेल ने इसे इस तरह से कहा था सफलता का सबसे अजीव रहस्य ये है कि आप वही बन जाते हैं जिसके बारे में आप जादतर समय सोचते हैं विचार स्रिजनात्मक होता है। आप जो विचार जादतर समय सोचते हैं, उनी से आप अपने जीवन और अपने भविश्य का स्रिजन करते हैं। आपके विचारों के पीछे जितनी ज़्यादा भावना होगी, आपके जीवन पर उनका उतना ही ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। लक्षय निर्धारण का सबसे आश्यर जनक पहलू ये है कि स्पर्ष्ट, विशिष्ट लक्षय और रोमांचक भावी स्वप्न सकरात्मक भावनाओं को प्रेदित कर देते हैं। फिर आप वो करने के लिए प्रोथसाहित हो जाते हैं जो आपको अपने लक्षय हासल करने के लिए करना है। वे आपको अपने भविश्य का स्रिजन करने में सक्षम बनाते हैं। ठीक वैसा ही जैसा आप चाहते हैं। आपके व्यक्तित्व के तीन हिस्से हैं, जो ये तैय करते हैं कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं और आप किस तरह के व्यक्ति बनते हैं। ये हैं आपका आत्म आदर्श, आपकी आत्म छवी और आपका आत्म गौरब। आपका आत्म आदर्श उन सभी गुणों, मूल्यों, विशेष्टाओं और योगिताओं का मिश्रण है जिनकी आप खुद भी और दूसरों में सबसे ज़्यादा प्रशंसा करती हैं ये मन चाहे व्यक्ति बनने और मन चाहा जीवन पाने का आपका स्वपन है अगर हर चीज हर मायने में आदर्श हो बेहत सफल लोगों के आत्म आदर्श बहुत सपष्ट होते हैं वे अच्छी तरह जानते हैं कि वे किसके पक्ष में खड़े हैं और किसमें विश्वास करते हैं उनके पैमाने और माप दंड सपष्ट होते हैं जिनकी कसोटी पर वे हर दिन अपने व्यभार और हर काम को परकते हैं वे जानते हैं कि वे जीवन में क्या हासल करना चाहते हैं और वे हर दिन अपने लक्षों की दिशा में काम करते हैं दूसरी ओर असफल लोग अपने मूल्यों और आदर्शों के बारे में असपष्ट और दुविधा पूर्ण होते हैं और कई मामलों में तो उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं होता कि वे किसमें विश्वास करते हैं और किसके पक्ष में खड़े हैं। सर्वश्रेष्ट लोगों के पास स्पष्ट सकारात्मक मूल्य होते हैं जिनसे समझोता करने या तोड़ने मरोड़ने से वे इनकार कर देते हैं। औसत या दोयम लोगों के थुलमुल मूल्य होते हैं जिनसे वे सबसे छोटे प्रलोबन पर भी समझोता कर लेते हैं। आपके मूल्य कौन से हैं? आप किसमें विश्वास करते हैं? आप किसके पक्ष में खड़े हैं? आप किसके पक्ष में खड़े नहीं होंगे? आपका व्यक्तत्व काफी हद तक आपके मूलियों की स्पष्टता और गहनता से तै होता है आपके मूलही, आपकी प्रेणना, आपके विश्वासों, आपके नजर्यों और आपकी भावनाओं को तै करती है लोगों, राजनिती, धर्म और अपने आसपास के लोगों में आपके सबसे अंदरूनी विश्वास ही ये तै करते हैं कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं, आप किस तरह काम करती हैं और आप किस तरह के लोगों से मिलते जुटे हैं यदि कोई शोध कम्पनी अपने मित्रों और सहीयोग्यों की राय शुमारी करे और उनसे आपके बुनियादी मूल्य बताने को कहे तो वे लोग आपके बारे में सबसे अच्छा क्या कहेंगे? आपके साथ उनके अनुभवों और आपके वेभार के अवलोकनों के अधार पर दूसरे लोग आपके बुनियादी मूल्यों और आदर्शों के बारे में क्या कहेंगे? आप किसी व्यक्ति के सच्चे मूल्य और विश्वास कैसे मालूम कर सकते हैं? उसकी कही बातों के अधार पर, उसकी इच्छा के अधार पर, वो जो करने का इरादा रखता है उस अधार पर क्या लोगों के सच्चे मूलय और विश्वास उसमें व्यक्त होते हैं, जो वो लिखते हैं, या जिनका वादा वो चुनाव लड़ते समय करते हैं नहीं, जवाब ये है कि आपके मूलय हमेशा सिर्फ आपके कार्यों और विवहार में व्यक्त होते हैं महतवपूर्ण ये नहीं है कि आप क्या कहते हैं, महतवपूर्ण तो वो है जो आप करते हैं खास्तोर पर, जो आप दबाव में करते हैं स्टोइक दार्षनिक एपेक्टेटिस ने लिखा है, परिस्तितियां इंसान को नहीं बनाती है, वे तो सिर्फ उसे खुद के सामने उजागर करती है। जब किसी इंसान पर दबाव डाला जाता है और एक या दूसरे मूल्या पर कारे करने के लिए मजबूर किया जाता है, तो वो हमेशा उस वक्त के अपने सबसे प्रमुख मूल्या पर काम करेगा, चाहे वो कुछ भी कहता रहे। यहां आपके मूल्यों और आदर्शों के बारे में एक खास बात पर गौर करें। उच्चतर क्रम के मूल्या हमेशा निम्न क्रम के मूल्यों से पहले आते हैं। हो सकता है कि आपके पास मूल्यों की पूरी श्रंकला हो, जिन पर आप समय समय पर काम करते हैं। लेकिन दबाव में होने पर आपके सच्चे मूले ही हमेशा ये तै करेंगे कि आप उस वक्त क्या करते हैं और कहते हैं। आपके मूले क्या हैं उन्हें लिख लें। तीन से पांच मूलेों की सूची बनाएं जिनने आप जीवन में सबसे महतकून मानते हैं। ये अभ्यास अपने जीवन साथी या अपने स्टाफ के साथ भी करें। जब भी आप कॉर्परेशन के लिए रणनेतिक नियोजन करते हैं तो आप मूले के अभ्यास से शुरुवात करते हैं। और मूलेों को पस्ट बनाने की प्रक्रिया से गुजरते हैं। प्रिया मूले रणनेतिक नियोजन की बन जाते हैं। हर योजना और नियोजना को मूलेों की कसौटी पर परखा जाता है ताकि ये सुनिष्चत हो सके कि वो योजना या नियोजना कंपनी के सच्चे विश्वासों के सामन जस्टे में हैं। एक बार जब आप अपने मूले लिख लें, तो प्रात्मित्ता के अधार पर उन्हें क्रम में जमा लें। कौन सा मूले सबसे पहले आता है, कौन सा दूसरे पर, कौन सा तीसर स्थान पर, आधी आधी। न सर्फ आपके मूले महतपूर्ण होते हैं, बलकि मूल्यों का आपका करम भी महतपूर्ण होता है। ये करम ये त्या करने में अत्यंत महतपूर्ण होता है, कि आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं। एक उधारण देखें. कल्पना करें कि आपके पास दो लोग हैं, जिन में से प्रतेक के तीन शीर्ष मूले समान हैं. ये मूले हैं परिवार, स्वास्थय और करियर। लेकिन उनके करम भिन हैं. व्यक्ति ए कहता है, महत्व के करम में मेरा परिवार पहले स्थान पर है, मेरा स तो व्यक्ति A अपने परिवार को अपने स्वास्ते के उपर चुनेगा और वो अपने परिवार तथा स्वास्ते को अपने करियर के उपर चुनेगा जब आप अपने मूलों के बारे में सपश होते हैं तो निर्णे लेना और काम करने के विकल्पों में चुनाव करना ज्यादा आसान होता है व्यक्ति B के पास भी यही तीन मूले हैं बस उनका क्रम थोड़ा अलग है व्यक्ति B कहता है मेरे शीर्ष तीन मूले हैं मेरा परिवार, मेरा स्वास्ताय और मेरा करियर लेकिन मेरा करियर पहले स्थान पर है मेरा परिवार दूसरे स्थान पर है और मेरा स्वास्ताय तीसरे स्थान पर है इसका मतलब है कि जब चुनने या प्रात्मिक्ताय तैय करने के लिए मजबूर किया जाता है तो व्यक्ति B अपने करियर को अपने परिवार के उपर चुनेगा और अपने करियर वह परिवार को अपने स्वास्ते के उपर चुनेगा अब यहाँ एक सवाल है, क्या A व्यक्ति और B व्यक्ति के बीच कोई फर्ख होगा? क्या ये फर्ख छोटा होगा या फिर बड़ा होगा? आप इन दो लोगों में से किस से मित्रता करना चाहेंगे? A व्यक्ति से या B व्यक्ति से? मैं सोचता हूँ कि जवाब स्पष्ट है A व्यक्ति का परिवार और स्वास्ते उसके करियर से पहले आते हैं इसलिए वो B व्यक्ति से बहुत भिन इनसान होता है जो कहता है कि उसका करियर उसके परिवार और उसके स्वास्ते से पहले आता है इसलिए वो B वेक्टी से बहुत भिन्न इंसान है क्योंकि B कहता है कि उसका करियर उसके परिवार और उसके स्वास्ते से पहले आता है हाल में मूले सापेक्षता के बारे में काफी बाते हुई है कई लोग कहते हैं कि दरसल ये माइने नहीं रखता कि आपके मूले क्या हैं, क्यूंकि सारे मूले चयन या राय का मामला होते हैं, वे कहते हैं कि यदि आप अखंडता और करुणा में विश्वास करते हैं, तो ये सिर्फ व्यक्तिगत प्रात्मिक ताएं हैं, उनके अनुसार यदि आप बेमानी और दुकानों से सामान उठाने में विश्वास करते हैं, तो ये व्यक्तिगत प्राता का मामला है, उनके राय में मूले ना तो अच्छे होते हैं, ना ही बुरे होते हैं, वे तो बस सापेक्ष होते हैं, हम जानते हैं कि ये सच नहीं है, मूले ना तो त आपके मूल्यों का करम सही है या नहीं है ये बस इस तरह है क्या अपने मूल्यों के अनुसार जीकर आप अपने जीवन की गुर्वत्ता और खुशी को बढ़ा सकते हैं यदि आप सकरात्मक उपर उपने वाले मूल्यों के हिसाब से जीते हैं तो आप खुश, सम्मानित, सफल और संतोष्ट व्यक्ति बनेंगे। यदि आप गलत मूल्यों के हिसाब से जीते हैं, तो आप जादातर समय दुखी, असफल और कुंधित रहेंगे। अपने मूल्यों को तै करना और उनके महत्व का क्रम तै करना, अपने आत्म आदर्श को परिभाशित वस पष्ट करने का एहम हिस्सा है। आपके व्यक्तित्व का दूसरा हिस्सा वो है, जिसे आपकी आत्म छवी कहा जाता है। ये वो तरीका है जिससे आप खुद को देखते हैं और वर्तमान पल्वे अपने बारे में सोचते हैं। आपकी आत्म छवी यानि आपके बारे में आपके मानसिक तस्वीर ये तै करती है कि आप बाहर किस तरह का व्यवहार और प्रदर्शन करते हैं। आत्म छवी मनोवे ज्यानिक बताता है कि आप बाहर अपना प्रदर्शन बदल सकते हैं अगर आप उस तस्वीर को बदल लें जो आप खुद को मन में करते देखते हैं। इसलिए बाहरी जीवन की बहतरी मानसिक तस्वीरों की बहतरी से शुरू होती है। आपके व्यक्तित्व का तीसरा हिस्सा है आत्म गौरव का आपका स्तर। इसे इस तरह से परिभाशित किया जाता है। आप खुद को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं। आत्म गौरव का आपका स्तर इस पास से तैह होता है कि आप खुद को कितना महत्व देते हैं, खुद का कितना सम्मान करते हैं और खुद को कितना मूलवान इंसान मानते हैं। यदि आपका आत्म गौरव उचा है तो आप अपने लिए ज़्यादा बड़े लक्षत तैय करेंगे और उन्हें हासल करने में लंबे समय तक लगन से जुटे रहेंगे. आप ज़्यादा पसंद करने लायक होंगे, लोगप्रिय होंगे और आत्म विश्वास तथा व्यक्तिकत गर्व के ज़्यादा उचे स्तर का आनन्द लेंगे. आपका आत्म गौरव जितना उचा होगा आप उतने ही ज़्यादा खुश और स्वस्त होंगे. यहाँ एक रोचक होज पर गौर करें. आपका आत्म गौरव जिसे कई बार अपने साथ आपकी प्रतिष्टा कहा जाता है, यानि आप खुद को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं, यह काफी हद तक इस बात से तैह होता है कि आपकी आत्म छवी, आपके आत्म आदर्श के कितने सामन ज़स्ते में हैं। आपका वर्दमान प्रदर्शन, आपके आदर्श प्रदर्शन के चितर के कितने सामन ज़स्ते में हैं। मिसाल के तौर पर आईए मान लेते हैं, आपका आत्म आदर्श ये है, कि आप एक उत्कृष्ट इंसान है, जो भैतरीन काम करता है, और जिसे ओफिस के लोग बसंद्व सम्मानित करते हैं, जब भी आप कोई अच्छा काम करते हैं, और आपको उन लोगों का अनुमोदन प्रशंसा मिलती है, जिनका आप सम्मान करते हैं, तो आपका वर्दमान व्यवहार और आपका आदर्श व्यवहार सामन जिस्ते में हैं, जब भी ये होता है, आपका आत्म गौरव उपर उठ जाता है, आप खुद को उतना ही ज़्यादा पसंद करते हैं, और अपना सम्मा पर आप अपने बारे में अच्छा महसूस करते हैं। जब भी आपको ये महसूस होता है कि आप स्वयम द्वारा तै किसी लक्ष को पानी की दिशा में प्रगती कर रही हैं, तो आप आत्म गौरव, आत्म सम्मान और व्यक्तिगत गर्व की भावनाव को प्रेजित कर देते है इसलिए Earl Nightingale ने कहा था, सपलता किसी सार्थक लक्षय या आदर्श की करमशय प्राप्ती है। सकरात्मक व्यक्तित्व और संतोष्टी दायक जीवन की बनियाद है, वास्तविक आत्म गौरव के उच्छ स्तर पर आधारित प्रबल आत्म अवधार्णा। आपके सरवोच्च मूल्य और विश्वास जितने जादस पष्ट होते हैं, तता आप उन मूल्यों वा विश्वासों के अनुरूप जितना जीते हैं, आप उतना ही बहतर महसूस करेंगे और आप उतने ही शक्तिशाली वा प्रभावी इंसान बन जाएंगे। जब आप अपने मूल्य और आदर्श तै कर लें, तो फिर आपको ये निर्ने लेना होगा, कि आपको यहां कौन सा अनुठा काम करने के लिए भेजा गया है। आपका पेशा या कर्म क्या होना चाहिए। अपने लक्षों को हासल करने और अपने संभावनाओं को परिपून करने के लिए आपको किस तरह के काम की प्रती समर्पित होना चाहिए। आप चार अलग-अलग प्रकार के काम करने का चुनाओ कर सकते हैं। इन्हें इस आधार पर विभाजत किया जा सकता है कि काम करने में आसान है या मुश्किल है या सीखने में आसान है या मुश्किल है आप जिस काम के लिए सरवाधिक उप्योप्त होते हैं वो हमेशा सीखने और करने दोनों में आसान होगा इन चार श्रेडियों पर एक के बाद एक नजर डालते हैं पहले प्रकार का काम वो है जिसे सीखना और करना दोनों ही किसी व्यक्ति के लिए मुश्किल होता है ये अधिक व्यक्तित्व या विचार केंद्रत होता है बुक कीपिंग अकाउंटिंग, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग या इंजिनियरिंग इसी श्रेडि में आती है संख्याओं के साथ काम करना सीखना आपके लिए मुश्किल है इसलिए इसे करना आपके लिए हमेशा मुश्किल होगा इसे करने के बारे में आप कभी उत्साहित नहीं होंगे भले ही आप इसे सामानने अच्छी तरह कर ले लेकिन आपको अपने काम में किसी भी तरह की खुशी नहीं मिलेगी आज कई लोग खुद को इस तरह की इस्थती में पाती है संख्याओं के साथ काम करना सीखना आपके लिए मुश्किल है इसलिए इसे करना आपके लिए हमेशा मुश्किल होगा इसे करने के बारे में आप कभी उत्साहित नहीं होंगे भले ही आप इसे सामाने अच्छी तरह कर लें लेकिन आपको अपने काम में किसी भी तरह की खुशी नहीं मिलेगी आज कई लोग खुद को इसी तरह की इस्तिती में पाती है दूसरी तरह का काम दो काम होता है जिसे सीखना तो मुश्किल होता है लेकिन सीखने के बाद उसे करना आसान होता है मिसाल के तौर पर टाइपिंग करना सीखना मुश्किल है लेकिन इसके बाद इसे करना आसान है बोलना और लिखना सीखना मुश्किल है लेकिन जब आप इसमें माहिर हो जाते हैं तो फिर इसे करना आसान होता है रोजमर्रा की जिंदगी में सफलता के लिए जिन बुनियादी योगिताओं की आवशक्ता है उन में से कई इस श्रेणी में आते हैं जिनें सीखना तो मुश्किल होता है लेकिन बाद में करना आसान होता है इस तरह का काम आपके लिए उप्योक्त नहीं होगा क्योंकि जल्दी ही ये नीरस और चुनोती रहित बन जाएगा तीसरे प्रकार के काम में वे काम आते हैं जिनें सीखना तो आसान है पर करना कठिन है गड़े खोदना और लकड़ी काटना सीखने में आसान है लेकिन करने में हमेशा कठिन है वे कभी बहुत आसान नहीं होते जो काम सीखने में आसान और करने में कठिन होता है उसमें बहुत सीमित भविश्य होता है दुर्भागय से जिन लोगों को उचित शिक्षा नहीं मिलती है या जो लगातार अपनी योग गिताओं वज्ञान का नवीनी करनक नहीं करते हैं वे इन कामों में अटक सकते हैं कई बार तो जिन्दिगी भर के लिए ये एक सतत समस्या है और हमारे सूचना वज्ञान आधारित समाज में काफी संगर्ष का स्रोध्दी है काम के चौथी और सबसे महतपून श्रेणी में वे काम शामिल हैं जिन्हें सीखना और करना दोनों ही आसान है वास्तव में इन्हें सीखना आपके लिए इतना आसान है कि आप यही भूल जाते हैं कि आपने इन्हें सीखा ही कैसे वे बस आपके लिए स्वभाविक होते हैं इस रेणी के ही काम है जहां आप उतक्रिष्ट बन सकते हैं और अपने लिए आश्यर रजनक जीवन का सुरिजन कर सकते हैं आपके पास इन छेत्रों में नैसरगिक दक्षता होती है आपका काम लगबग प्रयास हीन होता है और आप सोचे बिना ही इसमें लगातार बहतर और बहतर बनते जाते हैं आपका भविश्य यहीं पर है आप ये कैसे तै करेंगे कि किस प्रकार का काम आपके लिए आदर्श है चार शब्द हैं जो आपके आदर्श नौकरी या पेशे में होने चाहिए वे हैं रुची, ध्यान, तलीनता और सम्मोहन आपकी सबसे ज़्यादा रुची हमेशा उस तरह के काम में होगी जो आपके लिए सबसे आदर्श है आप उस विशय का स्वाभाविक रूप से आनंद लेंगे पर आप उसके बारे में ज़्यादा सीखने के प्रती आकर्शित होंगे आप उसके बारे में पढ़ना चाहेंगे आप उसके बारे में सुनना चाहेंगे और उसके बारे में बात करना चाहेंगे जिस तरह लोहे की कत्रने किसी चुम्बक की तरफ आकर्शित होती हैं, उसी तरह आप उन नौकरियों की तरफ आकर्शित होंगे, जिने करने के लिए आप आदर्श रूप से उप्युक्त हैं वास्तव में आपके आदर्श पेशे का एक इम्तिहान पीछे पलट कर देखना और ये सोचना है कि 7-14 साल की उम्र के बीच आपको किन गतिविद्यों में सबसे ज़्यादा आनन्द आया था आपको उस वक्त जो गतिविद्या सबसे ज़्यादा आनन्द दायाग लगते थी वे इस बात का संकेत हैं कि आपको व्यस्क होने पर वही करना चाहिए यदि आपको याद नहीं है कि कम उम्रों में आपके इन गतिविदियों में सबसे ज़्यादा समय बिताते थे तो अपने माता पिता से पूछ लें, अपने भाई भेहनों से पूछें अपने कुछ स्मृते चन्न देखें और अपने बच्पन की गतिविदियों पर नज़र डाले अक्सर आपको ऐसे संकेद और सूचक मिल जाएंगे जो सीधे आपके हृदय की इच्छा की ओर इशारा करेंगे दूसरा शब्द है ध्यान अखबार पढ़ते समय या टेलिविजन देखते समय आपके लिए आदर्श शेत्र आपके ध्यान को जगड़ लेगा ये आसानी से और स्वभाविक रूप से आपका ध्यान आकरशित करेगा कहीं पर जाते वक्त आप दूसरों की जो बाते सुनेंगे उनमें अपने आदर्श काम के बारे में बातचीत पर आपका ध्यान जाएगा आप सौभाविक रूप से उन लोगों और संगठनों के प्रती आकरशित होंगे जो गतिविदी के उस छेत्र में सनलंगन है तीसरा शब्द तल्लीनता एक अद्वु शब्द है ये बताता है कि आपके साथ क्या होता है जब आप वो कर रहे हों जिसे आप से कराने का सचमुच इरादा था समय आपके लिए स्थिर ठहर जाता है कई बार आप खाना, पीना, अराम करना या छुट्टियां लेना भूल जाती है वैज्ञानिक शोद करताओं, लेखकों, चित्रकारों और व्यविसाईयों के कामकाजे जीवन के बारे में कई कहानिया है जो हर दिन, हर सप्ता, हर महीने 15-20 घंटे काम करते हैं और उनमें पूरी तरह तल्लीन होते है चौथा शब्द सम्मोहन उन लोगों और काम के प्रती आपके नजरिये का वर्णन करने का एक अद्भू तरीका है जिनके लिए आप आदर शुरूप से उप्युक्त है ये आपको समोहित करता है, ये आपको जगरता है, ये आपको आकर्शित करता रहता है आप अपने कारे स्थल पर पहुँशने के लिए बेकरार रहते हैं और वहां से लोटने से नफरत करते हैं आप उबे या भटके बिना उस काम के बारे में अंतहिन रूप से बात कर सकते हैं उसे कर सकते हैं और उसके बारे में सीख सकते हैं वो काम आपके लिए एक तरह का खेल होता है, जिसे करते समय आपको खुशी और संतुष्टी का जबरदस्त एहसास होता है। आप अपने लिए सही शेतर में है या नहीं, ये आपको हमेशा पता होता है, क्योंकि आपने उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की अदम्य और अत्रिप्त इच्छा होती है। आप अपने आसपास के संसार में जिन लोगों की सबसे ज़्यादा प्रशंसा करते हैं, वे अक्सर वही होते हैं, जो उस शेतर के शिखर पर होते हैं, जिसके लिए आप सबसे आदर्श रूप से उप्युक्त हैं। आपके नायक और नायकाएं कौन हैं, आप किसकी जीवन में सबसे ज़्यादा प्रशंसा करते हैं। व्यक्ति बनने की दिशा में विकास करेंगे, जो बनना आप सबसे ज़्यादा पसंद करेंगे। एक ऐसा व्यक्ति जिसका दूसरे लोग सम्मान और प्रशंसा करें। जीवन में अपने आदर्श, मिशन और उद्देश्य को तै करने के लिए अपने जीवन को पलट कर देखें। और अपनी पिछली सफलताओं व असफलताओं का मूल्यांगन करें। कौन से गुण, योग्यताओं या विशेशताओं जीवन में अब तक आपके सफलताओं के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मिदार हैं। आपके शिखर अनभव या सरवच उपलब्दी व गर्व के पल कौन से रहे हैं। और इन पलों में क्या समानता है। यदि उन सबी उपलब्दियों के सूची बनाती हैं जिन पर आपको विशेश गर्व है, तो आम तोर पर उनमें आपको किसी तरह की समानता मिलेगी। लगभग हर मामले में आप किसी खास तरह के व्यक्ति के साथ थे और आप एक खास तरह का काम कर रहे थे। आप किसी खास तरह के व्यक्ति से खास तरह के मानताएं भी पा रहे थे। मिसाल के तोर पर आपको ये पता चल सकता है कि आपकी संतुष्टी के सबसे महान स्रोत, अल्प कालीन और दिर्ग कालीन लक्षत तैर वा हासल करना रहे हैं। ये किसी खास काम को पूरा करने या प्रतिस फर्दा जीतने में दूसरों के साथ मिलकर काम करना भी हो सकता है। आपके शिकर अनुभव किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने में दूसरों के व्यवस्थापन और प्रबंधन में भी हो सकते हैं। आपके खुशी का सबसे महान्सरोध, व्यक्तिकत उपलब्धी भी हो सकती है, किसी चीज को खुद पूरा करना। आपने जीवन में ऐसे कौन से काम किये हैं, जिनसे आपको आत्म गौरव और नीजे गर्व की महान्तम भावनाई मिली हैं। यदि आप भविश्य में अपनी जीवन में कोई चीज हासिल कर सकें, तो कौन से एक लक्ष से आपको व्यक्तिकत गर्व और संतुष्टी की सबसे बड़ी मात्रा मिलेगी। आप अपनी जीवन को किस तरह व्यवस्थित कर सकते हैं, ताकि आप वे चीज़ें जादत से जादा कर सकें, जो आपको जादत से जादा सच्ची संतुष्टी देती हैं। आप दूसरों में किन गुणों की सबसे जादा कदर करते हैं? यह हमेशा वही गुण होंगे जिने आप खुद में सबसे जादा चाहते हैं। इनमें से प्रते गुण में खुद को एक से दस के पैमाने पर अंक दे और फिर हर छेतर में बहतर बनने की योजना बनाई। इन योगिताओं में से प्रतेक में खुद को एक से दस के पैमाने पर अंक दे और फिर सीख कर पअभ्याज करके इन योगिताओं को निखारने की महनत शुरू कर दे। वो कौन सी एक योगिता है जिसे यदि आप विक्सित कर लेते हैं और उसे उतकरिष्ट अंदाज में करते हैं तो आपका आपके जीवन और आपके करियर पर सबसे ज़्यादा सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा। यदि आप किसी एक शेतर में बेहद असाधारण बन सकें तो वो शेतर कौन सा होगा जो आपकी सबसे ज़्यादा मदद करेगा। यदि आप योग्यता के इस एक शेतर के बारे में पूरी तरह सपष्ट बन सकें तो फिर आप इसे लक्षे के रूप में तैक कर सकते हैं। योजना बना सकते हैं और इस योग्यता में उतकरिष्टा के सतार पर महुँचने के लिए काम शुरू कर सकते हैं। कई बार एक अकेली योगता का विकास या बहतरी ही आपके पूरे जीवन वो करियर को बदल सकती है। यहां एक अच्छा सवाल दिया जा रहा है, जो जीवन में आपके सच्चे मूल्यों और विश्वासों को सफष्ट करने में आपकी मदद करेगा। कल्प न करें कि आप अपने स्वास्ते की पूरी जाज के लिए किसी डॉक्टर के पास चाते हैं, वो आपको परिणाम बता रहा है। वो कहता है कि अच्छी खबर ये है कि अगले 6 महीनों तक आपका पूरा शारिरिक स्वास्ते बहतरीन रहेगा और आप इसका आनन्द लेंगे। पूरी खबर ये है कि 6 महीने बाद आप एक असादय रोग से मर जाएंगे। अगर आज आपको पता चले कि आपके पास जिन्दा रहने के लिए सिर्फ 6 महीने ही बचे हैं, तो आप क्या करेंगे। आप अपना समय कैसे बिताएंगे? आप किसके साथ समय बिताएंगे? आप कहा जाएंगे? आप क्या करेंगे? आप अपने दिन कैसे बिताएंगे? इन प्रश्णों के जवाब आपको बता देंगे कि आप सचमुच किसे महत्व देते हैं और आपके लिए सचपुच महत्वपूर्ण क्या है अगर आपके पास जीने के लिए सिर्फ 6 महीने ही बचे हैं तो कई चीजें अप्रासंगिक बन जाती हैं जिने आप महत्वपूर्ण मानते थे और जिन कई चीजों को आप नजर अंदाज कर रहे थे वे बाकी चीजों से ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाती हैं अगर आपके पास जिन्दा रहने के लिए सिर्ट 6 महीने ही बचे हूँ, तो आप अपना समय कैसे बिताएंगे? यदि आप अपनी सभी संभावनाओं को पूरा करना चाते हैं और जीवन में अपने सच्चे मिशन वा उद्देशे को खोजना चाते हैं, तो आपको दो अतिरिक्त छेत्रों में खोजबीम करनी होगी पहले का संभन्द आपकी उत्कृष्टता के छेत्र से है और दूसरे का संभन्द आपकी हीरों की खान से है कारोबारी शब्दावली में जो भी कमपनी प्रतिसपर्दी बाजार में कायम रहना और तरक्की करना चाती है उस हर कंपनी के पास उत्कृष्टता का एक छेत्र या प्रतिस पर्दी लाब होना चाहिए उत्कृष्टता का छेत्र वो छेत्र होता है जिसमें कोई कंपनी उत्कृष्ट अंदाज में काम करती है और सभी या जादतर प्रतिस पर्दियों से जादा अच्छी तरह करती है उत्कृष्टता के छेत्र को कई बार बुनियादी सक्षमता भी कहा जाता है कई बार इसे भिन्नता का लाग कहा जाता है नाम चाहे जो भी दिया जाए उतक्रष्टता का छेत्र वो होता है जो एक कंपनी को दूसरी कंपनी से एक प्रोडक्ट या सेवा को दूसरे प्रोडक्ट या सेवा से अलग करता है व्यक्ति के रूप में आप अपने खुद के आर्थिक जीवन के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है इसलिए आपको भी खुद को कंपनी के रूप में देखना चाहिए आपकी उतक्रष्टता का छेत्र क्या है? आपकी प्रतिसपर्दी लाब क्या है? आपका अनूठा बिक्री प्रस्ताव क्या है? वह खास गुण या योगिता जो आप में है लेकिन किसी दूसरे में नहीं है जीवन में कम उपलब्दी का एक बुनियादी कारण किसी विशेश शक्षमता या योगिता का विकास करने की असफलता है जो एक व्यक्ति को दूसरे से अलग हटकर खड़े होने में सक्षम बनाती है बहुत सारे लोग औसत या शायद उससे थोड़ा सा उपर रहने में ही संतुष्ट हो जाते हैं आपको इस नजरिये को छोड़ देना चाहिए और इस प्रवयती से जूजना चाहिए इसके बजाए आपको उन एक दो योग्यताओं का पता लगाना चाहिए जो आपके काम में सफल होने के लिए सबसे महतपून है और फिर उन मुख्य छेत्रों में उत्कृष्ट बनने के लिए पूरी तरह से समर्पित हो जाना चाहिए उत्कृष्टता के प्रती ये समर्पन हमेशा सफलता के उचे मार पर पहुचाता है और उची उपलब्दी की सबसे बड़ी कारेंटी होता है एक बार जब आप उत्कृष्टता का अपना शेत्र तैय कर लें तो खुद से पूछें मेरे छेत्र की प्रवर्टियों के आधार पर कल या अगले वर्ष मेरी उत्कृष्टता का छेत्र कौन सा होगा क्या आपके पास एक विशेष्ट व्यक्तिगत और पेशेवर विकास योजना है जिस पर आप हर दिन काम कर रही है अगर नहीं है तो यही समय है कि आप ये योजना बना लें और उन योगिताओं का विकास करने लगें जिनके जरुरत आपको आने वाले वर्षों में अपने छेत्र में लेडर बनने के लिए होंगी अगर आप अपने छेत्र में शिखर पर पहुँचना चाहते हैं और उसत से कम तर परदर्शन के लिए उसत से कम पुरसकार या बेरोजगारी देता है आपका लक्ष ये होना चाहिए कि आप अपने शेत्र में शीर्ष 10 प्रतिशत पैसे कमाने वालों के समूव में शामिल हो जाएं और फिर अपने बाकी कर्यर में वही बने रहने के लिए हर आवशक चीज करें आप जो करते हैं उसमें अपल होने के छवी बनाने से आप दूसरों की निगाह में जितनी जल्दी आएंगे या आपको जितनी तेजी से तरक्की मिलेगी उतनी किसी दूसरी चीज से नहीं मिल सकती आज हम मेरिटोक्रेसी या बुद्धिशालियों के योग में जीते हैं मेरिटोक्रेसी एक ऐसा समाज है जहां आपको दूसरे के प्रती अपनी योगदान के मूले के अनुपाद में पुरस्कार मिलता है। हम ऐसी सेवा अर्थ विवस्था में रहते हैं जहां हम में से प्रतेक किसी न किसी तरह दूसरे लोगों की सेवा करके अपनी आजीवी का कमाता है। आप प्रभावी ढंग से और कारे कुशलता से लोगों की सेवा में जितने बहतर बनते हैं, आप अपने कारियर में उतनी ही जादा सुखी और सुरक्षित रहेंगे. जीवन के अर्ट और उद्देशे का सबसे गहरा एहसास आपको तब मिलता है, जब आप दूसरे के जीवन में बदलाव पैदा करते हैं. आपकी मानसिक और भावनात्मक सरनशना ही ऐसी है कि आप सिर्फ तभी खुश रह सकते हैं, जब आप ये जानते हों कि आप ऐसा कुछ कर रहे हैं, जो दूसरे लोगों के जीवन या काम को किसी तरह से सम्रिद्द कर रहा है या बढ़ा रहा है. जीवन में सच्चा मिशन और उद्देशक होजने का दूसरा हिस्सा हीरों की खान निती में बताया गया है. ये दर्सन रसेल नौर्विल नामक पादरी के व्याख्यान पर आधारित है, जिसमें एक सफल किसान की कहानी बताई गई है, जो अपना खेद बेज देता है और हीरों की खान की तलाश में अफ्रीकी महाद्वीब की ओर चल देता है. कुछ साल बाद एक नए मालिक को पता चलता है कि उसने जो खेद खरीदा था, वहाँ हीरों की खान थी. बुड़ा किसान अपने आसपास देखे बिनाही दौलत की तलाश में दूर चला गया था. तमस्या ये होती है कि कच्चे हीरे हीरों जैसे नहीं दिखते हैं, वे पत्थर के टुकड़ों जैसे दिखते हैं, उन्हें तराशना होता है, आकार देना और चमकाना होता है, तभी उनके सुन्दर्ता और मूल्या बाहर निकलता है. इसी तरह आपके हीरे, आपकी सबसे बड़ी संभावनाई भी शायद आपके आसपास ही मौजूद है तमस्या ये है कि वे कड़ी महनत के वेश में छिपकर सामने आती है हीरे अंगड रूप में कभी हीरों जैसे नहीं दिखते है अवसर हमेशा कठोर, बहुत कठोर महनत की लंबी प्रक्रिया की तरह नजर आती है लेकिन वे वहां हमेशा मौजूद होते हैं हो सकता है कि आपके हीरों की खान आपके वर्तमान कंपनी या उद्ध्योग के भीतर ही हो हम बस ये एक चीज चाहते हैं हीरे अंगड रूप में कभी हीरों जैसे नहीं दिखते हैं अवसर हमेशा कठोर, बहुत कठोर महनत की लंबी प्रक्रिया की तरह नजर आती है लेकिन वे वहां हमेशा मौजूद होते हैं हो सकता है कि आपके हीरों के खान, आपके वर्तमान कंपनी या उद्ध्योग के भीतर ही हो हम बस एक चीज जानते हैं जब आप अपने जीवन में कहीं भी ज़्यादा हासल करने का निर्ना लेते हैं तो आप सभी तरह के अफसरों, लोगों और विचारों को अपने जीवन में आकरशित करने लगेंगे जो आपके सपनों को साकार करने में मदद करेंगे हो सकता है कि वे आपके बहुत करीब हो कई बार लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या उन्हें डिगरी लेने के लिए कई साल तक दुबारा कॉलेज जाना चाहिए ये किसी दूसरे शहर में जाकर रहना चाहिए या नौकरी बदल कर किसी दूसरे उध्योग में जाना चाहिए मैं उनसे हमेशा कहता हूँ कि सफलता की कुणजी ये है कि आप सबसे पहले ये तै करें कि आपको किस चीज को करने से सच मुझ प्रेम है और फिर उसे अपने सबसे अच्छे तरीके से करने में अपना पूरा दिल जूँग दे अगर आप इन दो बातों को मिला देते हैं तो आपके आसपास अफसर के द्वार खुल जाएंगे बेहत सफल लोगों में एक गुण समान होता है वे कर्म केंद्रत होते हैं वो सोचने और योजना बनाने में समय लगाते हैं और फिर वे कर्म कर देते हैं वे कुछ करते हैं वे लगातार आगे बढ़ते हैं वे एक चीज को आजमाते हैं और फिर दूसरी को और फिर तीसरी को और फिर चौथी को वे कभी नहीं रुखते हैं वे लगातार गतिमान रहते हैं चूँकि आप जितनी जादा चीजें आजमाते हैं, आपके जीतने की संभावना उतनी ही बढ़ जाती है। इसलिए जब आप निरंतर आगे बढ़ते हैं तो आप ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि आप कितना जादा काम कर लेते हैं और आपके लिए कितने सारे अफसरों वा संभावनाओं के द्वार खुल जाते हैं। जीवन में अपना सच्चा मिशन और उद्धेशक होजना हर उस चीज की बुनियाद है जो आप करते हैं और बनते हैं। जीवन के सबसे बड़ी बरबादी ये है कि आप अपने साल गलत नौकरी में, गलत उद्ध्योग में, गलत लोगों के साथ काम करने में गुजार दे। लीडर वे लोग होते हैं जो अकेले में बैठ कर ये सोचने का समय निकालते हैं कि वे सचमुझ कौन हैं और सचमुझ क्या चाहते हैं। वे खुद को सतत DIY प्रोजेक्ट के रूप में देखते हैं। वे खुद को कार्य प्रगती में के रूप में देखते हैं। लगातार विकास करते और बहतर बनते हैं, ताकि वे बहतर इंसान बनने के दिशा में बढ़ते रहें। आप असाधारन हैं, मानवजाती के पूरे इतिहास में आप जैसा कोई व्यक्ति कभी नहीं हुआ और दुबारा कभी कोई होगा भी नहीं। आपको इस प्रित्वी पर इसलिए भेजा गया था, ताकि आप अपने जीवन में कुछ अद्भुत करें। इस समय भी आपके भीतर इतनी जबर्दस्त शमताईं और योगिताईं हैं, जिनकी आप कलपना भी नहीं कर सकते। अगर आप अपनी पूरी जिन्दगी भी काम करें, तब भी आप उस संभावना के बहुत छोटे से हिस्से का ही उपयोग कर पाएंगे, जिसकी प्रोग्रामिंग आप में की गई थी। आपका सबसे प्रमुग लक्षे है अपनी हृदे की इच्छा को खोजना। आपका काम पूरी तरह सोचकर ये निर्ने लेना है कि आप किस में विश्वास करते हैं और किस के पक्ष में खड़े हैं। और फिर प्रियास या गतिविदी का एक ऐसा शेतर चुनना है जो आपके भीतर के सरवश्रेष्ट के पूरी तरह सामनजस्य में हो। जीवन में आपका लक्षय एक मिशन और उद्देश्य तै करना है। जो आपको वो बना दे जो आप बनने में सक्षम हैं। जो आपको अपनी पूरी शमता का पूरा दोहन करने दे और अपने आसपास के संसार में अद्भुद योगदान देने का अपसर दे। एक सेमिनार में एक युवा महीला से पूछा गया। अगर आपको ये पता हो कि आप असपल नहीं हो सकती तो वे कौन सी एक बड़ी चीज है जिसका सपना देखने की आप हिम्मत करेंगी। उसने लिखा कि तब तक इस सवाल पर विचार करने की उसने कभी हिम्मत नहीं की थी। लेकिन अब ये हालात हैं कि वो किसी दूसरी चीज के बारे में नहीं सोचती है। स्पस्टता की भारी कौन्ध के साथ उसे एहसास हुआ कि उसे उसकी आशाओं और सपनों से दूर रखने वाली मुख्य बादा यही थी कि उसे उन्हें हासल करने की अपनी योगिता पर शक था। हम में से कई लोग अपना अधिकांज जीवन इसी तरह गुजार देते हैं। हम कई चीजें बनना और करना चाते हैं, लेकिन हम खुद को पीछे रोके रखते हैं। हम इसलिए जीजगते हैं क्योंकि हम में अपने सपनों के दिशा में आगे कदम बढ़ाने का आत्म विश्वास नहीं होता है। अबराहम मासलो ने कहा था कि मानव जाते की कहानी उन इस्त्री पुर्षों की कहानी है जो खुद को सस्ते में बेच रही है। मनो चिकितसक अल्फरिड एडलर ने कहा था कि जादतार लोगों में हीन भावना और अक्षमता की भावनाएं आम होती है। चुकि हमें खुद पर भरोसा नहीं होता, इसलिए हम इस नतीजे पर पहुँशते हैं कि हम में उन लक्षियों को हासल करने की योग्यता नहीं है, जो दूसरे हासल कर चुके हैं। पल स्वरूप हम कोशिश भी नहीं करते, पल भर के लिए कलपना करें। आप अपने जीवन को किस तरह बदलेंगे? अगर आपको पूरा विश्वास हो कि आप कोई भी चीज हासल कर सकते हैं जिसे आप सच मुझ चाहते हूं, आप अपने ले कौन से लक्ष तै करेंगे? अ आत्म विश्वास के बारे में अद्बुद बात ये है कि आप अपने आत्म विश्वास को इस सीमा तक विक्सित कर सकते हैं कि आपके मन से हर डर निकल जाता है। आपको कोई बाधा नहीं रोक सकती, चाहे कुछ भी हो जाए। ये कैसे किया जाता है, इसे सीखा जा सकता है ज़ादतर लोग जीवन में शुन्य या बहुत कम आत्मविश्वास के साथ शुरुआत करते हैं बाद में अपनी खुद की कोशिशों के फल स्वरूप वे बहादूर और आत्मविश्वासी बन जाते हैं अगर आप वही चीजे करती हैं जो दूसरे आत्मविश्वासी इस्तरी पुरुष करते हैं तो आप भी उनी भावनाओं का अनुभव करेंगे और आपको भी वही परिणाम मिलेंगे आत्मविश्वास के बुनियाद ये है कि आप खुद को पसंद करें और बिना किसी शर्त के मूलेवान वा सार्थक इनसान बनें इससे ज़्यादा महतपूर्ण कुछ भी नहीं है आप खुद को जितना ज़्यादा पसंद करते हैं अपना जितना ज़्यादा समान करते हैं और खुद को जितना अच्छा इनसान समझते हैं आपको खुद पर उतना ही ज़्यादा भरोसा होगा आपका आत्म गौरव जितना ज़्यादा उचा होता है, आपको सही समय पर सही चीजें कहने और करने की अपनी योगिता पर उतना ही ज़्यादा विश्वास होगा डॉक्टर नेथेनियल ब्रांडन ने आत्म गौरव को आपके मन में आपकी प्रतिष्ठा कहा था आपके मन में आपके प्रतिष्ठा जितनी बहतर होती है, आप खुद को उतना ही ज़्यादा पसंद करेंगे अपने जीवन मूल्यों के सामन जस्य में जीवन जीकर आप अपने मन में अपनी बहतरीन प्रतिष्ठा बनाते हैं आप इस बारे में जितने ज़्यादा स्पष्ट होते हैं कि आप किस में विश्वास करते हैं और किस के पक्ष में खड़े हैं इस बात की उतनी ही ज़्यादा संभावना है कि आप उनका अभ्यास करेंगे ऐसा करने पर आप खुद को ज़्यादा पसंद करेंगे और खुद का ज़्यादा सम्मान करेंगे आप खुद को जितना ज़्यादा पसंद करते हैं और अपना जितना ज़्यादा सम्मान करते हैं आपको शान्ती और आत्म विश्वास का उतना ही जादा गहरा एहसास होता है आपका आत्म गौरव आपकी भावनाव को तैय करता है आप किसी पिछेत्र में अपने बारे में कैसा महसूस करती हैं ये आपके हर काम से पहले आता है और हर चीज में आपके प्रदर्शन की भवश्यवानी करता है आपका आत्म गौरव आपके व्यक्तित्व का उर्जा स्रोत या परमानु भट्टी है आत्म गौरव आपके स्फूर्ती, उत्साह और व्यक्तिगर्चुम्ब कियता के स्तरों को तै करता है उच आत्म गौरव वाले लोग अपने हर काम में जादा सकरात्मक, जादा पसंद करने योग्य और जादा प्रभावी होते हैं आप जो भी करते हैं लगबग हर चीज या तो अपने आत्म गौरव को हासल करने या बढ़ाने के लिए करते हैं या फिर अपने आत्म गौरव को नुकसान से बचाने के लिए करते हैं आप जो भी करते या कहते या सोचते हैं उसका आपके आत्म गौरव पर असर होता है या तो सकरात्मक या फिर नकरात्मक आप जो सबसे सहायत चीज़ कर सकते हैं वो है अपने काम और व्यक्तिकर जीवन में उच्च आत्मगौरव को कायम रखना अध्याय दो में आत्मगौरव की सर्वश्ष्ट परिभाशा बताई गई है आप खुद को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं इसका मतलब है कि आप एक महतपून और सार्थक इनसान के रूप में अपना कितना सम्मान करते हैं और खुद को कितना मूल्यवान समझते हैं उच्च आत्मगौरव वाले लोग खुद के बारे में और अपने जीवन के बारे में खुश वा आत्मविश्वासी महसूस करते हैं जब आप अपने बारे में अच्छा महसूस करते हैं तो आप में वो सर्वश्रिष्ट इंसान बनने की प्रवती होगी जो आप संभवते हैं बन सकते हैं आत्म गौरव का आपका स्तर दरसल आपकी मानसिक फिटनेस का पैमाना है ये इस बात को तै करता है कि रोजमर्रा की जिन्दगी के उतार चड़ाओं से निपटने में आप कितने स्वस्त और लचीले हैं आपका आत्म गौरव तै करता है कि आप अपने और अपनी गतिविदियों के बारे में कितना अच्छा महसूस करते हैं ये आपकी मानसिक शक्ती और आंतरिक संतुष्टी के स्तर को नियंतरत करता है आपका आत्म गौरव आपके स्वास्त है और उर्जा के स्तरों से करीबी रूप से जुड़ा हुआ है उच्छ आत्म गौरव वाले लोग शायद ही कभी बिमार होते हैं और उनमें उर्जा वा उत्साह का एक अताह प्रवाह नजर आता है जो उनहीं उनके लक्ष की ओर आगे धकेलता है आप खुद को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं और खुद का कितना ज़्यादा सम्मान करते हैं इसी से दूसरों के साथ आपके संबंधों की गुणवत्ता तया होती है आप खुद को जटना ज़्यादा पसंद करते हैं आप दूसरे लोगों को उतना ही ज़्यादा पसंद करेंगे और वे भी आपको उतना ही ज़्यादा पसंद करेंगे वास्तव में जब आपका आत्म गौरव किसी तरह से कम हो जाता है तो दूसरे लोगों के साथ आपका तालमेज तब से पहले प्रभावित होता है अपने सर्व श्रिष्ट इस्तर पर प्रदर्शन करने और अपने बारे में जबरदस्त महसूस करने के लिए आपको आत्म गौरव बनाना और कायम रखना होता है जिस तरह आप खान-पान और वयाम पर ध्यान देकर अपनी शारिरिक फिट्निस के जिम्मेदारी लेते हैं उसी तरह आपको अपने विचारों वा भावनाओं पर ध्यान देकर अपनी मानसिक फिटनस की भी पूरी जिम्मेदारी लेने की जरुरत है आत्म गौरव बढ़ाने में लोगों की मदद करने के लिए असंख्य पुस्तकें और लेक लिखे गए हैं बहरहाल एक आसान फॉर्मुला है जिसे आप सीख सकते हैं और जिसका आप अभ्यास कर सकते हैं जो आत्म गौरव बढ़ाने के सभी महतवपून तत्वों को शामिल करता है शिखर मानसिक प्रदर्शन सुनिश्चत करने के लिए आप इन रणनितियों का द्यानिक इस्तिमाल कर सकते हैं आत्म गौरव बढ़ाने के लिए छे तत्वों की जवरत होती हैं ये छे तत्व हैं लक्षय, मानदंड, सफलता के अनुभव, दूसरों से तुलना, माननेता और पुरसकार आईए हम इन पर एके करके नजर डालते हैं आप खुद को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं और अपना कितना सम्मान करते हैं इस बात पर आपके लक्षयों का सीधा प्रभाव पढ़ता है अपने लिए बड़े चुनोती पूर्ण लक्षय तै करने और उन्हें हासल करने के लिखित कारे योजना बनाने भर से ही धरसल आपका आत्म गौरव बढ़ जाता है और बहतर हो जाता है लक्षय ही आपको आपके बारे में बहतर महसूस कराने लगते हैं आत्म गौरव या खुशी की परिभाशा है किसी सार्थक आदर्ष या लक्षय की करमशय प्राप्ती आत्म गौरव की अवस्था का आनन आप तब लेते हैं जब आप कदम धर कदम किसी ऐसे चीज की तरव बढ़ते हैं जो आपके लिए महतरपून है इस वज़े से ये महतरपून है कि आपके पास जीवन के हर पहलू में पश्ट लक्षय हों और आप उन्हें हासल करने के दिशा में लगतार काम करें हर बढ़ते कदम से आपका आत्म गौरव बढ़ता है और आप ज़्यादा सकरात्मक वशक्तिशाली महसूस करते हैं आत्म गौरव बढ़ानी का दूसरा हिसा ये है कि आप उन स्पष्ट मानदंडों और मूल्यों को तै करें जिनके प्रती आप समर्पित हैं उच्च आत्म गौरव वाले इस्तरी पूरश इस बारे में बहुत स्पष्ट होते हैं कि वे किसमे विश्वास करते हैं आत्म विश्वास और आत्म गौरव की बुनियाद ये स्पष्ट विचार है कि आप किसके पक्ष में खड़े होंगे और किसके पक्ष में खड़े नहीं होंगे थाई आत्म गौरव तभी संभव है जब आपके लक्ष और आपके मूल्य सामंजस्य में हों आधर शुरूप से एक ही दिशा में हों और उनमें कोई विरोधभास ना हो लोगों को तनाव जादतर मामलों में तब होता है जब वे विश्वास तो एक चीज में करते हैं लेकिन वे दूसरी चीज करने की कोशिश करते हैं जो उस विश्वास के विपरित होती है जब आप अपने लक्षियों और मूल्यों को एक दूसरे के सामन जस्से में ले आती हैं तो आप अपने बारे में अद्भुद महसूस करते हैं आपको उर्जा और स्वास्ते का सैलाब महसूस होता है तब ही आप सच्ची प्रगति करना शुरू करते हैं कई लोग अपनी नौकरियों से नाखुश रहते हैं क्योंकि उनकी लाख कोशिशों के बावजूद वे सफल नहीं हो रहे हैं कई मामलों में लोगों को इस बात का एहसास हो जाता है कि वे अपनी नौकरी में इसलिए खुश नहीं है क्योंकि वो काम उनके लिए सही नहीं है एक बार जब वे अपनी नौकरी बदल लेते हैं और कोई ऐसी चीज करने लगते हैं जिसमें उन्हें सचमुच मज़ा आता है और जो उनके बुनियादी मूल्यों के सामन जस्से में होती है तो वे सच्ची प्रगती करने लगते हैं और उन्हें अपने काम में जबर्दस संतुष्टी मिलती है आत्म गौरव बढ़ाने वाला तीसरा तत्व है सफलता के अनुभव अपने लक्षों को मापने योग्य बनाएं आपको रहा में मिलने वाली छोटी बड़ी सफलताओं का हिसाब रखना चाहिए लक्ष तै करने उसे छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ने और फिर उन हिस्सों में से एक या अधिक को पूरा करने के काम से ही आप विजेता जैसा महसूस करने लगते हैं सफलता की वज़े से आपका आत्मगौरव बढ़ जाता है लेकिन याद रखें आप उस लक्ष पर निशाना नहीं मार सकते जिसे आप देख ही ना सकते हो आप विजेता जैसा महसूस नहीं कर सकते जब तक कि आप पश्टता से वे मांदंड तै न कर लें जिनके आधार पर आप अपनी सफलता को आखने वाले हैं और अपने लक्ष हासिल करने वाले हैं आईए मान लेते हैं कि आप एक साल में अपने प्रोडक्ट की निश्चित संख्या बेजना चाहते हैं या निश्चित आमदनी कमाना चाहते हैं आप इस संख्या को मासिक और सबताहिक लक्षो में भी तोड़ सकते हैं जब आप इन में से पहले मील के पत्थर पर पहुँशते हैं तो आप अपने बारे में बहतरी महसूस करते हैं आप विजेता जैसा महसूस करते हैं जब आप दूसरे मील के पत्थर तक पहुँशते हैं तो आपका आत्म विश्वास और आत्म गौरव बढ़ जाता है परदर्शन करने के आपकी योगिरता बहतर हो जाती है आप अगली चुनोती के बारे में रुमान्चित और उत्साही महसूस करने लगते हैं जिन लोगों के पास लक्षे नहीं होते उनका आत्म गौरव कम होता है इसका कारण ये है कि वे प्रबल व्यक्तित्व बनाने वाली इस शक्ती का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं उनके पास पष्ट लक्षे ही नहीं होते हैं जिन पर वे निशाना साथ सकें इसके अलावा उनके पास उस अंत्रिम लक्षे की ओर ले जाने वाले अंत्रिम लक्षे या पैमाने नहीं होते हैं पैमानों और आंकलन के मान्दंड वाले लक्षत तै करने और योजनाय बनाने का काम ही आत्म गौरव को बढ़ा देता है और आत्म विश्वास तथा उर्जाम में वृद्धी करता है आत्म गौरव का चौथा घटक है दूसरों से तुलना हारवर्ड के लियॉन फैंक स्टिंगर ने सामाजिक तुलना का सिध्धान्त दिया है उनका निशकर्ष था कि जब हम ये तैक करना चाहते हैं कि हम कितना अच्छा कर रहे हैं तो हम अपनी उपलब्दियों और खुद की तुलना समाद से नहीं बल्कि अपनी जान पहचान के दूसरे लोगों से करती हैं विजेता जैसा महसूस करने के लिए हमें पक्का पता होना चाहिए कि हम अपने ही जैसी इस्तिती वाले किसी परिचित जितना अच्छा या उससे बहतर कर रहे हैं जिसके साथ हम तादात में स्थापित कर सकें जब आप अपने शेत्र या समाजिक डायरे के दूसरे लोगों से अपनी सकारात्मक तुलना कर सकते हैं तो आप खुद को ज़्यादा पसंद करते हैं और प्रतिस भरदा के अपने छेत्र में विजेता जैसा महसूस करते हैं सफल लोग वे होते हैं जो अपनी तुलना दूसरे सफल लोगों से करते हैं और पहले से बहतर प्रदर्शन करने की लगातार कोशिश करते रहते हैं, वे उनके बारे में पढ़ते हैं, उनके प्रदर्शन का अध्यन करते हैं, और फिर एक-एक कदम करके उनसे आगे निकलने के लिए काम करते हैं. अंततह सफल लोग उस बिंदू पर पहुँच जाते हैं, जहां उनकी प्रतिस परदा में कोई दूसरा नहीं रह जाता है, तब वे खुद के साथ प्रतिस परदा करने लगते हैं, और अपने पुराने उपलब्दियों से अपने वर्तमान प्रदर्शन के तुलना करते हैं, य यह है कि आप जिन लोगों का सम्मान करते हैं, वे आपके उपलब्दियों को माननता दें, अपने बारे में सचमुच अच्छा महसूस करने के लिए आपको उन लोगों की प्रशन्सा और माननता के जुरत होती है, जिनका आप सम्मान और प्रशन्सा करते हैं, जैसे आपका बॉस, आपके सहकर्मी, आपका जीवन साथी और आपके सामाजिक दाइरे के लोग. वास्तव में आत्मगौरव की एक बहुत अच्छी परिभाशा है. आप खुद को कितना प्रशंसनिय मानते हैं या प्रशंसा करने योग्य है. जब भी किसी उपलब्दी के लिए आपको किसी महतलपूर्ण व्यक्ति की मानता और प्रशंसा मिलती है, तो आपका आत्मगौरव बढ़ जाता है, आपको गर्ब और खुशी महसूस होती है, आप और ज़्यादा तथा बहतर करने के लिए प्रेवित वर प्रोथसाहित हो जाते हैं. आत्मगौरव बढ़ाने की छटी आवशक्ता ये है, कि आपको अपने उपलब्दियों के लिए पुरस्कृत किया जाए, आप किसी ऐसे शेत्र में काम कर सकते हैं, जहां श्रेष्ट उपलब्दी के लिए आपको वित्या बोनस, पुरसकार, ओहदे के प्रतीक, जादा आडिकार या ट्रॉफियां दी जाती हूँ, इन में से किसी भी पुरसकार का आपके आत्मगौरव और आपके आगामी प्रदर्शन पर शक्तिशाली असर हो सकता है, बहरहाल अगर आपके छेत्र में कोई भी मूर्थ या अमूर्थ पुरसकार न दी जाते हूँ, जो आपक अपना खुद का पुरसकार तंत्र बनाएं, जिसमें आप छूटी और बड़ी दोनों तरह की उपलब्दियों के लिए खुद को पुरसकार दें, अपने लक्षों की और प्रगति करते वक ये आपको सकारात्मक और उर्जावान रख सकता है, जो लोग टेलिफोन प्रोस् के चारों और एक चक्कर लगाने की अनुमति देते हैं, पचास कॉल के बाद वे बाहर लंच करने का इनाम देते हैं, निश्चित संख्या में अपॉंट्मेंट्मेंट या विक्री हासल करने के बाद वे खुद को किसी ऐसी चीज का पुरुसकार देंगे, जो उन्होंने प प्रदर्शन को दोहराने का पुरुसाहन मिलता है, फल स्वरूप उत्साह और आत्मगौरव बढ़ जाता है, यदि आपका वर्तमान परिवेश आपको आत्मगौरव बढ़ाने के 6 घटक प्रदान नहीं करता है, तो आपको अपना खुद का पुरुसाहन तंत्र बनाना च चाहिए, आपको अपने आत्मगौरव तता व्यक्तिगत महत्व की भावनाओं को बढ़ाने और कायम रखने की पूरी जिम्मेदारी लेनी चाहिए, इस बात का इंतजार ना करें कि कोई दूसरा आकर आपके लिए ये काम कर देगा, आत्मगौरव बढ़ाने का एक दूसर हिस्सा है, जो इस अध्याय में आप तक बताई हर चीज से सरोकार रखता है, ये है प्रदर्शन आधारित आत्मगौरव, सच्चाई ये है कि आप खुद को सच्मुझ पसंद तभी करते हैं और अपना सच्चा सम्मान तभी करते हैं, जब आप अपने दिल के गहराई में जानते हैं कि आप किसी महत्रपुन चीज को करने में सच्मुझ अच्छे हैं, मनोवेग्यानिक इसे आत्मशमता का एहसास कहते हैं, विंस लामबार्डी ने कहा था, आपका चुना हुआ छेतर कोई भी हो, आपके जीवन की गुणवत्ता, उत्कृष्टता के प्रती आपक लेकिन ये आत्मगौरव का खोकला रूप है, जो एक नकरात्मक अनुभव या अस्थाई निराशा से असानी से ढह जाता है, उत्कृष्ट प्रदर्शन से विभक्त आत्मगौरव लंबे समय तक कायम नहीं रहता है, आप एक मोलेवान और सार्थक इंसान है, इस बात का विश्वात आप तभी करते हैं जब आप जानते हों कि आप अपने काम में बहुत अच्छे हैं, इसलिए ये महतपूर्ण है कि आप अपने काम में उत्कृष्ट बनने के लिए प्रयास करें, बाधाओं से उबरें और कीमत चुकाएं, जब आप वाकरी जानते हैं कि आप अच्छे हैं, तो आप अपने बारे में जबरदस्त महसूस करेंगे, आप उच्छ आत्म गौरव और एक प्रकार के आशावाद का आनंद लेंगे, जिससे आप इस तरह के इंसान बन जाएंगे, जिसके आसपास हर व्यक्ति रहना चाहेगा, आपका आत्म गौरव आपके व्यक्तित्व का सबसे एहम हिस्सा है, आप इस पर सुन योजत रूप से हर दिल, हर घंटे काम करके अपने आत्म गौरव को बढ़ा सकते हैं, आप वे चीजें करके इसे बढ़ा सकते हैं, जिन से आप अपने बारे में अद्भुत महसूस करते हैं, और जिन में आप अपन सर्वश्रेष्ट के प्रती सच्चे रहें, और जीवन को अपने सर्वच्च मूल्यों वा अकांशाओं के सामन जस्ते में जीएं, इस बारे में सोचने का समय निकालें कि आप कौन हैं और किसमें विश्वास करते हैं, इस बारे में सोचें कि आपके लिए सच्मुष क्या है ये निर्णेले कि आपके लिए जो सची चीज नहीं है वो बंकर या कहकर या महसूस करके आप अपनी अखंडता से कभी समझाता नहीं करेंगे आप सच मुझ जैसे हैं उसी रूप में खुद को स्विकार करने का साहस रखें वैसे नहीं जैसा आप चाहते हैं कि आप ह या जैसा कोई दूसरा सोचता है कि आपको होना चाहिए और ये भी सोचें कि हर चीज पर विचार करते हुए आप काफी अच्छे इंसान हैं देखिए आप जैसे इंसान के कभी होने के संभावना पचास अरब में भी एक ही है आप पूरे इतिहास में अनूठे हैं आप में योग्यताओं, गुड़ों और काबिलियत का एक पिशेश मिश्रण है जो आपको असाधारन बनाता है किसी को भी जिसमें आप भी शामिल हैं, आपकी सचे शमताओं का कोई अंदाजा नहीं है या ये पता नहीं है कि आप क्या कर सकते हैं या क्या बन सकते हैं जीवन की सबसे मुश्कल चुनौतियों में से ये सुईकार करना है कि आप सचमुझ कितने असाधारन है और फिर इस जागरुकता को अपने नजरिये और व्यक्तित्प में समाहित करना है खुद को पसंद करना और खुद पर भरोसा करना स्वस्त आत्म विश्वास की बुनियाद है ये भारी खुशी और सफलता का शुरुवाती बिंदु है आत्म विश्वास के अटल स्तर को विक्सित करने में आपका आत्म गौरव और स्वा सम्मान महतुपुन शुरुवाती बिंदू है लेकिन वे काफी नहीं है लोगों ने बरसों तक सकरात्मक सोच को आजमाया है और बरसों तक उम्मीदों पर जिये हैं लेकिन उन्हें मिश्रित परिणाम मिले हैं आत्म विश्वास की जो गेहरी भावना विजय की ओर ले जाती है, उसे विक्सित करने के लिए आपको सकरात्मक सोच के बजाए सकरात्मक जानकारी की जुरूरत होगी. आपको ये जानने के जुरूरत होती है, कि आप एक अच्छे और मुल्यवान इंसान है, तथा आपका आत्म विश्वास वास्तविक है, जो सच्ची योगिता पर आधारित है. थाई आत्म विश्वास धरसल नियंदरन के एहसास से आता है, जब आप अपने खुद के और अपने जीवन के काफी नियंदरन में महसूस करते हैं, तब आप इतने आत्म विश्वासी महसूस करते हैं, कि आप वे चीज़े करें और कहें, जो आपके सर्वच्च मूल्यों क के सामन जस्ते में हैं मनों व्यज्ञानिक आज सहमत हैं कि नियंत्रन के बाहर रहने की भावना ही तनाव और नकरात्मक्ता का बुन्यादी कारण है यह हींता और कम आत्मविश्वास की भावनाओं का मुखे कारण भी हैं अपने जीवन के हर हिस्से पर नियंत्रन का थोस एह पाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप स्पष्ट लक्षय और उद्देश्य तै करें फिर तै लक्षय के हिसाब से उद्देश्य पूर्ण विवहार पर आधारित दिशा का एहसास बना लें अपने प्रति सच्चे होने का अर्थ सटीकता से यह जानना है कि आप क्या चाहते हैं इसका अर्थ अपनी मनचाही चीज को हासल करने की योजना बनाना है थाई आत्म विश्वास तब उत्पन होता है जब आप पूरी तरह जानते हैं कि आपके पास अपनी वर्तमान जगय से अपनी मनचाही जगय तक पहुँशने की शमता है आप अपने जीवन के स्टेरिंग वील के पीछे बैठे हैं आप अपनी तकदीर के आर्केटेक हैं और अपने भागे के स्वामी हैं हमने खुशी को किसी सार्थक आदर्श की क्रमिक प्राप्ति के रूप में परिभाशत किया था यही आत्मविश्वास के बारे में सच है जब आप एक लक्ष त कार करने के लिए कदम दरकदम काम करते हैं तो आप शक्तिशाली, सक्षम और अपने जीवन के नियंतरन में महसूस करते हैं आप विजेता जैसा महसूस करते हैं आपका आत्मविश्वास उपर उठ जाता है और ज्यादा बड़ी चुनौतियों तथा अफसरों का सामना करन कि आपकी इच्छा भी बढ़ जाती है आप जितना ज्यादा हासल करते हैं आप महसूस करते हैं कि आप उतना ही ज्यादा हासल करने में सक्षम हैं ज्यादतर लोग असफलता और नुक्सान के डर से घबराते हैं लेकिन इसके बजाए आप अफसर और उकलब्दी के संभाव पर ध्यान केंद्रित करते हैं आपके पास पर्ष्ट रूप से तैय लक्ष होते हैं आपके पास दोड़ने के लिए एक निश्चत मार्ग होता है इनके साथ आप सफलता केंद्रित बन जाते हैं और आप धीरे धीरे अपना आत्म विश्वास बढ़ाते जाते हैं जब तक क वो इस्तिती ना आ जाए जहां आप किसी भी चीज का सामना करने को तयार हों। आप अपने आत्म विश्वास को तुरंत बढ़ा सकते हैं। इसका आसान तरीका ये है कि आप अपने चुने हुए छेत्र में उत्कृष्ट बनने के लिए समर्पित हो जाएं। जब आप अपने मानसिक पुल जला देते हैं और संकल्प लेते हैं कि अपने काम में सरवश्रिष्ट बनने के लिए आप कोई भी कीमत चुकाने को तयार हैं। कितने ही समय या धन का निवेश करने को तयार हैं तो आप एक अलग इंसान बन जाते हैं। आप तुरंत आम आदमी से भिन हो जाते हैं जो एक नौकरी से दूसरी नौकरी की तरफ हिचकोले खाता है और दोयमता को स्विकरत पैमाना मानता है कुछ साल पहले टिम नामक एक युवक हमारे एक सेमिनार में आया वो संकोची और अंतरमुखी था उसके हाथ मिलाने का अंदास कमजोर था और उसे नजरे मिलाकर बात करने में काफी मुश्किल आती थी वो सेमिनार कक्ष में पीछे बैठा रहता था और सिर जुका कर नोट्स लेता रहता था उसने बहुत कम मित्र बनाए थे और वो खालिस समय में भी लोगों से जादा मेल जोल नहीं करता था सेमिनार के अंत में उसने कहा कि वो बिक्री के छेतर में है और उस वक्त उसका प्रदर्शन अच्छा नहीं है लेकिन उसने बदलने का संकल्प लिया उसने ठान लिया कि वो खुद पर काम करने में जुटेगा अपने संकोच से उबरेगा और अपनी कमपनी का माल बेचने में माहिर हो जाएगा फिर उसने विदाली और हर व्यक्ती ने उसे जाते समय शुपकाम नाए दी एक साल बाद वो उसी सेमिनार में दुबारा लोटा लेकिन इस बार वो बदल चुका था वो ज़्यादा शांद और आत्म विश्वासी बन गया था अब भी वो थोड़ा संकोची तो था लेकिन हाथ मिलाते वक्त उसकी पकड़ ज़्यादा सक्त थी और उसकी आँखों का संपर बहतर था वो सेमिनार कक्ष के बीच में बैठा और उसने अपने आसपास के लोगों से सैयत वहवार किया एक बार फिर सेमिनार के अंत में उसने बताया कि वो अपनी बिक्री टीम में उपर उठने लगा था और पिछला साल उसके जीवन का सबसे अच्छा साल रहा था उसने संकल्प लिया था कि आने वाले साल में वो अपने प्रदर्शन को और भी बहतर बनाएगा लगबग 14 महीने बाद तिम सेमिनार में एक बर फिर आया इस बार वो अपनी कंपनी के पांच और लोगों को लेकर आया था दरअसल उसी ने उन लोगों को इस सेमिनार में आने के लिए राजी किया था उसने कहा था कि अगर वे लोग संतुष्च नहीं हुए तो उनकी फीस वो खुद चुकाएगा उसने द्रंटा से हाथ मिलाया और शक्तिशाली आत्मविश्वासी मुस्कान के साथ सबसे नजरे मिलाई उसने कहा वो कुछ दिखाना चाहता है उसने अपनी जेब से एक बहुत बड़े राश्ट्य कॉर्परेशन के अध्यक्ष का पत्र निकाला जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से उसे पत्र लिखा था और पिछले साल उसके इलाके में असाधारन विक्री के लिए उसे बढ़ाई दी थी ये पता चला कि टीम में कुल 42 सेल्स पिपल थे पहले टिम 33 स्थान पर था लेकिन अब वो पहले स्थान पर पहुँच गया था उसकी आमदनी पहले 26 हजार डॉलर थी जो इन तीन वर्षों में बढ़कर 98 हजार डॉलर हो गई थी उसकी बिक्री देश में किसी भी अन्य सेल्स परसन से जादा तेजी से बढ़ी थी वो अब भी शांत रहता था लेकिन उसमें शक्ति और उदेश्य पूंता का अद्भुद नजरिया आ चुका था उसने कदम उठाए थे और खुद को एक शांदार युवग बनाने की कीमत चुकाई थी उसने अपने संकोच से उभरने के लिए हर जरूरी चीज करने का निर्ने लिया था उसने अपने भीतर ऐसा व्यक्तित्व बनाने का निर्ने लिया था जिसकी वो दूसरों में प्रशंसा करता था वो हर मायने में स्वा निर्मित इंसान था और है शायद आत्म विश्वास के उचे स्तर विक्सित करने का सबसे अद्भुर्थ परिणाम वो प्रभाव होता है जो आपके व्यक्तित्व का आपके संबंदों पर पड़ेगा आपके आत्म विश्वास के अस्तर आपके सबसे आकरशक और मोहक फिशिष्टाओं में से एक बन सकता है दो मानसिक नियम हैं जो हमेशा काम करते हैं यही उसका जादतर हिस्सा तै करते हैं कि दूसरों के साथ मेल जोल में आपके साथ क्या होता है पहला है आकरशन का नियम जो कहता है कि आप अपने जीवन में हमेशा उनी लोगों को आकरशित करेंगे जो काफी हद तक आप जैसे होते हैं दूसरा नियम है सामन जस्ते का नियम, जो कहता है कि संबंधों का आपका बाहरी संसार काफी हर्तक, इसी दरपन की तरह व्यक्तित्व और सोभाओं के आपके अंदरूनी संसार से मेल खाएगा. ये नियम मिलकर कहते हैं कि जब आप अपने अंदर एक सकरात्मक अंदाज में बदलते हैं, तो आप जल्द ही ऐसे लोगों से घिर जाएंगे, जो काफी हद तक उस नए इंसान जैसे हैं, जैसे आप बन रही हैं. जब आप इंसान के रूप में बहतर बनते हैं, तो आपके संबन्दों की गुणवत्ता और संख्या भी उसी अनुपात में बहतर बनती हैं. आप ज़्यादा अच्छे, ज़्यादा आत्मविश्वासी, ज़्यादा रोजक और आनंदायक लोगों से मिलेंगे. आप अपने जीवन साथी या विपरित लिंग के सदस्यों से ज़्यादा अच्छी तरह मिल जूलकर काम करेंगे. आप अपने काम या नई नौकरी में भी ज़्यादा अच्छा प्रदशन करेंगे और अपने बौस तता सहक अर्मियों से ज़्यादा अच्छी तरह मिल जू कर काम करेंगे आपके आत्म विश्वास और शांत विश्वास के नजरिये की बदॉलत आप दूसरे लोगों को ज्यादा आकरशक लगेंगे वो आपके आसपास रहना चाहेंगे आपके लिए दरवाजा खोलना चाहेंगे और ऐसे अफसर उपलब्ध कराना चाहेंगे जो उस इस्तिती में नहीं होता अगर आप अपने बारे में उतना जबरदस्त महसूस नहीं करते जितना कि इस वक्त करते हैं प्राय दूसरों के साथ अपने संबंधों में लोगों में आत्म विश्वास की कमी होती है क्योंकि वे दूसरों के तुलना में अपना कम आंकलन करते हैं कई बार आप अपने कामों और बातों के बारे में संकोची हो जाते हैं और कई बार आपको डर लगता है कि लोग आपको पसंद नहीं करेंगे या उस तरह सुईकार नहीं करेंगे जिस तरह आप चाहते हैं आप कुछ महतवकून चीजें कर सकते हैं जिनमें दूसरों के साथ आराम दे और आत्म विश्वासी अंदाज में अच्छी तरह मिल जुलकर काम करने की आपकी योगिता बहतर हो जाएगी शुरुवात में जब आप अपने लक्षियों और मूल्यों को स्पष्ट कर लेते हैं खुद पर महनत करते हैं और अपने चुने हुए छेतर में अच्छा काम करते हैं तो आप में स्वभावेक रूप से आत्म गौरव और आत्म विश्वास के ज़्यादा उंचे स्तर होंगे आप खुद को ज़्यादा पसंद करेंगे और आप दूसरे लोगों को पसंद वस्विकार करेंगे आप इस बारे में कम सम्मेदन शिल होंगे कि वे क्या सोच रहे हैं या नहीं सोच रहे होंगे आप उनके साथ अपने बाच्चीत में ज़्यादा सकरात्मक और ध्यानपूर्ण होंगे जो लोग खुद को सचमुच पसंद करते हैं वे दूसरों के साथ सम्मंदों में बहुत आत्मविश्वासी होते हैं हाला कि वे दूसरे के नजरियों और रायों पर ध्यान देते हैं लेकिन वे उनसे ज़्यादा प्रभावित नहीं होते हैं दूसरों के साथ बाच्चीत में याद रखीं कि लोग ज़्यादतर समय खुद के बारे में ही सोचते हैं आप सामने वाले व्यक्ति पर ध्यान केंद्रत करके सच्चे सवाल पूच कर और जवाबों को गौर से सुनकर संकोच के अपनी भावनाओं से छुटकारा पा सकते हैं। लोगों को प्रभावित करने की कोशिश के बजाए उनसे प्रभावित होने का कारण खोजें। आप में लोग रुची लें, ये कोशिश ना करें। इसके बजाए उनमें सच्ची रुची दिखाएं। शक्रिय और सनलंगन श्रोता बनें। आप सामने वाले व्यक्ति पर जितना ज़्यादा ध्यान केंद्रत करते हैं, आप उतने ही ज़्यादा आराम दे और आत्म विश् से महसूस करेंगे, आपका संकोज काफर हो जाएगा और आप तनाव रहित्व खुश महसूस करेंगे। याद रखें कि कोई आपके विचारों या भावनाओं को तब तक प्रभावित नहीं कर सकता, जब तक कि कोई ऐसी चीज ना हो जो आप उनसे चाहते हैं, या कोई ऐस जैसे ही आप निरलिप्तता का भाव ले आते हैं और अपने मन में निर्णा लेते हैं कि आप सामने वाले से कुछ नहीं चाहते हैं या किसी चीज की अपेक्षा नहीं रखते हैं, तो आप पाएंगे कि आपके आत्म विश्वास को विचलित करने की उनकी योगता काफी कम ह जाती है, वही लोग मानम्य संबंदों में सबसे सफल होते हैं, जो दूसरों से शांत, स्वस्त, निरलिप्तता का अभ्यास करते हैं, हाला कि वे बाचीत में दोस्ताना और सनलगन होते हैं, लेकिन वे दूसरों के व्यवहार को ये तै करने की अनुमती नहीं देते हैं, कि पर अपने बारे में कैसा सोचते हैं और महसूस करते हैं। आत्म विश्वास के उचे स्तर को विक्सत करने और कायम रखने के जबर्दस्त लाब होते हैं। असली सवाल ये है। ऐसा क्यूं है कि जादतर लोगों में ऐसा आत्म विश्वास नहीं है, जो उन्हें खुशी प्रस्ट सम्रिद जीवन जीने में सक्षम बनाए। दो बुनियादी कारण हैं, मानव प्रसंता के महान शत्रू हमेशा वही रहे हैं। डर और शंका एक साथ यात्रा करते हैं और हर मूर पर मानव प्रसंता के साथ हस्त शेप करते हैं। बाकी किसी भी चीज से बढ़कर हमारे डर और शंकाएं, हमारे आत्म गौरव और आत्म विश्वास को कमजोर कर देती हैं। इनी की वज़े से हम अपनी संभावनाव तता खुद के बारे में नकरात्मक संदर्ब में सोचते हैं। जैसा मास्चलो ने कहा था, हम खुद को सस्ते में बेशने लगते हैं। और वे तमाम कारण गिनाने लगते हैं कि कोई चीज हमारे लिए संभव क्यों नहीं हो सकती। हम मुश्किलों को बड़ा चड़ा कर देखते हैं और अफसरों को नियूंतम कर लेते हैं। हम संभव नुकसानों से चिंतित हो जाते हैं, जो हमें हो सकते हैं। हम उन आलोजनाओं के बारे में तनाव गृस्त हो जाते हैं, जो हमें झेलनी पड़ सकती हैं। इस वज़े से हम साहस के साथ काम नहीं कर पाते हैं। इसके बजाए हमारे डर और शंकाएं हमें पंगू बना देती हैं, हमारे आत्म गौरप को कम कर देती हैं और उनकी वज़े से हम नकरात्मक संदर्प में सोचने और बात करने लगते हैं. ये शायद जादतर इंसानों के बारे में सही है. जादतर लोग अपने डरों से इतने चिंतित हो जाते हैं, कि उनके पास किसी दूसरी चीज़ के लिए समय ही नहीं होता. ये उनकी बाचीत में प्रकट हो जाता है और उनकी कामों या बाचीत के जादतर हिस्सों में इसी की जलक होती है. शंका, डर और चिंता का एक मातर सच्चा तोड कर्म हैं. ये उन सभी नकरात्मक भावों का इलाज है जो हमारे आत्म विश्वास को द्वस्त करती हैं. आपका चेतन मन एक समय में केवल एक ही विचार रख सकता है, चाहे वो सकरात्मक हो या नकरात्मक. जब आप ऐसे सुनियोजित उदेश्यपून कर्म में सलंग्द होते हैं, जो आपके मूलियों के सामजसे में होता है, आपके लक्षों के दिशा में होता है, और आप अपनी योगताओं का अधिक्तम इस्तिमाल करते हैं, तो आपके डर और शंकाएं गायव हो जाती हैं. आप अपने बारे में ज़्यादतर सकरात्मक और आत्म विश्वासी महसूस किये बिना नहीं रह सकते। आपके आत्म विश्वास और आत्म गौरव को चेतन रूत से और जान बूचकर बढ़ाना आपके लिए जितना महतपूर्ण है, उससे ज़्यादा महतपूर्ण बावनाओं का संसार खोल देंगे। आप जिस प्रकार के आत्म विश्वासी व्यक्ति बनना चाहते हैं, उस तरह चलकर, बात करके, सोचकर और काम करके आप अपने आत्म विश्वास को बढ़ा सकते हैं। अध्याई चार अपने जीवन की बागदोर थामे। आपके पास चेयन के स्वतंतरता है, और चूंकि आपने खुद ने अपने जीवन की परिस्थितियों का चेयन किया है, इसलिए आप ही अपनी सफलता और असफलता, अपनी खुशी और दुख, अपने वर्तमान और भविश्य के लिए पूरी तरह से जिम्मिदार हैं। ये विचार पैराशूट लगा कर कूदने जैसा है। ये एक सार डरावना और उल्लासपून है। ये उन सबसे बड़ी और महतपून अपधारनाओं में से एक है जो आपके या किसी दूसरे के साथ होंगी। व्यक्तिकर जिम्मिदारी को सुईकार करना ही वो काम है जो व्यस्क को बच्चे से, लीडर को अनुयाई से, विजेता को पराज़त से अलग करता है। ये परिपक्पता की दिशा में एक लंबी छलांग है। जिम्मिदारी पूरी तरह अविभाज्य, पूरी तरह कारशिल इनसान की निशानी है। जिम्मिदारी सफलता, उपलब्दी, प्रेणा, खुशी और आत्मवास्तवी की करन के साथ साथ चलती है। आप अपनी जिन्दगी में जिस भी चीज को सचमुच चाहते हो, ये उसे पाने की नियूंदम आवशकता है। आप अपने लिए पूरी तरह से जिम्मिदार हैं। ये स्विकार करने के बाद अपने जीवन का पूरा नियंतरन आपके पास आ जाता है। कोई भी बचाने नहीं आएगा, ये ऐसा शिकर प्रदर्शन की शुरुवात है। जब आप ये ऐलान कर देते हैं, अगर इसे करना है, तो ये मुझ पर है, तो फिर बहुत कम हैं जो आप नहीं कर सकते या नहीं पा सकते। जिम्मिदारी को स्विकार करना लक्ष तै करने से भी पहले आता है। और हर व्यक्ति जानता है कि लक्ष तै करना सफलता का एक मुख्य कारण है। इसका कारण ये है कि जब तक आप परिणामों के जब तक कोई व्यक्ति ये स्विकार नहीं करता है कि वो खुद पूरी तरह जिम्मिदार है तब तक अचेतन रूप से उसने बाहर निकलने का एक रास्ता छोड़ रखा है पूरी तरह से जिम्मेदारी स्विकार ना करना एक मानसिक पलायन मार्ग बनाने जैसा है जो किसी व्यक्ति को सफलता या असफलता के लिए जवाब दे बनाने से बचने का रास्ता देता है जिम्मेदारी स्विकार करने का विपृत ये है कि आप अपनी जीवन की परिस्थितियों के बहाने बनाए और दूसरे लोगों या परिस्थितियों को दोश दें चूँकि आप जो भी करते हैं लगबग हर चीज आदत का मामला होती है इसलिए अगर कोई इंसान बहाने बनाने की आदत डाल लेता है तो उसे जिम्मेदारी से कतराने की आदत भी पड़ जाती है अगर वो अपने ले कोई लक्षय या उद्देशय तै करता है तो वो खुद एक बहाना भी सोच कर रख लेता है ताकि अगर लक्षय तक पहुँचना जादा मुश्किल हो या इसमें जादा आत्म अनुसाशन और लगन के जुर्वत हो तो वो उस बहाने को बना सके जैसे ही परिस्तियां गड़ बढ़ाने लगती है गैर जिम्मिदार व्यक्ति अपने बहाने को बाहर निकालता है और खुद को बचा लेता है अगर कोई बहाना नहीं बन सकता हो तो गैर जिम्मिदार व्यक्ति अपने जीवन की परिस्तितियों के लिए दूसरे लोगों या घटनाओं को दोश देने लगता है सच्चाई ये है कि आपके माता-पिता आपको संसार मिलाने के लिए जिम्मिदार है जब आप शिशु होते हैं तो वे आपके लिए पूरी तरह से जिम्मिदार हैं लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते हैं और चयन की अपनी स्वतंतरता का दायरा फैलाते हैं उनकी जिम्मेदारी क्रमशह कम होती जाती है 18 साल की उम्र तक आपको पूरी तरह परिपक्व हो जाना चाहिए इस समय तक आपको अपने निर्ने खुद लेने में सक्षम हो जाना चाहिए और उन निर्नेों के परिणाम को स्विकार करने के लिए भी आपके माता-पिता ने आपके 18 साल के होने तक चाहे जो किया हो या ना किया हो उसके बाद बागदोर आपके हाथ में है अपने जीवन के स्टेरिंग बील के पीछे अब आप खुद हैं आप ड्राइवर की सीट पर बैठे हैं उस बिंदू के आगे आप हर उस चीज के लिए पूरी तरह जिम्मेदार है जो आपके साथ होती है या नहीं होती है ये थोड़ा कठोर लग सकता है कई लोग तुरंत तमाम तरह की अप्रियस्थितियों के बारे में सोचने लगेंगे जिनके लिए दूसरों को दोश दिया जा सकता है या जिनके लिए किसी को दोश नहीं दिया जा सकता लेकिन हम इतनी आसानी से इससे बच नहीं सकते मानव जीवन के बुनियादी नियम को अरस्तु ने ईसा मसी से भी 350 साल पहले बताया था इसे कारे कारण का नियम कहा जाता है हम इसे कारण और परिणाम का नियम कहते है ये बताता है कि हर चीज किसी कारण से होती है या नहीं होती है आपके जीवन में हर परिणाम की पीछे एक कारण होता है इसका मतलब है कि अगर आप कोई खास परिणाम चाहते हैं तो आपको बस इसके कारणों का पता लगाना है और उनकी नकल करने पर आपको भी वही परिणाम मिलेंगे नियम ये है, दूसरे सफर लोग जो करते हैं अगर आप भी वही करते हैं तो कोई चीज आपको अंतत है वही परिणाम पाने से नहीं रोक सकती लेकिन दूसरे सफर लोग जो करते हैं अगर आप वो नहीं करते हैं तो कोई चीज आपकी मदद नहीं कर सकती मिसाल के तौर पर हर व्यक्ति स्वस्त रहना चाहता है मालने, आप शारिरिक स्वास्ते और उर्जा के उचे स्तर का लक्षते करते हैं ये वो परिणाम है जो आप चाहते हैं अब आपको बस कारणों का पता लगाना है और उनकी नकल करके आप अपने लक्षपर पहुँच सकते हैं आप पता लगा सकते हैं कि दूसरे स्वस्त और उर्जा वानलोग, आहार, व्यायाम और विश्राम के संदर्ब में क्या करते हैं और वही काम करके आप भी वही परिणाम पा सकते हैं ये कोई चमतकार नहीं है, ये तो बस एक नियम है अप्रसंता भी एक परिणाम है, इसका कारण बहुत से लोग और परिस्थितियां हो सकती हैं बहरहाल अगर आप खुश होना चाते हैं, तो आपको सबसे पहले ये पता लगाना होगा कि आप सबसे ज़्यादा खुश किस चीज से होते हैं आपके जीवन के सबसे अच्छे समय के बारे में सोचें और ये भी कि उस वक्त आप क्या कर रहे थे, कहां कर रहे थे और किन लोगों के साथ कर रहे थे फिर अपनी आदर्श जीवन शैली का पूरे विस्तार से वर्णन लिखें मानो आपकी इस्ति हर माइने में आदर्श हो अब आपने अपना मन चाहा परिणाम परिभाशत कर लिया है इसके बाद अपने वर्णन जीवन को देखें और खुद से पूछें मेरे जीवन की वे सारी चीजें कौन सी हैं जो मुझे खुश रखने वाली जीवन चाली के तालमेल में नहीं है दूसरे शब्दों में उन परिणामों के कारणों पर गौर करें जिने आप पसंद नहीं करते हैं फिर एक एक करके उन कारणों को दोहराने या हटाने का निर्णैले जब तक कि आपका जीवन वैसा न हो जाए जैसा आप चाहते हैं आपके विचार बहुत शक्तिशाली होते हैं वे आपके रक्त चाप, नाडी और सांस को उपर नीचे कर सकते हैं वे आपके पार्चन और नीन को प्रभावित कर सकते हैं अगर आपके विचार प्रयाप्त शक्तिशाली हैं, तो वे आपको बीमार या स्वस्त बना सकते हैं। आपके विचारों में ये प्रवर्थी होती है कि वे आपके मन में छवियों को प्रेवित कर देते हैं और आपके शरीर में उन छवियों के अनुरूप भावनाई जगा देते हैं। यदि आप सुखद वस्वस्त विचार सोचते या पढ़ते हैं, तो आपकी मानसिक छवियां सुखद वस्वस्त होंगी और आप सुखद स्वस्त भावनाय महसूस करेंगे। जैसा दीपक चोपडा ने अपनी पुस्तक Magical Mind, Magical Body में बताया है, आपके मस्तश्क का हर हिस्सा, आपके शरीर के हर हिस्स से जुड़ा होता है। संदेशों और आवेगों का एक जटिल जाल है, जो हर उस चीज़ को प्रभावित करता है, जो आप सोचते और महसूस करते सूफी दार्शनिक इनायत खान बताते हैं, कि आप जो शब्त बोलते हैं और जिस लहजे में बोलते हैं, इसके चयन का आपके भावि व्यक्तित्व पर बहुत जादा असर होता है, और इसका दूसरों के साथ आपके संबंधों पर भी बहुत जादा असर होता है। इसी लिए स्वेम की जिम्यदारी का एक अत्यंत महतपूर्ण हिस्सा उसके लिए जिम्यदार बनना है, जो आप कहते हैं और जिस अंदाज में कहते हैं। या चिड़े हुए हों, लेकिन धीरे धीरे जान बूचकर और धैरे से बोलकर आप अपने मन और भावनाव पर द्रिन नियंतरन कर लेते हैं और खुद को दोबारा ड्राइवर की सीट पर पहुचा देते हैं। आप अपने जीवन के प्रभारी हैं, चाहे आप अपने अधिकार का इस्तमाल करते हों या ना करते हों। आप आज जहां हैं और जो हैं अपने ही कारण हैं। सिर्फ आप ही अपने विचार सोच सकते हैं और आपके विचार ही आपकी कही और की हुई हर चीज को नियंतरत करते हैं। इसलिए आप ही जिम्मेदार हैं। सिर्फ आप ही ये निर्ने ले सकते हैं कि आप क्या पढ़ते और सुनते हैं, किसके साथ उठते बैठते और बाचीत में क्या कहते हैं। इसलिए आप अपने विचारों और कार्यों के सभी परिणामों के लिए जिम्मेदार हैं। शायद स्वा जिम्मिदारी के पूरे विश्य का सबसे महतपूर्ण हिस्सा आपकी खुशी और आपकी मानसिक शान्ती के बारे में है जिम्मिदारी लेनी और खुशी के बीच सीधा संबंद होता है इसी तरह जिम्मिदारी को अस्विकार करने और अप्रसंता के बीज भी सीधा संबंध होता है वे साथ साथ चलते हैं खुशी की कुणजी अपने जीवन की परिसितियों पर नियंतरन का एहसास पाना है आप खुद को जितने जादा नियंतरन में महसूस करते हैं आप उतने ही जादा खुश होते हैं जो इस्तरी पुरुष अपने संगटन में शिखर तक पहुँशते हैं उनमें नीचे के लोगों के तुलना में कम तनाव होता है और वे कहीं जादा खुश रहते हैं ऐसा इस लिए है क्योंकि वे अपनी तक्दीर पर कहीं जादा नियंतरन महसूस करते हैं वे नेन्य ले सकते हैं और काम कर सकते हैं बागड़ो उनी के हाथ में होती है आप अपनी कम्पणी में जितनी जादा जिम्मेदारी सुईकार करते हैं आप उतनी ही ज़्यादा शक्ति, सत्ता और सम्मान हासिल करते हैं जब आप परिणामों के लिए ज़्यादा जिम्मेदारी मांगते और लेते हैं तो आपको ज़्यादा वेतन मिलेगा और ज़्यादा तेजी से तरक्की मिलेगी आप एक बहुत चतुराई भरा काम कर रही हैं कि अपने बौस की सबसे महतपूर्ण चिंताओं की जिम्मेदारी ले लें जिन छेतरों को आपका बौस सबसे महतपूर्ण मानता है उन छेत्रों में परिणाम पाने के लिए आप जितनी ज़ादा जिम्मिदारी लेते हैं आप अपने संगटन में उतनी ही ज़ादा मूलयवान और अनिवारे बन जाएंगे जो लोग ज़ादा पैसा और सम्मान चाहते हैं वे अक्सर सोचते हैं कि वे इसे चलाकी से या राजनीती खेल कर पा सकते हैं सच तो ये है कि पैंसा और सत्ता आपके पास स्वभाविक रूप से आएगी जब आप मैदान में पहुँचते हैं और अपने संगठन के परिनामों के जिम्मेदारी लेते हैं किसी कंपणी में सबसे सम्मानित लोग वही होते हैं जिन्होंने समय पर सबसे महतपून काम करने की योगेता प्रदर्शित की है आप कितनी जिम्मेदारी स्विकार करते हैं और अपने पास कितना नियंतरण महसूस करते हैं उनके बीच सीधा संबंद है आप जितनी ज़्यादा जिम्मेदारी लेते हैं, आप उतनी ही ज़्यादा नियंतरण में महसूस करते हैं आप कितनी जिम्मेदारी सुईकार करते हैं और अपने पास कितनी स्वतंतरता महसूस करते हैं, इनके बीच भी सीधा सम्बंद है आप जितनी ज़्यादा जिम्यदारी लेते हैं, आप निर्नय लेने और अपनी मनचाही चीज़ें करने के लिए उतने ही ज़्यादा स्वातंत्र होते हैं, खास तौर पर अपने मन में. अन्त में आप अपने पास कितनी स्वतंतरता महसूस करते हैं और आप कितने खुश रहते हैं इनके बीच पर सीदा संबन्ध होता है जब आप इस सब को एक साथ रखते हैं तो आप देखते हैं कि जिम्मेदारी, नियंतरण, स्वतंतरता और खुशी के बीच एक आप से संबंद होता है सबसे खुश लोग वही होते हैं जो जिम्मेदारी स्विकार करते हैं जो अपने जीवन को नियंतरण में महसूस करते हैं और जिनमें व्यक्तिगत स्वतंतरता का जबरदस्त एहसास होता है वे अपने बारे में शांदार महसूस करते हैं ये अपने जीवन के हर हिस्से की पूरे जिम्मेदारी लेने का स्वभाविक परिणाम है पैमाने के दूसरे छोर पर गयर जिम्मेदारी है या जीवन और काम की जिम्मेदारी सुईकार करने की असफलता है हर व्यकति बीच में कहीं पर है जो हर शब्द और नेने के साथ या तो स्वज जिम्मेदारी के जादा उँचे स्तर की ओर उपर उठ रहा है या फिर गैर जिम्मेदारी की तरफ नीचे फिसल रहा है वास्तव में पागलपन की एक परिभाशा पूरी गैर जिम्मेदारी के बिंदू तक पहुँचना है जहां रोगी को मजबूत बंधन में रखने और एक गद्दिदार मानसिक रोगी कक्ष की जरुरत होती है मनो विशलेशक टॉमस सौस ने एक बार लिखा था पागलपन जैसी कोई चीज नहीं होती है बस गैर जिम्मेदारी की अलग-अलग मात्रा होती है गैर जिम्मेदार व्यक्ती, क्रोध, शत्रुता, डर, द्वेश, इर्श्या, शंका और हर प्रकार के नकारात्मक भाव के अधीन होता है यहां इस छेत्र की सबसे महतपून खोज बताई जा रही है किसी बितरह के नकारात्मक भाव दूसरों को दोश देने की प्रवती से प्रेदित होते हैं और इसी वज़े से कायम रहते हैं हमारे 99 प्रतिशत नकारात्मक भाव तिर्फ इसलिए मौजूद होते हैं क्यूंकि हम उनके उत्पन होने के लिए किसी व्यक्ति या किसी वस्तु को दोश देते रहते हैं। जिस पल हम दोश देना छोड़ देते हैं, हमारी नकरात्मक भावनाएं भी खतम हो जाती हैं। दोश देने का इलाज क्या है? बहुत ही सरल है। चूंकि आपका मस्तिश्क एक समय में किवल एक ही विचार रख सकता है या तो सकरात्मक या नकरात्मक। इसलिए दोश देने की प्रवती से उबरने के लिए बहुत द्रंता से कहें, मैं जिम्मेदार हूँ। आप जिम्मेदारी सुईकार करते समय क्रोधित नहीं रह सकते। जिम्मेदारी सुईकार करने पर नकरात्मक भावनाई ततस्त हो जाती हैं और अप्रसंता की ओर जाने वाली प्रवृतियों में शौर्ट सर्किट हो जाता है। जब आप किसी इस्थती के लिए जिम्मेदारी सुईकार कर लेते हैं, तो फिर आप उसके बारे में क्रोधित या परेशान नहीं रह सकते। जिम्मेदारी सुईकार करने से आपका मन शान्त हो जाता है और आपका तर्क स्पष्ट हो जाता है। इससे आपकी भावनाएं शान्त हो जाती हैं और आप जादा सकरात्मक वा स्रजनात्मक तरीके से सोचने में सक्षम बनते हैं। जिम्मेदारी सुईकार करने पर आपको ज्ञान की जलक मिलती है कि इस्तिती को सुलजाने के लिए आपको क्या करना चाहिए। यहां एक अभ्यास दिया जा रहा है। अपने जीवन की वर्तमान सबसे बड़ी समस्या या चिंता को लें। इसके संदर्ब में कहें मैं जिम्मेदार हूँ। फिर इस्तिती का अवलुकन करके पता लगाएं कि आपने इसे लाने में किस प्रकार मदद की थी। भले ही आप काफी हद तक निर्दोश हों लेकिन फिर भी जिम्मेदारी स्विकार करने के तरीकों की तलाश करें। ये अभ्यास किसी दूसरे के साथ जोर से बोलकर करें। आपको जैसा महसूस होगा और जितनी तेजी से महसूस होगा उससे आप चकित रह जाएंगे। यहां एक और अभ्यास है। सबसे आम कामकाजी, पारिवारिक और आर्थिक समस्याओं वो मुश्किलों पर नज़र डालें, जो जीवन में लोगों के पास होती है। इन में से प्रतेग पर जिम्मेदारी स्विकार करने का ये आसान इलाज आजमाएं और देखें कि क्या होता है। लोगों को दूसरे लोगों, अपने करीबी, नीचे सम्बंधों, अपने जीवन साथी, अपने बच्चों, अपने मित्रों, अपने सह कर्मियों और अपने अधिकारियों के साथ समस्याओं होती है। किसी ने एक बार कहा था कि जीवन की हमारी लगबग सारी समस्याएं ठोक में आती हैं फिर दबे पाउं आती हैं और फिर हावी हो जाती हैं अपने जीवन के लोगों को देखें जिनकी वज़े से आपको तनाव या चिंता होती है और खुद से पूचें जिम्मेदार कौन है या फिर आप उन्हें अपने जीवन में लाने के लिए जिम्मेदार है आकर्शन के नियम के अनुसार आप एक जीवित चुमबक है आप हमेशा उन लोगों को अपने जीवन में आकर्शत करती हैं जो आपके प्रबल विचारों और भावनाओं के सामन जस्य में होती है आपके जीवन में हर व्यक्ति इसलिए है क्यूंकि आप जिस प्रकार के व्यक्ति हैं उसी से वे आपके प्रती आकरशित हुए है आप जो विचार रखते हैं और जिन भावनाओं को महसूस करते हैं उनकी वज़े से ही आपने उन्हें अपनी और आकरशित किया है यदि आप अपने जीवन में मौजूद लोगों के साथ खुश नहीं हैं तो आप ही जिम्मेदार है ये आप ही हैं जो उन्हें आकरशित कर रहे हैं और ये आप ही हैं जो उन्हें अपने जीवन में लाएं हैं सामन जस्य का नियम कहता है कि बाहर आपके साथ जो भी चीज हो रही हो वो आपके अंदर होने वाली किसी चीज के कारण हो रही है इसलिए आपको सबसे पहले अपने अंदर जहाग कर देखना चाहिए ऐसा करने पर आप वे चीज़ें देखने लगते हैं जो आप पहले नहीं देख पाये थे क्योंकि तब आप दूसरों को दोश देने और बहाने बनाने में व्यस्त थे तब आपको ये दिख जाता है कि आपके साथ जो चीज़ें हो रही हैं उनके लिए आप काफी हद तक जिम्मेदार हैं यदि आप किसी बुरे संबंद में हैं तो आपको वहाँ कॉल ले गया चूंकि हम बंदू की नोग पर किसी के साथ संबंद नहीं जोड़ते हैं इसलिए ये काफी हद तक आपकी स्वतंतर इच्छा और स्वतंतर चयन का मामला था और है जैसे हैंडरी फॉर्ड दित्य ने कहा था कभी शिकायत ना करें कभी स्पष्ट ना करें यदि आप इस्थिति से खुश नहीं हैं तो उसके बारे में कुछ करें अगर आप उसके बारे में कुछ नहीं करना चाहते तो शिकायत नहीं करें एक कारिगर की कहानी है जो दोपहर को लंच की छुटी में अपना लंच बॉक्स खोलता है और उसे अंदर केवल एक सैंडविच मिलता है वो बहुत विजलिद हो जाता है और अपने आज पास के हर व्यक्ति से जोर जोर से शिकायत करता है कि उसे सैंडविच कितनी नापसंद है अगले दिन फिर यही होता है एक बार फिर वो चिलाता है और शिकायत करता है कि वो लंच में सैंडविच से कितनी नफरत करता है तीसरे दिन यही घटना एक बार फिर होती है इस समय तक उसके साथी कर्मचारी उसे चिला चिला कर शिकायत करने से उकता जाते है उन में से एक जुक कर उससे कहता है अगर तुमें सैंड्विच से इतनी जादा नफरत है तो फिर तुम पत्नी से लंच में कुछ और रखने को क्यों नहीं कहते कारिगर उस व्यक्ति की ओर मुड़ता है और कहता है मेरी शादी नहीं हुई है मैं अपना लंच खुद बनाता हूँ हम मेंसे कई उस कारिगर जैसी ही इस्तिती में है हम उन इस्तितीों के बारे में लगातार शिकायत करते हैं जिने हमने खुद ही बनाया है क्या ये आपके बारे में सच है? इमानदारी से अपने संबंधों की जाच करें जड़ा सोचें कि आप अपने जीवन के किस हिस्से में अपने सैंडविच खुद बना रहे हैं क्या आप अपनी नौकरी से खुश है? क्या आप उस धनराशी से खुश है जो आप कमा रहे हैं? क्या आप अपनी जिम्मेदारी के इस तर से खुश है? क्या आपको वो काम पसंद है जो आप पूरे दिन कर रही है? यदि आप नहीं हैं, तो आपको स्विकार करना चाहिए कि आप अपनी नौकरी और अपनी करियर के लिए पूरी तरह जिम्मेदार हैं क्यों? क्यूंकि आपने इसे स्वतंत्र होकर खुच चुना था आप ही ने नौकरी सुईकार की थी आप ही ने जिम्मेदारियां ली थी और आप ही ने वेतन को सुईकार किया था यदि आप किसी कारण इन में से किसी चीज से खुष नहीं है तो कुछ अलग करना भी आप पर ही निर्भर करता है आज आप ठीक उतना ही कमा रही है जितना आपका मूले है ना एक पैसा कम ना एक पैसा जादा जीवन में हम बिलकुल वही पाते हैं जिसके हम हगदार है आपको जितनी राशी मिल रही है अगर आप उससे संदोष्ट नहीं है तो अपने आज-पास के दूसरे लोगों को देखें जो उस तरह का काम कर रहे है जो आप करना चाहते हैं और उस तरह का पैसा कमा रहे है जो आप कमाना चाहते हैं पता लगाएं कि वे आपसे अलग क्या कर रहे हैं। जो परिणाम उन्हें मिल रहे हैं, उनके कारण क्या हैं। एक बार जब आप जान जाते हैं कि वे कारण क्या हैं, तो अपनी इस्तिती के लिए पूरी जिम्मेदारी सुईकार करें। कुछ नए लक्ष बनाएं, कुछ नए योजनाय बनाएं और व्यस्त हो जाएं। अपने अद्बुद मस्तिश्क और योग्यताओं का इस्तमाल करें। उनके पीछे इच्छा शक्ती और आत्म अनुसाशन लगाएं। तथा वे परिवर्तन करें जिनकी जरुवत आपको उस जीवन का आनंद लेने के लिए है जिसका आनंद आप लेना चाहते हैं। जीवन का महान लक्ष चरित्र का विकास है। चरित्र आत्म गौरव, आत्म अनुसाशन, संतुष्टी में विलंब करने की योग्यता और अपने जीवन तथा इसकी हर चीज के लिए पूरी तरह जि जिम्मेदार हूँ, आप उतने ही जादा शक्तिशाली, बहतर और अच्छे इंसान बनते हैं। इसके साथ ही आपके जीवन का हर हिस्सा भी बहतर बनता जाता है। आप अपने वेक्टिगत सेवा कॉर्पुरेशन के अध्यक्ष हैं। आप अपने जीवन के चीफ एग्जि पादन, वितरन, मार्केटिंग, कुणवत्ता नियंतरन, वित और प्रस्टिक्षन वा विकास के प्रभारी हैं। आप ही हैं जो अपना वेतन तै करते हैं। आप जो भी हैं या कभी होंगे, वो हर चीज आप पर पूरी तरह निर्भर करती है। लंबे समय में अपने वेतन का चेक आप खुद लिखते हैं और अपना वितन खुद तै करते हैं। आप जो पैसे कमा रहे हैं यदि आप उससे खुश नहीं हैं, तो आप अपने सबसे नजदी की आइने के सामने जाकर अपने बौस से सौदेबाजी कर सकते हैं। हम जहां भी हैं और जो भी हैं, इसलि इक आवशक परिवर्दन करें, चाहे जो भी हो। चुँकि आप अपने व्यक्तिगत सेवा कॉर्परेशन के अध्यक्ष हैं, इसलिए आज के संसार में व्यवसाई को प्रभावित करने वाली हर चीज आपकी व्यक्तिगत व्यवसाई को भी प्रभावित करती हैं। अब आ आप ये नहीं सोच सकते कि इससे कुछ लोग प्रभावित होंगे लेकिन आप नहीं होंगे, आप अध्यक्ष हैं। आधुनिक व्यवसाई का हर नवाचार, हर खोज और पैरेडाइम परिवर्थन आप पर भी उतना ही लागू होते हैं जितना कि अर्बो डॉलर के किसी कॉर्परेशन पर, हर प्रबंधन और व्यवसाईक विचारक द्वारा बताई जा रही हर जानकारी किसी ना किसी तरह आप से संबंदित है आगे आने वाले वर्षों में जो इस तरह पूरश बचेंगे और फलेंगे फूलेंगे वे लगातार ऐसे विचारों की तलाश कर रही हैं जिनका इस्तमाल करके वे हर दिन अपने काम में ज़्यादा तेज, ज़्यादा लचीले और ज़्यादा प्रभावी बन जाएं, उचे सफलता हासल करने वाले सबी लोगों की तरह ही आपका लक्षे भी मार्केट लीडर बनना है, वास्तव में अगर आप अपने शेतर में सर्विश्रेष्ट बनने के लिए समर्पित नहीं हैं, तो आप अचेतन रूप से औसत जीवन को सुईकार कर रही हैं अगर आप बहतर नहीं बन रहे हैं, तो आप शायद बत्तर बन रहे हैं। अगर आप अपने शेतर के शीर से 10 प्रतिशत लोगों में से एक बनने के प्रति समर्पित नहीं हैं, तो आप अंतते काफी नीचे पहुँच जाएंगे। इनी मूल्यों के अधार पर बनते हैं, वे उन कंपनियों से लगातार ज़्यादा लापकारी होते हैं, जो ऐसा नहीं करती हैं। इसी तरह जिन व्यक्तियों के पास पस्ट केंद्रय मूल्य और व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट होते हैं, वे बाकी लोगों से कही प्रभावी और सफल होते हैं। गिर्द व्यवस्तित करने की दिशा में काम कर सकते हैं। कल्पना करें कि एक बाजार शोध कंपनी आपके समुदाई में आकर आप पर एक अध्यन करने वाली है। शोध करता आपके सभी परिचितों, आपके परिवार वालों, मित्रों, ग्राहकों, सहकर्मियों और अधिकारियों से पूछने वाले हैं कि वे आपके बारे में अपनी राय दें। फिर शोध करता उनसे ये पूछने वाले हैं कि आप किस तरह के व्यक्ति हैं। आपनिक द्रिश्य में इन प्रशनों पर विचार करें। आपके आसपास के लोग शोध करताओं से क्या कहेंगे। वे आपका कैसा वर्णन करेंगे। आपके व्यक्तिकत बजार में आपको किस तरह का गुणवत्ता मुल्यांकन मिलेगा। सबसे महतवपून बात आप क्या चाहते हैं कि वे भविश्य में आपके बारे में किस तरह बात करें। सफल कंपनिया लगबक हमेशा इन सवालों के जवाब सूचने का समय निकालती हैं। The Harvard Business School के डॉक्टर Theodore Levitt कहते हैं कि किसी कंपनी की प्रतिष्ठा बजार में इसकी सबसे मूलेवान संपत्ती होती है। समय के साथ इसके उत्पाद, प्रक्रियाएं और कर्मचारी बदल सकते हैं, लेकिन इसकी प्रतिष्ठा दश्कों तक कायम रहती है। यही आपके साथ भी है, अपने बजार में आपकी किस तरह की प्रतिष्ठा है, आप भविशय में किस तरह की प्रतिष्ठा बनाना चाहेंगे, एक बर जब आप अपने केंद्रिय मूल्य टै कर लें, तो उनके आधार पर एक मिशन स्टेट्मेंट तयार करें, मिशन स्टेट्मेंट भविशय काल का वर्णन होता है, कि तीन से पांत साल में आप आधार शुरूप से किस तरह के व्यक्ति या कॉर्परेशन बनना चाहेंगे, फिर ये केंद्रिय मूल्य और इनसे प्रवाहित होने वाला मिशन स्टेट्मेंट आपके हर काम के कारी सिधान् आप उनके अनुरूप जीने के लिए खुद को समर्पित कर देते हैं जब आपके मूले और मिशन स्टेट्मेंट्स पष्ट हो जाते हैं, तो आप आधुनिक प्रवंधन के साथ आर में सनलंगन होकर, मार्केट लीडर बनने की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं ये साथ आर हैं, री इंजिनेरिंग, री स्ट्रक्टरिंग, री ओर्गनाइजिंग, री इन्वेंटिंग, री इवालुएटिंग, री थिंकिंग और री फोकुसिंग आपके व्यक्तिगत सेवा कॉर्पुरेशन की री इंजिनेरिंग का मतलब ये है, कि आप पीछे खड़े होकर, अपने काम की पूरी प्रक्रिया देखते हैं आप अपनी की हुई पहली चीज से लेकर उस अंतिम परिणाम तक गौर करते हैं, जो आप अपनी कंपनी या अपनी ग्राहक के लिए हासल करते हैं आप इस प्रक्रिया का विशलेशन करते हैं और कदम घटा कर, गतिवीदियों को इखटा करके, काम के हिस्सों की आउट्सोर्सिंग करके और प्रक्रिया को पूरी तरह बदल कर भी इसे सुचारू बनाने के उपायों की तलाश करते हैं ताकि आप कम समय और कम संसाधन में वैसे ही या बहतर परिणाम पा सकें री इंजिनेरिंग एक सतत प्रक्रिया है जिसमें आपको जिन्दगी भर लगे रहना चाहिए री स्ट्रक्चरिंग में आप अपने उन विशेष्ट कामों को पहचानते हैं जो आपके ग्राहकों के लिए सबसे ज़्यादा मोलवान है आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय और योग गिता उन चंद चीजों पर केंदरत करते हैं जो हर शामिल व्यक्ति के लिए सबसे लापकारी होती है द्री और्गनाइजिंग में आप लोगों वा संसादनों को लगातार अदलते बदलते हैं ताकि आप ज़्यादा कारे कुशलता से और ज़्यादा प्रभावी ढंग से काम करें आप अपने समय और धन के निवेश की तुलना में अपने परिणाम बढ़ाने के तरीकों की लगातार तलाश करते हैं री इंवेंटिंग में आप अपने काम से पीछे हटकर खड़े हो जाते हैं और कलपना करते हैं कि आप ये सब दुबारा शुरू कर रहे हैं पलभर के लिए कलपना करें कि आप सड़क या देश के पार जा रहे हैं और अपने करियर या विवेसाई को दोबारा शुरू कर रहे हैं आप क्या अलग करेंगे तीन से पास साल बाद आप अपने विवेसाई को कहां देखना चाहते हैं अपने मन चाहे भविश्य का निर्मान करने हैं तो आपको अपने विवेसाई को रिइन्वेंट करने के लिए कौन से परिवर्तन करने होंगे खुद को और अपने व्यवसाई को re-evaluate करना पीछे हटकर बजार के संदर्ब में अपनी ओर देखने की प्रक्रिया है जब भी आप अपने लक्षय हासल करने में तनाव, कुंठा या लगातार अवरोधूं का अनुभव करें तो अपनी इस्ति के पुनर आंकलन करने का समय ले और ये सुनिष्ट करें कि आप सही मारग पर चल रही है व्यवसाई का बुनियादी नियम यह है कि यदि आप कोई प्रतिस पर्दी लाब विक्सित नहीं कर सकते तो प्रतिस पर्दा नहीं करें हो सकता है कि आपकी समस्याएं इस वज़े से उत्पन हो रही हो क्यूंकि आप किसी अत्यंत महतपुन शेत्र में खास अच्छे नहीं है हो सकता है कि उस शेत्र में उत्कृष्ट बनने में आप में कोई सची इच्छा भी ना हो कई बार इस तरह की इस्तिती में सबसे अच्छा यही रहता है कि आप अपना प्रोडक्ट, अपनी सेवा, अपना बाजार या अपना वांशत प्रतिसपर्दी लाब बदल ले ताकि यह आपकी योगताओं, गुड़ों वा इच्छाओं के ज़्यादा सामन जस्य में आ जाएं रे थिंकिंग में आप नियमित रूप से इस बारे में सोचने का समय निकालते हैं कि आप कौन हैं और कहां जा रहे हैं चूँकि आपके आज पास की हर चीज बहुत तेजी से बदल रही है इसलिए आज आज आपके पास इतने सारे विकल्प मौजूद हैं जितने पहले कभी मौजूद नहीं थे चूँकि ये बहुत संभव है कि कुछ वर्षों में आप कोई पूरी तरह अलग चीज करेंगे लेकिन आप आज ये सोचना शुरू कर सकते हैं कि आप भविश्य में कहां रहना चाते हैं आप अपने पूरे करियर को दुबारा सोच सकते हैं और इसकी दुबारा योजना बना सकते हैं ये करने के सबसे अच्छे तरीकों में से एक ये पता लगाना है कि किस काम में आपको सबसे ज़ादा आनन्द आता है इसके बाद आपको ये पता लगाना है कि उस काम को ज़ादा करके आप कोई नौकरी कैसे पा सकते हैं या बना सकते हैं अंतिम आर का मतलब है refocusing ये सचमुच भविश्य की कुन्जी है ये अपनी सारी उर्जा उन्चंद कामों को करने पर एकागर मानसिक्ता से केंद्रत करने की आपकी योगिता है जो आपके कामकाज और आपके विक्तिगर जीवन ने सारा फर्क डालते हैं लोग अपनी संभावना को पूरा नहीं कर पाते हैं इसका बुन्यादी कारण ये है कि वे उन कामों में बहुत जादा समय लगाते हैं जिनसे उनके जीवन में बहुत कम योगदान मिलता है वे ऐसे काम करने में जादा से जादा समय लगा देते हैं जिनका कम से कम महत्व या मूले होता है दूसरी और बेहत सफल लोग बहुत से काम हाथ में नहीं लेते हैं वे सिर्फ चंद काम करते हैं, लेकिन उन्हें बेहद अच्छे तरीके से करते हैं। ये जीवन के हर शेत्र में भारी सफलता और उपलब्धी का रहस्य है। साथ आर आपको मार्केट लीडर बनने और परिवर्तन के शक्तियों की बागदोर थामने में सक्षम बनाते हैं। इनका लाब ये है कि उनके सहायता से आप अपने वर्तमान और भविश्य पर दुबारा नियंतरन हासिल कर लेते हैं। नियंतरन के एहसास के साथ ही व्यक्तिकर शक्ति और जादा आत्मविश्वास की भावना आती है। जब आपका जीवन और आपका भविश्य परिवर्तन के अनिश्चत थपेड़ों के बजाए आप खुद तै करते हैं, तो आप ज़्यादा खुश, ज़्यादा स्वस्थ और अपने हर काम के बारे में ज़्यादा सकरात्मख महसूस करते हैं। आप अपने व्यक्तिगत सेवा कॉर्पोरेशन के अध्यक्ष हैं, आप अपने जीवन के प्रभारी हैं, आप जिम्मेदार हैं। जब आप अपने आसपास के प्रज़तिशील संसार में खुद को एक सक्रिय प्रतिभागी के रूप में देखना शुरू करती हैं, तो आप तक्दीर की बागदोर अपने हाथों में थाम लेती हैं। आप अपने भविशय के आर्केटेक खुद बन जाती हैं और अपने जीवन की बुनियादिस रजनात्मक शक्ति भी बन जाती हैं। अध्याए 5. अपनी शक्तियों को सामने लाई। क्या आप कभी इस बात पर हैरान हुए हैं कि कई लोग अपने चुने हुए छेत्र में दूसरों के तुलना में बहतर होते हैं और ज्यादा पैसे कमाते हैं। आपने 80 by 20 नियम के बारे में सुना है जो बताता है कि 80% बिकरी, 20% सेल्स पिपल करते हैं। इसका मतलब है कि 20% सेल्स पिपल, 80% कमिशन भी कमाते हैं। हर उध्योग में 20% लोग, 80% संपत्ती के मालिक बनते हैं। चूंकि हर व्यक्ति काफी हद तक एक जैसी इस्तिती से शुरुवात करता है, इसलिए ऐसा क्यूं है कि कुछ लोग बहुत संख्यक लोगों से इतने ज़्यादा आगे निकलने में काम्याब हो जाते हैं। बरसों के अध्यन और अनुभव के बाद ये पाया गया है कि सफल लोग अपनी शक्तियों से लाब लेते हैं, वे या तो पहले से मौजूद शक्तियों को तराशते हैं या फिर वे उन शक्तियों को पहचानते और विक्सित करते हैं, जिनके जरूरत उन्हें आगे बढ़ने क पर केंद्रित कर लेते हैं, वे सामाने प्रदशन करने वालों के समुह से बाहर निकलते हैं और असाधारन प्रदशन करने वालों के समुह में पहुंच जाते हैं, जल्द ही उन्हें जो मूर्थ अमूर्थ पुरुसकार मिलते हैं, वे उनकी उपलब्दियों के बेंजामिन फ्रेंकन ने एक बार लिखा था, अपना समय बर्बाद ना करे, क्यूँकि यही वो कच्चा माल है, जिसे जिन्दगी बनती है, किसी भी चीज के बदले में आपको जो मूले मिलता है, उसे इस बाद से तै किया जा सकता है, कि उसे हासल करने में, आपने अपना कि विचार करना एक अत्यंत महतपूर्ण घटक है जो आपको शुरू करने से पहले ही कर लेना चाहिए अपनी अंदरूनी शक्तियों को खूज कर और उन्हें उतकर्ष तक विक्सित करके और उनका देहन करके ही आप अपने हर काम में सरवादिक संतोष्टी वा आनंद हासिल कर स सफलता वो काम करने से मिलती है जिसे करने के लिए आप आदर्श रूप से उप्युक्त हैं सफलता उस काम को बहुत अच्छी तरह और जादा से जादा करने से मिलती है ये स्वास्थ है खुशी संब्रिद्धी और पूर्ण आत्मसंतुष्टी की कुंजी भी है करते हैं वे ये मानते हैं कि वे ही अपनी सफलताओं के स्रोथ हैं वे ये भी मानते हैं कि वे ही अपनी समस्याओं और मुश्किलों के मुख्य कारण तथा इलाज हैं पूचे सफलता पाने वाले लोग कहते हैं यदि इसे करना है तो ये मुझ पर है जब चीजें उतनी जिसे वे चाहते हैं, तो वे खुद से पूछते हैं, मेरे भीतर ये क्या है, जिसकी वज़े से ये समस्या उत्वन हो रही है, वे बहाने नहीं बनाते या दूसरे लोगों को दोश नहीं देते हैं, इसके बजाए वे बाधाओं से उबरने और प्रज़ती करने के तरीकों के तलाश करते हैं, पूरी तरह जिम्मेदार लोग खुद को स्वर रोज़गार वाला मानते हैं, वे जानते हैं कि वे खुद के लिए काम कर रही हैं, चूंकि उनमें स्वर रोज़गार का ये नजरिया होता है, इसलिए वे खुद के और अपने काम के प्रती एक रणनितिक रवईया रखते हैं. श्रेष्ट लोग अपने कारेस धल में वेक्ति के रूप में खुद को उसी तरह से देखते हैं, जिस तरह से सफल कम्पनियां खुद को कॉर्पुरेशन के रूप में देखती हैं. किसी कॉर्पुरेशन या कारोबारी संस्था के लिए, रणनितिक न निवार्य अफधार्णा है जिसे return of equity कहा जाता है सारे कारोबारी नियोजन का लक्षय कारोबार के संसाधनों को इस प्रकार व्यवस्थित वो दोबारा व्यवस्थित करना होता है जिससे कारोबार के मालिकों का वित्यलाब बढ़े इसका मतलब है input की मातरा की तुलना में output की मातरा को बढ़ाना इसका मतलब है जादा उचे मुनाफे और लाप के छेतरों पर ध्यान के इंद्रत करना और कम मुनाफे वा लाप के छेतरों में कम संसाधन लगाना जो कम्पनिया तेजी से बदलते परिवेश में इस काम को प्रभावी ढंग से करती हैं, वही कायम रहती हैं और सम्रिद्ध होती हैं जो कम्पनिया इस प्रकार के रणनितिक विशलेशन नहीं करती हैं, वे पीछे रह जाती हैं और अकसर गायब हो जाती हैं आप व्यक्ति के रूप में जो हासिल करने में सक्षम है, उस पर हर चीज को हासिल करने के लिए आपको अपनी जीवन वा कामकाज के संदर्भ में कुशल रणनीतिक योजनाकार बनना चाहिए, लेकिन बस return of equity को बढ़ाने के बजाए आपका उदेश्य return on energy बढ़ाना हो जाता है, जिस तरह किसी company के पास वित्य पूंजी होती है, उसी तरह आपके पास मानव्य पूंजी होती है, आपके पास शारिदिक पूंजी, भावनात्मक पूंजी और बौधिक पूंजी होती है, इन तीनों में बौधिक पूंजी सबसे मूलेवान होती है, आज हम सूचना में रहते हैं, हम पसीना बहाकर आजीविका नहीं कमाते हैं, बलकि अपने काम का आज में दिमाग लगाकर परिणाम हासल करने की अपनी योग गता वो सोज की गुन्वत्था से कमाते हैं, जादतर लोग जब शुरुआत करते हैं तो उनके पास काम करने की योगिता के सिवा जादा कुछ नहीं होता 80 प्रतिशत से जादा करोड़ पतियों ने शून्य से शुरुवात की थी जादतर लोग अपने युवा व्यस्क वर्षों के दोरान कई बार दिवालिय हुए हैं या उसके आस-पास पहुँचे हैं लेकिन अंत्तह आगे वही लोग निकलते हैं जो एक निश्चत तरीके से निश्चत चीज़ें करते हैं जो आम आद्मी से अलग होती हैं सफल लोग चेतन रूप से या अचेतन रूप से जो शायद सबसे पहत्पून चीज़ करते हैं वो है खुद को रणनितिक द्रिष्टी से देखना वे लगतार सोचते रहते हैं कि वे बजार में अपनी योगताओं का बहतर उपयोग करके अपनी शक्तियों वो योगताओं का सबसे अच्छा लाप कैसे ले सकते हैं जिससे अपने और परिवार के लिए उनका मुनाफ़ा बढ़े सेमिनार में आए एक युवक ने बताया कि वो एक बड़ी प्लम्बिंग कॉन्ट्राक्टिंग फर्म में प्लमबर का काम कर रहा था उसे अच्छा वेतन मिलता था लेकिन उसे उन सेल्स पीपल से बहुत इरश्या होती थी जो ज़्यादा पैसा कमाते थे ज्यादा अच्छी कारों में घूमते थे ज्यादा अच्छे कपड़े पहनते थे और बहतर जीवन शैली का आनंद लेते थे उसने अपना सारा प्रक्षिक्षन पूरा कर लिया था और उसके पास कारिगर का प्रमान पत्र था उसका वेतन उसके छेतर के लिहाद से शिखर पर था ज्यादा पैसे कमाने का एक ही उपाय था कि वो ज्यादा घंटे काम करे बहरहाल उसे एहसास हुआ कि ये सही जवाब नहीं है इसके बजाए वो बिक्री के छेतर में जाना चाता था ताकि उसकी आमदनी बढ़ जाए और घंटे के हिसाब से तैना हो उसे सला दी गई कि अगर वो बिक्री के छेतर में जाना चाता है तो उसे ये सीखना होगा कि बेचा कैसे जाता है फिर उसे हर संभव कोशिश करनी होगी कि उसका प्रबंदन उसे plumbing सेवाएं बेचने का अफसर दे उसका भविश्य उस पर निर्भर करता था लेकिन पहले उसे ये सीखना था कि पेशेवर रूप से बेचने के नए और ज्यादा उचे भुकतान वाले काम को कैसे करना है सिर्फ एक साल बाद वो एक और सेमिनार में आया और उसने अपनी कहानी बताई उसने लोट कर अपने बोस को बताया था कि वो विक्री के छेतर में जाना चाता है उसके बोस ने उसे हताश करते हुए कहा था कि प्लमबरों में उस कटोर अंतर वैक्रीत्व काम के लिए बहुत कम कोशल होता है जो एक जटल सेवा को बेचने के लिए जरूरी होता है इस पर उस Plumber ने बहुत से पुछा कि उसे उनके सामने ये साबित करने के लिए क्या करना होगा कि वो अच्छी तरह बेच सकता है लंबी कहानी को संशेप में बताते हुए उन्होंने उस Plumber की ये सीखते में मदद की कि उनकी सेवाईं कैसे बेची जा सकती है उसने अपनी खुद के समय में मैनुवल पड़े और अतिरिक पाठेकरम किये उसने पुस्तक के खरीदी, आडियो प्रोग्राम सुने और वो अपनी कमपनी के सेल्स पीपल के साथ समय बिताने लगा अब एक साल गुदर चुका है, वो पांच महीने से फून कालिक सेल्समेन है वो Plumber के रूप में जितना कमाता था, आज उससे दुगने से भी जादा कमा रहा है लेकिन सबसे बड़ी बात, वो खुद के और अपनी काम के बारे में पहले से कहीं ज़्यादा खुश और ज़्यादा उत्साही है उसे बेशनी के छेतर से प्रेम है और वो मानता है कि अपना करियर बदलने का उसका निन्य वो सर्वस्वेश्ट निन्य था जो उसने कभी लिया ये उन असंग के कहानियों में से एक है जो बरसों में बार बार दोहराई जाती है हर मामले में इनसान ने अपने जीवन की गुणवत्ता को बहतर करने के लिए अपनी शक्तियों को खोजा और विक्सित किया आप भी ऐसा ही कर सकते हैं वास्तव में ये आपकी की हुई सबसे महतपुन चीजों में से एक हो सकती है कमाने की योगेता आपकी सबसे मूलेवान वित्य संपत्ती है पैसा कमाने या परिणाम पाने की आपकी योगेता के लिए ही कोई आपको अच्छे पैसे देगा यदि इसे बजार में उचित रूप से लागू किया जाए तो ये एक तरह का हैंड पंप बन जाती है अपनी कमाने की योगेता पर सही तरह से सही जगह पर काम करके आप इस हैंड पंप से जीवन से हर साल लाखों डॉलर निकाल सकते हैं आपका समुचा ज्यान, शिक्षा, अनुभव और योगेताएं आज आपकी कमाने की योगेता में योगदान देती हैं आपकी कमाने की योगेता किसी खेज जैसी होती है अगर आप इसकी उत्कृष्ट परवाह नहीं करते हैं तो ये नश्ट हो जाती है अगर आप इसे पोशन नहीं देते हैं, इसकी जुताई नहीं करते हैं, इसकी सिचाई नहीं करते हैं और नियमत रूप से खाद नहीं डालते हैं, तो ये आपकी मन चाही फसल उत्पन करने की योगेता बहुत जल्द ही खो देगा सफल इस्तरी पुरुष वे हैं जो अपनी कमाने की योगेता के महत्व और मूले के बारे में बेहत जागरुक हैं वे इसे कभी नजर अंदाज नहीं करते हैं, वे इसे बहतर बनाने के लिए हर दिन काम करते हैं और बाजार की मांगों के अनुरूप रखते हैं जीवन के एक भारी जिम्मेदारी बेचने योग्या किसी महत्वण योग्यता को पहचानना, विक्सित करना और कायम रखना है आपको कोई ऐसी चीज करने में बहुत अच्छा बनना चाहिए जिसकी बाजार में भारी मांग हो अपनी शक्तियों का पता लगाने के लिए आपको अपने भीतर कहराई में देखना होगा आपको अपनी सारी संभावनाओं की चानबीन करने के लिए तयार रहना होगा फिर आपको अपनी व्यक्तिगत दिशा और उन लक्षों के बारे में निर्णा लेना होगा जिने आप हासिल करना चाते हैं आप व्यक्तिगत प्रणनेतिक नियोजन के अभ्यास में सनलगन होकर अपनी सची शक्तियों को पहचानना शुरू करते हैं ये तब शुरू होता है जब आप पस्टता से अच्छी तरह सोचते हैं कि आप किस में विश्वास करते हैं और आप किस के पक्ष में खड़े हैं। व्यक्तिकत पड़ताल के इस पहले हिस्जे को मूल्लेस पस्टिकरन कहा जाता है। आप खुद से पूछते हैं, मैं किन मूल्लेों और सद्गुणों को सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ, तथा अपने जीवन में उनका अभ्यास करना चाहता हूँ। यदि आप कामकाज के छेत्र में अपनी शक्तियों को खोजना चाहती हैं, तो अपने व्यक्तिकत मूल्लेों को इस तरह प्रभाशित करें, जैसे वे आजीवी का कमाने में लागू होते हैं। जिन मूल्लेों को कमपनिया अपनाती हैं, अपने कामकाज जीवन को उनी के इर्द-गिर्द विवस्थत करें। मिसाल के तोर पर कमपनिया और व्यक्ति दोनों ही अक्सर ऐसे मूल्ले चुनेंगे जो इमानदारी, गुणवत्ता, दूसरों के प्रतिसम्मान, सेवा, मुनाफा, नवाचार, उद्यमिता, बाजार का नेतरत्व आदी। जन्रल इलेक्ट्रिक ने अपना एक मूल्ले ये तै किया, कि ये अपने हर प्रोडक्ट में गुणवत्ता वा बजार हिस्सदारी के दृष्टी से पहले या दूसरे स्थान पर रहेगी। यदि ये पहला या दूसरा स्थान हासल नहीं कर सकती, तो ये या तो विकास करने के हर संभव कोशिश करेगी या फिर उस बजार को पूरी तरह से छोड़ देगी। आप अपने कामकाज के संदर्भ में अपनी इस्तिती को परिभाशत करने के लिए इन ही या ऐसे ही मूल्यों का इस्तमाल कर सकते हैं। आपके निती तै होगी। अगला कदम ये है कि आप अपना व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट बना ले। ये वैसे व्यक्ति का स्पष्ट लिखित वर्णन है जैसे आप अपने कामकाज जीवन में बनना चाहते हैं। आप क्या चाते हैं कि दूसरे लोग आपके बारे में किस तरह सोचें और आपका वर्णन किस तरह करें। ये व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट विशिष्ट वित्तिय, व्यवसाइक या विक्री लक्षत तै करने से भी ज़्यादा महतपून है। जब आप ये लक्षत तै कर लें कि आप कितना कमाना चाहते हैं तो आपको एक मिशन स्टेटमेंट बनाना चाहिए। जिसमें लिखा हो कि उस धनराशी को कमाने के लिए आप कैसे व्यक्ति बनने का इरादा रखते हैं मिसाल के तौर पर आप कह सकते हैं मैं एक असाधारन सेल्स परसंड हूँ मैं सू व्यवस्थित, मैनती, पूरी तरह तैयार, तकरात्मक, उत्साही और किसी दूसरे से ज़्यादा अच्छे तरह अपने गराहकों के सेवा करने पर कहराई से एकागर हूँ अगर ये आपका मिशन स्टेटमेंट है, तो अब आपके पास उन व्यवस्थापक सद्धानतों की श्रंखला है इनका इस्तमाल आप अपने करियर के चुनावों, अपनी व्यक्तिगत और पेशेवर विकास, गतिविधियों और हर दिन की कामकाजी समय सारनी में मार्ग दर पर्ष्ट मिशन स्टेटमेंट उन छेत्रों को भी स्पष्ट करता है, जहां आप अपने लक्षा हासल करने के लिए पहतर बनने वविकास करने का इरादा रखते हैं। बहुत सारे उदेश्यों को हासल करने के लिए बहुत सारे तरीकों से किया जा सकता है। संसादनों के समूह के रूप में आपके पास समय और उर्जा की मातरा सीमित होती है। इसलिए आपको अपने समय और उर्जा का उपयोग सर्वच प्रात्मिक्ता के अधार पर और सबसे अच्छी तरह करना चाहिए। पीछे खड़े होकर कलपना करें कि आप खुद को किसी दूसरे व्यक्ति की निगाहों से तटस्तता से देख रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि सर्वच्वेश्ट परिणाम हासल करने के लिए आप खुद का इस्तमाल कैसे कर सकते हैं। खुद को अपने नियोकता या बॉस की तरह देखें। अपने परिणामों को अधिक्तम करने के लिए आप खुद को कैसे काम सौप सकते हैं। एक फ्यक्ति साल भर में हर सप्ता औसतन तीन बिक्रिया कर रहा था और साल भर में 45 डॉलर कमा रहा था। अपनी शक्तियों और गतिविदियों का विशलेशन करने के बाद उसने तै किया कि वो प्रॉस्पेक्टिव, क्वालिफाइं और क्लोजिंग के तीन छेत्रों में बहतर बन सकता है। उसका अनुमान था कि इन छेत्रों में बहतर बनने के बाद वो अपनी साप्ताहिक उसत बिक्री को तीन से बढ़ा कर चार कर सकता है, जो उसने चंद महीनों में कर लिया. उत्पादक्ता बढ़ने के फल स्वरुप उसकी आमदनी तीजी से बढ़ी, वो एक साल में 45,000 के बजाए 60 डॉलर कमाने लगा, इन तीन छेत्रों में ज्यादा शक्तिशाली बनकर वो हर सप्ता एक बिक्री ज्यादा करने लगा, इससे उसकी आमदनी लगबक तुरंत ही एक तिहाई बढ़ गई, इससे भी ज्यादा महतपून ये था कि उसे एहसास हुआ कि एक तिहाई ज्यादा प्रभावी बनकर वो अपने कामकाजी वर्षों की उत्पादक्ता को एक तिहाई बढ़ा रहा है, यानि वो खुद को ऐसी इस्तिती में ला रहा है कि 40 साल के कामकाज में वो जितना कमाता अब वो उतना ही 30 साल के कामकाज में कमा सकता है, दरसल वो समान वित्य परिणाम हासल करने के लिए अपने 10 साल की कड़ी महनत बचा रहा था और इसके लिए वो सिर्फ उन मुख्य परिणाम छेत्रों में थोड़ा बहतर बन रहा था, जहां ये सबसे म धान्तों को लागू कर दें, एक बार जब आप अपने मूल्यों को परिभाशत कर लें और अपने मिशन स्टेटमेंट को लिख लें तो इसके बाद वाले कदम को स्थितिगर्थ विशलेशन कहा जाता है, कई बार इसे प्रदर्शन ओड़ेट कहा जाता है, ये खुद का प प्रदर्शन ओड़ेट शुरू करते हैं, इन में से एक प्रशन ये होना चाहिए, मेरी वे योगताएं कौन सी हैं, जिने बेचा जा सकता है, इस बारे में सोचे, आप ऐसा क्या कर सकते हैं, जिसके लिए कोई दूसरा आपको पैसे देने को तयार हो, आप कौन सी चीज खा आप अपने ग्यान और योगताओं को लागू करके जो परिणाम पाने में सक्षम होते हैं, काफी हद तक उनी से जीवन में आपके पुरसकार तै होते हैं, यदि आप अपने पुरसकारों की गुणवता और मात्रा को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको जादा वह बहतर पर लोगता को बढ़ाना होगा, अर्ल नैंटिंगेल ने एक बर कहा था कि आपके आमदनी तीन चीजों से तै होगी, पहला आप कौन सा काम करते हैं, दूसरा आप उस काम को कितनी अच्छी तरह करते हैं, और तीसरा आपका विकल्प खोजना कितना मुश्किल है, शिरम बाजा किसी ऐसी चीज के लिए जादा भुकतान नहीं करता है, जो उसे कम में मिल सकती है, इसका मतलब है कि जादतर मामलों में आपको हमेशा नियूनतम भुकतान दिया जाएगा, जो आपको किसी दूसरे संगठन में जाने से रोकने के लिए आवशक है, अबराहम लिंकन ने कहा था कि किसी व्यक्ति के पास जो एक मातर सुरक्षा हो सकती है, वो है किसी काम को असाधारन अच्छी तरह से करने की योगता, आपकी आमदनी की उचाई काफी हद तक इस बात से तैह होगी कि आप अपने काम को कितनी अच्छी तरह करते हैं, और आपका विकल्प होजना कित मुश्किल है, जिन छेत्रों में कर्मचारियों को असानी से हटा कर दूसरे को रखा जा सकता है, वहां कर्मचारियों को रोके रखने के लिए आवशक निउन्दम राशी दी जाती है, आपका एक लक्षय ये होना चाहिए कि अपने चुने हुए छेत्र में इतने अच्छे बन जाएं, ताकि आपको हटा कर किसी दूसरे को रखने की लागत बहुत जादा हो, यही इस बात को सुनिश्यत करने का एक मात्र तरीका है कि आपको हमेशा अच्छा भुकतान मिले, आपको अपना काम उतकरष्ट अंदाज में करना चाहिए, ताकि कोई उतने पैसों में उस तरह के परिणाम नहीं पा सके जो आपको मिलते हैं, यह निर्ने लेना आप पर है कि अपने गुड़ों और योगताओं का इस्तमाल इस तरह कैसे करें, जिससे आपको अपने समय वा उर्जा का सबसे ज़्यादा रिटन ओन इंवेस्मेंट मिले, यह काम आपके लिए को और आपको अफसर भी दे सकती हैं, लेकिन अंतिम विशलेशन में आपके सिवा कोई भी वे अत्यंत महतपूर निनय नहीं ले सकता, जो आपके भविश्य और आपके तक्दीर को तै करेंगे, आपको नियमित रूप से खुद से कुछ सबाल पूछने चाहिए, आपको क्या करने में सबसे जादा आनंद आता है, आप अपनी आदर्श नौकरी का वर्नन किस तरह करेंगे, अगर आप कहीं भी कुछ भी करते हुए, कोई भी नौकरी पा सके, तो वे कौन सी होगी, आप क्या करना चाहेंगे, अगर आप लोटरी में 10 लाख दॉलर जीत जाएं, और आ आपको अनंत काल तक के लिए किसी नौकरी को चुनना हो, तो आप अपने समय के साथ वेक्तिगर्द प्रूप से क्या करने का चुनाओ करेंगे, अपनी शक्तियों का खुलासा करने के लिए खुद से पूछे, मेरे अनूठे गुण और योगिताईं क्या हैं, आप अतीत मे किसमें अच्छे रही हैं, आप कौन सी चीजें आसानी से करते हैं, जो दूसरों को मुश्किल नजर आती हैं, आपको काम के किन छित्रों में सर्वश्रेष्ट परिणाम मिलते हैं, आपको किस तरह के काम में सबसे ज़्यादा खुशी मिलती हैं, इन प्रश्णों के अनुभवों, प्रश्ट भूमी और रुच्यों के फल्स्वरूब गुड़ों वर योगिताओं का एक अनूठा दुरलब तालमेल है, आपके पास किसी चीज में बेहत अच्छा होने के जन्मजात योगिता है, ये पता लगाना आपके जिम्मेदारी है कि वो कौन सी चीज है, फिर बिना किसी शर्ट या रुकावट के, उसमें अपना पूरा दिल जोगने के लिए भी आप ही जिम्मेदार हैं, जब आप ये तै करते हैं कि आप किस चीज को करने में सचमुच आनंदित होते हैं और फिर पूरे दिल से इसके प्रति समर्पित होते हैं, तब ही आप सचमुच खुश और संतुष्ट महसूस करेंगे, अपनी वर्तमा नौकरी और योगिताओं पर नजर डाले, वह खुद से पूछे, मैं तीन से पांच साल में कहां पर रहना चाहता हूँ, आप किस तरह का काम करना चाहेंगे, आप किस तरह के लोगों के साथ काम करना चाहे आप जिम्यदारी का कौन सा स्तर चाहते हैं, आप कितना पैसा कमाना चाहेंगे, आप देश के किस हिस्से में रहना चाहेंगे, अपनी कलपना को कुछ समय के लिए खुल कर विचरन करने दें, कलपना करें कि आप जो भी, जहां भी कर्या बन सकते हैं, उसकी कोई सीमा नहीं कलपना करें कि आपके सामने सभी विकल्प खुले हुए हैं, आज ही अपने जीवन और कामकाज पर सामान्य द्रश्टी डाल कर खुछ से पूछें, मैं किस तरह के लोगों की सबसे ज़्यादा प्रसंसा करता हूँ, उनके जैसा बनना चाहता हूँ, आप किसे जानते हैं, जो वैसा काम कर रहा है, जो आप करना चाहते हैं, और वैसा जीवन जी रहा है, जैसा आप जीना चाहते हैं, वैसा बनने के लिए आपको अपने जीवन में कौन से परिवर्दन करने हूँगे, याद रखें, किसी ने आज तक जो भी किया है, उसे कोई दूसरा भी कर सकता ह सारी कारोबारी योगताईं और जादतर दूसरी योगताईं सीखी जा सकती है आप हू बहू कभी किसी दूसरे व्यक्ति जैसे नहीं बन सकते लेकिन आपको इसकी जुर्वत भी नहीं है आप दूसरे लोगों की सफलता और उपलब्दी का इस्तिमाल मिसाल और दिशा निर्देशों के रूप में कर सकते हैं जिससे आपको ये निर्णय लेने में मदद मिलती है कि आप अपनी खास यात्रा के अंत में कहां पहुँशना चाहते हैं हैरॉल जैनिन, ITT के पूर्व, CEO और अमेरिके इतिहास के सबसे सफल विवसाइक, Executives में से एक थे वे हमेशा कहते थे, लक्षय से शुरू करो और पीछे की तरफ काम करो ये निर्णय लें कि आप भविश्य में किस समय कहां पहुँशना चाहते हैं और फिर वर्तमान दिन तक पीछे की योजना बना कर तै करे कि वहाँ पहुँचने के लिए आपको क्या करना होगा अपने शक्तियों और कमजोरियों का सच्चा आंकलन करे संभावित अवसर के छेत्रों का आंकलन करे और उन कम्यों का भी आंकलन करे जो आपको रोक सकती हैं तब आप भविश्य की ओर देखने के लिए आदर्श इस्तिती में होंगे तब आप ये निर्मे लेने की आदर्श इस्तिती में होंगे कि आप क्या पाना चाहते हैं और इसे हासल करने के लिए आपको क्या करना होगा अपनी शक्तियों का पूरा उपयोग करने के लिए आपको किस अतरिक्त ज्यान की आवशक्ता होगी आपको क्या सीखने के जरुवत होगी आपको कौन सी पुस्तकें पढ़ने होगी आपको कौन से ओडियो प्रोग्राम सुनने होगे आपको कौन से कोर्स करने होंगे कई लोग 40-50 साल की उम्र के बाद दुबारा कॉलेज में पढ़ने जाते हैं और किसी बिलकुल नए पेशे या करियर के लिए प्रशिक्षन लेते हैं फिर वे 10-20 साल तक अपने नए छेत्र में अभ्यास करते हैं विशशग्यों के अनुसार वर्तमान परिद्रश्य में आम आदमी 2 साल या अधिक तक चलने वाली 14 अलग-अलग पूर्ण कालिक नौकरियां करेगा उसके 5 अलग-अलग करियर होंगे 80 प्रतिशत से अधिक विश्व विध्याले के विध्यार्थी सा तक होने के 2 साल के भीतर अपने अधियन के छेत्र से बिलकुल अलग छेत्रों में काम करेंगे आप आज जहां हैं वहां सर्फ भविशे की भूमिका है आपकी अंतिम मंजल और रहा की मंजलों का निर्ना लेने की कुझी ये है कि आप अपने भीतर कहराई तक देख कर ये तैकरी कि आप कौन हैं और किस में अच्छे हैं आपकी अनूठी शक्तियां और योगिताईं क्या हैं और आप अपने मन चाहे जीवन को बनाने में उनका अधिक्तम दोहन कैसे कर सकती हैं आप जहां हैं और आप जहां सचमुच पहुचना चाहते हैं उसके बीच कौन सी बाधाईं खड़ी है कौन सी चीज आपको अपने सर्व श्रिष्ट इस्तर पर परदशन करने से रोक रही है कौन सी चीज आदर्श नौकरी पाने या जीवन को आदर्श बनाने में बाधक है आप आज जहां हैं वहां से अपनी मन चाही जगय तक पहुचने के लिए आपको आज से क्या करना चाहिए इन प्रशनों को पूछना और इनका जवाब देना श्रेष्ट व्यक्ति के निशानी है जो कुछ वर्शों में ही इतना ज़्यादा हासल कर लेगा जितना आम आदमी अपने पूरी जिंदगी में हासल नहीं कर सकता व्यक्तिगत रणनेतिक नियोजन में आपका लक्षय हमेशा ये होना चाहिए कि आप बाजार के चुने हुए विशेश छेत्र में नेतरत्व हासल कर लेगा कारोबार में नेतरत्व का अर्थ है कम्पनी की उतक्रष्टता का छेत्र तै करने की योगयता व्यक्तिगत नेतरत्व का भी यही अर्थ है ये अपनी उत्क्रष्टता के व्यक्तिगत छेत्र को चुनने की आपकी योगता और दाईत्व है व्यक्तिगत नेतरत्व में असाधारन परिणाम हासिल करने के लिए समर्पन के जरुरत होती है आप किन छेत्रों में काम करने जा रही हैं ताकि आपको ऐसे परिणाम मिले जो आम आदमी हासल करने की उमीद नहीं कर सकता आपके शक्तियों का खुलासा करने और परिभाशित करने की पूरी प्रक्रिया का एक ही लक्षे है कि आप सर्व श्रेष्ट बनने का निर्ड़े ले ऐसा कौन सा काम है जिसे आप और सिर्फ आप ही कर सकते हैं जिसे अगर अच्छे तरह किया जाए तो उससे आप पर और आपके जीवन पर असाधारन फर्क पड़ेगा ऐसा कौन सा काम है जिसे आप इस समय कर सकते हैं या जिसे आप भविश्य में करना सीख सकते हैं जिसकी उपलब्दी से आपके लगाए समय और जीवन की मात्रा में सबसे ज़्यादा लाब हो सकता है अब सबसे एहम सवाल ये है आप खुद की और अपनी वेक्तिगत सेवा कॉर्परेशन की मार्केटिंग कैसे करेंगे ताकि आपको अपने काम में सरवचो मुनाफ़ा हो अपनी सफल मार्केटिंग की चार कुंजिया है ये हैं विशेशग्यता, भिन्नता, विभाजन और एक आग्रता विशेशग्यता के लिए ये आवशक होता है कि आप एक खास शेत्र में अपने ग्रहकों और कम्पनी के लिए एक खास परिणाम पाने पर ध्यान केंद्रित करें इसका मतलब है कि आप पाकी सब चीजों को हटा कर एक या दो चीजे तैर करते हैं जिने आप करने वाले हैं ये विशेशग्यता कोई ऐसी चीज हो सकती है जिसे आप करते हैं या ये कोई प्रॉडक्ट या सेवा हो सकती है जिसे आप बेजते हैं ये एक खास प्रकार का ग्राहक या बाजार का हिस्सा हो सकता है, जिसकी सेवा करने का आप चुनाव करते हैं। चारों और संभावनाओं की तलाश करने पर वो कौन सा एक छेत्र होगा जिसमें आप विशेशग्यता हासल करें। वे ग्राहक, प्रोडक्ट, सेवाई, व्यविसाई, आवशक्ताई, उध्योग और अफसर कौन से हैं जिनका विचार आपके मन में आता है। वे बाजार के किसी खास छेत्र में वर्चस्व जमाकर, मशूर और सम्मानित बनते हैं। आपके लिए बाजार का वो खास छेत्र कौन सा है, ये क्या होना चाहिए, ये क्या हो सकता है, कैसे, कहां, कब और क्यूं, आप प्रियास के किसी खास छेत्र में विशेशग्यता हासल करने जा रही हैं। ये निर्ने शायद आपके करियर का सबसे महतपूर निर्ने है। रन्नेते की योजनाकार माइकल कामी ने एक बार कहा था, जो लोग भविश्य के बारे में नहीं सूचते हैं, उनका भविश्य नहीं हो सकता। कई लोग अपनी नौकरियां गवा देते हैं और लंबे समय तक बेरोजगार रहते हैं। ऐसा अकसर इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने जीवन की सड़क पर पर्याप्त दूर तक नहीं देखा था और खुद को पर्याप्त अच्छी तरह तयार नहीं किया था। इसलिए जब उनकी वर्तमा नौकरी खतम हुई तो उन्होंने खुद को अचानक किसी एका की सड़क पर बिना इंधन के पाया और नियमित वह अच्छे वेतन वाली नौकरी पाने के लिए उन्हें लंबी दूरी तक पैदल चलना पड़ा। अपने साथ ऐसा ना होने दे। क्या हो सकता है या क्या होना चाहिए। फिर खुद से पूछें अगर मैं आज ये नौकरी नहीं कर रहा होता तो इसके बारे में अपने वर्तमान ग्यान के अधार पर क्या मैं इसमें आज दुबारा जाता अगर मुझे ये दुबारा करना होता। ये पूछते समय खुद के साथ पूरी तरह इमानदार रहें। अपने वर्तमान ग्यान के अधार पर क्या मैं इसमें आज दुबारा जाता। इस प्रश्ण को विशेशग्यता के अपने वर्तमान छेतर पर लागू करें। ये प्रश्ण अपने काम के हर हिस्से के बारे में पूछें। इस संभावना पर विचार करने के लिए तयार रहें कि आप गलत छेतर में हैं या गलत कंपनी के लिए काम कर रहे हैं या गलत नौकरी कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आप इस पल अपने लिए बिल्कुल सही काम कर रहे हो, हो सकता है कि आप पहले से ही अपनी सारी शक्तियों का दोहन कर रहे हो, हो सकता है कि आपका वर्तमान काम आपकी पसंद और नापसंद, आपके स्वभाव तथा आपके व्यक्तित्व के लिहाद से आप आने वाले महीनों और वर्षों में कहां होना चाहते हैं। भविश्य की भविश्यवानी करने का सर्वश्यष्ट तरीका खुद इसका निर्मान करना है। अपनी मार्केटिंग करने की दूसरी कुझी है भिन्दता। इसके लिए जरूरी है कि आप किसी तरह अपने प्रतिसफर्दियों से अलग और बहतर बने। अनूठे बनके आपके छेतर क्या हैं? भीड से अलग दिखने के लिए आप क्या कर रही हैं? आप खुद को ऐसे कैसे तयार कर सकते हैं ताकि आप अपरिहार्य बन जाएं और किसी दूसरे के लिए आपके जगह लेना असंभव हो जाएं। याद रखें, शिखर पर कभी भीड नहीं होती। जो लोग अपने छेतरों में बहुत अच्छे होते हैं, उनकी मांग हमेशा रहती है। फिशायद ही कभी बेरोजगार होते हैं। उन्हें हमेशा सबसे ज़्यादा भुक्तान मिलता है और सबसे तेजी से प्रमोशन मिलता है। आपका मुख्य लक्ष अपने काम में बेहद उतकृष्ट बनना है और बहतर बनते रहना है। कारोबार और कामकाज के संसार में परिणाम ही सब कुछ है। परिणाम ही वो एक मात्र पैमाना है जो मायने रखता है। सारे कारोबारी, परिणाम, वित्य संदर्भ में परिभाशत किये जा सकते हैं। आप विक्री, आमदनी और मुनाफे पर जितना जादा सकरात्मक प्रभाव डालते हैं, आप उतने ही जादा मुल्यवान बनते हैं। खुद को बाकी सबसे अलग करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने ज्यान और योगिताओं को इस बिंदू तक बढ़ा लें, जहां आप परिणाम पाने में किसी दूसरे से बहतर बन जाएं। आप में ऐसे विशेश गुण और योगिताओं हैं जो आपको अब तक किसी दूसरे इंसान से अलग और अनूठा बनाती हैं। आपके जैसे किसी दूसरे इंसान के होने के संभावना पचास अरव में एक से भी जादा है। शिक्षा, अनुभव, ज्यान, समस्याओं, सफलताओं, मुश्किलों, चुनोतियों और जीवन वा लोगों को देखने वा प्रतिक्रिया करने के आपके अनूठे तरीके का उलेखनिय वा असाधारन मिश्रण सचमुच आपको पूरे संसार में असाधारन बना देता है। आपके भीतर इतनी शमताएं भरी पड़ी हैं, जिने विक्सित करने पर आप जिन्दगी में अपनी हर मनचाही चीज हासल कर सकते हैं। डैनिस वेटली कहते हैं, अगर आप सौ जीवन भी जीए, तब भी आप अपनी पूरी संभावना का इस्तमाल नहीं कर सकते। भले ही आप सौ साल और जीए, तब भी आप अपनी जन्मजाट शमता के एक छोटे से हिस्से से जादा का इस्तमाल नहीं कर सकते। आपको खुद का और अपने जीवन का विशलेशन करके ये निर्ना लेना चाहिए कि आप अपने किन्द गुणों का दोहन करने वाले हैं और उन्हें उनके अधिक्तम स्तर तक विक्सित करने वाले हैं। लीडर्स का एक गुण ये होता है कि वे इस बारे में लगातार सोचते हैं कि उनकी अंदरूनी योगताओं और उनकी बाहरी परिस्तियों को देखते हुए वे खुद को सबसे अच्छी तरह कैसे रख सकते हैं ताकि उन्हें सर्वश्रिष्ट परिणाम मिल जाएं। आपको भी इसी तरह सोचना चाहिए आपकी व्यक्तिगत उतक्रिष्टता का छेतर क्या है आप इस वक्त किस चीज में खास अच्छे हैं अगर चीजे उसी तरह चलती रहें जिस तरह वे हैं तो आपके भविश्य में यानि तीन से पांच साल के भीतर किसमें अच्छा बनन की संभावना है क्या आपका सरवच गुण बेचने योग्य है जिसकी मांग बढ़ रही है या फिर आपका छेतर उस तरह से बदल रहा है कि इसकी बराबरी पर रहने के लिए आपको भी बदलना होगा अगर आप अपने जादा गुणों और योग्यताओं का विकास करे तो अपने वित्य भविश्य की बागडोर अपने हातों में थामना चाहते हैं तो आपकी उत्कृष्टता का छेतर क्या होना चाहिए जब आप विशेशग्यता का छेतर चुणने के लिए अपने वर्तमान और अतीत के अनुभव पर नजर डालते हैं तो आप खुद से ये बे अपने वर्तमान इस्तिती तक आप कैसे आए आपने ऐसे कौन से गुड़ और योगितां जीवन में विक्सित कर ली हैं जो आपके लिए आसान नजर आती हैं वे कौन से चीजे हैं जो आप अच्छी तरह कर लेते हैं लेकिन जिनमें ज़ादतर लोगों को मुश्किल आती ह वे कौन से काम और गतिविधियां हैं यहने करने में आपको सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। वे कौन से चीजी हैं जिनके लिए आप अंदर से सबसे ज़्यादा प्रेवित होते हैं। वे कौन से चीज़े हैं जिने करते समय आपको सबसे ज़्यादा खुशी मिलती है अपनी शक्तियों का लाब उठाने का एक मुख्य हिस्सा अपने खास काम या करतिविदी में आपकी रुची, रोमांज और उत्साहा का इस्तर है आप जिस शेत्र में सच्मुच आनंद लेते हैं उसमें आप हमेशा सर्विस रिष्ट होंगे और सबसे ज़्यादा पैसे कमाएंगे ये हमेशा ऐसे शेत्र में होगा जिसके बारे में सोचना, बात करना, पढ़ना और सीखना आप पसंद करते हैं सफर लोग अपने काम से प्रेम करते हैं, वे हर दिन काम पर जाने के लिए उतावले होते हैं, काम करने से उन्हें खुशे मिलती है और वे जितने ज़्यादा खुश होते हैं, वे अपना काम उतना ही भैठर करते हैं समय उनके लिए ठहर जाता है, उन्हें समय का होश ही नहीं रहता उनका काम कहां शुरू होता है और कहां खतम होता है, इसके बीच कोई लकेद नहीं होती ये उनके जीवन का हिस्सा होता है विशेश अगयता और भिन्यता के बाद खुद को मार्केटिंग करने की तीसरी कुंजी विभाजन है इसके लिए ये आवशक है कि आप अपने बाजार के खंड कर ले यानि आप अपने पास मौजूद चीज के सबसे अच्छे ग्रहाकों को पहचाने इसमें आप अधिक्तम परिणाम पाने के लिए सबसे अच्छी जगय तै करते हैं ये सच्चाई आपके लिए हमेशा एक बड़ी चुनौती होगी कि आप बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें कर सकते हैं आप बहुत सारी नौकरियों में काम कर सकते हैं आपके सामने लाब उठाने के असीमित अफसर होते हैं और आप जितने बहतर बनते हैं उतने ही जादा दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे आपको जिंदगी भर चुनाव करना होगा आपको विभाजन करना होगा व्यावसाइक मार्केट में हम अपने सारे प्रयास उच्च संभावना वाले प्रोस्पेक्ट्स या संभाविद ग्राहकों पर केंद्रित करते हैं ये हमारी विशेश अगयता के शेतर में वे संभाविद ग्राहक हैं जो हमारी प्रतिसपर्दी लाब, हमारी उत्क्रिष्टता के छेत्र के सबसे ज़्यादा प्रसंचत है ये वे लोग हैं जो सबसे जल्दी खरीटते हैं और उनके लिए गुणवत्ता भाव के छोटे मोटे फर्क से ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है अपने मार्केटिंग करने में आपका मुख्य लक्ष एक ऐसे नौकरी या करियर खोजना है जहां आपके खास गुणों और अनूठी योगिताओं को बहुत महत्वप दिया जाता हो तथा अच्छा भुकतान मिलता हो आपका लक्ष कोई ऐसे जगया खोजना है जहां आप उस काम को करके सबसे ज़्यादा कमा सके जिसे आप उतक्रिष्ट अंदाज में करते हैं ये आपका चुना हुआ बाजार खंड बन जाता है करियर बदलने वाले सेमिनारों में हम लोगों को प्रोथसाहित करते हैं कि वे जिन कंपनियों में काम करना चाते हैं उसके मुख्य लोगों से बाचीत करके जानकारी इखटे करें इस तरह वे जानकारी एकत्रत करते हैं जिसके अधार पर वे ये तैग कर सकते हैं कि कोई खास कंपनी या उध्योग उनके लिए सही है या नहीं जब आप अपनी शक्तियों का सही आकलन कर लें तो उसके बाद आप अपने संसार में चारो तरफ देख सकते हैं और खुद से पूर्च सकते हैं कि आपकी शक्तियों की सबसे ज़्यादा कदर कहां होगी और सबसे ज़्यादा भुक्तान कहां मिलेगा। संसादनों के समुह के रूप में सबसे उचे लाब के लिए आपको अपना निवेश कहां करना चाहिए। कई लोग कमपनी के दर्शन और इसकी भावी संभावना की वज़े से किसी खास कमपनी में काम करना चाहते हैं। एरिस्टोटल उनासिज ने तेजी से सफल होने के महतवकांचे युवाओं को सलह देते हुए कहा था कि वे जिस कंपनी में काम करना चाहते हैं, उसमें कोई भी नौकरी करने लगे और फिर काम करते हुए उपर की ओर तरक्की करें AT&T के भूद पूर्व अध्यक्ष ने कॉलिच से निकलने के बाद जमीन के नीचे टेलिफून के तार बिछा कर शुरुवात की थी हैवलेट पैकर्ड की पूर्व सीईओ कारली फ्योरिना ने बिक्री में शुरुवात की थी और उपर का रास्ता तै किया था Xerox के अध्यक्ष गेल मलकेही ने भी बिक्री के छेत्र में ही शुरुवात की थी और वे अंततह बहुत उची तनक्वा पर अध्यक्ष बने अमेरिका की एक बहुत बड़ी एयरलाइन के अध्यक्ष ने जब कंपनी में अपना करियर शुरू किया तो उन्होंने पहले-पहल नाइट शिफ्ट में विमान के टॉलिट साब किये थे अंततह तरक्की करते-करते वे 20 लाग डॉलर सालाने की नौकरी में पहुँच गए कई बेहत सफल इस्तरी पूरश जिन कंपनियों को सचमुझ पसंद करते थे उन्होंने उनके निचले पदकर्म से शुरुवात की थी फिर उन्होंने अपने काम को बेहत अच्छी तरह करने पर ध्यान केंद्रित किया और तरक्की करते गए फ्यक्तिगत मार्केटिंग का चौथा सिधान्त है एकागरता लंबे समय तक एकागरता कायम रखना सारी महान सफलता के पहले आता है आप सबसे पहले अपने खास गुणों और शक्तियों वाले शेतर में विशेशग्यता हासल करने का निर्ना लेते हैं फिर आप अपने चुने हुए शेतर में उतकरष्ट बनने के लिए खुद को अलग करते हैं आप छेतर को संक्रा करते हैं और चुनते हैं कि आप कहां काम करना चाहते हैं और आप क्या करना चाहते हैं। अब आपकी सफलता के कुंजी ये है कि आप अपनी नौकरी में अपना पूरा दिल जोंगते ताकि आप पूरे रास्ते तरक्की करते हुए शिखर तक पहुँच सक बाजार केवल असाधारन प्रदर्शन के लिए ही असाधारन पुरसकार देता है आपने अब तक जो भी किया है उससे आपने अपने चुने हुए छेत्र में असाधारन बनने की बुनियाद रख दी है जब आप उतकरिष्ट काम करने पर पूरी एकागरता कायम रखते हैं और अपने से अपेक्षित सबसे महतपून परिणाम पाने में बहुत अच्छे बन जाते हैं तो आप अपने छेत्र के शीर्ष समूहों में तेजी से उपर उठने लगते हैं याद रखें आपको इस पृत्वी पर गुणों और योगिताओं के बहुत खास मिश्रन के साथ बेजा गया है जिसकी वज़े से आप अब तक हुए हर इंसान से अलग हैं आप आज जो भी हैं, आप आज जो भी कर रहे हों ये उसके करीब भी नहीं है, जो आप सच-पुछ कर सकते हैं आपके लिए लंबे, सुखद और सम्रिद जीवन की कुंजी ये है कि आप अपनी शक्तियों और कमजोरियों का नियमित आंकलन करें उन शेत्रों में बहुत अच्छे बन जाएं, जहां आपको सबसे ज़्यादा आनंद आता है और फिर अपने काम में अपना पूरा दिल जोग दे जब आप ये करते हैं, तो आपका भविश्य असिमित बन जाता है सफलता के शेत्र में शायद सबसे रोमान्चक खोज ये एहसास है कि आप जो चाहते हैं वो बनने, पाने और करने के लिए जिस भी चीज के जवरत है, वो हर चीज आपके भीतर है आपके पास भारी गुण, योगताएं और काबिलियत हैं जो निखरे जाने का इंतजार कर रही है जिस तरह जमीन के नीचे पड़ा तेल का भंडार सतह तक लाए जाने का इंतजार कर रहा है आप अपनी भूमी पर कुवाख होदने के लिए जिस उपकरन का इस्तमाल करते हैं वो अपनी खुद के शक्तियों का दोहन करने का निर्ने है अपनी शम्ता को मुक्त करने की कुझी ये है कि आप अपने भीतर जागें और तै करें कि आप किस चीज को करने के लिए आदर शुरूप से उप्युक्त हैं फिर उसे उतकरिष्ट अंदाज में करने में अपना पूरा दिल जोंग दे जब आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए हर चीज संभव हो जाती है अध्याईच है सफलता के लिए खुद को सही इस्तती में लाएं क्रांती के दौर में आपका स्वागत है जादतर मानवे इतिहास में हम विकास के आदी रहे हैं हम क्रमशह, परिवर्तन वप्रगती के युगों में रहते आए हैं जब घटनाए सीधी लकीर में आगे बढ़ी हैं कई बार परिवर्तन की प्रक्रिया जादा तेज थी, कई बार धीमी थी लेकिन ये हमेशा प्रगती शील नजर आती थी और एक पायदान से दूसरे पायदान पर चड़ती थी जिससे आपको योजना बनाने, भविश्यवानी करने और बदलने का अफसर मिल जाता था आज परिवर्तन की गती ना सिर्फ पहले से ज़्यादा तेज है बलकि ये अनिरंतर शील है यानि ये बीच-बीच में तूटती रहती है ये बहुत से असंबद्ध छेत्रों में हो रही है और हम में से प्रतेक को अनपेक्षित तरीकों से प्रभावित कर रही है सूचना प्रधोगिकेव में परिवर्तन हो रही है जो चिकित्सा के परिवर्तनों से अलग है जो हमारे जीवनकाल और जीवनशैलियों को प्रभावित करती है यातायात में होने वाले परिवर्तन शिक्षा के छेत्र में होने वाले परिवर्तनों से अलग हो रही है जबकि राजनीती के परिवर्तन वैश्विक प्रतिस परधा के परिवर्तनों से अलग हो रही है पारिवारिक संरेचना और संबंधों में होने वाले परिवर्तन देश के अलग-अलग हिस्सों में नए व्यवसायों वा उद्योगों के उत्थान और पतन से अलग हो रहे हैं तीव्र अनिरंतरशील परिवर्तन की ये दर्व बढ़ती जा रही है पल्सवरूप हम में से जादातर उससे कष्ट उठा रही हैं जिसे एलविन टॉफलर ने भविशय का सद्मा कहा था आप इन परिवर्तनों की विशालता के बारे में बहुत जादा नहीं कर सकते लेकिन एक चीज जरूर कर सकते हैं ये है अपने बारे में गंभीरता से सोचना और अपनी सुरक्षा वर स्थायत्व की बन्यादी जरूरतों का इंतजाम करना ये नौकरी के सुरक्षा और वित्य सुरक्षा के छेतरों में जितना महत पूर्ण है उतना किसी दूसरे छेतर में नहीं है आपको अच्छी तरह आजीविका कमाने और अपने लिए आगे आने वाले महीनों वो बर्षों का इंतजाम रखने की अपनी योगिता पर विशेश ध्यान देना चाहिए आपको अपनी आमदनी कमाने की योगिता के बारे में सूचना चाहिए आप आज आजीविका कैसे कमा रहे हैं और आप कल आजीविका कैसे कमा सकते हैं भले ही भविशय लगातार जादा अनिश्चत होता जा रहा है जिसके भविशयवानी नहीं की जा सकती लेकिन आपको आने वाले कल के लिए खुद को सही इस्तिती मिलाना चाहिए आपको नहीं सिर्फ लगातार और गंभीरता से अपने वर्तमान काम और अपनी कमाने की योग्यता के बारे में सोचना चाहिए बल्कि उस काम के बारे में भी सोचना चाहिए जो आप 1, 3 और 5 साल बाद कर रहे होंगे चाहे जो हो आपको वित्य सुरक्षा हासल करने के लिए लक्षवा योजनाय तयार करनी चाहिए Lord Manard कींद ने एक बार कहा था कि आपको भविश्य के बारे में काफी सोचना चाहिए क्योंकि वहीं आप अपना बागी का जीवन पिताने वाले हैं लोग एक भारी गलती करते हैं जिसके बहुत बुरे दीर्ग कालीन परिणाम होते हैं वो गलती ये है कि वे सिर्फ वर्तमान के बारे में ही सोचते हैं और इस बात पर बहुत कम विचार करते हैं कि आने वाले महीनों और वर्षों में क्या हो सकता है आपके भावी खुशी, सुरक्षा, आनंद, संतुष्टी और व्यक्तिगत संतोष के संदर्ब में भविश्य के बारे में सोचने का कोई दूसरा शेत्र इतना महतपूर नहीं है जितना ये है कि आप मध्यम और दीर्ग कालिन भविश्य में आज जीविका कैसे कमाएंगे जाख से जादा पेशेवर कर्मचारियों के छटनी कर दी ये घंटे के हिसाब से काम करने वाले कर्मचारी नहीं थे ये तो वे इस्तरी पुरुष थे जिनहें अमेरिका के सर्वश्रिष्ट विश्व विध्यालियों से चुना गया था रोजगार में आने के लिए उन्होंने चार से तीन दशमलव नौ के निउन्तम ग्रेट पॉइंट हासल किये थे फिर उन्हें दो से पांच साल का प्रशिक्षन दिया गया था जिसके बाद ही वे अपने वर्तमान पद पर आये थे छटनी के वक्त उनके पास उसतन ग्यारा साल का अनुभव था जिसमें सिक्षा और प्रशिक्षन की अवधी को शामिल नहीं किया गया है इसके बावजूद एक ही कमपनी ने इन बेहत बुद्धिमान, बेहत योग्य और अनुभवी एक लाग से जादा लोगों को नौकरी से निकाल दिया ये इस्तरे पुरश घर लोटकर फोन का इंतजार नहीं कर रहे थे कि उन्हें नौकरी पर दुबारा बुलाया जाएगा उनके नौकरियां हमेशा के लिए चली गई थी शिक्षा और अनुभव के माध्यम से उन्होंने जो कुछ सीखा था वो काफी हद तक बासी हो गया था कारेस्थल में इसका बहुत कम महत्व रहे गया था या बिलकुल भी नहीं रहे गया था उनमें से जाधतर को अलग नौकरियों और अलग उध्योगों में दुबारा शुरुवात करनी पड़ी नौकरी से हटाने की ये प्रवर्ती आने वाले वर्चों में गती पकड़ेगी जब हमारे दादा नाना ने काम शुरू किया था तो ये बहुत आम था कि वे बुनियादी सिक्षा हासल करने के बाद किसी कमपनी में काम करने लगे और उसी कमपनी में जीवन भर काम करते रही जब हमारे माता-पिता की नौकरी की बारी आई तो आम तोर पर उन्होंने अपने जीवन में तीन-चार बार नौकरियां बदली हालांकि ये मुश्किल और अशान्तिकारत था 1960 और 1970 के दशक में बेबी बूम पीडी के सदस्य नौकरी के संसार में आए और इस छेत्र में उथल-पुथल वा परिवर्तन के एक नए संसार में दाखिल हुए वे बड़ी कमपनियों और आजीवन रोजगार की तलाश में थे लेकिन अपने काम-काजे जीवन में उन्हें अमुमन छै बार नौकरियां बदलने पड़ी और 30-40 साल के उम्र में नया करियर शुरू करने के नौबद भी आई आज राश्टिय और वैश्विक अर्थ व्यवस्था में उथल-पुथलव परिवर्तन बढ़ चुके हैं नौकरी शुरू करने वाला व्यक्ति 21-65 साल के उम्र के बीच पांच पूर्ण कालिक करियर्स की उम्मीद कर सकता है वो दो साल या इससे ज़्यादा समय की पूर्ण कालिक 14 नौकरियों की उम्मीद कर सकता है फॉर्चन पत्रिका के अनुसार अमेरिका के 40 प्रतिशत कर्मचारी और स्थाई कर्मचारी है इसका अर्थ है कि वे किसी कमपनी के लिए कभी स्ताई रूप से काम नहीं करेंगे कमपनियों के जरुरत के हिसाब से वे इस कमपनी से उस कमपनी तक, इस नौकरी से उस नौकरी तक भटकते रहेंगे उन्हें पूर्ण काले कर्मचारियों से कम भुक्तान मिलेगा और अगर उन्हें स्वास्त सुविधा को पेंशन यूजना के संदर्ब में लाब मिले भी तो बहुत कम मिलेंगे आज 40% कर्मचारी एक साल से कम समय में अपनी वर्तमा नौकरियों में हैं हम चार आर के दौर से गुजर रहे हैं जो हमारे कामकाजी जीवन में जारी रहेंगे ये चार आर हैं री स्ट्रक्शरिंग, री ओर्गनाईजेशन, री इंजेनेरिंग और री इन्वेंटिंग भविशय की अर्थ ववस्ता में बचे रहने और सम्रद होने के लिए आपको इन शब्दों को याद करना होगा उनके अर्थ को पूरी तरह से समझ कर काम करना होगा ये चारों शब्द परिवर्तन और प्रतिस परदा पर प्रतिक्रियाएं हैं री स्ट्रक्ट्रिंग का अर्थ है कारोबार के संसाधनों को दुबारा आवंटित करना ताकि उन उत्पादों वसेवाओं के उत्पादन पर जादा समय तथध्यान खर्च किया जाए जिने ग्रहक सबसे ज़्यादा मूलेवान मानते हैं और बाकी हर शेत्र में कटोती की जाए री ओर्गनाइजेशन का अर्थ है पूरे कारोबार को उलट पलट करना ताकि ज्ञान, प्रध्योगिगी और प्रतिस परदा में परिवर्तनों के साथ सामन जस्या हो सके जो कारोबारी के कई कामों को अनावश्यक या बासी कर देते हैं री इंजेनिरिंग का अर्थ है हर काम और हर कार्य कदम का विशलेशन करने की प्रक्रिया ताकि अनावश्य गतिविदियों को हटाया जाए और पूरी प्रक्रिया को जादा सुचारू वकार्यकुशल बनाया जाए कॉर्पोरेशन में री इंवेंट करने का मतलब ये कलपना करने का साहस है कि कमपनी जलकर खाक हो चुकी है और मुख्या कमपनी को दोबारा शुरू करने जा रही है वे कौन से काम ज़ादा करेंगे और कौन से काम कम करेंगे वे किस छेतर में अंदर जाएंगे और किस छेतर से बाहर निकलेंगे क्या वे अपने वर्दमान व्यवसाई को जारी रखेंगे या वे बिल्कुल नए व्यवसाई शुरू करेंगे एक कहानी है कि ओल और स्वेन एक पुराने मालवाहग जहाज में बैठ कर उत्तर अट्लांटिक पार करके अमेरिका जा रहे थे जहाज एक बड़े तूफान में फस जाता है और तूटने लगता है ओल दोड़कर स्वेन के पास जाता है और कहता है जहाज टूट रहा है ये डूबने वाला है स्वेन कहता है हम क्यूं परवाह करें ये हमारा जहाज नहीं है कई लोग इसी तरह के होते हैं जब वे अर्थ ववेस्था की उदल पुतल के बारे में पढ़ते या सुनते हैं तो वे ये सोचने की गल्ति कर देते हैं कि इसका उनसे कोई लेना देना नहीं है वे दरसल कहते हैं हम क्यूं परवाह करें ये हमारी समस्या नहीं है लेकिन सच्चाई ये है कि हम सभी उसी अर्थ व्यवस्था के जहाज पर बैठे हैं. जो भी चीज जहाज के लिए खत्रा बन सकती है, वो किसी तरह से हमें भी प्रभावित कर सकती है. हम सभी इसमें एक साथ हैं. इसका अर्थ है कि आपको भी अपने काम और गती विद्यों को री स्ट्रक्चर या पुनरगठित करना चाहिए, ताकि आप कंपनी और ग्राहकों के लिए जादा मुलवान योगदान दें. आपको खुद को री ओर्गनाइज यानी पुनरगठित करना चाहिए, ताकि आप ज़्यादा कारेकुशल और प्रभावि धंग से समय वध्यान के अपने सीमित संसाधनों का आवंडन करें. आपको हर दिन अपने काम के री इंजिनेरिंग यानी पुनह संयोजन करना चाहिए, ताकि आप काम की ज़्यादा उची गुडवत्ता और मातरा देने की गति बढ़ा ले. अंत में आपको भविशे के लिए खुद को री इंवेंट करने की सतत प्रक्रिया में रहना चाहिए. शत्रंज के खिलाडी की तरहे आपको दूर तक सोचना चाहिए. आपको शितिच की ओर देखना चाहिए और सोचना चाहिए कि आगामी वर्षों में अपने आमदनी के योगता बनाय रखने और बढ़ाने के लिए आपको कैसा बनना चाहिए. कल्पना करें कि आपकी नौकरी आज से पांस साल बाद कैसी दिखेगी? चूंकि आपके छेतर में ज्ञान संबवत्य हर पांस साल में दुगना हो रहा है, इसका मतलब है कि आपका बीस प्रतिशत ज्ञान और योगता हर साल बासी हो रही है. पांस साल बाद आप एक बिल्कुल नई नौकरी कर रहे होंगे, जिसमें बिल्कुल नई योगताओं और दक्षताओं की जरुरत होगी. खुद से पूछें, मेरे ज्ञान, योगताओं और काम के कौन से हिस्से बासी हो रही हैं? मैं आज ऐसा क्या कर रहा हूँ, जो मैं एक या दो साल पहले नहीं कर रहा था? आज से एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और पांच साल बाद, आपके किन कामों को करने की संभावना है? आपको किस ग्यान और योगताओं की जरुरत होगी? और आप उन्हें कैसे हासल करेंगे? अपने आर्थिक और वित्य भविशे के लिए आपकी क्या योजना है? अपने बहावी नौकरी या नौकरियों की योजना बनाने के लिए अक्सर आपको काम के बारे में सोचने के तरीके में एक बड़ा परिवर्तन करना पड़ता है मानव इतिहास के जादतर हिस्से में 95 प्रतिशत या इससे जादा लोग की आजीवी का जमीन या खेती किसानी के सहारे चलती रहती है जिसने शहरों में रहने वाले चंद लोगों को सहारा दिया है 1776 में जब भाब के इंजन का अविशकार हुआ तो इसके बाद खेती किसानी में कम वेतन वाले और अनुतपादक काम करने वाले लोग शहर आ गए यहां आकर वे उध्योगों में नौकरियां करने लगे जब युद्ध खतम होने के बाद हम सेवा युग में दाखिल हो गए जहां सेवाओं को पहुचाने वाले लोग उतपादक कारखानों में काम करने वाले लोगों से ज़ादा हो गए 1960 के दशक में हम सूचना युग में पहुच गए जहां सेवाओं और उत्पादन के छेत्र में जितने लोग काम कर रहे थे, उससे ज़्यादा लोग सूचना के प्रोसेसिंग व उसे पहुचाने के विवसायों में काम कर रहे थे इन सभी परिवर्तनों के फल्स्वरूप अब हम ज्ञान युब में पहुच चुके हैं आज उत्पादन का मुख्य घटक ज्ञान और उस ज्ञान का इस्तमाल करके दूसरे लोगों के लिए परिणाम हासल करने की योगिता है आज आपकी कमाने की योगिता काफी हद तक आपके ज्ञान और योगिता पर निर्भर है ये उस ज्ञान वा योगिता को इस तरह मिश्रित करने के शमता पर निर्भर है कि आप ग्राहक के पैसों के बदले मूल्यवान योगदान दे तीन का नियम कहता है कि अगर आप वेतन में एक डॉलर कमाना चाते हैं तो इसके लिए आपको तीन डॉलर का योगदान देना होगा जब कंपनी किसी व्यक्ति को रोजगार देती है तो इसमें उसे वेतन जितने ही बाकी खर्च पड़ते हैं क्यूंकि उसे ओफिस की जगह, लाभों, निगरानी और परनीचर, थिर वस्तुओं वा अन्य संसादनों में निवेश करना पड़ता है किसी कर्मचारी को नियुक्त करने के लिए कंपनी को कर्मचारी को दिये जाने वाले बेतन पर मुनाफ़ा भी कमाना होता है इसलिए कर्मचारी को रोजगार में बने रहने के लिए अपनी आमदनी से जादा राशी का योगदान देना होता है इसे दूसरी तरह कहें तो आपकी कमाने की योगता आपको मिलने वाली राशी से जादा होनी चाहिए वरना आपको किसी दूसरी नौकरी की तलाश करनी होगी अखबारों में ऐसे इस तरी पुर्षों के कहानिया भरी रहती हैं जिनने उचे वेतन वाली नौकरियों से हटा दिया गया था और इसके बाद उन्हें मजबूरन बहुत कम वेतन वाली नौकरियां करनी पड़ी ये तो सिर्फ इस बात का उधारन है कि वहाँ किसी व्यक्ति को उसके कमाने की योगिता से ज़्यादा भुकतान दिया जा रहा था इसलिए अब उन्हें एक ऐसी नौकरी खोड़ने पड़ी जो उनके वर्तमान योगदान के मूले के जादा सामन जस्ते में हूँ उनके वेतन में हुई ये कमी, मनमानी, व्यक्ति परक या व्यक्तिगत नहीं है ये तो बस जीवन के सच्चाई है हमारी अर्थ व्यवेस्ता इसी तरह काम करती है लोगों को सटीकता से हमेशा उतना ही भुक्तान दिया जाता है जितने केवे अपनी कमाने की योगिता के अधार पर योग्य हैं ना कम ना जादा भविश्य के लिए खुद को सही इस्तती में लाने के संदर्ब में यहां एक बहुत महतपूर नियम बताया जा रहा है भविश्य शक्षम लोगों का है भविश्य उन इस्तरी पुर्षों का है जो अपने काम में बहुत अच्छे हैं पैर ट्राइली ने अपनी पुस्तक दविनर विदिन में लिखा था जब भी आप बहतर बनने की कोशिश छोड़ देते हैं आपका बत्तर बनना तै हो जाता है इसे दूसरे तरह से कहें तो उतकरिष्ट प्रदर्शन के प्रती समर्पन से कम कोई भी चीज उसत बनने की अचेतन स्विक्रिती है अपनी उध्योग में प्रतिश परदा से उपर उठने के लिए आपको उतकरिष्ट होने की ज़वत है आज आपको अपनी नौकरी कायम रखने के लिए ही उतकरिष्ट होना पड़ता है बाजार बड़ा ही कठोर सुपरवाइजर है आज उतकरिष्टता, गुणवत्ता और मूल्य किसी प्रोड़क्ट या सेवा और किसी व्यक्ती की काम में बेहद अनिवारे तत्व है आपती कमाने की योगता काफी हद तक उस उतकरिष्टता, गुणवत्ता और मूले की अनुभूती से तै होती है, जो दूसरों के मन में, आपके और आपके काम के बारे में होती है बाजार उतकरिष्ट पुरस्कार सिर्फ उतकरिष्ट प्रदर्शन के लिए ही देता है ये उसत से कमतर पुरसकार या बेरोवगारी देता है तमाम हरताले, विरोध, रैलियां और प्रदर्शन इन सच्चाई को नहीं बदल सकते कि आज ग्राहक सबसे कम पैसों में सबसे ज़ादा तता सर्वस्रेष्ट चाहते हैं जो व्यक्ति और कमपनिया प्रतिस परदी डाम पर बहुत उतक्रिष्ट प्रोड़क्ट तता सेवाएं प्रदान करती हैं सिर्फ वही बच पाएंगी ये किसी खास कमपनी या व्यक्ति पर लागू नहीं होता है हमारी अर्थ व्यवस्ता ही इसी तरह का काम करती है कई लोग दूसरों जितने सक्षम या योगे नजर नहीं आते हैं लेकिन इसके बावजूद उन्ही ज़्यादा तेजी से तरक्की मिलती है और अपने करियर में ज़्यादा वेतन मिलता है ये उचित नहीं दिखता है कुछ लोग आगी क्यों निकल जाते हैं जबकि उनसे ज़्यादा कड़ी मेहनत करने वाले दूसरे लोगों को तरक्की और अतिरिक्त पुरुसकारों के लिए दर किनार कर दिया जाता है तथ्य ये है कि भारी सफलता बनने के लिए सिर्फ यही महतपून नहीं है कि आप अपने काम में अच्छे हों बलकि ये भी महतपून है कि अपने काम में दूसरे लोग आपको अच्छा माने इंसान अनुभूती वाले प्राणी हैं वे कैसे सोचते और काम करते हैं ये इस बात से तै नहीं होता कि उन्हें क्या दिखता है ये तो इस बात से तै होता है कि उनकी अनुभूती के हिसाब से उन्हें क्या दिखता है यदि तरक्की के समय आपके सहकर्मी को आप से ज़्यादा काबिल समझा जाता है चाहे उसके अनुभूत कारण जो भी हो तो ये बहुत संभव और काफी आम है कि आपके सहकर्मी को ज़्यादा जिम्मेदारियां और ज़्यादा उंचा वेतन मिलेगा हाला कि आपको लगता है कि मौका दिये जाने पर आप उससे ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं सवभागय से कई चीजें हैं जो आप अपने को नजरों में चड़ाने और करियर में तरक्की की गती को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं नजरों में ज़्यादा चड़ाने का शुरुवाती बिंदू है सक्षमता ये तै करें कि आपकी नौकरी के कौन से हिस्से आपके अधिकारी और आपकी कंपनी के लिए सबसे महतपून हैं इसके बाद उन शेत्रों में बहुत अच्छे बनने का निर्णे लें पड़ें, शोध करें, अध्यन करें, अतिरिक्त कोर्स करें, आडियो प्रोग्राम सुनें और दूसरों की सलहा लें आपके भविश्य की कुण्जी ये है कि आप जो करते हैं दूसरे उसमें आपको बहुत सक्षम समझें और अनुभूत करें केवल यही अनुभूती ही आपको जादा लोगों की निगाहों में ले आएगी, आपकी कल्पना से भी जादा तीजी से उतक्रिष्ट प्रदर्शन की अनुभूती जादा बड़ी जिम्मेदारियों, जादा उचे वेतन, बहतर पद और जादा अफसर के द्वार खोल देगी आप जो करते हैं उसमें अच्छा बनना आपकी रणनेती की बुनियाद होनी चाहिए तभी आप जादा निगाह में आएंगे और अपनी करियर में जादा तरक्की करेंगे हर जगह नियोकता कर्म के इंद्रित इस्तरी पोर्शों की तलाश कर रही हैं उन्हें ऐसे लोगों की तलाश है जो कूद पड़े और काम को जल्दी से जल्दी अच्छी तरह पूरा कर दें जब आप सक्षमता और गती की प्रतिष्ठा बना लेते हैं तो आप बहुत जल्दी ही अपनी कामकाजी परिवेश में सबी मुख्य लोगों की निगाह में आ जाएंगे आप अपने करियर में तीवर मार्ग पर पहुँच जाएंगे आप जो करते हैं उसमें उतक्रिष्ट परदर्शन अनिवार रहे हैं लेकिन ये प्रयाप्त नहीं है दूसरी चीजें भी उस अनुभूती में योगदान देती हैं जो दूसरे लोगों की आपके बारे में होती हैं इन तत्वों में से एक बहुत महतपुन तत्व है सिर्ष से पैर तक की आपकी सकल छवी हाल ही में कर्मचारी एक्जिक्योटिव्स का सर्वे किया गया जिसका निशकर्ष यह था कि उमीदवार से पहले मुलाकात के पहले 30 सेकंड में ही उसे नियुक्त करने या ना करने का निर्णय ले लिया जाता है कुछ शोद बताते हैं कि किसी उम्मिद्वार को स्विकार और अस्विकार करने का निर्णय दरसल उसके चार सेकंड में ही ले लिया जाता है कई बहुत सक्षम इस्त्री पुरुष, नियुक्ती या तरक्की पाने से सिर्फ इसलिए वंचित रह जाते हैं क्यूंकि वे उस भूमिका के लिए उप्युक्त नहीं दिखते हैं लंबे बालों और ढीले कपड़ों वाले एक युवक्त ने एक सेमिनार में पूछा कि दूसरे लोग उसके बाहरी हूले पर इतना ज़्यादा ध्यान क्यूं देते हैं उसने जोड़ दिया कि लोगों को उसका मुल्यांकन उसके चरित्र और उसकी योगिता के आधार पर हो ना कि इस आधार पर कि वो उपर से कैसा दिखता है उसे ये समझाया गया कि उसकी कही बात मानव स्वभाव के विरुद्ध है सच तो ये है कि हम में से हर व्यक्ति दूसरों का मुल्यांकन इस आधार पर करता है कि वे बाहर से कैसे दिखते हैं जिस तरह वे दूसरों के हुलिये से उनका मुल्यांकन करता है उसी तरह वे भी उसका मुल्यांकन करने की स्वतंतरता ले लेते हैं लेकिन छवी और हुलिय के बारे में एक और मुद्दा है। आपके जीवन के कई शेत्र हैं, जिनके उपर आपका कोई नियांतरन नहीं है और जिनका आप चुनाव नहीं कर सकते। लेकिन आपकी बाहरी पोशाक और हुलिय जैसे तत्व पूरी तरह से व्यक्तिगत पसंद य अपने अलंकरण और अपने पूरे हुलिय का चयन करते हैं, ताकि वे संसार के सामने ये कथन रखें कि वे दरसल किस तरह के व्यक्ति हैं। आप जिस तरह बाहर दिखते हैं, वो इस बात का संकेत है कि आप अंदर कैसे दिखते हैं। अगर आपकी आत्मछवी सकरात्मक और पेशिवर है तो आप अपने बाहरी हुलिय को भी ऐसा ही बनाने की मेहनत करेंगे। आपको वैसी पेशाक पहननी चाहिए जैसी आपकी कम्पनी के वरिष्ट लोग पहनते हैं। अपनी नौकरी या पत से दो स्तर उपर की पोशाक पहने। चुकि लोग काफी हद तक आपका मुल्यांकन आपके बाहर से दिखने के आधार पर करते हैं। इसलिए अगर पूरी तरह से पेशेवर और बाहर से अच्छे दिखते हैं, तो लोगों की अनुभूती, सकरात्मक और समर्थन कारी होगी, जो आपके करियर में आपकी मदद कर सकती है। वे आपके लिए ऐसे तरीकों से द्वार खोल देंगे, जिनकी आप इस वक्त कल्पना भी नहीं कर सकते। अपनी दर्शनियता बढ़ाने और लोगों की नजरों में आने का एक और बहतरीन तरीका ये है, कि आप अपने कारोबार या छेतर से जुड़े, एक दो पेशेवर संगठनों से जुड़ जाएं। ऐसे संगठनों में शामिल हों जिनके सदस्यों से आप परिचय करना चाहते हों और जो आपके करियर में आप से आगे हों। तो सदस्यता ले लें। जब आप सदस्य बन जाएं, तो उस संगठन में सक्रिय हो जाएं। जादतर लोग जब किसी क्लब या संगठन के सदस्यता लेते हैं, तो वे नियमित बैठकों में हिस्सा लेने से जादा कुछ नहीं करते हैं। उन्हें लगता है कि वे इतने जादा व्यस्त हैं कि वे स्वैच्छिक संगठन के कामों में सक्रियता नहीं दिखा सकते, लेकिन आप ऐसा नहीं करते हैं, आपका लक्षय एक मुख्य समिती को चुनना है और उस समिती में सेवा करने के स्वैच्छिक पहल करना है, पता लगाएं कि उस संगठन की गति विध किती है, फिर उसे चुन लें, अपने समय, बुद्धी और उर्जा लगाने के स्वैच्छिक पहल करें और व्यस्त हो जाएं, हर मीटिंग में हिस्सा लें, सावधानी से नोट्स लें, कामों की पहल करें, उन्हें समय पर और उतक्रिष्ट अंदाज में पूरा करें, आपक के दिखा देते हैं, कि आप क्या कर सकते हैं, और आप सच मुझ किस तरह के इंसान हैं, आप सबसे प्रभावी अंदाज में मूलवान संपरकों की श्रंखला बढ़ाते हैं, इन समितियों में जिन लोगों से आपका परिचर होता है, वे अंततह आपके काम और आपके करियर म बेहत सहायक बन सकते हैं, आप अपनी दर्शनियता बढ़ाने और लोगों की निगाह में आने के लिए कई और चीज़ें भी कर सकते हैं, जो ज़्यादतर लोगों को नहीं सूचती हैं, मिसाल के तौर पर 105 Chief Executive अफसरों के हालिया अध्यन में ये निशकर्ष दिया गया था, ये निशकर्ष दिया गया था कि दो गुण किसी व्यक्ति को उसके करियर में तेज मार्ग पर पहुचा सकते हैं, पहला गुण है प्रात्मिक्ता तै करने की योगता, यानि दिन के अनंत कामों के बीच महतपूर्ण को गैर महतपूर्ण से अलग करने की योगता, दूसरा ततकालिकता का एहसास या नितीजी से काम करने की काबिलियत। कई मैनेजर भी इस अध्यन की सच्चाई की पुष्टी करते हैं। वे ऐसे कर्मचारी को असाधारन्ट मुल्यवान मानते हैं, जो प्राथमिक्ताएं टै कर सकता है। और काम को जल्दी से पूरा कर सकता है काम पूरा करने में गती और विश्वस्नियता किसी कर्मचारी में बहुत ही मुल्यवान गुण है अगर आपका बौस आपको कोई काम थाम कर निश्चिंत हो सकता है तो आप खुद तेज मालग पर पहुँच जाएंगे इसके बाद आपको प्रमोशन और वेतन वृद्धी मिलना लगभक तया है जादा दर्शनिय बनने और दूसरों की नजरों में चड़ने का एक और तरीका ये है कि आप सकरात्मक मानसिक नजरिया विक्सित करें लोग जिने पसंद करते हैं उनी के आसपास रहना चाहते हैं और उनी को तरक्की देना चाहते हैं खुश मिजाजी और आशावात का निरंतर लगणशील नजरिया सबका ध्यान खीच लेता है जब आप लोगों के प्रती दोस्ताना नजरिया रखने की कोशिश करते हैं तो वे आपके लिए प्रगती के द्वार खोलने की असाधारन कोशिश करेंगे आप अपने कामकाज से जुड़ी योगताओं का लगातार नवीनी करन करके भी अपनी दर्शनियता बढ़ा सकते हैं और महतपूर्ण लोगों की नजरों में आ सकते हैं बस ये सुनिश्चित करें कि ये बात आपके वरिष्ट अधिकारियों को मालूम पढ़ जाए अतरिक्त कोर्स खोजें जिनकी मदद से आप अपने काम में बहतर बन सकते हैं और अपने बस से इन पर चर्चा करें उनसे पूछें कि अगर आप उत्तीन हो जाते हैं तो क्या वे कोर्स की फीस भरेंगे हाला कि ये भी सपष्ट कर दें कि अगर कंपनी फीस ना भी दे तब भी आप वो कोर्स करने वाले हैं अपने बॉस से पूछें कि आपको कौन सी पुस्तके और आडियो प्रोग्राम पढ़ने या सुनने चाहिए विजस भी पुस्तक या आडियो की सलहा दें तुरंत उसे पढ़ने या सुने फिर बॉस को इस बारे में फीडबैक दें और आगे सलहा मांगे आप ये देखकर दंग रह जाएंगे कि ये रणनिती कितनी जल्दी आपको उस व्यक्ति की नजरों में चड़ा देती है जो आपके करियर की हर अवस्था में आपकी मदद कर सकता है बॉस उन कर्मचारियों से बहुत प्रभावित होते हैं जो अपनी कमपनी में अपना मूलय बढ़ाने के लिए जादा सीखने की लगतार कोशिश करते हैं अपने ज्ञान और योगिताओं का नवीनिकरन करने से आपकी करियर की प्रगती की दर बहुत तेजी से बढ़ सकती है संभवत है कामकाजी संसार में आपको 85 प्रतिशत सफलता आपके व्यक्तित्व और दूसरों के साथ प्रभावित संप्रेक्षन की योगिता से मिलती है ये इस बात से तैह होती है कि लोग आपको कितना ज़्यादा पसंद करते हैं और आपका कितना ज़्यादा सम्मान करते हैं आप उनका आत्मगौरव बढ़ाने की तरीकों की लगातार तलाश करके अपने बारे में उनकी अनुभूती काफी सुधार सकते हैं जैसा Ken Blanchard अपनी पुस्तक The One Minute Manager में कहते हैं लोगों को कोई चीज सही करते पकड़ें थोड़ी सी सच्ची प्रशंसा और कद्र नियमित रूप से करते रहें इससे लोग आपको पसंद करेंगे और आपकी मदद करना चाहेंगे वे कभी कबार आपके काम की गलतियों को भी नजर अंदाज कर देंगे प्राय नकरात्मक व्यक्ति के बज़ाए खुश मिजाज व्यक्ति को उसके काम में बहतर माना जाता है जब आप अपने वरिष्ट अधिकारियों के साथ हो तो सम्मान, ध्यान और रुची से सुनने की आदर डालें आप सामने वाले की बात जितनी ज़्यादा इमानदारी और गौर से सुनते हैं वो आपको उतना ही ज़्यादा पसंद करेगा आप पर विश्वास करेगा और आपको अतरिक्त सहायता वजिम्यदारियां भी देगा सभी लीडर उतकरिष्ट श्रोता होते हैं ये प्रभाव के मुख्य कुंजी है अगर आप लोगों को अपनी तरफ करना चाहते हैं तो रुचिकर प्रेश्ण पूछें और जवाब को गौर से सुने अब हम इस अध्याय के मुख्य विचारों को संशेप में बताते हैं यहां आपकी दर्ष्णियता को बढ़ाने की पांच कुंजियां बताई जा रही हैं ताके आप अपने करियर में ज़्यादा सफल हो सकें और ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकें सबसे पहले तो उन महतपून कामों में उतक्रिष्ट बने जिने करने के लिए आपको नौकरी दी गई है अपने चुने हुए पेशे में उतक्रिष्टता ज़्यादा वेतन पाने और ज़्यादा तेजी से तरक्की पाने की पहली सीड़ी है दूसरा, भूमिका के अनुरूप दिखें, काम करें और पोशाक पहने शैलियों, रंगों और कपड़ों के बारे में जानकार बने वैसी पोशाक पहने जैसी आपकी कमपनी के वरिष्ट लोग पहनते हैं कभी किसी चीज को नजर अंदाज ना करें याद रखें, छवी के छेतर में लापरवाही पतन का कारण बन सकती है तीसरा, कमपनी के भीतर और बाहर संपर्क बनाएं आदान प्रदान के नियम का इस्तमाल करें जो सबसे शक्तिशाली नियमों में से एक है हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए अपनी समय और प्रयास का निवेश करने की ताक में रहें ताकि भविश्य में किसी समय दूसरे आपकी मदद करने के लिए अपना समय लगाने और प्रयास करने के इच्छुक रहें किसी भी समुदाई में सबसे सफल इस्तिरी पोरुष वे होते हैं जो सबसे ज़्यादा सफल लोगों को जानते हैं और जिन्हें सबसे ज़्यादा सफल लोग जानते हैं अपने पेशेवर संगठन या क्लब से शुरुवात करें किसी स्थाने परोपकारी संस्था में शामिल हो जिसकी आप परवाह करते हो और जिसका संचालक मंडल भी प्रतिष्ठित हो चौथा, अपनी योगताओं के नवीनी करण के लिए अतिरिक्त कोर्स जरूर करें और ये सुनिश्चित करें कि ये बात हर व्यक्ति को पता चल जाए अपने बॉस से पुस्तक और आडियो प्रोग्राम के बारे में सलहा ले फिर उस सलहा पर अमल करते हुए उसे पढ़ें, सुने और अपनी टिपडियों के साथ अपने बॉस से आगे सलहा मांगे जब आपका बॉस महसूस करता है कि आप सीखने और विकास करने के लिए उत्सुक हैं तो वह आपका मार्ग दर्शक बन जाएगा और सफलता की सीड़ी पर ज़्यादा तेजी से चर्णे में आपकी मदद करेगा मार्ग दर्शन की ये प्रक्रिया कई सफल एग्जेक्योटिव के करियर में बहुत मददगार रही है पाँचवा, सकरात्मक, खुश मिजाज और मददगार बने इस तरह के व्यक्ति बने जिसे दूसरे लोग तरक्की करते देखना चाहें दूसरे लोगों के साथ मित्रता वा दयालुता से पेश आएं और अपने सह कर्मियों से हमेशा अच्छे शब्द बोलें अंतिम विशलेशन में उतकृष्ट इंसान बनने के लिए समय निकालने से आपको लोगों की नजरों में आने अपने जीवन की गुणवत्ता बढ़ाने और पर्मोशन की संभावनाएं बहतर करने में इतनी मदद मिलेगी जितनी किसी दूसरे चीज से नहीं मिल सकती आप ये काम कर सकते हैं बशर्ते आप सच मुझ करना चाहते हूं अध्याय साथ आर्थिक द्रिष्टी से स्वतंत्र बने वित्या रूप से स्वतंत्र बनना जीवन में आपका एक बड़ा लक्षे है आपको इतना स्वतंत्र बन जाना चाहिए कि आपको पैसे के बारे में दोबारा कभी चिंता ना करनी पड़े स्वभागय से आज हम ऐसे युग में रह रही हैं जो समुचे मानव इतिहास का महानतम युग है व्यक्तिगत हों या वित्या आपके पास जितने जादा लक्षों तक पहुँचने के अफसर आज मौजूद हैं उतने कभी मौजूद नहीं रहे एक लाग से जादा अलग-अलग नौकरी की श्रेनिया या अफसर के छेत्र हैं सूचना, प्रद्योगी की और प्रतिस परदा में होने वाले विस्पोर्ट के चलते आप सफल बनने के लिए जो चीजे करते हैं उनकी संख्या हर साल बढ़ती जा रही है आज हमारे समाज को चलाने वाला मुख्य घटक, लगभग, हर व्यवसाई और उद्योग में परिवर्तन की गती है हमारी अर्थ व्यवस्था में होने वाला हर परिवर्तन, रजनात्मक, अल्प संख्यकों को इतने तेज गती से आगे बढ़ाने के नए अफसर और संभावनाई देता है जितना पहले कभी संभव नहीं था लेटिन कहावत है कौर पे दियम याद रखें, इसका मतलब है जी भर के जियो आपको यही करना चाहिए, आपको जी भर के जीना चाहिए आपको दोनों हाथ कोहनियों तक लाकर कूद पढ़ना चाहिए और अपने आसपास के हर अफसर वो संभावना का लाब लेकर वो अद्बुच जीवन बना लेना चाहिए, जो आपके लिए आज संभव है अपने करियर के शुरुवात में या अपने करियर के दौरान किसी भी वक्त आप जो सबसे महतपून चीज करते हैं वो ये पता लगाना है कि आपके चुनिंदा च्छित्र में सबसे सफल लोग क्या कर रहे हैं आपको वही चीजें बार-बार करना है ताकि आपको भी वही परिणाम मिलें आपके सफलता चमतकार नहीं होगी, ये सैयोग भी नहीं होगी इसकी उतनी ही सटेग भविश्यवानी की जा सकती है जितना कि सूरज का पूर्व दिशा में उदित होना और पश्चिन दिशा में अस्त होना हम सभी के पास एक आम लक्ष ये होता है कि हम बहुत सारे पैसे कमाना चाहते हैं आप अपने चारों और एक वित्य किला बनाना चाहते हैं, जिसके भीतर आप सुरक्षित रहें आप उची आमदनी कमाना चाहते हैं, कर्ज से बाहर निकलना चाहते हैं, बैंक में पैसे रखना चाहते हैं और आप खर्च की चिंता किये बगैर अपनी इच्छा को संतुष्ट करना चाहते हैं एक मातर प्रशन ये है, आप ये काम कैसे कर सकते हैं अच्छी खबर ये है कि आज जितने लोग वित्य स्वतंतरता हासल कर रहे हैं, उतने लोगों ने पहले कभी नहीं की और वो भी इतनी तेज गती से, इस वक्त लगबग 50 लाग करोड़ पती हैं जिनमें से जादातर स्वनिर्मित हैं कहीं न कहीं, किसी न किसी तरह, कोई न कोई, हर साड़े चार मिनट में एक नया स्वनिर्मित करोड़ पती बन रहा है स्वा निर्मित करोड़पती बनने वाले कई लोग लाखों डॉलर की नेट वर्थ हासल कर रही है जाददर करोड़पतियों ने जब शुरुवात की थी तो उनके पास कोई पैसा नहीं था हर व्यक्ति गरीबी से शुरुवात करता है वास्तव में बहुत ज़्यादा पैसे से शुरुवात करना सफलता और खुशी के लिए जितना घातक हो सकता है उतना बहुत कम पैसों या शुन्य से शुरुवात करना नहीं हो सकता हेंडरी फॉर्ड ने एक बर कहा था आप कहते हैं कि मैंने लगबक शूनने से शुरुवात की थी लेकिन ये सही नहीं है हम सभी वहीं से शुरुवात करते हैं जो हमारे पास होता है आप और मैं वहीं से शुरुवात करते हैं जो हमारे पास होता है हम असीमित अवसरों और संभावनाओं के साथ जीना शुरू करते हैं जो सभी दिशाओं में फैली हुई है बस इतना याद रखें अवसर महनत की पोशाक में आती है वे कड़ी महनत के वेश में आती है कोई भी आपको यूही कुछ नहीं दे देता है आपको सटीकता से निर्ने लेना होता है कि आप क्या चाहते हैं इसे लिखना होता है और फिर बाहर जाकर इसे खुद हासल करना होता है अगर आप ऐसा करने का निर्ने ले लेते हैं तो कोई चीज आपको नहीं रोक सकती आप ये कैसे समझ सकते हैं कि किसी व्यक्ति के लक्षे क्या है इसका तरीका आसान है बस ये देखें कि वे क्या करते हैं आप हमेशा वही चीजे करते हैं जो आपकी सबसे अंदरूनी इच्छाओं और विश्वासों में सामन जस्ते में होती है आप क्या कहते हैं या क्या चाहते हैं या क्या इरादा रखते हैं ये माइने नहीं रखता है माइने तो ये रखता है कि आप हर दिन हर घंटे क्या करते हैं क्योंकि इसी से आपको और संसार को ये पता चलता है कि आप सचमुझ क्या चाहते हैं वित्य स्वतंतरता हासल करना आपका एक गहरा और मन चाहा लक्ष होना चाहिए। आपको इस लक्ष को अपने लक्षों की सूची में उपर रखना चाहिए। आपको हर दिन इसके बारे में सूचना चाहिए और हर दिन इस पर काम करना चाहिए जब तक कि आप इसे हासल ना कर यदि आप वित्य स्वतंत्रता को शीर्ष प्रात्मित्ता नहीं बनाती हैं, तो आप इसे कभी हासिज नहीं कर पाएंगे। आपका अंत जादतर लोगों जैसा होगा, जो सामाजिक सुरक्षा पर निर्भर रहते हैं या जिनी 65 की उम्र के बाद भी काम करनी की जवरत होती है, क्यूंकि उन्होंने प्रयाप्त पैसा नहीं बचाया है। लगबग 70 फीजदी व्यसकों के पास कोई ऐसी आमदनी नहीं होती है, जिसे वे अपने विवेक के अनुसात खर्ज कर सकें। इसका मतलब है कि हर वेतन वाले दिन वे जितना कमाते हैं, वो 100 फीजदी खर्ज कर देते हैं और उनके पास कुछ भी नहीं बच पाता। उनके हालत इससे और विबत्तर होती हैं, क्योंकि क्रड़िट कार्ड कर्ज की वज़े से उनका खर्ज आमदनी से जादा होता है। आम आदमी अपने आमदनी का लगबग 110 प्रतिशत खर्ज करता जाता है, जब तक कि ताश के पत्तों का ये महल देह नहीं जाता। कुछ समय पहले 14 लाख अमेरिकियों ने खुद को दिवालिया घोशित करके अपना कर्ज मिटाया था और अपने विद्य जीवन को 10 साल के लिए बरबाद किया था। इसका मूल कारण ये था कि उन्होंने क्रेडिट कार्ड पर बहुत सारी खरिदारी कर ली थी। आपका शुरुवाती लक्षय विद्य द्रिष्टी से स्वतंत्र होना है। आपका लक्षय ये है कि आप अपने सारे कर्ज उतार दे और इतना पैसा इखटा कर ले कि आपको पैसे के बारे में दोबारा कभी चिंता ना करनी पड़े। इस अध्याई में आपको कुछ ऐसे विचार मिलेंगे जिनका आप इस्तमाल कर सकते हैं और जिनका इस्तमाल करके सबसे सफल इस्तरी पुर्षों ने विद्य स्वतंत्रता हासिल की है। आज जो लोग वित्य द्रश्टी से स्वतंत्र हैं उनमें से 90 प्रतिशत लोगों ने कम पैसों, शून्य या गहरे करज में शुर्वात की थी। लेकिन उन्होंने अपनी कामकाजी आदतें बदली, खर्च की आदतें बदली, बचत की आदतें बदली और आगे जाकर वे अपने समुदाय के सबसे सफल लोग बने। अगर वो ये कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। बचत, बीमा और निवेश, वित्य नियोजन की तिपाई के तीन पाएं हैं। बुनियादे नियम ये है कि आपको 2-6 महिने के खर्च की राशी बेहद प्रवाही रूप से अलग रखनी चाहिए। ताकि जरुवत पढ़ने पर इसे तुरंत निकाला जा सके। आपको नुकसान, दुरघटना, देंदारी, जीवन की शती और स्वास्ते समस्याओं के खिलाव सावधानी से बीमा करानी की जरुवत है। जिन लोगों के पास प्रयाप्त बीमा नहीं है, वे अपने भविश्य के साथ खतरनाग जुवा खेल रही हैं। जब आप बचत और बीमे से खुद को सुरक्षित कर लें, तो आपको निवेश करना चाहिए। एक ही जगह पर सारे पैसी का निवेश करनी के बजाए, आपको अपना निवेश, शेयरों, बॉंड, जमीन जायदाद और आदर्श रूप से अपने खुद के व्यवसाई में उचित रूप से बाटना चाहिए। बचत, बीमा और निवेश, इन तीनों की कुण्जी ये है कि आप पर कोई कर्ज ना हो और यदी हो तो आप जल्द से जल्द कर्ज से बाहर निकल जाएं। वित्य सफलता का एक आसान फॉर्मुला है, ये हमेशा वही रहा है, युग बदलते रही हैं लेकिन ये फॉर्मुला कभी नहीं बदला। ये फॉर्मुला इस तरह है, आप जितना कमाते हैं उससे कम खर्च करें और बाकी पैसे को बचा लें या उसका निवेश करें। तो आपका वित्य भविश्य काफी हद तक सुरक्षित हो जाता है। बहरहाल ये आसान नहीं है। पारकिंसन का नियम कहता है, खर्च हमेशा आमदनी की बराबरी पर आने के लिए बढ़ जाते हैं। इसका अर्थ है कि आप चाहे जितना कमाते हूं। अगर आप सावधान और अनुशाशित नहीं हैं, तो आप अंततह उस पूरी राशी को और संभवतह उससे थोड़ा जादा खर्च कर लेंगे। भले ही आपके आमदनी, दुगनी या तिगनी हो गई हो, लेकिन इससे कोई मदद नहीं मिलेगी। यदि आप हर समय इस पर ध्यान नहीं देंगे, तो नए खर्च सामने आ जाएंगे और आपके कमाए हर पैसे को निगल लेंगे। यही नहीं, वे उधार मिल सकने वाले पैसे को भी निगल लेंगे। वित्य दृष्टी से स्वतंत्र बनने के लिए आपको अपनी आमदनी से कम पर जीना शुरू करना चाहिए। कई लोग कहते हैं कि वे ऐसा नहीं कर सकते, क्यूंकि वे गहरे करज में हैं और इससे कम में वे जिन्दा ही नहीं रह सकते। देखिए, आपकी सफलता की एक बहुत महतपून गारंटी है दीर्ग कालीन दृष्टी कोन। दीर्ग कालीन दृष्टी कोन रखें, खुद के और अपने वित्य भविश्य के प्रती दीर्ग कालीन नजरिया विक्सित करें। इस संधर्ब में सोचें कि आप पांच या दस साल में वित्य दृष्टी से कहां पहुँचना चाहते हैं। ये दीर्ग कालीन दृष्टी कोन आपके निर्णियों को बहतर बनाएगा और खर्च की वर्तमान आदतों को भी बहतर बनाएगा। जौर्ज क्लासन की पुस्तक The Richest Man in Babylon में वित्य स्वतंतरता के शुरुवाती बिंदु का वर्णन इस नियम के रूप में किया गया है। खुद को सबसे पहले भुकतान दे। क्लासन कहते हैं आप जो कमाते हैं उसका एक हिस्सा अपने पास रखें। ये सिध्धान्त इतना शक्तिशाली है कि आप जिन्द की भर अपने हर वेतन की सकल आमदनी का सिर्फ 10 प्रतिशत ही बचाते हैं तो भी आप वित्य द्रश्टी से स्वतंतर बन जाएंगे। जब आप 20 साल की उम्र से नौकरी शुरू करते हैं वास्तव में अगर आप तभी से सिर्फ 10 डॉलर प्रतिमह बचाने लगें और 65 साल की उम्र में रिटायर होने तक ये काम करते रहें और ये पैसा 10 फीजदी सालाना चक्रवृद्धी बयाद से बढ़ता रहें तो रिटा और बाकी बचत होगी उसे इसमें शामिल नहीं किया गया है 100 मिलियन मिलिनेर्स नामक अध्यन में लेखक और अर्थ शास्त्री इस नतीजे पर पहुँचे कि हर व्यस्क करोडपती बन सकता है शर्थ बस ये है कि वो जल्दी शुरू कर दे और लगन से बचत करे चूंकि व आपके लिए भी संभव है बस कल्पना करें अगर आप हर साल तिर्क 25,000 डॉलर कमाएं लेकिन उसका 10 प्रतिशत यानि पच्चिस सो डॉलर बचा लें 200 डॉलर प्रती महा से थोड़ा जादा तो आप करोडपती बन जाएंगे बशर्ते आप ये जल्दी शुरू कर दे और लगन से बचाएं इससे आपके सुखद वित्य भविश्य की लगबग गारंटी हो जाती है हर व्यक्ति दौलत मन क्यों नहीं बन पाता है जादतर अर्थ शास्त्री और मनुवैज्यानिक मानते हैं कि संतुष्टी में विलंब करना वित्य सफलता की कुण्जी है वित्य समस्याओं का कारण है तुरंत संतुष्टी की आवशक्ता जिन लोगों में इतना अनुसाशन नहीं होता कि वे अपनी सारी आमदनी और उससे थोड़े ज़ादा को खर्च करने से खुद को रोग ले उनका कोई वित्य भविश्य नहीं होता वे वेत्न के गुलाम बन जाते हैं नौकरी और बिलों के जाल में फसे रहते हैं जिन्दगी भर पैसे के बारे में सोचते और चिंता करते रहते हैं आप निश्चित रूप से ऐसा नहीं करना चाहेंगे आपका दिर्ग कालीन लक्षय ये होना चाहिए कि आप वेत्न के हर चेक का 20-30 प्रतिशत हिस्था बचाएं और सावधानी से कई वर्षों के लिए निवेश करें जाहिर है जदतर लोगों के पास कम से कम शुरुवात में ये असंभव होता है वे कर्ज में बहुत गहरे डूबे होते हैं उनके निश्चित खर्च होते हैं और खर्च की ऐसी आदतें होती हैं जिनके चलते वे अपने आमदनी के 100% हिस्से या उससे जादा को भी खर्च कर देते हैं यहाँ पर आपके लिए एक फॉर्मूला है आज ही तै करें कि आप अगले कुछ वर्षों में कर्ज से बाहर निकलेंगे और वित्य सौतंतरता हासल करेंगे यह निर्णय लेना और इस लक्ष पर ध्यान केंदरत करना आपकी वित्य सफलता का शुरुवाती बिन्दू है पुरानी कहावत याद रखें आप जो कर रहे हैं उसे आप जितना ज़्यादा करते हैं तो आपको जो मिल रहा है वो भी उतना ही ज़्यादा मिलेगा आप अपनी सकल आमधनी का सिर्फ एक प्रतिशत बचाने का संकल्प लेकर अपने वित्य के लिए को बनाना शुरू कर सकते हैं आईए ये मान लें कि आप हर महीने 2000 डॉलर कमाते हैं 2000 डॉलर का एक प्रतिशत 20 डॉलर होता है आप हर महीने 20 डॉलर बचाने का संकल्क लेते हैं 20 डॉलर प्रतिमाह का मतलब है हर दिन लगबग 67 सेंट आप एक डिब्बा या जार रख लेते हैं और हर दिन उसमें 67 सेंट डालते हैं पहले माह के खतम होने पर आप स्थाने बैंक जाकर एक विशेश वित्य अभेद्य बैंक खाता खोल लेते हैं इसमें आप अपनी बचत के 20 डॉलर जमा कर देते हैं आपने वित्य स्वतंदरता की यात्रा शुरू कर दी है आप हर दिन 63 सेंट बचाते हैं हर मही में आप इसे बैंक में जमा करते हैं एक बार जब आप बचत खाते में पैंसे जमा कर देते हैं तो आप इसे किसी भी कारण से कभी नहीं चूते ये बचत, वेकेशन, नई कार या मोटर होम के लिए नहीं है ये आपका दौलत खाता है, इसे आपको किसी भी कारण से कभी नहीं चूना चाहिए कुछ हे महीनों के भीतर आपके साथ कोई उलेखने चीज होने लगेगी खुद के और पैसे के प्रती आपका नजरिया बदल जाएगा हाला कि आपके पास बैंक में सिर्फ कुछ डॉलर जमा होंगे लेकिन फिर भी आप ज़्यादा शक्तिशाली और आत्मविश्वासी महसूस करेंगे आप पाएंगे कि आप ज़्यादा बुद्धिमान बन रहे हैं और अपने दूसरे खर्चों के मामले में समझदारी दिखा रहे हैं आप ज़्यादा कठोरता से बजट का पालन करते हैं और अनावश्यक खर्चों पर सवाल करते हैं ये वित्य संग्रह खाता भरता जाएगा आमदनी की छोटी-छोटी अनपेक्षित धन की धाराएं आपकी ओर आने लगेंगी जिन्हें आप इस खाते में तुरंत डाल सकते हैं नतीजा ये होगा कि हर महीने 20 डॉलर बढ़ने के कारण पहले साल के अन्त में इसमें शायद 500 डॉलर से जादा हो जाएंगे दूसरे साल के अन्त में 1500 डॉलर से जादा हो सकते हैं शायद 2000 डॉलर भी शायद 2000 डॉलर भी तीसरे या चौथे साल के अन्त में आप कई 1000 डॉलर बचा लेंगे कर्ज से बाहर निकलाएंगे और अपनी खुद की दुनिया के स्वामी होंगे जब आप अपनी एक प्रतिशत आमदनी आराम से बचाने लगें और बची हुई 99 प्रतिशत आमदनी पर जीवन यापन करने में काम्याब हो जाएं तो फिर अपनी बचत की दर को बढ़ाकर 2 प्रतिशत कर लें आप अपने जीवन को इस तरह वयवस्तित करें ताकि आप बची हुई 98 प्रतिशत आमदनी पर आराम देह तरीके से जीवन यापन कर लें जब आप इस इस्तर पर आराम देह हो जाते हैं तो आप अपने बचत दर को बढ़ा कर 3 प्रतिशत और फिर 4 प्रतिशत कर लेते हैं और अंत तहर इसे 10 से 20 प्रतिशत तक बढ़ा लेते हैं तीन साल के भीतर आप पाएंगे कि आप अपने 75 प्रतिशत आमदनी पर काफी आराम से जीवन यापन कर रहे हैं और बाकी पैसा बचा रहे हैं इस दोरान आपके आमदनी बढ़ रही होगी वित्य दृष्टी से ज़्यादा जिम्मेदार बनने पर आप ज़्यादा तीवर गती से अपने शेत्र में सीखते हैं और विकास करते हैं आप संकल्प लेते हैं कि जीवन में आपको जितनी भी वेतन वृद्धी मिलेगी आप उसका 50 प्रतिशत बचाएंगे आप बाकी 50 प्रतिशत को खर्च करके उसका आनंद ले सकते हैं लेकिन आप अपनी बड़ी हुई आधी आमदनी को बचत खाते में डाल देते हैं इससे वित्य स्वतंतरता की दिशा में आपकी प्रगती इतनी तेज हो जाएगी कि आप उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते जब आप बचाने और निवेश करने के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमभीर बन जाते हैं तो आपके वित्य जीवन का बाकी हर हिस्सा भी बहतर हो जाएगा आप में ज्यादा इच्छा शक्ती और चारित्रिक शक्ती आ जाएगी आप ज्यादा शक्तिचाली बन जाएंगे आप ज्यादा आत्म विश्वासी बन जाएंगे और आत्म गौरव के ज्यादा उचे स्तरों का आनंद लेंगे आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे और आर्थिक चंताओं से रहित होंगे आप काम के अपने चुने हुए छेत्र में बहतर प्रदर्शन करेंगे कुछ ही वर्षों में आप उन्शीर्ष 5 प्रतिशत लोगों में से एक बन जाएंगे जो अपने कामकाजी जीवन के दोरान ही वित्य सोतंदरता हासिल कर लेते हैं यहां रन्नीतियों की श्रंखला बताई जा रही है जिसका इस्तमाल करके आप नौकरी में अपनी आमदनी बढ़ा सकते हैं कई हजार स्वनिर्मित करोडपतियों का शाक्षातकार लिया गया और बरसों तक उनका व्यापक अध्यन करके ये पता लगाया गया कि वे शुन्य से वित्य सोतंदरता तक कैसे पहुँचे हम अब इस विशे के बारे में इतना जानते हैं जितना पहले कभी किसी युग में नहीं जाना गया स्वनिर्मित करोडपतियों में एक गुण शुरुवाती उम्र में नजर आता है वो गुण ये है कि वे बहुत कड़ी महनत करते हैं वे आम आदमी से ज़्यादा कड़ी महनत करते हैं वे जल्दी शुरू करते हैं और वे ज़्यादा देर तक काम करते हैं ना सिर्फ वे ज़्यादा कड़ी महनत करते हैं बल्कि ज़्यादा चतुराई से भी करते हैं वे अपने ज्यान और योगिताओं को लगातार उन्नत करते जाते हैं जिससे उनके काम की गुणवत्ता और मूले में हर सप्ता और हर महीने व्रिद्धी होती चली जाती है चुँकि वे बहुत मूलेवान योगदान दे रहे हैं इसलिए उनकी कंपनी उन्हें जादा वेतन देती है ताकि वे उसे छोड़कर दूसरी जगे ना चले जाएं फिर उनके पास बचत करने के लिए ज़्यादा पैसे आ जाते हैं और वे उसे बचाकर अपनी वित्ते किले को मजबूत बनाते हैं आप जो करते हैं आपको हमेशा उसके मूल्य और महत्व के सीधे अनुपात में ही भुकतान मिलेगा 80-20 का नियम आपके काम के सभी पहलूँँ पर लागू होता है आपके 20 प्रतिशत काम 80 प्रतिशत मूल्य का योगदान देंगे आपका लक्षय ये होना चाहिए कि आप अपनी शीर्ष 20 प्रतिशत गतिविधियों पर दिन भर एकाग्र रहें ताकि आपके नियोकता के लिए आपका मूल्य बढ़ सके गतिविधियों के बजाए परिणामों पर ध्यान के इंद्रत करें आप हर घंटे हर दिन जो करते हैं उस हर काम की सूची बना कर बॉस को दिखाएं बॉस ते कहें कि वे इस सूची को प्राथमिक्ता के क्रम में इस आधार पर जमा दे कि वे किस चीज को कंपनी के प्रति आपका सबसे महतपूर्ण योगदान मानते हैं एक बार जब बॉस अपनी सूची को प्राथमिक्ता के क्रम में जमा दे तो उसके बाद आप बॉस की सरवच प्राथमिक्ताओं पर उतकरिष्ट काम करने पर अपनी सारी उड़ जाएं के इंद्रत कर लें यहाँ एक महतपूर्ण बिंदू है किसी कम महतपूर्ण कतिविधी को आप चाहें जितने उतकरिष्ट और समय बद्ध तरीके से करें उससे आपको कोई मदद नहीं मिलेगी इससे आपके करियर में कोई सफलता नहीं मिलेगी लेकिन अगर आप उन एक दो चीजों पर बहतरीन काम करते हैं जो बाकी हर चीज से जादा महतपूर्ण है तो आप अपनी कल्पना से भी जादा तेजी से आगे बढ़ सकते हैं खुद से पूशते रहें वो कौन सी एक योगिता है जिसे मैं उतक्रिष्टता से विक्सित कर लूँ तो उसका मेरी करियर पर सबसे जादा सकरात्मक असर होगा आज कारोबारी सफलता का सूत्र वाक्य है मूलबढ़ा हो आपको हर दिन अपना मूलबढ़ाने के तरीकों के तलाश करनी चाहिए आप जो करते हैं उसे जादा अच्छी तहए और जादा तेजी से करने के तरीकों के तलाश करें आपको लगातार सीखना चाहिए और अपनी योगिताओं का निवीनी करन करना चाहिए ताकि आप अपने काम में और भी जादा मूलेवान योगदान दे सके ये लगभग असंभव है कि लंबे समय तक कड़ी महनत करते रहने और जादा मूलेवान योगदान देते रहने के बावजूद आपको तरक्की और जादा भुकतान ना मिले आपके सबसे मूलवान संपत्ती क्या है? संपत्ती वो चीज है जो cash flow देती है जैसे bond या आमधनी देने वाली जायदाद आपके सबसे मूलवान संपत्ती पैसे कमाने की आपके योग गिता है अपने मस्तश्क का इस्तिमाल करके आप हर साल अपने जीवन में लाखो डॉलर उत्वन कर सकते हैं आपका सबसे कीमती संसाधन क्या है? आपका सबसे कीमती संसाधन है समय हम सभी जीवन में बहुत कम पैसों और बहुत सारे समय के साथ शुरुवात करते हैं फिर हम जिन्दगी भर सौधे करते रहते हैं। हम पैंसे की खातिर अपना समय बेशते हैं, जिसे हम फिर जीवनशैली और आर्थिक सफलता में बदल लेते हैं। किसी भी समय आप अपनी वर्तमान जीवनशैली वा बचत का मुल्यांकन करके, ये तैक कर सकते हैं कि बीते बर्तों में आपने कितने अच्छी सौधेबाजी की है। आपके समय का सर्वश्रेष्ट निवेश क्या है? ये आपकी कमाने की योगिता को बढ़ाना है। निवेश के एक अध्यन में कई विशेश अग्यों से सलह मांगी गई कि अगर एक व्यक्ती ने अपने काम से एक लाग डॉलर इखटे किये हैं तो उनके निवेश का सबसे अच्छा तरीका क्या होना चाहिए? सबसे अच्छा जवाब ये मिला कि उस व्यक्ती को एक लाग डॉलर का निवेश उस काम में बहतर बनने में करना चाहिए जिसे करके उसने वे एक लाग डॉलर कमाए हैं। इससे उस व्यक्ती की उत्कृष्टता बढ़ेगी और विशेश अग्यता के छेत्र में उसका बहतर प्रदर्शन किसी दूसरी चीज की तुलना में जादा उंचा प्रतिफल देगा। समय बचाने की सबसे महान तकनीकों में से एक ये है कि आप जो भी सबसे महतपुन चीजें करते हैं उनमें बहतर बने। इससे आपकी आमदनी कमाने की योगिता में जितना जादा मुनाफ़ा मिलेगा उतना किसी दूसरी चीज से नहीं मिल सकता। यहां उचे आमदनी और वित्यस्वतंतरता का नियम है। अपनी तीन प्रतिशत आमदनी का निवेश खुद में करें और जीवन भर करते रहें। आप अपने सबसे कीमती संसादन हैं। आप अपनी सबसे मूलेवान संपत्ती हैं। और अपने व्यक्तिगत सेवा कॉर्पोरेशन के अध्यक्ष हैं। जो भी कंपनी, शोध और विकास में प्रॉडक्ट व प्रक्रियाओं के नवीनी करण में निरंतर निवेश नहीं करती हैं। वो जल्द ही कारोबार से बाहर हो जाएगी। यही सिध्धान्त आप पर भी लागू होता है। यदि आप लगातार खुद में निवेश नहीं कर रही हैं। अपने ज्यान और योगिताओं का नवीनी करण नहीं कर रही हैं। अपने सबसे महतपून कामों में बहतर और जादा कारे कुशल नहीं बन रही हैं। तो आप दरसल पिछड़ रही हैं। यदि आप बहतर नही ठहरा नहीं रहता है आपकी कंपनी चाहे आपके लिए प्रशिक्षन योजना चलाती हो या ना चलाती हो आपको खुद के लिए एक विशेश प्रशिक्षन योजना बनानी चाहिए अपनी तकदीर के लिए जिम्मेदार आप है ये जिम्मेदारी किसी दूसरे को ना सौपे ये निर्नेले कि आप कहां पहुँचना चाहते हैं और वहां पहुँचने के लिए आपको क्या सीखना है फिर हर दिन इस दिशा में काम करते रहें यहां साथ बिंदों का एक फॉर्मूला दिया जा रहा है जिसका इस्तमाल करके आप आने वाले वर्जों में अपनी आमदनी, दुगनी या तिगुनी कर सकते हैं ये फॉर्मूला सफलता के सभी सिध्धानतों में अव्वल है इसे संग्रह का नियम कहा जाता है ये नियम कहता है कि हर महान उपलब्दी सैक्णों हजारों छोटी छोटी कोशिशों का महायोग है जिन्हे कभी किसी ने नहीं देखा जिनकी कभी किसी ने प्रशंसा नहीं की इस नियम का एक दूसरा रूप है जिसे क्रमशह बहतरी का नियम कहा जाता है ये बहतरी इतनी छोटी है कि दिखाई नहीं देती है जिस तरह बर्फ का गोला किसी ढाल पर लुड़कते समय बड़ा होता जाता है आम तोर पर आपको अध्यन करने और खुद पर महनत करने में कई सप्ताह, महीने और वर्ष लग जाते हैं तब कहीं जाकर आप अपने शेत्र में महारत हासल कर पाते हैं बहतरी इतनी सुक्षमता से होती है कि आपको पता ही नहीं चलता कि आप कितने बहतर बन रही हैं लेकिन अंत्तह आपको परिणाम मिलेंगे एक अद्भुट जीवन, एक जवरदस्त करियर और आपके आसपास के सभी लोगों का सम्मान वप्रशंसा ये साथ हिस्सों का फॉर्मुला इस तथ्य पर आधारित है कि आप अपनी उत्पादक्ता, प्रदर्शन और आउटपुट हर सप्ताह आधा प्रतिशत बढ़ा सकते हैं ये आधा प्रतिशत सुधार हर दिन बहतर प्रात्मिक्ताएं तैकर में जितनी छोटी चीज़ से हासिल किया जा सकता है अगर आप अपनी उत्पादक्ता, प्रदर्शन और आउटपुट हर सप्ताह आधा प्रतिशत बहतर बना लें और लगातार चार सप्ताह तक ऐसा कर लें तो आप शुरुवाती बिंदु से दो प्रतिशत जाधा उत्पादक बन जाएंगे क्या ये संभव है? जाहिर है, ये है हर महीने दो प्रतिशत की बहतरी का मतलब है हर साल लगबग 26 प्रतिशत बहतर बनना किसी बड़ी फैक्तरी के लिए शायद ये संभव नहीं है कि वो अपना आउटपुट हर साल 26 प्रतिशत बढ़ा ले लेकिन इनसान सिर्फ चन दिनों में ही अपने आउटपुट को 26 प्रतिशत तक बढ़ा सकता है बशरते ये सचमुच ऐसा चाहता हो या इसे इसकी जुवरत हो इस फॉर्मूले का इस्तमाल करके आप पहले साल के अंत में 26 प्रतिशत जाधा उत्पादक बन जाएंगे आपकी बड़ी हुई उत्पादकता आपकी आमदनी में भी प्रतिबिम्बित होगी आपका जीवनस्तर बहतर हो जाएगा आपका बैंक अकाउंट थोड़ा ज़्यादा भर जाएगा आप जो कपड़े पहनते हैं और जिन रेस्टरॉं में जाते हैं वे थोड़े ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे अपने जीवन और काम के मामले में आप ज़्यादा आत्म विश्वासी और खुश महसूस करेंगे पूरे एक साल तक हर दिन लगातार बहतर बनकर आप एक तिश्चित गती हासिल कर लेंगे ये गती आपको आगे बढ़ाती रहेगी इससे आप दूसरे साल भी अपनी उत्पाधकता, प्रदर्शन और आउटपुट को हर सप्ता आधा प्रतिशत, हर महीने 2 प्रतिशत, हर साल 26 प्रतिशत बढ़ाने में सक्षम होंगे प्रदर्शन और आमदनी में इसी तरह की बहतरी आप तीसरे साल, चौथे साल, पांचवे साल और आगे भी दोहरा सकती है हर साल 26 प्रतिशत बहतर करने पर चक्र विर्धि के हिसाब से आपकी आमदनी तीन साल में दुगनी हो जाएगी पांच साल में तीन गुनी हो जाएगी और दस साल में दस गुनी हो जाएगी यहाँ पर साथ हिस्सों का फॉर्मुला है इसके काम करने के गारंटी है बशर्ते आप इस पर काम करें पहला कदम आपको जितने बजे ऑफिस में या अपने पहले अपॉइंट्मेंट पर जाना हो उसके दो घंटे पहले सोकर उठें और पहले घंटे का निवेश खुद में करें कोई प्रेरक उत्साह वर्धक या सेक्षनिक चीज करें इसे स्वरण्यम घंटा कहा जाता है सुबह का पहला घंटा दिन का आधार होता है इस घंटे में आप जो करते हैं उसी से बाद में होने वाली हर चीज की संभावना तै होती है अगर आप हर सुबह एक घंटा पढ़ते हैं तो इसका अर्थ है हर सपताहा लगभग एक पुस्तक इस तरह आप साल भर में कुल मिलाकर 50 पुस्तके पढ़ लेंगे या अगले 10 साल में 500 पुस्तके पढ़ लेंगे आज के संसार में आम व्यस्क हर साल एक पुस्तक भी नहीं पढ़ता है इसलिए हर दिन एक घंटे तक पढ़ने से आप अपनी उत्पादक्ता, परदर्शन और आउटपुट को हर सप्ताह आधा प्रतिशत लगातार बढ़ाने में सक्षम हो जाएंगे पढ़ने का ये काम ही अगले 10 साल में आपको 1000 प्रतिशत गृद्धी दे सकता है पढ़ना मस्तिश्क के लिए वैसा ही है जैसे शरीर के लिए व्यायाम दूसरा कदम हर दिन अपने प्रमुख लक्षे दुबारा लिखें और उनकी समिक्षा करें उन्हें दूबारा लिखते समय इस बारे में सोचें कि आने वाले घंटों में उन्हें हासिल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं दूबारा लिखने और समिक्षा करने के इस अभ्यास में आपको 5-10 मिनट लगेंगे इस काम के लिए आप एक स्पाइरल नोट बुक का इस्तमाल कर सकते हैं ये बेहद शक्तिशाली है काम शुरू करने से पहले अपने लक्षों को लिखने और दूबारा लिखने के कारे से और हर सुभए उनके बारे में सोचने से वे आपके अवचेतन मन में जादा गहराई तक प्रोग्राम हो जाते हैं ये अभ्यास आपके अवचेतन और अतीचेतन मन को लक्ष हासल करने के लिए सक्रिय कर देता है आप अपने जीवन में सभी तरह के लोगों और अफसरों को आकर्षित करने लगेंगे जो उन लक्षों को हासल करने में आपकी मदद करेंगे हर दिन अपने लक्षों को लिखने और दोबारा लिखने का ये कार रही आपकी उत्पादक्ता, प्रदर्शन और आउटपुट को हर सबताहा आधा प्रतिशत, हर महीने दो प्रतिशत, हर साल 26 प्रतिशत बढ़ा देगा, भले ही आप कोई दूसरी चीज ना करें तीसरा कदम, हर दिन की योजना पहले से बना ले ये योजना बनाने का सबसे अच्छा समय एक रात पहले है हर उस चीज की सूची लिख ले जो आपको अगले दिन करनी है और फिर उस सूची को प्रात्मिक्ता के क्रम में जमा ले कौन सा काम ज्यादा महतपून है और कौन सा कम महतपून है वो पहली चीज क्या है जिससे आपको शुरुवात करनी चाहिए और वे चीजें कौन सी हैं जो आप बाद में भी कर सकते हैं अगर आप अपनी सूची का सिर्फ एक ही काम कर सकें तो वो कौन सा होगा हर दिन पहले से योजना बनाने का ये कार्य आपको अपने हर काम में ज़्यादा एकाग्र और प्रभावी बना देगा सूची से काम करने पर आपको आत्म नियंदरन और व्यक्तिजे शक्ती का ज़्यादा भारी एहसास मिलेगा अगर आपने अब तक सूची बना कर काम नहीं किया है तो आपकी उत्पादक्ता, प्रदर्शन और आउटपूट पहले ही दिन 25 प्रतिशत बढ़ जाएगा एकाग्र मानसिक्ता से हर दिन, हर घंटे अपने समय के सबसे मूल्यवान उपियोग पर ध्यान केंद्रत करें एकाग्रता का सिध्धान भारी सफलता के लिए बिल्कुल अनिवार रहे अगर आप लक्षे निर्धारन और नियोजन के संदर्भ में जो कुछ करते हैं लगभग हर चीज का लक्षे यही तै करना है कि वे एक दो चीजें कौन सी हैं जिन पर आपको बाके चीजों से ज़्यादा ध्यान केंद्रत करना चाहिए जीवन में हर महान उपलब्धी से पहले एकाग्र मानसिक्ता का दौर आता है जो लगातार हफ्तों, महीनों और वर्षों तक चलता है अपने सबसे महतपूर्ण काम पर ध्यान केंद्रत करने की आपकी योगता, आपकी सफलता सुनिश्चित करने के लिए इतना ज़्यादा करेगी जितना शायद कोई दूसरे योगता या आदत नहीं कर सकती पांच्वा कदम अपनी कार में यात्रा करते वक्त आडियो प्रोग्राम सुने सामाने व्यक्ति हर साल अपनी कार में स्टेरिंग वील के पीछे पांसो से हजार घंटे तक बैठता है अपनी कार को चलती फिरती युनिवर्स्टी बनाकर और सीखने वाली मशीन बनाकर आप अपने पेशे के सबसे ज़्यादा सिक्षित, सबसे ज़्यादा ज्यानी, सबसे योग्य व्यक्तियों में से एक बन सकते हैं मैंने इतने वर्षों में हजारों ऐसे लोगों के साथ काम किया है जो काल चलाते वक्त लगातार आडियो प्रोग्राम सुनकर शून्य से शिखर तक पहुँच चुके हैं आडियो प्रोग्राम सुनने का काम अकेला ही हर सपतहा आधा प्रतिशत की वृध्धी दे सकता है और समय के साथ इससे भी जादा आडियो से सीकर आप अमीर बन सकते हैं अपने जीवन की दिशा बदलने के लिए आपको सिर्फ एक अच्छे विचार की ही जरुवत होती है छटा कदम हर मीटिंग और जीवन की हर महतपून घटना के बाद दो प्रशन पूछें पहला प्रशन ये है मैंने क्या सही किया और दूसरा प्रशन ये है अगली बार मैं क्या अलग करूँगा ये जादूई प्रशन है अगर आप हर मीटिंग, हर सेल्स कॉल, हर प्रस्तुती के बाद अपने प्रदर्शन की समिक्षा इन दो प्रशनों से करती है मैंने क्या सही किया और अगली बार मैं क्या अलग करूँगा तो इतनी तेजी से बहतर बनेंगे कि आपने उसकी कल्पना भी नहीं की होगी इन दोनों प्रशनों के उत्तर सकरात्मक, सरजनात्मक और आगे बढ़ाने वाले होते हैं इसलिए वे इतने शक्तिशाली है आपने क्या सही किया और आप अगली बार क्या अलग करेंगे इसकी समिक्षा करके आप अगली बार और भी बहतर परदर्शन करने के लिए अपने मस्तेश्क की प्रोग्रामिंग कर लेते हैं आपने क्या सही किया और आप अगली बार क्या अलग करेंगे जब आप किसी कॉल या प्रस्तुती के ठीक बाद इन दोनों के विस्तरत जवाब लिखने में कुछ समय लगाते हैं तो आप उस अनुभव से सीखी हर चीज़ को पकड़ लेते हैं सतक्समिक्षा और मूल्यांकन की ये प्रक्रिया उस गती को दो से तीन गुना बढ़ा सकती है जिससे आप अपने काम में सीखते और बहतर बनते हैं सात्वा कदम आप जिससे भी मिलें हर एक के साथ मिलियन डॉलर ग्राहक जैसा व्यवहार करें घर पर और ओफिस में हर समय हर व्यक्ति से ऐसा व्यवहार करें मानोवे संसार के सबसे महतपून व्यक्ति हों चुकि हर व्यक्ति को ये विश्वास होता है कि वो संसार में सबसे महतपून व्यक्ति है इसलिए जब आप उसके साथ ऐसा व्यवहार करते हैं तो वो आपकी मान्यता और सुकृति की इतनी कद्र करेगा जितनी आप कल्पना भी नहीं कर सकते साइकल कैसे चलाना है, कार कैसे चलाना है टाइपराइटर पर टाइप कैसे करना है या किसी भी यांतर की योगिता का प्रदर्शन कैसे करना है इसे सीखने में थोड़ा सा समय लगता है साथ बिंदूओं के इस फॉर्मूले का उपियोग और अभ्यास करना सीखने में भी थोड़ा समय लगता है लेकिन इससे मिलने वाले परिणाम आपके प्रयासों के अनुपात में बहुत ज़्यादा होंगे जब आप साथ कद्मों के इस फॉर्मुले का अभ्यास करते हैं तो आपका जीवन, आपका कामकाज, आपकी आमदनी और आपकी दौलत का स्तर इतनी तेजी से बहतर बनने लगेगा कि आप हैरान रह जाएंगे आप जीवन में क्या कर सकते हैं, बन सकते हैं या पा सकते हैं, इसकी कोई सीमा नहीं है सिर्फ वही सीमाई हैं जो आप अपनी खुद की कलपना पर लगाती है आप संसार में किसी दूसरे जितने ही अच्छे, चतुर और सक्षम है किसी दूसरे ने जो भी किया है उसे आप भी कर सकते है आज अलग-अलग छेत्रों में इतने सारे लोग सफल हो रहे हैं ये तथ्या इस बात का प्रमाण है कि आप जिस भी काम में खुद को समर्पित कर देते हैं उसमें भारी सफलता पा सकते हैं वित्य संग्रह और वित्य सतंतरता के पश्ट, विशिष्ट, लिखित लक्ष बनाकर और फिर उन्हें हासल करने की योजना बनाकर आप देव दूतों के समूह में पहुच जाएंगे जब आप एक तरफ ये संकल्क लेते हैं कि आप अपने काम में बहतर बनेंगे और दूसरी तरफ ये निर्ने लेते हैं कि आप अपनी आमदनी का जादा से जादा हिस्सा बचाएंगे तो आपके वित्य भविश्य की लगभग गारंटी हो जाती है आप वित्य दृष्टी से स्वतंतर बनने के राजमार्ग पर पहुच जाते हैं और आने वाले समय में स्वा निर्मित करोड़पती भी बन सकते हैं आपको अपने सिवा कोई दूसरी चीज नहीं रोख सकती अध्याई आठ अपना खुद का विवसाई शुरू करें आपके वित्य और भौतिक लक्ष्य सिर्फ तभी हासल हो सकते हैं जब आप खुद के लिए और अपनी कमपनी के लिए प्रयाप्त मूले का स्रेजन करें और फिर उस मूले का कुछ हिस्सा अपने लिए अलग रखें आपके लक्षत चाहे जो हूँ उन्हें हासल करने के लिए आपको या तो किसी दूसरे के विवसाई में काम करना होगा या फिर अपना खुद का विवसाई शुरू करना और बनाना होगा चाहे इन में से जो भी मामला हो आप इस मामले में जितना जादा जान लेते हैं कि कोई विविसाय कैसे शुरू होता है और बढ़ता है आप अपने काम में उतनी ही तेजी से सफल होंगे आज जितने जादा लोग जितने अलग-अलग प्रकार के कारोबार खड़े कर रहे हैं उतना इतिहास में किसी दूसरे समय नहीं हुआ कुछ समय पहले 8,20,000 नई कंपनिया शुरू की गई और 15,000,000 तोल प्रोप्राइटर्शिप का गठन किया गया 10,000,000 से जादा साज़दारियां भी हुई विवसाइक लेखक टॉम पीटर्स कहते हैं की आज नवाचार और नौकरियों के स्रेजन की बुनियादी प्रेरक शक्तियां हैं कारोबारी सेक्टर, छोटे और मंजले आकार के सेक्टर तीव्ड आर्थिक विस्तार के वर्तमान दौर में अपना खुद का विवसाइश शुरू करना और सफल होना जितना ज़्यादा आसान और संभव है, उतना पहले कभी नहीं रहा हर तरह के व्यक्ति, हर तरह की प्रस्ट भूमी वाले व्यक्ति हर तरह की थीमा वाले व्यक्ति ने सफल विवसाइश शुरू किये और बनाए है आप भी ऐसा ही कर सकते है अपना खुद का सफल विवसाइश शुरू करने और बनाने में आपको जिस सबसे महतपून गुण की जरूरत है, वो है साहस स्टार्शिप एंटर्प्राइस की तरह आप में भी ये साहस होना चाहिए साहस के साथ वहाँ जाना जहां कोई इंसान पहले कभी नहीं गया है आप में इतना साहस होना चाहिए कि आप विश्वास के साथ बाहर कदम रखे और सफलता की किसी तरह की गारंटी के बिना जो खिमले जब आप अपना पहला व्यवसाइक उपकर्म शुरू करते हैं तो आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप पहले व्यक्ति हैं जिसने इसे कभी किया है एक माईने में आप होते भी हैं एक वियतनामी दमपत्ती थाइलेंड से नाओ में बैठकर कुछ साल पहले कंगाली में अमेरिका पहुँचे वे वहाँ जिस एक मात्र व्यक्ति को जानते थे वो एक कजन था जिसकी हूस्टन में एक छोटी बेकरी थी उसने उन्हें अपने यहां रख लिया और बेकरी में काम करने के लिए नियूनतम वेतन वाली नौक्रियां दे दी बेकरी वाले की उम्र ढल रही थी और उसने उन्हें बताया कि अगर वे 30,000 डॉलर इखटे कर ले तो वे उन्हें बेकरी बेच देगा ये उनका लक्ष बन गया वे बेकरी के पीछे रहते थे और आटे के बोरों पर सोते थे उनके दोनों बच्चे थान्य सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे वे सुभह तीन बजे उठ जाते थे और हर दिन 14-15 घंटे काम करते थे दोनों ने मिलकर टेक्स के बाद हर साल 8,000 डॉलर कमाए जिसमें से उन्होंने 6,000 डॉलर बचाए उन्होंने ये काम 5 साल तक किया जब तक की आखिरकार उनके पाथ 30,000 डॉलर नहीं आ गए जिनसे वे बेकरी खरीच सकते थे आज वे बेकरी की चेन के मालिक हैं वे एक सुन्दर घर में रहते हैं उनके बच्चे नामी विश्व विध्याल्यों में पढ़ते हैं वे विध्यद्रिष्टी से स्वतंत्र हैं 74 प्रतिशत वर्तमान स्वा निर्मित करोड़पती अपने सफल व्यवसाय शुरू करके और बनाकर अमीर बनी हैं ये एक महतपून बिंदु है शुरुवात में इन में से कोई भी पहले कभी किसी विवसाय का मालिक नहीं रहा था उन्होंने तो बस एक प्रोड़क्ट या सेवा उत्पन करने का विचार सोचा जो किसी दूसरे से बहतर हो और फिर जहां वे थे वहीं कारोबार शुरू कर दिया ये हर कारोबारी सफल्ता की कहानी है आपको उद्यमिता में अनुभव के जरूरत नहीं होती जो लोग विवसाय शुरू करते हैं उन में से ज़ादतर के पास अनुभव नहीं होता आपको बहुत सारे पैसों की भी जरूरत नहीं होती ज़ादतर लोग अपनी किचन टेबल पर या अपने गैराज में काम शुरू करते हैं आपको तो बस हर आवशक चीज सीखने और अपने काम में उस पर अमल करने की जरूरत होती है जो लाखों दूसरे लोगों ने किया है वो आप भी कर सकते हैं छोटे विवसाई की सफलता का सर्वश्रेश्ट सूत्रवाक्य संभवत है नाइकी रानिंग शूज का माइकल जॉर्डन का विज्यापन है जस्ट डू इट एक पुरानी चीनी का हावत है हजार मील लंबी यात्रा एक कदम से शुरू होती है अपना खुद का विवसाई शुरू करने के लिए किस चीज के जवरत होती है किसी चीज की नहीं आप अपनी सोल प्रोप्राइटर्शिप शुरू कर सकते हैं और इसका नाम अपने नाम पर जॉन जोन्स एंटर्प्राइजस रख सकते हैं ठेक वही जहां आप हैं इसी समय खुद के नाम का इस्तमाल करने का फायदा ये है कि इसमें आपको पंजियन भी नहीं कराना होता आप इसे मिंट इन शब्दों को पढ़ते समय ये निर्णय ले सकते हैं कि आप अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने जा रहे हैं आपको किसी की अनुमती या अनुमोधन की जवरत नहीं है अपने व्यवसाय का काम चुनने के बाद आप कर्म करने के लिए तयार रहें अब आप अपने नजदी की बैंक जाकर अपनी कंपनी का बैंक खाता खोल सकते हैं आप नियूंतम धनराशी जमा कर सकते हैं चेक बुक ले सकते हैं और आपकी यात्रा शुरू हो गई है महान दार्शनिक सिधान्त को याद करें यदि आप इसे बनाते हैं तो लोग आएंगे प्रकति शुन्य से नफरत करती है और इसे भरने की कोशिश करती है यदि आप अपनी कंपनी शुरू करने के कदम उठाती हैं भले ही आपको ये पक्का ना हो कि आप किस तरह के व्यवसाई में जा रहे हैं तो आप अपनी व्यक्तिगत रिष्टी में एक नैसरगिक निर्वात बना देंगे किसी अजीब सिध्धान्त की बदौलत उस निर्वात को भरने के लिए व्यवसाईक अफसर उभरने लगेंगे आपका कारोबारी जीवन बदलने लगेगा यदि आपके मन में ये इस पश्ट विचार है कि आप किस तरह का व्यवसाई शुरू करना चाहते है तो ये और भी बहतर है लेकिन अपनी कंपनी शुरू करने और इसके लिए बैंक खाता खोलने का काम ही आपके जीवन में इतना कुछ कर देगा जितना आप आज कल्पना भी नहीं कर सकते आप चुम्बकियता का एक शक्ती शेत्र निर्मित कर देंगे जो आपकी ओर ऐसे लोगों और अपसरों को आकरशित करने लगेगा जिनसे आपका व्यवसाई शुरू करने में बहतर ये होता है कि आप शुरुवात में कॉर्परेशन ना बनाए कॉर्परेशन बनाने में 500 डॉलर खर्ज होते हैं जो नए उद्मी के लिए निश्चित नुकसान है आमदनी, घाटों और करों के मामले में भी नुकसान होता है सोल प्रप्राइटर्शिप में आप अपने व्यवसाई में जो भी निवेश करते हैं उसे आप अपनी वर्तमान आमदनी से घटा सकते हैं लेकिन कॉर्परेशन के मामले में आप घाटों को तभी घटा सकते हैं जब कंपनी को मुनाफ़ा हुआ हो चुँकि शुरुवात में आपको मुनाफ़ा नहीं होगा इसलिए आपके पास अपने खर्चों को घटाने के लिए कुछ नहीं होगा आप उन्हें अपने कर्शे नहीं हटा पाएंगे जिससे वे दुगने महंगे बन जाएंगे शुरुवात में सोल प्रोप्राइटर्शिप का इस्तमाल सबसे अच्छा रहता है ताके सारी आमदनी और घाटे आपकी व्यक्तिगत आमदनी में से घटाए जा सके आप शुरू करने के लिए कोई विवसाई कैसे चुनते हैं सैकणों अलग-अलग तरीके हैं लेकिन सबसे महतपून तै करने वाली बात किसी ऐसी चीज में जाना है जिसे आप सचमुझ पसंद करते हैं जिसमें आपको आनंद आता है और जिसकी आप परवाह करते हैं छोटे विवसाई की सफलता तै करने में जोश अत्यंत महतपून घटक है पीटर ड्रगर ने लिखा था जब भी आप किसी चीज को होते देखे तो आपको एक उद्देश्य वाला उनमाधी व्यक्ति मिलेगा हर विवसाई और विवसाई के भीतर की हर प्रॉडक्ट लाइन को एक समर्पित समर्थक की जवरत होती है जो उस विवसाई की सफलता की प्रती जोशते समर्पित हो वो दिन रात उस विवसाई और प्रॉडक्ट की बिक्री तथा मुनाफ़े के बारे में सोचता है जोशीले और समर्पित समर्थक के बिना विवसाई निश्चत रूप से असफल हो जाएगा समर्पित समर्थक होने के बावजूद सफलता की कोई गारंटी नहीं है लेकिन जब तक कोई ऐसा व्यक्ति ना हो जो व्यवसाय, प्रोडक्ट, सेवाओं और ग्राहकों के किसी बिचीच से ज्यादा परवाह करता हो तब तक प्रतिस पर्दी बजार में व्यवसाय के बचने और समर्द होने की बहुत कम संभावना रहती है इसलिए ये अनिवारे हैं कि आप कोई ऐसा प्रोडक्ट या सेवा चुने जिसमें आपको सचमुच विश्वास हो जिसकी आपको वाकई परवाह हो ऐसा शेतर चुने जहां आपको लगता हो कि आप कोई ऐसा मूल्य या लाब देकर ग्राहकों की सचमुच मदद कर सकते हैं जो उन्हें किसी दूसरे प्रोडक्ट या सेवा से नहीं मिल सकता कई लोग ऐसे प्रोडक्ट बेच कर विवसाई शुरू करते हैं जिनका इस्तमाल करने में उन्हें आनंद आता है दूसरे लोग विवसाई इसले शुरू करते हैं क्योंकि वे उसकी प्रद्योगे की या विज्ञान के बारे में जो शीले महसूस करते हैं कुछ लोग अपने शौक या जीवन में उनकी रुचियों के अधार पर अपना विवसाई शुरू करते हैं किसी ऐसे प्रोडक्ट और सेवा की तलाश करें जिसका आप खुद इस्तमाल करते हैं और जिसकी सलाह आप दूसरों को उत्साह से दे सकते हैं उन प्रोडक्ट और सेवाओं को पहचाने, जिनके बारे में आप शिद्दत से महसूस करते हों, किसी बहतर चीज की तलाश करें, जिसे कोई दूसरा नहीं दे रहा है आपके वर्तमान ग्राहकों की कोई ऐसी आवशक्ता या मांग हो सकती है, जिसे वो कमपनी संतुष्ट करने में रुची नहीं रखती है, जिसमें आप नौकरी करते हैं कई लोग व्यवसाई इसलिए शुरू कर देते हैं, क्योंकि वे जिन कमपनीों में नौकरी करते हैं, वे उनके विचारों में रुची नहीं ले रही हैं, जबकि उन्हें प्रबल विश्वास होता है कि ये विचार उन्हें सफल बना सकते हैं अक्सर लोग किसी महतपुन भावनात्मक अनुभव की वजह से व्यवसाई शुरू करते हैं, उनके जीवन में कोई ऐसी चीज होती है जिससे एक प्रबल भाव प्रेदित होता है और उन्हें बिजनस में धकेल देता है कई बार ये अचानक नौकरी छूटने से होता है, कई बार ये दूसरे व्यक्ति की कहानी सुनने से होता है, जिसने अपना कारोबार शुरू किया और बेहत सफल बन गया कई बार व्यक्ति, कमवेतन और सीमित संभावनाओं से उकता जाता है और जंजीरे तोड़ने का निर्ने लेता है इन में से किसी भी घटना से आप अपने दम पर व्यविसाय शुरू करने का निर्ने ले सकते हैं कई लोग सोचते हैं कि बहुत सारा पैसा कमाना बिजनस के पीछे की सबसे बड़ी प्रेरना है वहरहाल हजारों बिजनसमेन के साथ लिये गए इंटरव्यू ये साबित करते हैं कि ये सच नहीं है लोगों में बिजनस की ओर मुड़ने का प्रात्मिक कारण ये है कि इससे उन्हें व्यक्तिगत स्वतंतरता का एहसास मिलता है कई उध्यमी टेक्स देने के बाद उतना ज़्यादा नहीं कमाते हैं जितना वे समाने नौकरी करते समय कमाते लेकिन बिजनस्मेन के रूप में वे अपने बॉस खुद होते हैं वे स्वतंतर होते हैं उन्हें किसी दूसरे को जवाब नहीं देना होता उनके लिए ये किसी दूसरे की कमपनी की सुरक्षा और जादा वेतन से अधिक मूल्यवान होता है एक पुरानी कहावत है जब आप अपना बिजनस शुरू करते हैं तो आपको आधा दिन ही काम करना होगा आप ये निर्णय लेने के लिए स्वतंतर होते हैं कि वो बारा घंटे कौन से होंगे आपकी प्रेणाएं जो भी हों अगर आपने कभी अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने के बारे में सोचा है तो आपको एक निर्णय लेना चाहिए और बस इसे कर देना चाहिए टाल मटोल और विलंब ना करें इसे कर दें इसी समय आप नेटवर्क मार्केटिंग कारोबार से छोटी शुरुवात कर सकते हैं आप पार्ट टाइम, शाम और वीकेंड को अपने घर से कोई सेवा प्रदान कर सकते हैं आप काम सीखने के लिए किसी दूसरे के व्यवसाय में अर्स्थाई तोर पर काम कर सकते हैं आपको किसी न किसी तरह अपने पैर गीले करने के जरुरत है अगर आप अंत्तह भारी सफलता पाना चाते हैं तो आपको थोड़ा उद्यमी अनुभव लेना होता है आपको जो सीखने की जरुरत है उसे सीखने का इससे बहतर कोई तरीका नहीं है कि आप कूच जाएं और रास्ते में सीखते जाएं पिर्थवी के सारे प्राणियों में इंसान अद्बुद है क्योंकि वो सीखने वाला जीव है वो अपने परिवेश से नई जानकारी लगातार ले रहा है पहले से मौजू जानकारी में उसे जोड़ रहा है और आगे बढ़ रहा है आप अविश्वस्निय गती से सीख सकते हैं जो आपको होने वाले नए अनुभवों की संख्या पर निर्भर करता है जो उध्यमी सफल बनते हैं वो अपने लक्षय कई महीनों यहां तक की बर्सों की सफलता और असफलता के बाद ही हासिल कर पाते हैं वे हर मुश्किल, संकट और चुनोती से गुजरते हैं जो छोटे विवसाईयों के सामने आती हैं इन सिखाने वाले अनुभवों की बदौलत वे जादा सचेत और जागरुब बन जाते हैं उनकी बुद्धी और ज्ञान का विकास होता है वे कम गलतियां करते हैं वे सही चीजों को जादा से जादा करते हैं और गलत चीजों को कम से कम करते हैं वे अपनी मेहनत से न सिर्फ जादा कमाते हैं, बलकि वे अपने मुनाफे का जादा प्रतिशत अपने पास रखते हैं। समय के साथ कदम दरकदम अवश्यम भावी रूप से वे वित्य सफलता और स्वतंतरता के अपने लक्ष हासल कर लेते हैं। उद्यमिता का एक मिथक ये है कि उद्यमी जोखिम लेने वाले होते हैं, बहर हाल ये कतई सच नहीं हैं। सफल उद्यमी दरसल जोखिम से बचने वाले होते हैं, सफल उद्यमी अपनी गतिविधियों से लाप कमाने पर केंदरत होते हैं। उस लाप को कमाने में शामिल जोखिमों को नियूंतम करने के लिए वे हर सम्भव चीज़ करते हैं, वे जोखिम को नियंदरत करने के लिए जिस हद तक सफलता पूर्वक काम करते हैं, उसी हद तक वे मुनाफिकी सम्भावना को बढ़ा लेते हैं और अपने उद्यमों में आफा चाहना आपके ध्यान का भी मुख्य केंद्र होना चाहिए। एक बार जब आप ये निर्ने ले लें कि आप बाजार के किसी खास खंड में उद्यमी सफलता के पुरसकारों का आनंद लेना चाहते हैं तो अगला कदम ये है कि आप उस विवसाय के हर विवरण की जाच प परताल करनी चाहिए। आपको बिना चांचे परखे किसी भी चीज पर विश्वास नहीं करना चाहिए और किसी भी चीज को संयोग के भरोसे नहीं छोड़ना चाहिए। आपको उस विवसाय में बहुत से लोगों से बातचीत करनी चाहिए और बहुत सी जानकारी लेनी चा करना है आपका लक्षे ये सुनिश्चित करना है कि संभावित मुनाफा वास्तविक हो और संभावित घाटा नियूंतम या नियंद्रित हो जब भी कोई व्यक्ति उस बिंदू पर पहुंचता है जहां वो कहता है कि वो थोड़े पैसे गवाना बरदाश कर सकता है तो आप ए पैसे गवाने के लिए इच्छुक रहने के इस नजरिये से ये सुनिश्चित हो जाता है कि वो किसी न किसी तरह से पैसा जरूर गवाएगा पैसे के बारे में जो एक मात्र आसान चीज है वो है इसे गवाना पैंसे कमाना कठिन है जैसा जापानी सुक्ति कहती है पैंसे कमाना सुई से रेत की खुदाई करने जैसा है पैंसे कमाना सुई से रेत की खुदाई करने जैसा है पैंसा गवाना रेत पर पानी डालने जैसा है जब आप अपना व्यवसाय शुरू करने का निर्णे लें, तो कारोबार खड़ा करने पर कुछ पुस्तकें पढ़कर शुरुवात करें आज पुस्तकों की दुकानों में सर्वश्रेष्ट पुस्तकें उपलब्द है बाजार नियोजन, बाजार शोध, फाइनेंसिंग, डिलिवरी और वितरन तंत्र, कर्मिचारी, प्रक्रियाएं, प्रचार, विज्ञापन और खास तौर पर विक्री या सेल्स के हर पहलू के बारे में पढ़ें किसी उद्यमी विवसाई में सबसे महतपून तत्व है, प्रॉडक्ट या सेवा को प्रयाप्त संख्या में बेचने की आपकी योगता, ताकि आपकी सारी लागत निकल जाए और मुनाफ़ा हो हर सफल उद्यमी विवसाई किसी ऐसे व्यक्ति से शुरू होता है, जो विक्री में बहुत अच्छा होता है शीर सेल्स परसन के बिना कोई विवसाई लंबे समय तक टिक नहीं सकता या सफल नहीं हो सकता डन एंड, ब्रैट स्ट्रीट ने हजारों सफल और असफल विवसाईों में 50 साल के शोध का सार बताते हुए ये निशकर्ष दिया, बिक्री बढ़ाना कारोबारी सफलता का कारण है, बिक्री घटना कारोबारी असफलता का कारण है, बाकी सब टीका टिपणी है प्रोडक्ट या सेवा बेचने की आपकी योगिता उध्यमिता का बुनियादी प्रेरक इंजन है ऐसा इस ये है क्यूंकि कैश फ्लो उध्यम के लिए जीवन रत्न है और कैश फ्लो विक्री से उत्पन होता है हर शुरुवाती कारोबार समय के खिलाफ जंग है क्या उध्यमि मौजूदा नगदी खतम होने से पहले प्रियाप्त नगदी उत्पन कर सकता है ताकि कारोबार चलता रहे जब तक कारोबार जमीन से उपर नहीं उठ जाता तब तक बेचने के प्रती पूरा 100% समर्पन होना चाहिए वरना ये निश्चित रूप से असफल हो जाएगा सभी सफल उध्यमि व्यवसाई शुरुवात में पूरी एकाग्र मानसिक्ता से बिक्री पर ध्यान के इंद्रित करते हैं बहरहाल व्यवसाई चलने के बाद कई उध्यमि एक आम गलती कर बैठते हैं चुकि बेचना कठन काम होता है इसलिए उध्यमि सेल्स परसन के बजाए कंपनी का प्रबंधक बन जाता है उध्यमि बेचने के लिए एक सेल्स परसन को नियुक्त कर देता है और खुद मैनेजर बन जाता है हाला कि इसके लिए वो आम तोर पर उप्योक्त नहीं होता या तो स्वभाव या फिर योगता से अब कम्पनी के पास बाहर एक उसक सेल्स पर्सन होता है और अंदर एक दोयम दर्जे का मैनेजर होता है नतीजा ये होता है कि हमेशा कम्पनी की बिकरी घटने लगती है और कारोबार में घाटा होने लगता है ये सबसे बुरी इस्थिती है आम तोर पर कम्पनी के तलहटी में पहुँचने से पहले ही उद्यमी सेल्स पर्सन को बाहर निकाल देता है और दोबारा बेशने लगता है जो उसे पहले से ही करते रहना चाहिए था बहुत जल्दी कम्पनी संकट से उबर जाती है और दोबारा तरक्की करने लगती है कई लोग सोचते हैं कि एक नया व्यवसाय शुरू करनी की कुंजी बहुत सारे पैसे होना है लोग अपना व्यवसाय शुरू नहीं करते हैं इसका बुन्यादी कारण ये है कि वे कहते हैं मेरे पास पैसे नहीं है वे अक्सर महसूस करते हैं कि उन्हें सारे पैसों का इंतजाम पहले से करना होगा एक वेवसाइक प्रोफेसर हाल ही में उद्धिमियों से भरे कमरे के सामने सलाह दे रहे थे उन्होंने कहा जब आप अपना कारोबार शुरू करें तो उसमें अपना एक भी पैसा ना लगाए सारा पैसा बैंक से उधार ले अपना पैसा अपने व्यक्तिगत खर्चों के लिए बचाएं कोई भी चीज सचाई से इतनी दूर नहीं हो सकती जब आप पहली बार अपना खुद का व्यवसाइश शुरू करते हैं तो आपका 99% पैसा प्रेम निधी होगा ये या तो आपका पैसा होता है या फिर उन लोगों का होता है जो वे आपको इसलिए उधार देते हैं क्यूंकि वे आपसे प्रेम करते हैं कोई भी बैंक या वेंचर, कैपिटिलिस्ट किसी नए शुरूवाती कारोबार को नहीं चूता है इसमें बहुत जोखिम होता है बैंक और बैंकर जोखिम लेने से बचते हैं वे सुरक्षत कर्ज देना चाहते हैं जिस पर उन्हें बयाज मिले और जिसके बारे में उन्हें पूरा बिश्वास हो कि इसे दोबारा चुकाया जा सकता है आज जादा तर वेंचर कैपिटलिस्ट उसी कंपनी को पैसे उधार देते हैं जो कम से कम दो साल से विवसाय कर रही हो और जिसकी बिक्री, आमदनी या मुनाफ़ा बढ़ने का थोस इतिहास हो बैंक वाले आपको सिर्फ तभी पैसा देंगे अगर आप उन्हें ये दिखा सके कि आप उधार लिये गए पैसे से लगबक पांच गुना चुका सकते हैं इसका अर्थ है कि वे आपसे ये साबित कराना चाहते हैं कि अगर आप एक डॉलर उधार लेना चाहते हैं तो आपके पास पांच डॉलर की मूर्त संपत्तियां मौजूद हो इसके अलावा वे आपसे और आपके जीवन साथी से व्यक्तिकत गारंटी चाहते हैं जो दिवालियपन के बाद भी और जीवन भर कायम रहे वे आपके स्वामित्व की हर जायदात का समर्पन पत्र चाहते हैं और यकीन करें या ना करें कई बैंक तो आपसे ये भी मांगेंगे कि आप उनसे जितना पैसा उधार लेना चाहते हैं उसके बदले में उनके यहां FD भी करा दे अपना खुद का छोटा व्यवसाय शुरू करने का आम तोर पर एक मात्र और सबसे अच्छा तरीका ये रहता है कि आप अपनी जरुरत के सारे पैसे खुद इखटे करें इसके लिए आपको अपनी बचत का इस्तमाल करना होगा अपने घर को गिर्वी रखकर करज लेना होगा और अपने मित्रों तधा परिवार वालों से पैसा उधार लेना होगा स्वाव लंबन के दम पर अपना व्यवसाय बढ़ाने की योजना बनाए जो उद्यमी सफलता के सबसे लोगप्रिय और शक्तिशाली मारगों में से एक है आप खुद को अपने ही प्रयासों से उपर खीचते हैं आप छोटी शुरुवात करते हैं और विक्री वो मुनाफे की धोस बुनियाद पर विकास करते हैं इसमें जादा समय लगता है बैंक में पैसे के साथ शुरुवात करने पर कम समय लगता है लेकिन स्वाव लंबन की निती ही बहतर है ये निती आपको विवश करती है कि आप आगे बढ़ते समय रह में उस ज्ञान और योगताओं को अर्जित करें जिनके ज़रुवत आपको सफल होने के लिए है चूँकि आपके पास अपनी समस्याओं पर फैकने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए स्वाव लंबन की निती आपको विवश करती है कि आप बिक्री और मुनाफा उत्पन करने में ज़्यादा सरजनात्मक बने आप जल्दी ही सफल होने के लिए खुद पर और अपनी योगताओं पर भरोसा करना सीख लेते हैं जैसे जैसे आपका कारोबार बढ़ता है आपके योगताएं भी बढ़ती जाती हैं आप कारोबारी सफलता की रण नितियां और तक्नीके सीख जाती हैं जो जीवन भर आपके काम आती हैं कई सबसे बड़ी कंपनियां आशा, प्रातना और स्वावलंबन की निती से शुरू हुई थी जिन्हें कम पुन्जी वाले उद्ध्यम्यों ने शुरू किया था हजारों सफल व्यवसायों ने जो किया है वो आप भी कर सकती हैं जब आप अपना व्यवसाय शुरू करते हैं तो आपको दो बार, तीन बार के नियम का अभ्यास करना चाहिए ये नियम कहता है कि आपके वित्य अनुमान चाहे जितने अच्छे हों हर चीज की लागत आपके बजट से दुगनी होगी आपको जो करना है उसमें अनुमान से तीन गुना जादा समय लगेगा मिसाल के तोर पर अगर आप सोचते हैं कि एक प्रॉडक्ट तयार करने और इसे बज़ार में उतारने में आपको हजार डॉलर की लागत आएगी तो इसमें हमेशा दो हजार या इससे जादा डॉलर की लागत आएगी कुछ शुरुवाती कंपनियों को तो दहसल पहले प्रॉडक्ट को बज़ार में उतारने के लिए योजना से 10 गुना जादा खर्च आया था यदि आप सोचते हैं कि कारोबार शुरू होने के बाद आपको पूंजी निकालने में 3 महीने लगेंगे तो आपको इस संख्या को 3 गुना कर लेना चाहिए और ये अनुमान लगाना चाहिए कि इसमें आपको कम से कम 9 महीने लग जाएंगे किसी भी छोटे विवसाए में बचाओ की कुंजी है नकत पैसा नकत पैसा शेहनशा है नकत पैसा अत्यंत महतपून है नकत पैसा सब कुछ है आपको नकत पैसा उत्पन करने और बचाई रखने के बारे में पूरी तरह जुनूनी होना चाहिए नकत पैसे की प्रयाप्त आपूर्ती सुनिश्चित करने के लिए आपको हर संभव खर्च को ताल देना चाहिए विलंब करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए आपको किसी भी चीज पर एक भी पैसा खर्च नहीं करना चाहिए जिसे आप तुरंत नकदी में ना बदल सकते हो जब भी कोई बैंकर या कोई दूसरा आपके कारोबार पर नजर डालता है तो वो जिस पहली और सबसे महतपून संख्या को देखेगा वो ये है कि आपके हाथ में कितना नकद पैसा है नकद पैसा उसी तरह है जैसा रक्त या ऑक्सिजन मस्तिश्क के लिए है अगर ये आपके पास है तो आप बच सकती है अगर किसी समय ये आपके पास खतम हो जाता है तो आप मर जाएंगे नकत पैसे के बिना उद्ध्यम और सफल हो जाएंगे चाहे इसकी भावी संभावनाई कितनी भी अच्छी क्यों न हो नकत पैसे को सुरक्षत रखने के लिए कभी भी कोई ऐसी चीज न खरीदें जिसे आप किराई पर ले सकें उधार ले सकें या लीस पर ले सकें अगर आपको सेकिंड हैं चीज़ें मिल सकती है तो कभी कोई नई चीज न खरीदें खरीदारी के सब coffin बड़े निर्णै लेने से पहले उन्हें कम से कम 30 दिन टाल दें पिर उनका दोबारा विशलेशन करें खरीदारी के जादतर बड़े निर्णे जिनने 30 दिनों तक टाल दिया जाता है कभी लिये ही नहीं जाते हैं कभी भी स्टेशनरी या परचार सामगरी जादा तादाद में ना खरीदें जब तक कि आपको तुरंत उसका इस्तेमाल नहीं करना हो सिर्फ उतनी ही सामगरी खरीदें जितनी आपको उस पल कारोबार करने के लिए ज़रुत हो ज़्यादा खरीद कर पैसे बचानी की निती को भूल जाएं जिसमें ज़्यादा बड़ी संख्या का ओर्डर देने से आपको बहतर भाव मिल सकते हैं जब भी आप अपना छोटा विवसाई शुरू करेंगे आपके सामने पैसे बरबाद करने के हजारों प्रलोबन पेश किये जाएंगे और हजार अलग-अलग लोग ऐसी चीजों पर पैसे खर्च करने के लिए आपको प्रेरित करेंगे जिनसे आपको मदद नहीं मिलेगी आपको किसी कंजूस जितना सतर्क और लॉमड़ी जितना चालाक बनना जाहिए जब आप अपना नया विवसाई शुरू करते हैं तो आपकी सबसे मूलवान संपत्या हैं आपकी उर्जा, कल्पना, चरित्र और अनुसाशन काम करने और परिणाम पाने के लिए आप इनी का इस्तमाल करते हैं आपकी संपत्या हैं एहम निर्ने लेने, ग्रहकों के सामने, जाने और बिक्री करने की योग्यता हैं आपकी सबसे मूलवान संपत्यां हैं, जिम्मेदारियों और वादों को निभाने की योग्यताएं रैफ वाल्डो इमर्सन ने एक बार लिखा था कोई भी संस्था एक आदमी की लंबी छाया है छोटा संगठन या कमपनी भी एक अकेले व्यक्ति का कद और छाया है आप अपना व्यवसाई हैं, व्यवसाई आप हैं हर घंटे, हर मिनट व्यवसाई कभी आपसे ज़्यादा या कम, बहतर या बत्तर नहीं हो सकता व्यवसाई दरसल आपके चरित्र और योग्यता का आईना है आपका व्यविसाय आपको और संसार को बताता है कि आप सच मुझ कौन है 20 साल से ज़्यादा अवधी के 30 हजार से ज़्यादा व्यविसायों का अध्यन किया गया ताकि ये पता लगाया जा सके कि वे क्यूं सफल या असफल हुए इन अध्यनों से जो आखड़े सामने आए वे लगभग तभी व्यविसायों के लिए सही है इस अध्यन का निशकर्ष ये था कि आम तोर पर किसी नए व्यविसाय को गुंजी निकालने और मुनाफ़ा कमाना शुरू करने में लगभग दो साल का समय लगता है ज़ादतर व्यविसाय पहले दो वर्शों में ये नहीं कर पाते हैं व्या से ज़ादा आए कैसे की जये ये पता लगाने से पहले ही उनका पैसा और कर्ज खतम हो जाता है दो साल की पहली अवधी में व्यविसाय घाटा उठाएगा जिसे उद्यमी की उर्जा और संसाधनों से पूरा करना होगा इसके बाद के दो वर्षों में विवसाय को मुनाफ़ होने लगेगा ये मुनाफ़ा पहले दो वर्षों में लिये गए करजों और घाटों को पूरा करने में लग जाएगा चार साल बाद व्यविसाइश शुद्ध लाब उत्पन करने लगेगा क्योंकि तब तक सारी शुरुवाते लागत निकल चुकी होगी ये आगे छलांगे लगाएगा और उद्यमी पैसे कमाने लगेगा लेकिन उद्यमिता के सात्वे साल के बाद ही व्यविसाइश सचमुच सफल होता है और उद्यमी उत्कृष्ट आजीविका कमाता है सरवच भुक्तान वाले जादतर लोग और जादतर स्वा निर्मित करोड़पती वे उद्यमी हैं जिन्होंने अपने व्यविसाइश को खड़ा करने और चलाने में साथ साल के बिंदू को पार कर लिया है वे रास्ते पर चलते रहे और सफलता की कीमत चुकाते रहे लेकिन इसमें साथ साल से ज़्यादा समय लगा जाहिर है संभावनाओं को हराना संभव है .com boom में हर व्यक्ति को ये विश्वास था कि कारोबारी सफलता रातों रात मिल सकती है साथ साल से कम में सफल व्यविसाइश खड़ा करना संभव तो है लेकिन उद्यमिता में संभावनाओं को हराना चमतकार होने जैसा है उन पर निर्भट नहीं रह सकते। जब आप अपना खुद का विवसाय शुरू करने का निर्णय लेते हैं, तो आप अपने जीवन के किसी महतपून भावनात्मक अनुभव या घटना की वज़े से आवेकून छलांग लगा सकते हैं, जैसे किसी नौकरी का छूटना या किसी अवसर का प्रकट होना। आप अध्यन और तयारी में कई सप्ता या महीने लगाकर इसे धीरे धीरे और जान बूच कर भी कर सकते हैं। आप जो भी जुने निवेश करने से पहले जाच परताल कर ले। किसी नए विवसाय में अंदर जाना तो आसान है, लेकिन उससे बाहर निकलना उतना आसान नहीं है। इसलिए ये महतपूर्ण है कि आप पहले ही जाच परताल में प्रयाप्त समय लगा लें। इसके बाद ही किसी खास व्यवसायक उध्यम में अपने समय और संसाधनों को समर्पित करें। ये सावधानी पूर्ण आंकलन आपकी दिर्ग कालीन सफलता के लिए अत्यंत महतपूर्ण हो सकता है। 80 by 20 का नियम याद रखें। ये नियम कहता है कि आप जो 20 प्रतिशत काम करते हैं उनसे आपको अपने 80 प्रतिशत परिणाम मिलेंगे। 80 by 20 नियम का एक अमल ये कहता है कि आप शुरुवात में अपने व्यवसाय को योजना बनाने और आंकलन करने में जो 20 प्रतिशत समय खर्च करते हैं उनसे आपके 80 प्रतिशत परिणाम तैह होंगे। जब आप अपना व्यवसाय शुरू करने का निर्ने ले तो आपको पूर्ण व्यवसाय की योजना बना लेनी चाहिए। पुस्तकों की दुकानों में कई पुस्तके हैं जो आपको चन्द डॉलरों में किसी कारोबारी योजना के विवरन बता देंगी। कई कम्प्यूटर प्रोग्राम भी उपलब्द हैं जो आपको कारोबारी योजना बनाने की प्रक्रिया से गुजारेंगे। वे इस प्रक्रिया को सरल और सीधा बना देते हैं। पूर्ण कारोबारी योजना को जोड़ना और इकटा करना उद्यमी का मुख्य इम्तिहान है। अगर आपने ये करने का अनुसाशन है तो आप पाएंगे कि इससे आप कई ऐसे घटकों के बारे में सतर्क हो जाते हैं जो आपके दिमाग में आये ही नहीं थे। विबिन हिस्सों को पूरा करने के लिए जिन विबिन संख्याओं की जुरत होगी उन्हें उत्पन करने के लिए आपको बहुत काम करना होगा। लेकिन ये आपकी सफलता में निरनायक योगदान दे सकता है। इंक मैगजीन ने कुछ साल पहले 100 शुरुवाती विविसायों के अध्यन के रिपोर्ट जारी की थी। इन नए विविसायों में से 50 ने शुरुवात करने से पहले विस्तरत कारोबारी योजना बनाई थी। बाकी 50 ने एक लिफाफे के पीछे या उध्यमी के मन में मौजोद विचार से शुरुवात की थी। पांच साल बाद उन्होंने लोटकर कारोबारी संस्थापकों से साक्षातकार लिये और परिरामों का आंकलन किया। उन्होंने पाया कि जिन कमपनियों ने बिना किसी कारोबारी योजना के शुरुवात की थी, उनमें से ज़ादातर दिवालिया हो गई थी। और इस प्रक्रिया में उनके संस्थापक थथा आम तोर पर उनके परिवारवाले वबित्र बरबाद हो गए थी। दूसरी ओर जिन कमपनियों ने लिखित कारोबारी योजना के साथ शुरुवात की थी, वे सभी फल फूल रही थी। कई कमपनी मालिकों ने तो हर साल फूरी कारोबारी योजनाई बनाई और उन्हें बनाने में हर साल कई सप्ताहा का समय लगाया। लेकिन सबसे एहम बिंदू ये था, उन्होंने कम्पनी के संस्थापकों से पूछा कि कारोबारी योजनाय रोजमर्रा का वेवसाय चलाने में सचमुच कितनी महतपून रही थी। उधे जो जवाब मिला वो आश्चर जनक था। लगभग सभी सफल उद्ध्यमयों ने कहा कि कारोबारी योजना पूरी बनने के बाद उसे आम तोर पर एक दराज में रख दिया जाता था और साल भर में उसे शायद ही कभी देखा जाता था। उन्होंने कहा कि काम शुरू करने से पहले कारोबारी योजना के अव्योवियों के बारे में पूरा सोचने का अभ्याज किसी दूसरी चीज से ज़्यादा महतपून था कारोबारी योजना बनाने का फाइदा ये है कि आप काम शुरू करने से पहले कारोबार के हर हिस्से के बारे में इमानदारी और निस्पक्षता से सोचने के लिए विवश होते हैं कारुबारी योजना के लिए ये जरूरी होता है कि आप बिक्री और आमदनी का अनुमान लगाएं और फिर शोध वह विशलेशन से इन अनुमानों के पुष्टी करें ये आपको आमदनी और वे के वार्शिक अनुमानों के बारे में पूरी तरह सोचने के लिए विवश करता है आप ये तै करने के लिए विवश होते हैं कि क्या आपके अनुमान यथार्टवादी हैं और हासल किये जा सकते हैं कारोबारी योजना लगने वाले समय और उर्जा की भारी मात्रा को बचाती है इससे आपकी सफलता की जितनी गारंटी मिलती है उतनी समय के किसी दूसरे निवेश से नहीं मिल सकती समय धन है लेकिन धन भी समय है यदि आप अपने विविसाई में निवेश करने के लिए 20,000 डॉलर जुटाने में 5 साल तक मेहनत करते हैं तो वे 20,000 डॉलर आपके जीवन के 5 वर्षों का प्रतिनिधुत्व करते हैं आपको अपने जीवन के इस टुकडे का निवेश सावधानी से करना चाहिए और कारोबारी योजना आपको यही करने में सक्षम बनाती है कारोबारी योजना तब शुरू होती है जब आप पस्टता से परिभाशत करते हैं कि आप कौन सा प्रोडक्ट या सेवा देने वाले हैं आपको सतीकता से तै करना होगा कि आप प्रोडक्ट या सेवा के वदले में कितने पैसे ले सकते हैं। आपको गर्णा करनी होगी कि अपने प्रोडक्ट या सेवा को उपलब्द कराने के लिए आपको कितने पैसे खर्च करने होगे। किसी नए प्रोड़क्ट या सेवा को बजार में उतारने से पहले आपको पूछना चाहिए कोई वर्तमान में जिस प्रोड़क्ट का इस्तमाल कर रहा है वो उसे बदल कर मेरे प्रोड़क्ट का इस्तमाल क्यों करेगा वे किसी दूसरे के बजाए मुझसे क्यों खरी देंगे प्रतिसपर्दी बजार में किसी नई प्रोड़क्ट या सेवा के बिकने के लिए इसमें कम से कम तीन घटक होने चाहिए जो इसे बाकी उपलब्ध हर चीज से स्रेश्ट बनाते है इसमें तीन विशेष्टाएं या लाब होने चाहिए जो प्रतिसपर्दियों से अलग हटकर नजर आएं इसमें एक अनूठा बिक्री प्रस्ताव होना चाहिए और कम से कम तीन प्रतिसपर्दी लाब भी ग्राहक पहले से जिसका इस्तमाल कर रहे हैं इसे उससे जादा और बहतर चीज का प्रस्ताव रखना चाहिए नया प्राड़क या सेवा जादा तेज, जादा सस्ती, उप्योग में जादा आसान होनी चाहिए या फिर इसमें अलग विशेष्टाएं, घटक या तत्वो होने चाहिए जो प्रतिसवर्धियों में ना हूँ इसे देखते ही ग्रहकों को ये कहना चाहिए, ये मेरे लिए है कारोबारी योजना आम तौर पर 18 महीनों का अनुमान होती है कि आप हर महीने अपने कितने प्रोड़क पेशने का इरादा रखते हैं आप इन आकणों को शीर्ष पंक्ती में रखते हैं हर संख्या के नीचे आप उस बिक्री को उत्पन वप पूरा करने के लिए आवशक हर खर्च की सूची बनाते हैं फिर आप बिक्री के आकणों में से सारे खर्च घटाकर उस महीने का अपना मुनाफ़ा या घटा निकाल लेते हैं इन आकणों को इखटा करते समय ये कल्पना करें कि आप बैंग परिक्षकों के मंडलों के सामने जाने वाले हैं और वे आपसे अपनी योजना के हर आंकणे को स्पष्ट करने वा उसकी रक्षा करने के बारे में पूछने वाले हैं। हर संख्या की साफधानी से गर्णा करने के लिए खुद को अनुसाशत करें और इसे सबसे सच्चे तथियों और संभव विवरणों पर आधारित करें। यदि आप विक्री के एक निश्चित स्तर का अनुमाल लगाते हैं, तो आपको सटीक्ता से ये दिखाने में सक्षम होना चाहिए कि वे विक्रियां कहां से आने वाली हैं। आपको कितना विज्ञापन करनी के जरुरत होगी और उस विज्ञापन से कितने संभावित ग्राहक बनेंगे। आपको सटीकता से ये दिखाने में सक्षम होना चाहिए कि इन में से प्रते ग्राहक से कौन बात करेगा या मिलेगा और इस संभावित ग्राहक आधार से कितनी विक्री की आशा की जा सकती है। आपको हर संतुष्ट ग्राहक को होने वाली विक्री की सटीक मातरा का अनुमान लगाने में सक्षम होना चाहिए। उद्यमी के रूप में आपकी योग्यता का पैमाना पारोबारी योजना और बजट बनाने की काबिलियत है। ये समय सार्णी के अनुरूप परिणाम हासल करने की काबिलियत है। कोई भी कागज पर कोई भी आँकड़े लिख सकता है। लेकिन सर्वश्रेस्ट कारोबारी लोग वे होते हैं जो अपने आकड़े लगातार और विश्वस्निय रूप से पूरे करते हैं या उससे ज़्यादा भी हासल कर लेते हैं। यही इस बात का सच्चा पैमाना होता है कि आप सचमुझ कितने अच्छे हैं। सबसे पहले ये तै करें कि आप कितना बेशने वाले हैं, कैसे बेशने वाले हैं और किसे बेशने वाले हैं। दूसरा ये तै करें कि इस प्रोडक्ट या सेवा को कौन पहुँचाएगा और भुक्तान लेगा तीसरा अंतिम बिक्री तक हुए सारे खर्चों का अनुमान लगाएं हर संभावित खर्च को बड़े खर्चों से छोटे खर्चों के क्रम में लिखें जैसे बिखी हुई वस्तूओं की लागत, वेतन, किराया, विजले पानी और यातयात से लेकर सामान भेजने वर डाक टिकट की लागत आदी खुद के साथ खेल ना खेले ऐसे खर्चों को नजर अन्दाज ना करी जिन से बचा नहीं जा सकता हर संभावित खर्च को शामिल करने की उध्धमी की असफलता किसी कारोबारी योजना को जितना अविश्वस्निय बनाती है उतना कोई दूसरी चीज नहीं बना सकती एक बार जब आप अपने सारे खर्च जोड़ लें तो फिर आप उस पूरी संख्या के 20 प्रतिशत का अतरिक घटक भी जोड़ लें मिसाल के तौर पर अगर उस महीने आपकी बिक्री 10,000 डॉलर होने वाली है और उस बिक्री को हासल करने की कुल लागत 5,000 डॉलर होने वाली है तो आप 20 प्रतिशत यानी 1,000 डॉलर का अतरिक्त घटक बना लेते हैं और आप इसे वास्तविक खर्च के रूप में शामिल कर लेते हैं यकीन माने आगे चल कर ये एक सच्चा खर्च बन जाएगा चाहे आप कुछ भी कर लें अब आपके पास उस महीने के शुद्ध आमदनी का सटिक अनुमान है मौसमी उतार चड़ावों, छुट्टियों, चक्रों और वर्ष में मांग के प्रवर्तियों को ध्यान में रखते हुए आप हर महीने ये काम करते हैं और अगले 12-18 महीनों के वित्य परिणामों का आकलन करते हैं हर महीने आप अपने वास्तविक आकणों की तुलना, अपने अनुमानित आकणों से करके ये पता लगाते हैं कि आप कितने करीब थे अगर आप Excel जैसे Spreadsheet प्रोग्राम का प्रियोग करते हैं तो आप सटीक हिसाब किताब रख सकते हैं अपनी वित्य योजना में किसी भी एक संख्या को बदल कर बटन दबाते ही बाद में आने वाले सभी आंकड़े बदल जाते हैं ताकि वे आपके अनुमानों के बजाए अस्वी अनुभव के अनुरूप हों समय के साथ आप ये अनुमान लगाने में ज़्यादा सटीक बन जाएंगे कि आप सटीकता से कितना बेचेंगे उन बिक्रियों के कितनी लागत आएगी और हर महीने आप कितना मुनाफ़ा कमाएंगे अपने वित्य अनुमानों को बनाने और पूरा करने में आप चितने बहतर बनते हैं हर दूसरे छेत्र में भी उतने ही बहतर उध्यमी बन जाते हैं किसी नए विविसाई को शुरू करने के संदर्ब में दो और बिंदू है पहले का संबंध किसी विद्यमान विविसाई को खरीदना है नियम ये है कोई भी लाबदायक कारोबार नहीं बेचता है अगर कोई अपना विविसाई बेच रहा है तो इसमें आम तोर पर किसी तरह का छिपा हुआ दोश होता है चायद आप उस दोश को दूर कर सकते हैं और कारोबार को सम्रिद बना सकते हैं चायद आप ऐसा नहीं कर सकते लेकिन चाहे जो हो आपको पता लगाना चाहिए कि ये चिपा हुआ दोश क्या है यदि कोई आपको कारोबार बेचना चाहता है और इसमें समस्याएं हो तो ये प्रस्ताव रखें कि उस कारोबार से होने वाले मुनाफे से आप खरीदी की रकम चुकाएंगे अगर कोई मुनाफ़ा नहीं होता है तो कोई रकम भी नहीं चुकाई जाएगी जो भी किसी लाबदायक कारोबार को बेच रहा है वो मुनाफे के रूप में कीमत का महतपूर्ण हिस्सा लेने को राजी हो जाएगा अगर कोई मुनाफे में से कीमत लेने का इचुक ना हो तो आप खुद ही ये आखलन कर सकते हैं कि क्या आप इसे खरीदना चाहते हैं किसी कारोबार को शुरू करने के दूसरे छेतर का संबंध नेटवर्क मार्केटिंग से है आज कई उतकरिष्ट नेटवर्क मार्केटिंग कमपनिया है दुर्भाग्य से बहुत से खराब कमपनिया भी है नियम ये है खुद का विवसाई शुरू करने पर जो भी चीजें कारोबारी नियोजन, बेचने, बजट बनाने, अनुमान लगाने और निवेश करने में, महीनों और वर्षों तक लागू होती है वो हर चीज, सफल, नेटवर्क मार्केटिंग विवसाई बनाने पर भी लागू होती है यदि आप अपना कारोबार बनाने में तीन से पांस साल तक निवेश करने को तयार ना हो तो इसमें ना उत्रें भावी उध्यमियों के लिए सबसे बड़ा जाल फटाफट अमीर बनो योजनाओ आसान पैसे कुछ नहीं के बदले कुछ पाने के विचारों का लालच है जिनका विज्ञापन और परचार हर जगय होता है जदतर युवाओं की मानसिक्ता में सफलता की प्रक्रिया का शौटकट खोजने की जोशीली इच्छा होती है वे कतार लांगने के तीवर और आसान मार्ग की तलाश कर रहे हैं वे कड़ी महनत और त्याक के संदर्भ में पूरी कीमत चुकाए बिना सबसे आगे पहुँशना चाहते हैं निर्ने लेके आप ऐसा नहीं करेंगे किसी भी फटाफट अमीर बनो योजनाओं की ना तो तलाश करें ना ही सुनें यदि ये इतनी अच्छी लगती हैं कि सच नहीं हो सकती तो ये शायद सच हैं ही नहीं दूर चले जाएं कुछ नहीं के बदले कुछ पाने का विचार आपके भविशे के लिए घातक हो सकता है एक बार जब आप किसी नए विवसाय का निर्ने ले ले तो याद रखीं कि आज मूले के बुनियादी साधन समय और ग्यान है जो आप अपने प्रोडक्ट, सेवा या विवसाय में भड़ते हैं इसी से आपका काम आपके ग्राहकों के लिए आपके प्रतिस परदा से जादा महतपून और मूलेवान बनता है घर पर अपना नया कारोबार शुरू करने से आपको विशेश वित्य और कर लाब मिलते हैं अपना हुमबग करें ये पता लगाएं कि वे लाब कौन से हैं अपने सबी वित्य सौदों में हर एक के साथ पूरी तरह सही रास्ते पर चलें अपने बैंकरों, सप्लायरों, ग्राहकों और टेक्स अधिकारियों के साथ इमानदार रहें याद रखें, जीवन बहुत लंबा होता है और आप वित्य द्रिष्टी से जो भी करते हैं उसकी छाया बरसों तक आपके पीछे चलती है आज अपना खुद का विवसाय शुरू करके वित्य सफलता पाने का आपके पास जितना बहतर समय है उतना कभी नहीं रहा किसी ने जो भी किया हो और खास तौर पर कोई ऐसी चीज जो सैक्ड़ों, हजारों या लाखों लोगों ने की है उसे आप भी कर सकते हैं और शायद बहतर तरीके से कर सकते हैं आप लाखों उद्यमियों के ज्ञान और अनुभव की पीट पर सवारी कर सकते हैं जो अपने सर्वश्रिष्ट विचार और ज्ञान को पुस्तकों, आउडियो प्रोग्राम और सेमिनारों में प्रदान करते हैं दूसरों ने आप से पहले जो किया है वही करके आप सबसे सफल विवसाईयों में से एक बन सकते हैं आपने अपनी कल्पना पर जो सीमाएं लगाई हैं उनके अलावा कोई सीमाएं नहीं हैं अध्याए 9. प्रभावित करने की कला आप जो भी लक्षय हासल करते हैं उसमें दूसरे लोग अवश्य शामिल होंगे आपके लिए जो भी संभव है यदि आप वो सब हासल करना चाहते हैं तो आपको दूसरे लोगों से मोल भाव करने उन्हें राजी करने और प्रभावित करने में उतक्रिष्ट बन जाना चाहिए सौभागय से ये ऐसे योगिताएं हैं जिने आप अपनी कलपना से जादा तेजी से सीख सकते हैं जीवन में 85 प्रतिशत सफलता आपको दूसरों के साथ प्रभावी ढंक से व्यवहार करने की योगिता से मिलेगी ये उन लोगों के संख्या से तै होगी जिने आप जानते हैं और जो आपके बारे में अच्छी राय रखते हैं आप जो भी हासल करते हैं वो लगबग हर चीज दूसरे इस्तरी पुर्षों की बदौलत मिलती है जो आपके जीवन के अति महतवपून पलों में आपको सहयोग देने के लिए वहां मौजूद थे ये लोग आपके सर्वश्रेष्ट हितों में काम करें इस तरह उन्हें प्रभावित करने की योगिता उन सबसे महतवपून योगिताओं में से एक है जेने आप विक्सित कर सकते हैं आप इसे विक्सित कर सकते हैं बशर्टे आप सचमुच चाहें व्यक्तिकत नित्रत्व का एक गुण ये है कि आप में लोगों को अपने साथ लेकर चलने की योगिता होनी चाहिए ताकि वे आपके लक्षय हासल करने में सहयोग करे वास्तव में दूसरे को प्रभावित करने की योगता का विपरित है दूसरों से प्रभावित होना आप या तो प्रो एक्टिव हो सकते हैं या फिर प्रतिक्रियाशील हो सकते हैं या तो आप दूसरे लोगों के साथ जा सकते हैं या फिर आप उन्हें अपने साथ चलने के लिए राजी कर सकते हैं इस अत्याय में आप व्यक्तिगत प्रभाव के शेत्र में खोजे गए कुछ सबसे अच्छे विचार सीखेंगे प्राजीन यूनानियों ने एक व्यक्तित्व पर दूसरे के प्रभाव के बारे में विस्तार से लिखा था अरस्तु ने संप्रेक्षन की प्रक्रिया का सार बताते हुए कहा था कि इसमें तीन हिस्से शामिल होते हैं इथोस, पैथोस और लोगोस ये पूरे इतिहास में नहीं बदले है संप्रेक्षन के पहले हिस्से इथोस को परिभाशत करते हुए कहा गया था कि ये बोलने वाले व्यक्ति का नैतिक तत्व और चरित्र होता है इथोस का सम्मंद उस व्यक्ति से होता है जो आप अंदर से हैं आपके मूल्य और नैतिक्ता इतनी ही महतपून बात इसका सम्मंद उस व्यक्ति से होता है जो सामने वाला आपको मानता है यदि आप विक्री या व्यवसाई के छेत्र में हैं तो सामने वाला आपको जैसा मानता है उसी से काफी हद तक ये तै होगा कि आपका उस पर कितना प्रभाव पड़ेगा उसके नजरों में आपकी विश्वस्नियता का इस्तर ये तै करेगा कि वो आपके दावों या सुझावों पर कैसे प्रतिक्रिया करता है व्यक्तिगत विश्वस्नियता के छेत्र में नियम ये है हर चीज महतपूर्ण होती है आप जो भी कहते या करती है उससे सामने वाले को प्रभावित करने की आपकी योगता या तो बढ़ती है या घटती है कोई भी चीज तठस्त नहीं होती हर चीज महतपूर्ण होती है इस नियम के अमल का शायद सबसे आसान उधारन आपकी छवी या हुलिया है आपने ये बात सुनी है कि आपको पहली छवी छोड़ने का दूसरा मौका कभी नहीं मिलता सच्चा ये है कि जब आप किसी से मिलते हैं तो वो लगभग 4 सेकंड में आपके बारे में एक निर्नय ले लेता है और ये निर्नय शुरुवाती मुलाकात के 30 सेकंड के भीतर ही काफी पुकता हो जाता है बड़ी कंपनियों में लोगों को नियुक्त करने के लिए जिम्मेदार मैनेजर इस बात को मानते हैं कि वे किसी उमेदवार से पहली बार मिलने के 30 सेकंड के भीतर ही उसे नियुक्त करने या ना करने कर निर्नय ले लेते हैं हो सकता है कि वे उसका साक्षातकार लें, व्यक्तित्व और योगिता के परिक्षन भी कराएं लेकिन निर्नय पहले ही लिया जा चुका है आप बाहर से जैसे दिखते हैं, उसमें योगदान देने वाली हर चीज, आपके विश्वस्नियता यानि आपके इथोस को प्रभावित करती है यदि ये आपकी मदद नहीं कर रही है, तो ये आपको नुकसान पहुँचा रही है आपका बाहरी हुलिया महतपूर्ण है, क्यूंकि आपका अपनी शारेदिक बनावट पर बहुत कम नियंतरन होता है, लेकिन अपनी पोशाक और अलंकरण पर आपका पूरा नियंतरन होता है दरसल हम आम तोर पर मानते हैं कि कोई व्यक्ति जान भूच कर अपने हुलिये के हर हिस्से से अपने बारे में एक व्यक्तिकत कदन कह रहा है जिसे वो कभी भी बदल सकता है जब आप किसी से मिलते हैं तो जो पहली छवी छूटती है उसमें आपकी पोशाक का 95 प्रतिशत योगदान होता है ऐसा इसलिए है क्यूंकि आपकी पोशाक आपके 95 प्रतिशत शरीर को ढखती है इसके अलावा आपका अलंगरन, आपके बालों की शैली और गर्दन के उपर के आपके हुलिये के दूसरे तत्व एक असाधारन प्रभावर डालते हैं जिससे सामने वाले आपको तोलते हैं या आपका मुल्यांगन करते हैं पर्स या ब्रीफ केस, घड़ी, टाई, सकाफ, अंगूठी, पैन आदी शःयक वस्तुए मिलकर आपको दूसरों को प्रभावित करने में सक्षम या असक्षम बनाती हैं दूसरों को प्रभावित करने में अलग-अलग पोशाकों या सहायक वस्तूओं के प्रभाव पर कई परिक्षन किये गए हैं। मिसाल के तौर पर कई मामलों में एक कंपनी में एक व्यक्ति काला कोट पहन कर गया और दूसरा हलका भूरा कोट पहन कर गया। दोनों एक पैकेज लेकर सेकेटरी या रिसेप्षनिस से मिले। उन्होंने उसे बताया कि वे निर्नय लेने वाले अधिकारी को व्यक्तिकत रूप से वो पैकेज देना चाहते हैं। दस में से आठ नौ मामलों में हलके भूरे कोट वाले को अधिकारी से मिलने का मौका दिया गया। दस में से आठ नौ मामलों में काले कोट वाले को अस्विकृत कर दिया गया। या प्रवेश नहीं दिया गया। हर चीज महतवपूर्ण होती है। युनानीों ने संप्रिक्षन और प्रभाव के जिस दूसरे हिस्से को पहचाना था, उसे पैθोस कहा जाता है पैθोस का संबंध संप्रिक्षन के भावनात्म घटकों से है आधुनिक बिक्री और मार्केटिंग में पैथोस भावनाओं के प्रती आग्रह करने की योग गिता है ये संभावित ग्राहक की गहरी अवचेतन आवशक्ताओं के प्रती आग्रह करने की योग गिता है तथ्य ये है कि लोग जो भी कहते या करते हैं उसमें शत्प्रतिशत भावनात्मक होते हैं यही वज़ा है कि हमारे सभी निर्ने और अनिर्ने इस बात से तैख होते हैं कि हम उस पल कैसा महसूस करते हैं इसलिए दूसरों पर सबसे ज़्यादा प्रभाव डालने के लिए हमें उनके साथ भावनात्मक जुडाओ बनाने की योग्यता चाहिए होती है हमें उन घटकों को पहचान लेना चाहिए जिनकी वज़य से वे एक या दूसरी तरफ प्रबलता से महसूस करते हैं हम ये छोटी कवीता अपने बिक्री सेमिनारों में सुनाती हैं अगर आप टिम जॉन्स को टिम जॉन्स की निगाहों से देख सकें तो आप टिम जॉन्स को वो बेच सकती हैं जो टिम जॉन्स खरीदता है इसका मतलब है यदि आप परानु भूती के उच्च स्तर पर पहुँच सके और खुद को सामने वाले के दिलो दिमाग में पहुँचा सके तो आप उनके कार्यों और व्यवहार पर शक्तिशाली प्रभाव डाल सकते हैं सर्विश्रेष्ट, सेल्स पेपल और दूसरों के व्यवहार पर सबसे सफल प्रभाव डालने वाले लोग बेहत सम्वेदनशील होते हैं जो दूसरों के प्रती परानु भूती रखते हैं वे दूसरों की बाते बहुत गौर से सुनते हैं और अनकहे संदेश भी सुन लेते हैं जो कहे गए शब्दों के बीच में छिपे रहते हैं वे ये बात जानते हैं कि कुछ चीजें हैं जो कही जा रही हैं और कुछ चीजें हैं जो कही नहीं जा रही हैं आपको अपने एहम को लंबे समय तक दूर रखनी के जुरुत होती है ताकि आप किसी लेजर किरण की तरह सामने वाले पर ध्यान के इंद्रत कर लें ऐसा करने पर आप अकसर सामने वाले की चिन्ताओं के बारे में चागरुख हो जाती हैं, जिने आप अंदेखा कर सकते थे अगर आप अपने प्रॉडक्ट या सेवा में उलजे रहते या अपने खुद के संदेश को सामने वाले तक पहुचाने की कोशिश में जुटे रहते दूसरों को प्रभावित करने के लिए आप संभवत है जो सबसे शक्तिशाली तकनीक विक्सित कर सकते हैं वो ये है कि आप साफधानी से प्रशन पूछें और जवाबों को गौर से सुने सुनने से विश्वास और विश्वस्नियता का निर्मान होता है कोई व्यक्ति सचमजो कह रहा है जब आप उसे ज़्यादा सुनते हैं तो वो आप पर विश्वास करने लगेगा और आपके प्रभाव के प्रती खुल जाएगा संप्रेक्षन का या मानव प्रभाव का तीसरा हिस्सा है लोगोस युनानियों के अनुसार लोगोस का संबंध किसी संदेश के तथ्यात्मक तत्व से है इसका संबंध उस तर्क से है जो आप सामने वाले को अपने दृष्टिकोन का विश्वास दिलाने के लिए पेश करते हैं ये वो हिस्सा है जहां आप अपनी दलील देते हैं और सामने वाले को अपनी बात से सहमत करने की कोशिश करते हैं यहीं पर दूसरों को प्रभावित करने की आपके योगता का प्रदर्शन होता है बिक्री में राजी करने की प्रक्रिया के तीन हिस्से होते हैं सबसे पहला होता है संभावित ग्राहक से तालमेल बनाना दूसरा ग्राहक की समस्या या आवशक्ता को पहचानना और तीसरा, सभी बातों पर विचार करते हुए अपने प्रॉडक्ट या सेवा को आदर्स समाधान के रूप में पेश करना आप इन में से प्रतेक शेत्र में जितने ज़्यादा प्रभावी होते हैं आप खरीदारी के निर्नों को उतने ही ज़्यादा सकरात्मक तरीके से प्रभावित करेंगे और आप उतने ही ज़्यादा सफल होंगे आज आपकी सफलता काफी हद तक उन संबंधों के गुणवत्ता और संख्या के अधार पर टै होती है जो आप समय के साथ बनाते और बढ़ाते हैं आज के व्यवसाइक संसार में संबंध ही सब कुछ है हम हमेशा उन लोगों के साथ व्यवसाइक करना पसंद करते हैं जिने हम जानते हैं, पसंद करते हैं और जिनका हम सम्मान करते हैं हमारे जीवन में ये लोग जितने जादा होते हैं, हमारे लिए उतने ही जादा अफसर खुल जाते हैं और हम उनका लाब उठाने में उतने ही जादा सक्षम बन जाते हैं. हम अक्सर इसे मित्रता घड़क कहते हैं कोई व्यक्ति आपके साथ तब तक व्यवसाय नहीं करेगा जब तक कि उसे ये विश्वास न हो जाए कि आप उसके मित्र हैं और उसके सर्वश्रेष्ट हितों में काम कर रही है आप किसी व्यक्ति को तब तक प्रभावित नहीं कर सकते जब तक कि वो आपको पसंद ना करता हो जाहिर है डराकर दूसरों को प्रभावित करना आपके लिए संभव हो सकता है लेकिन इस तरह का प्रभाव सिर्फ तभी तक कायम रहता है जब तक कि सामने वाला इस्तिती से बाहर निकलने का कोई तरीका नहीं खोज लेता दूसरों को प्रभावित करने का सबसे अच्छा तरीका मित्रता घटक के प्रती आग्रह करके उनका सम्मान हासल करना है इसमें सामने वाले के साथ समय बिताने की जुरत होती है आप किसी व्यक्ति में जितने ज़्यादा समय का निवेश करने को तयार होते हैं वो आप पर उतना ही ज़्यादा भरोसा करेगा और ये महसूस करेगा कि आप उसके सर्वश्रिष्ट हितों में काम कर रहे हैं ये जितना ज़्यादा स्पष्ट होता है कि आप सामने वाले की परवाह करते हैं और उसकी वास्तविक जरूरत को पूरा करते हैं, इस बात की उतनी ही ज़्यादा संभावना होती है कि वो आपके प्रभाव के प्रति खुल जाएगा. ये विपरित लिंग के सदस्यों, आपके जीवन साथी, बच्चों और मित्रों के साथ आपके व्यक्तिगत संबंधों में और भी ज़्यादा महतपून है. लोगों को ये जितना ज़्यादा महसूस होता है कि आप उनकी परवाह करते हैं, वे आपके प्रभाव के प्रति उतनी ही ज़्यादा खुल जाएंगे. Who is, Who in America के 1500 सदस्तियों के बीच, गैलप संगठन द्वारा किये गए एक सर्वे में उजागर हुआ कि सबसे सफल अमेरिकियों ने अपनी सफलता को परिभाशत करने में दूसरों के सम्मान को सबसे महतपून घटक माना. उन्होंने कहा कि उनके लिए सफलता के सबसे महतपून पैमाने ये थे, पहला उनके माता-पिता का सम्मान हासल करना, दूसरा उनके जीवन साती और बच्चों का सम्मान हासल करना, तीसरा उनके साथियों और सहकर्मियों का सम्मान करना, और चौथा मानव जाती का सम्मान ह करते हैं, जब हम महसूस करते हैं कि वे लोग हमारा सम्मान कर रही हैं, जिनके राय की हम परवाह करते हैं, हम उस सम्मान को अर्जित करने और बनाए रखने के लिए काफी कोशिश करेंगे, किसी ने एक बार कहा था, जीवन में हम जो भी करते हैं, वो हर चीज किसी ना किसी का सम्मान हासिल करने या सम्मान गवाने से बचने के लिए करते हैं हम जो हैं और हमने जितना हासिल किया है उसके लिए कोई हमारा सम्मान करता है ये हम जितना ज़्यादा महसूस करते हैं उस व्यक्ति से हम उतने ही ज़्यादा प्रभावित होते हैं अपने प्रती दूसरों का सम्मान बढ़ाने के लिए आप दो चीज़ें कर सकते हैं पहली चीज है अपने छेतर में अपना ग्यान बढ़ा ले आप अपनी विशेशग्यता के छेतर में बहुत ग्यानी है इस बात का लोगों को जितना ज़्यादा विश्वास होता है वे आपका उतना ही ज़्यादा सम्मान करेंगे लगबग हर छित्र में सबसे ज़्यादा भुकतान उन्ही को मिलता है जो आम लोगों से ज़्यादा जानती है उन्हें विशेशग्य माना जाता है, वे उसे विक्सित कर लेते हैं जिसे विशेशग्य शक्ती कहा जाता है उनके श्रेष्ट ग्यान की बदौलत लोग उनका सम्मान करते हैं और उनकी बात सुनते हैं उनकी राय में जादा वजन होता है उनमें लोगों को एक खास तरीके से काम करने के लिए प्रभावित करने के शमता होती है जो वे कभी नहीं करते अगर वे उनके ज्ञान का सम्मान नहीं करते सरविश्रेष्ट सेल्स पिपल वे लोग हैं जो अपने प्रोडक्ट्स की रग-रग से वाकिफ होते हैं वे अपने प्रतिसपर्दी के प्रोडक्ट्स की शक्तियों और कमजोरियों को भी पूरी तरह जानते हैं वे जानते हैं कि उनके प्रोडक्ट कितने सारे तरीकों से उनके ग्राहकों की सबसे महतपूर्ण और त्वरित इच्छाओं वा अवशक्ताओं को पूरा कर सकते हैं Ben Feldman संभवत है सभी युगों के सबसे सफल और मशहूर बीमा सेल्समैन थे Ben Feldman जीवन बीमा विवसाई में किवंदित थे उन्हें Guinness Book of World Records में विश्व का महानतम सेल्समैन कहा गया है Ben Feldman के बारे में और उनके द्वारा कई पुस्तकें वा लेक लिखे गए हैं उनमें से कई उनकी सफलता के इस तर हासल करने के सबसे महतपून कारणों में से एक बताते हैं कई वर्षों तक Ben Feldman ने हर रात को 10 बजे से लेकर 12 बजे तक 2 घंटे जीवन बीमा के छेतर में अध्यन किया उन्होंने ना सिर्फ जीवन बीमा का अध्यन किया बल्कि बेचने की पदतियों, राजी करने की योगताओं, लोगों को प्रभावित करने की कला, वित्य नियोजन, बीमांकिक तालिकाओं और हर दूसरे महतपून लगने वाले विशय का भी अध्यन किया जिससे वे ज़ादा ज्यानी बने और इस तरह अपने ग्राहकों की सेवा करने में ज़ादा सक्षम बने उनका दूर दूर तक सम्मान होता था क्योंकि उनमें ये कमाल की योगिता थी कि वे विवसाय मालिकों की मदद करने के लिए विबिन प्रकार के जीवन बीमा साधनों को इस तरह से मिलाते थे ताकि उनकी एक वित्य जागीर बन जाए जो उनके गुजरने के बाद भी कायम रह सके वे विशेशग्य शक्ती के जीते जाकते प्रतीत बन गए इस शक्ति के कारण उनमें दूसरों को प्रभावित करने की जबरदस्त योग्यता थी पल स्वरू वे बहुत दौलत मन्त, सफल और सम्मानित बन गए दूसरों को प्रभावित करने का एक और तरीका है उत्कृष्ट प्रदर्शन विशेशग्यता ग्यान पर निर्भर होती है, लेकिन ये इससे ज़्यादा है ये आपके ग्यान पर कर्म करने और परिणाम हासिल करने की योग्यता है विशेशग्यता आपके चुने हुए छेत्र में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने की योग्यता है विशेशग्यता के उच्छ स्तरों वाले इस्तरी पूरिश अपनी योगताओं को लगातार निखारने की महनत करती है समय के साथ वे अपने शेत्र में बहुत सर्विश्रेष्ट के रूप में दूर दूर तक मशूर हो जाती है सफलता और प्रभाव के लिए जो सबसे महतपूर्ण गुण आवशक है उन में से एक है परिणाम केंद्रित होना ये परिणाम हासिल करने के योगता है, काम पूरा करने के योगता है, सामान पहुचाने की योगता है परिणाम हासिल करने की योग्यता आपके आसपास के हर व्यक्ति का सम्मान अर्जित करेगी ये आपको लोगों पर इतना जादा प्रभाव डालने में सक्षम बना देगी जो सामाने व्यक्ति कभी सोच भी नहीं सकता हर कमपनी में कुछ चुनिंदा इस्तरी पूरश होते हैं जिन पर ये भरोसा किया जा सकता है कि वे काम पूरा कर देंगे ये वे इस्तरी पूरश होते हैं जो अपने वादे पूरे करते हैं जब वे कहते हैं कि वे कोई चीज कर देंगे तो वे ना सिर्फ उसे कर देते हैं बल्कि हर एक की उमीद से बहतर करते हैं संगठन के लक्षों के प्रती वे जो पहतपूर्ण योगदान देते हैं उसके लिए उनका सम्मान किया जाता है जब वे बोलते हैं तो दूसरे सुनते हैं उनमें लोगों चाहे वो उपर वाले, नीचे वाले और उनके स्तर वाले हों वो प्रभावित करने की जबरदस्त योगदा होती है क्योंकि हर व्यक्ति उनकी और प्रशंसा भरे नजरों से देखता है कि ये लोग परिणाम देते हैं ज़्यादा प्रभावी बनने का एक और तरीका है सकरात्मक मानतिक नजर्या विक्सित करना आप खुद के और अपने काम के बारे में जितने ज़्यादा सकरात्मक और आशावादी होते हैं दूसरे लोगों पर आपका प्रभाव उतना ही ज़्यादा होगा भावनाय संक्रामक होती हैं, आपकी भावनाओं का दूसरों के व्यभार पर असर होता है जब आप अपने काम को लेकर रुमांचित होते हैं, तो आप दूसरों को भी रुमांचित कर देती हैं आप जो कर रही हैं, आप जो बेच रही हैं या सेवा दे रही हैं उसे लेकर आप जितने ज़्यादा सकरात्मक और आशाभादी होते हैं, दूसरे लोग भी आपके प्रती उतने ही ज़्यादा सकरात्मक होंगे इसलिए आपके लिए उन्हें प्रभावित करना ज़्यादा आसान हो जाएगा कि वे आपके प्रोडक्ट या सेवाएं खरीदें आपके विचारों को सुईकार करें, आपके प्रभाव तले आ जाएं और वे चीज़े करें जो आप अपने लक्ष्या हासिल करने के लिए उनसे कराना चाहते हैं आप ज़्यादा सकरात्मक मानसिक नजरिया तब विक्सित करते हैं जब आप हर इस्तिती में अच्छाई की लगातार तलाश करते हैं जीवन और समस्याओं के प्रती सकरात्मक भ्रह्म रोगी की निति अपनाएं कल्पना करें के स्रिष्टी में एक सड्यांत्र चल रहा है और इसका लक्ष्या आपको सफल वखुश बनाना है व्यवसाई में आपके संभावित ग्रहकों की समस्याएं या आपत्यां जो भी हो आप उन आपत्यों से उबरने और उन्हें हिचकने के बजाए आगे बढ़ने के कारणों में बदलने के स्रिष्टनात्मक तरीके की तलाश करती हैं जब भी आप कोई सकरात्मक पुस्तक पढ़ते हैं, सकरात्मक आडियो प्रोग्राम सुनते हैं या सकरात्मक लोगों से बाचीत करती हैं तो आप अपने सकरात्मक मानसिक नजरिये को प्रबल बना रही हैं और जादा प्रभावी वप्रेरक इंसान भी बन रही हैं आदान प्रदान का नियम व्यक्तिगत प्रभाव के सबसे शक्तिशाले सिध्धान्त को समझाता है इसे बोने और काटने का नियम कहा जाता है इसे क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है रैफ वॉल्डो इमर्जन ने इसे पारितोशिक का नियम कहा था और नेपूलियन हिल ने इसे अतिपारितोषित का नियम कहा था आदान प्रदान के नियम का सर्वश्रेष्ट सार स्वर्णिम नियम में समाहित है जो कहता है कि आप दूसरों के साथ वैसा ही करें जैसा आप उनसे अपने लिए कराना चाहते हैं दूसरों से उसी तरह प्रेम करें, जिस तरह आप खुद से प्रेम करते हैं। व्यापक शोध के बाद, Arizona University के पूर्व प्रशिक्षक, डॉक्टर, रॉबर्ट, सियार्डिनी इस नतीजे पर पहुँचे कि आप उस व्यक्ती को प्रभावित करने का सबसे तीवर और सबसे असरदार तरीका ये है कि आप उस व्यक्ती की कोई भलाई कर दें। जब आप किसी के लिए कुछ करते हैं, तो वो एहसान महसूस करता है, और उसे लगता है कि उसे किसी तरह से बदला चुकाना चाहिए, कोई भी किसी के एहसान तले नहीं दबना चाहता, इसलिए हम किसी तरह तराजू के पर लड़े बराबर करने की ताक में रहते हैं, इसका ये मतलब है कि हम सभी में अपने व्यवहार में दूसरों के प्रती न्यायपूर्ण रहने की एक गहरी अवचेतन इच्छा होती है। अगर किसी ने हमारे लिए कोई अच्छी चीज की है, तो हमें ये न्यायपूर्ण लगता है कि हम बदले में उसका भला करें। आप दूसरों के लिए कितनी सारी अच्छी चीजें कर सकते हैं, उनकी कोई सीमा नहीं है। कई सफल सेल्स पीपल अपने संभावित ग्राहकों को नाश्टे या लंच पर ले जाने की आदर डाल देते हैं। नाश्टे या लंच पर वे अपने प्रॉडक्ट या सेवा के बारे में बाचीत नहीं करती हैं। वे सिर्फ छुटपुट बाचीत करती हैं, सवाल पूछते हैं और सुनते हैं। वे विश्वास बढ़ाने और दोस्ताना संबंद बनाने पर ध्यान के इंदरत करती हैं। नाश्टे या लंच के अंत में वे संभावित ग्राह को बताते हैं कि भविश्य में किसी समय उससे संपर्क करेंगे और किसी तरह उसकी मदद करने के बारे में बात करेंगे। वे बस इतना ही कहते हैं और कोई चीज बेजने की कोशिश नहीं करते। आज सर्वश्रेष्ट सेल्स पिपल और कारोबारी लोग वे हैं जो अपने ग्राहकों और संभावित ग्राहकों को अपना मित्र वा साज़दार मानते हैं। वे हमेशा अपने साज़दारों के जीवन को वहतर बनाने के तरीकों के तलाश करते रहते हैं। भले ही वे उस प्रोडक्ट या सेवा से सीधे ना जुड़े हो जिसे वे बीज रही हैं। वे लगातार सहायता की बीज बोते रहते हैं और वे नए विवसाय की फसल निरंतर काटते रहते हैं। वे अपने ग्रहकों वा संभावित ग्रहकों में ये इच्छा पैदा कर देते हैं कि वे किसी तरह से उनके दयालुता का बदला चुकाएंगे। अंततह इससे बिक्री बढ़ती है और बहुत जादा बढ़ती है। आदान प्रदान के नियम को सक्रिय करने का एक अच्छा तरीका ये है कि लोगों के लिए छोटी-छोटी चीज़ें करने के तरीकों की लगतार तलाश की जाए। अपने मित्रों और संभावित ग्राहकों के लिए अच्छे काम और एहसान करने के तरीकों की तलाश करें थैंक्यू नोट भेजें, बर्थडे कार्ड भेजें, उनकी रुची के विश्यों पर अखबार की कत्रने भेजें हमेशा अपने वादे निभाएं और जिम्मेदारियां पूरी करें हमेशा वही करें जो आपने कहा था कि आप करेंगे आज तक किसी इनसान की मूर्ती इसलिए नहीं बनाई गई क्योंकि उसने लिया मूर्ती तो सिर्फ इसलिए बनाई गई क्योंकि उसने दिया दूसरों की खातिर कुछ करने वालों की ही मूर्दियां बनती हैं हमारे समाज के सबसे शक्तिशाली और प्रभावी लोग हमेशा दूसरों की खातिर चीजें करने के तलाश कर रही हैं वे मुनाफ़ा पाने के बारे में बहुत कम सोचते हैं कम से कम अल्पकाल में ऐसा लगता है कि लाप की अपेक्षा के बिना आप दूसरों को जितना ज़्यादा देते हैं, आपको सबसे अनपेक्षित शुरोतों से बदले में उतना ही ज़्यादा मिलता है जब आप कारोबारी या निजी जीवन में किसी से बातचीत करते हैं या किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं तो आप जो सबसे अच्छे प्रशन पूछ सकते हैं, उनमें से एक ये है क्या कोई ऐसी चीज है जो आपके लिए मैं कर सकता हूँ? कई बार वो कोई चीज बता देता है, जादतर समय वो नहीं बताता है लेकिन चाहे जो हूँ, इस प्रशन से सामने वाले पर एक जकरात्मक प्रभाव पड़ता है इसके बदालत वो आपको अच्छा मानने लगता है शायद हफ्तों या महीनों बाद वो एहसान के लिए आपको फोन करेगा, जो आप हमेशा कर देंगे इसके फल स्वरूप आपके जीवन में कितनी सारी अच्छे चीज़ें होने लगेंगी, ये देखकर आप हैरान रह जाएंगे दूसरों पर जादा प्रभाव डालने के लिए आपको भी उनके प्रभाव में आने के जुरत होती है ये दो तरफा मार्ग है दो लोगों के बीच संबंद की गुणवत्ता का पैमाना ये है कि उनमें से प्रतेक व्यक्ति सामने वाले को प्रभावित करने की अपनी योगिता के बारे में कितना सक्षम महसूस करता है आपको नई जानकारी सुईकार करने और आवशक्ता पढ़ने पर अपनी धारना बदलने के लिए भी तयार रहना चाहिए आपको दूसरों की आवशक्ताओं और भावनाओं पर प्रतिक्रिया करना चाहिए आपको परिवर्तन की प्रक्रिया में लचीला बनना चाहिए और अपनी मानसिक्ता बदलने के लिए तयार भी रहना चाहिए अगर आपका वर्तमान तरीका काम नहीं कर रहा है तो आपको इस्तितियों और समस्याओं का अलग तरीके से सामना करने के लिए भी तयार रहना चाहिए लोगों की आवशक्ताओं वचिंताओं के बारे में आप में परानुभूती और सम्वेदन शीलता है लोग ये जितना ज़्यादा महसूस करते हैं वे आपसे प्रभावित होने के लिए उतने ही ज़्यादा खुल जाएंगे आप दूसरों को प्रभावित करने में जितने असरदार होंगे अपने कारोबारी और व्यक्तिगत जीवन में उतना ही ज़्यादा हासल करेंगे आप अपने लक्ष जादा तेजी से हासल करेंगे आप उपलब्धी तक पहुँशने में कई वर्षों की कड़ी मेहनत बचा लेंगे US तील के पूर्व अध्यक्ष चॉल्स शौब ने एक बार कहा था मैं दूसरों को साथ लेकर चलने की योगिता के लिए जितना ज़्यादा भुक्तान दे सकता हूँ उतना किसी दूसरी योगिता के लिए नहीं एहम दिर्ने लेने वाले ज़्यादा दर लोगों का यही नजरिया होता है दूसरों को साथ लेकर चलने की आपकी योगिता, संभवत्य वो सबसे मूलेवान योगिता है, जिसे आप तराश सकते हैं आपकी करियर में जो भी सकरात्मक चीज होती है, लगबग हर चीज की बुनियाद दूसरे लोगों के साथ प्रभावी व्यवहार की आपकी योगिता होती है लोग व्यवहार की योगिताओं में विशेशग्य बन कर आप अपने कामकाजे जीवन की गुणवत्ता को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और अपनी आमदनी भी तेजी से बढ़ा सकते हैं दूसरी और दूसरों को साथ लेकर चलने की योगिता नौकरी में असफलता का सबसे बड़ा कारण है तक कारणी की इंस्टिट्यूट ने 10,000 से जादा इस्तरी पुर्षों की फाइलों की समिक्षा की जिन्हें उनकी कंपनियों ने नौकरी से निकाला था उन्होंने पाया कि इनमे से सिर्फ 5 परतिशत लोगों की नौकरी इसले गई थी क्योंकि मंदी चल रही थी, उनमें तकनीकी योगिताएं नहीं थी या वे असक्षम थे लगबग 95% व्यक्तियों को नौकरी से इसले निकाला गया क्योंकि उनमें व्यक्तित्व की समस्याएं थी काराले में दूसरे लोगों को साथ लेकर न चलपाने की अयोगिता की वज़े से उनके नौकरी गई हर मूलेवान कंपनी में सकरात्मक लोगों को ही जादा महत्व मिलता है और वही उपर उठकर शिखर तक पहुचते हैं दूसरी तरफ नकरात्मक और मुश्किल लोगों को प्रमोशन के लिए बार-बार अंदेखा किया जाता है और आर्थिक मंदी के पहले संकेत पर ही नौकरी से निकाल दिया जाता है उच तक्नीकी छेत्रों में भी 75% कामकाजी समय दूसरों के साथ व्यवहार करने में गुजरता है प्रबंधन, प्रशासन, बिक्री और मानव संसाधन विकास के छेत्रों में संभवत्य 90 प्रतिशत समय कामकाज के विविद इस्तितियों में संप्रेक्षन करने, बात्चीत करने और दूसरों के बात सुनने में बिताया जाता है एक आसान फॉर्मुला है जो किसी नौकरी में जादतर सफलता या असफलता का सूचक है फॉर्मुला है T into R is equal to P T का मतलब है आपके गुण, आपकी प्रश्ट भूमी, आपकी योगेताएं, आपका ज्यान, आपकी शिक्षा और आपका अनुभव R का मतलब है संबंद, अपने से उपर वाले, नीचे वाले और समान स्तर वाले लोगों के साथ संबंद P का मतलब है आपकी उत्पादत्ता P का मतलब बुनाफा या तरक्की भी हो सकता है चाहे जो हो, फॉर्मुला आसान है और कामकाज में आपके साथ होने वाली घटनाओं तथा आपको मिलने वाले परिणामों की भविश्यवानी करता है T into R is equal to P बुनियादे गणित कहता है कि अगर आप समीकरन के बाएं हिस्से में T या R किसी भी घटक को बढ़ा लें तो आप योग को बढ़ा सकते हैं अपने काम में लगातार बहतर बन कर और दूसरों के साथ जादा प्रभावी ढंग से काम करने के तरीकों की लगातार तलाश करके आप अपने परिणामों और पुरसकारों को बहुत जादा बढ़ा सकते हैं इसके साथ ही आपके शक्ति और प्रभाव भी बढ़ जाता है हम meritocracy या बुद्धिशालियों के युग में जीते और काम करते हैं इसका मतलब है कि हमें अपनी प्रवीन्टा के लिए जीवन में पुरस्कार इसलिए मिलते हैं क्योंकि हमने दूसरों और हमारे संगठन के प्रती मुल्यवान योगदान दिया हाला के कभी कबार अफवाद भी होते हैं जो आम तोर पर अल्पकालीन होते हैं लेकिन हमें जो भुक्तान मिलता है वो अंततह परिणाम हासिल करने की हमारी योगदा के सीधे अनुपात में होता है जिसे दूसरे लोग और कमपनिया मुल्यवान मानती हैं तथा जिनके लिए वि भुक्तान करने के इच्छो कहती हैं बोने और काटने के नियम के अनुसार हम में से हर एक वही फसल काट रहा है जिसे हमने बोया है जादा और बहतर बोकर हम भविश्य में जादा और बहतर फसल काट सकती है कई बार लोगों के लिए ये सुईकार करना मुश्किल होता है कि उन्हें उतना ही भुकतान मिल रहा है जिसके वे लायक हैं, ना उससे कम ना उससे जादा हमें वो नहीं मिलता है जो हम चाहते हैं, बलकि वो मिलता है जिसके हम हगदार होते हैं हमारी वर्तमान आमदनी, संसार के प्रती, हमारी कम्पनी के प्रती और हमारे आसपास के लोगों के प्रती हमारी योगदान का प्रतिबिम्ब है. अगर हम अपने पूरसकार बढ़ाना चाहते हैं, तो हमें अपना योगदान बढ़ाना होगा. आपका काम चाहे जो हो, उसमें सफलता की बुनियाद डालने के लिए बुनियादी बातों में बहतरीन बने उस काम को पूरा करने में उतकृष्ट बने, जिसे करने के लिए आपको नौकरी दी गई है सिर्फ कुछ चीजें करें जो सबसे महतपूर्ण चीजें हों और उन्हें एक के बाद एक अच्छी तरह करें जब आप इस तरह से काम करने की प्रतिष्ठा बना लेते हैं तो अफसर के द्वार आपके लिए खुलने लगेंगे आपके आसपास के लोग आपके गुणों और योगताओं का और भी ज़्यादा उचे स्तर पर इस्तमाल करने में आपकी मदद करेंगे समीकरन का दूसरा हिस्सा अत्यंत महतपूर्ण है आपकी लोग विवहार की योगेताएं किसी भी दूसरी चीज से ज़ादा ये तै करेंगी कि आपको वर्तमान या भविश्य में अपने गुणों से कितना ज़ादा फायदा मिलता है आपको जिस एक शेत्र में बेहद योग्य बनना चाहिए वो है लोगों का सहयोग और समर्धन हासल करना जिनकी मदद के जरुरत आपको अपनी वर्तमान जगह से अपनी मनचाही जगह तक पहुँशने के लिए होगी आईए ग्राहक संतुष्टी के विचार से शुरू करते हैं हम में से हर व्यक्ति ग्राहक संतुष्टी के व्यवसाई में है आपका लक्षय ये है कि आप अपनी ग्राहकों को किसी दूसरे से ज़्यादा अच्छी तरह संतुष्ट करें ये व्यक्तिगत व्यवसाईक और विट्य सफलता की कुन्जी है आप जो भी करते हैं, जो भी कमाते हैं, जो भी बनते हैं वो हर चीज अपने ग्राहकों को संतुष्ट करने की आपकी योगिता के सीधे अनुपात में होती है जिन चीजों के लिए वे भुक्तान करने को तयार हैं आफ उन्हें उनकी मन चाही चीजें सही समय पर देते हैं। चाहे आप जहां भी हो और जो भी कर रहे हो आपके ग्राहक होते हैं। ग्राहक की परिभाशा है वो व्यक्ति जिसके संतुष्टि आपके आमदनी और संगठन में आपकी तरक्के की गति को तया करती है। ग्राहक वो व्यक्ति है जो आपके प्रोड़क्ट या सेवा का इस्तमाल करता है। क्योंकि आप ग्राहक संतुष्टी के विविसाई में हैं, इसलिए आप हर उस व्यक्ति के साथ प्रतिसपरदा कर रहे हैं, जो अपनी आमदनी बढ़ाने के कोशिश कर रहा है और उसी ग्राहक को संतुष्ट करके अपनी करियर को उपर उठाना चाहता है। कामकाज में आपका पहले नमबर का ग्राहक आपका बॉस है। कुछ लोग ये सोचने की गलती कर बैठते हैं कि बॉस आविशक बुराई है। बहराल, अगर आप हर एक को संतुष्ट कर देते हैं, लेकिन अपने बॉस को नहीं कर पाते हैं, तो आपका कामकाजी जीवन दुखद होगा और आपका करियर खत्रे में पढ़ जाएगा। जब आप अब तक के अपने कामकाजी जीवन को पीछे पलट कर देखेंगे, तो आपको याद आएगा कि आपके कामकाजी जीवन के सबसे अच्छे पल तब थे। जब आपके बॉस के साथ अच्छे संबन्द थे। आपका बॉस आपके और आपके काम के बारे में जितना जादा खुश होता है, आपका कामकाजी जीवन उतना ही बैतर होगा और आपका भविश्य उतना ही जादा सुरक्षित होगा। अपने बॉस के साथ अच्छा तालमेल बठाने का शुरुवाती बिंदू अपने बॉस की इस्तिती समझना है इसका मतलब ये पता लगाना है कि उसे अपने लक्षे हासल करने के लिए और अपने बॉस की नजरों में अच्छा दिखने के लिए आप से क्या चाहिए यदि आप अपनी कंपनी के मालिक हैं तो आपका मुख्य बॉस आपका ग्रहक है जो आपका प्रोड़क्स या सेवा खरीदता है आपके दूसरे बॉस हैं आपका बैंकर, आपके सप्लायर और हर वो व्यक्ति जिसके समर्थन से आपका कारोबार चलता है यदि आपका बॉस विभाग प्रमुख है तो उसे भी सुरक्षित और सफल होने के लिए उपपर, नीचे, आसपास के बहुत से लोगों को संतुष्ट करना होता है इस्तिती चाहे जो भी हो आपका बॉस आपका सबसे महतपूर्ण ग्रहक है अगर आप कामकाज में आगे निकलना चाहते हैं तो आपको अपने बॉस के आवशक्ताओं का पता लगाना चाहिए और उसकी मानसिक इस्तिती को समझने के लिए उसकी वेवलेंद पर पहुचना चाहिए अपने बॉस की वेवलेंद पर पहुचने के लिए आपको उसके शीर्ष प्रात्मिक्ताओं के बारे में पूरी तरह पष्ट होने के जुरुत है चाहे वे जो भी हूँ, उन्हें अपनी भी प्रात्मिक्ताइं बना ले आपके बॉस के लिए जो काम सबसे महतपूर्ण है उन्हें करने पर आप जितना ज़्यादा समय खर्च करते हैं आपका ये खास ग्राहक उतना ही ज़्यादा खुश रहेगा आप उन्हें चीजों पर काम कर रही हैं जिन्हें आपका बॉस अपने लक्षे हासल करने के लिए सबसे महतपूर्ण मानता है ये सुनिश्चत करने की दो महान तकनीके हैं पहली ये कि आप अपने सभी कामों और गतिविदियों के सूची बना ले लिख लेंके किन परिणामों को हासल करने के लिए आपको पेरोल पर रखा गया है ये इस प्रश्न के उत्तर हैं मुझे नौकरी पर क्यों रखा गया है आप पेरोल पर क्यों हैं आपको कौन से निश्चत काम करने के लिए नौकरी दी गई है अपने काम को गतिविधियों के नहीं परिणामों के संदर्भ में परिभाशित करें आपको कौन से परिणाम हासल करने के लिए नौकरी दी गई है आउटपुट का अर्थ है वो पूरा कार्य जो किसी दूसरे के लिए इंपुट बन जाता है आप से किस किस आउटपुट के उमीद की जाती है ये सूची अपने बॉस के पास ले जाकर उनसे कहें कि वे उनकी प्रात्मिक्ता के हिसाब से इस सूची को करम में जमा दें अपने बॉस से आग रह करें कि वे इन कामों को सबसे महतपून से सबसे कम महतपून क्रम में जमा दें एक बार जब आपका बॉस आपके कामों की प्रात्मिक्ता तै कर दे तो कुछ समय निकाल कर बात जीत करें और सटीकता से पता लगाएं कि वो हर छित्र में आपसे क्या करने की उमीद करता है आप दोनों को ही ये कैसे पता चलेगा कि काम सफलता पूर्वक पूरा हुआ है निश्चत संख्या में बिक्री होगा बिक्री के इस तर को हासिल करने और प्रक्रिया को मापने योग्य बनाने के लिए आपको ये आवशक्ता होगी कि आप निश्चत संख्या में कॉल करें निश्चित संख्या में प्रस्तुतियां दे, निश्चित संख्या में प्रस्ताव दे और निश्चित संख्या में सौधे पूरे करें सो निश्चित करें कि आप इन में से प्रतेक आंकणे को विभाज़त कर लें ताकि अगर आपकी विक्री या आमदनी किसी प्रकार से कम है तो आप ये प्रदर्शित कर सकें कि आपने अपने काम का हर दूसरा हिस्सा पूरा कर लिया है और विक्री भी जल्दी ही हो जाएगी. कामकाज के संसार में मनुबल वा उत्सा घटाने वाली सबसे बड़ी चीज ये है ये नहीं जानना कि सामने वाला किस चीज की अपेक्षा करता है. ये तब होता है जब आप या दूसरे लोग तटीकता से ये नहीं जानते हैं कि आप से क्या, कब करने की उमीद की जाती है और आपके काम का मुल्यांकन कैसे होगा अपिक्षित कामों और प्रिणामों के बारे में पश्टा न होने पर आप अपने कामकाच के बारे में कुंठित और हताश बन सकते हैं इस इस्तिती से बचने के लिए अपने बॉस के साथ बैठने का समय निकाले और उन प्रात्मिक्ताओं के सपस्ट सूचे बनाले जिनने नापा जा सके और जिनकी समय सीमा भी हो प्रात्मिक्ता स्थापित करने की दूसरी तकनीक ये है कि आप कार्ड़ोड की एक शीट लें जिस सरह राइटिंग पैड के पीछे का कार्ड़ोड होता है फिर अपने हर काम को एक stick on note पर लिख ले तीन stick on notes को इस cardboard की sheet पर महत्व के क्रम में लगा दे पूरे page की photocopy कर ले फिर stick on notes वाली cardboard की ये sheet अपने boss के पास ले जाकर कहें कि वे उनकी प्रात्मिक्ता के क्रम में stick on notes को दुबारा जमा दे अपनी और boss की प्रात्मिक्ता के अंतर पर शायद आपको हैरानी होगी कई बार आप जिसे अपना बहुत महत्वण काम मानते हैं वो आपके boss के लिए बहुत कम प्रात्मिक्ता वाला काम निकलता है अनुरूपता की इस तरह की कमी, संगर्श, असंगती, अप्रसनता और मनुबल कम करने की ओर ले जाती है अपने प्रती, अपने boss के प्रती और अपने भविश्य के प्रती ये आपका दायत्व है कि आप प्रात्मिक्ताओं को स्पष्ट कर ले और ये जान ले कि आपका सबसे महतपुन काम कौन सा है और सबसे महतवहीन काम कौन सा है कामकाज में सर्वस्रेष्ट संप्रेक्षन वे होते हैं जो काम कराने, समस्याय सुलजाने और लक्षे की बाधाओं को हटाने पर केंद्रत होते हैं पस्ट प्रात्मिक्ताओं और आउट्पुट की जिम्मेदारियों के साथ आप अपने बॉस से प्रभावी संप्रेक्षन करने की आदर्श इस्तिती में होते हैं जब भी आपको अपने बॉस से मिलना हो तो हमेशा एक एजंडा तयार करें जिसमें उन विश्यों की सूची हो जिन पर आप बातचीत करना चाहते हैं आप हैरान रह जाएंगे कि हर बार एजंडा तयार करने पर आपके मुलाकातें कितनी ज़्यादा तेज और कितनी ज़्यादा प्रभावी हो जाती हैं इससे आपका बॉस आपसे मिलने के लिए ज़्यादा इच्छुक होगा काम के इंदरे चर्चाएं जल्दी हो जाती हैं और दोनों पक्षों के लिए सहायक होती हैं оры sectioning और जानकारी देने वाली होती हैं वे आपको उन चीजों को सीखने में सक्षम बनाती हैं, जिनने आपको अपना काम अच्छे तरह करने के लिए जानना चाहिए. इनसे आपके बॉस को ये जानकारी भी मिलती रहती है कि आप कितना जादा और अच्छा काम कर रहे हैं, तथा आपकी गतिविधियों की नवीनतम इस्तिती क्या है? अपने बॉस ये किसी दूसरे के साथ पेश आने में आपको संप्रेक्षन की जिन दो अत्यन्त महतपुन योगिताओं की जरुरत है, वे हैं बोलना और सुनना. अपने बॉस के साथ उच्छ गुणवत्ता के संबंध कायम रखने का एक शक्तिशाली तरीका है प्रश्न पूछना, सावधानी से सुनना और नोट्स लेना. एक कम्पनी मालिक ने एक बार बताया कि उसके संगठन में 99 प्रतिशत समस्याएं खराब संप्रेक्षन की वज़े से खड़ी होती हैं. जब भी कोई व्यक्ति खराब संप्रेक्षन की बात करता है तो लगबख हमेशा उसका मतलब होता है अस्पष्ट, अधूरा या संदिग्द संप्रेक्षन. खराब संप्रेक्षन बहुत समय बर्बात करता है. जो भी चीज आपके नौकरी में समय बरबात करती है वो उन परिणामों को उत्पन करने की आपकी योगिता कम कर देती है जिनके लिए आपको भुकतान और तरक्की मिलती है अगर आप अपने शेत्र के शिखर पर पहुँशने के बारे में गंभीर है तो आपको अस्पस्ट संप्रेक्षन जैसे चीज को सहन नहीं करना चाहिए आप अपनी नौकरी में तीन प्रकार की शक्तियां विक्सित कर सकते हैं जो आगे निकलने में आपके लिए बहुत सहायक हो सकती है उनमें से प्रतेक उस पर आधारित है जिस पर हम पहले ही बातचीत कर चुके हैं पहले प्रकार की शक्ती है विशेशग्य शक्ती किसी भी संगठन में विशेशग्य वो व्यक्ति होता है जिसे किसी अत्यंत महतपून शेत्र में बेहत सक्षम माना जाता है अक्सर किसी संगठन में विशेशग्य, वरिष्ट एग्जिक्यूटिव से भी जादा शक्तिशाली होते हैं क्योंकि जादतर मामलों में उनके जगय पर दूसरे को नहीं रखा जा सकता इसे अक्सर कंपनी की अत्यंत महतपूर योगिता या बुद्यादी सक्षमता कहा जाता है जिस पर इसकी सफलता निर्भर करती है आप जिस दूसरे प्रकार की शक्ति विक्सित कर सकते हैं वो है स्वैच्छिक शक्ति ये अनधिकरत शक्ति आपकी और उसी तरह खिची चली आती है जैसे लोहे की कत्रने चुम्बक की और खिची आती है क्यूंकि लोग आपको पसंद करती हैं, आपका सम्मान करती हैं और आपके आस पास रहने पर खुश होते हैं हर कामकाजी इस्ति में स्वैच्छिक शक्ति वाला कोई न कोई व्यक्ति होता है इस व्यक्ति का प्रभाव उसके पद के लिहाद से बहुत जादा होता है क्यूंकि लोग सलह लेने, परामर्ष लेने या समस्याय सुलजाने के लिए उसके पास आती हैं और इसलिए भी क्यूंकि उसे लोग सचमुझ पसंद करते हैं स्वैच्छिक शक्ति किसी व्यक्ति को जादा लोगों को प्रभावित करने में सक्षम बनाती है जो इसके बिना संभव नहीं होता ये अकसर प्रमोशन और अफसरों की ओर ले जाती है जो इसके बिना नहीं मिलते इसलिए किसी भी संगठन में आगे निकलने के सरवश्रेष्ट तरीकों में से एक ये है कि आप वहाँ के सबसे लोग प्रिय व्यक्तियों में से एक बन जाएं समय अच्छा हो या बुरा सकरात्मक आशावादी लोगों को हमेशा नौकरी मिलती है और उनके नौकरी जाती नहीं है स्वेच्छिक शक्ति हासल करने की कुंजी सरल है बस हर एक के साथ सुखद और रुचि कर रही सकरात्मक और उत्साही बने खुश मिजाज बने अच्छे व्यक्ति की परतिष्टा बनाए हर व्यक्ति के बारे में सकरात्मक बाते बोले कभे शिकायत ना करें लोगों से उनके बारे में प्रश्ण पूछें और अच्छे शूता बने स्वेच्छिक शक्ति बहुत कं समय में ही आपको बहुत दूर तक पहुँचा सकती है किसी संगठन में तीसरे प्रकार की शक्ती पद की शक्ती है ये वो शक्ती और सत्ता है जो किसी खास पद या पदवी के साथ मिलती है मिसाल के तौर पर जो व्यक्ति विक्री का प्रभारी है उसके पास विक्री टीम के संदर्ब में निर्णय लेने का अधिकार होता है जो व्यक्ति वित का प्रभारी है उसके पास ये निर्णय लेने का अधिकार होता है कि पैसे को आवंटित कैसे किया जाए और कहां लगाया जाए पद की शक्ति किसे संगठन की कुणजी है बॉस के मुखे कामों में से एक, हर एक के सामने ये सटीक्ता से स्पष्ट करना है कि नौकरी के पद और जिम्मेदारियों के साथ इसी व्यक्ति को कितने अधिकार है नर्मी और स्रिजनात्मक्ता से इस्तिमाल करके आप अपने पद की शक्ति का विस्तार कर सकती है अधिकार का दबाव डालकर लोगों से काम करने को ना कहीं इसके बजाए उन से कहीं कि वे किसी खास काम को करने में आपकी मदद करें सरविश्रिष्ट लीडर उतकरिष्ट और कम दबाव डालने वाले सेल्स पिपल होते हैं हाला कि उनके पास ये दबाव डालने की शक्ति होती है कि काम उनके मन चाहि तरीके से ही हो लेकिन वे कूट निती, शिष्टाचार और समवेदन शीरता से लोगों से कहते हैं कि वे कोई खास काम किसी खास समय तक कर दें आप अपने पत की शक्ति को द्रणता पूरवक दिखाने से जितना बशते हैं उतने ही ज़्यादा लोग आपका सम्मान करेंगे और आपके लक्ष हासल करने में आपके साथ सहयोग करने को उत्सुक रहेंगे अपनी विशेशग्य शक्ति, स्वेचिक शक्ति और पत की शक्ति को बढ़ाने की योजनाय बनाए आप विशेशग्य शक्ति तब विक्सित करते हैं जब आप उन एक दो शेत्रों में देहत सक्षम बन जाते हैं जहां आप संगठन के प्रती महतपूर्ण योगदान दे सकते हैं आप स्वेचिक शक्ति तब हासल करते हैं जब आप सहायक, लोकप्रिय और सहयोगी इंसान बनते हैं जिसके साथ काम करना आनंददायक हो पहली दो शक्तियां हासल करने के फल स्वरूप आप पत की शक्ति हासल करते हैं जब आप अपनी योगेताओं और परिणाम पाने की काबिलियत को बहतर बना लेते हैं तो आपको प्रभावित करने के लिए और भी ज़्यादा लोग दिये जाएंगे, ताकि आप कम्पनी की उत्पादक्ता को बढ़ा सकें. T into R is equal to P, formula लगातार काम करता रहता है. अपने समकक्षों और अधिनस्तों के साथ काम करने में स्वर्णिम नियम का अभ्याद करें. उनके साथ वैसा ही व्यवहार करें, जैसा व्यवहार आपको अपने लिए पसंद है. अपने समकक्षों के साथ सम्मान का व्यवहार करें और उनके लक्षय हासल करने में उनकी हर संभव मदद करें. अपने अधिनस्तों के साथ सहानुभूती और समवेदन शीलता से व्यवहार करें उनके सामने स्पष्ट कर दें कि वे कौन से काम है जिनके लिए उन्हें नौकरी पर रखा गया है उन्हें ये सिखाने का समय निकालें कि उन्हें उनके काम करने में अच्छा बनने के लिए क्या करना चाहिए उनके कामों की सपष्ट प्रात्मिक ताएं टै करने में उनके मदद करें अपने साथ हर मेटिंग के लिए उन्हें एक एजंडा लिखने के लिए प्रोथसाहित करें और फिर मिलकर एजंडा पर चलें उतक्रिष्ट कर्मचारियों और प्रबंधकों की लोक विवहार की योगिताओं को सारांश में रखने का शायद सबसे अच्छा तरीका ये कहना है कि उनके आंतरिक एकागरता अपने आसपास के लोगों पर रहती है और उनकी बाहरी एकागरता उनके ग्राहकों पर होती है आपको भी यही करना चाहिए अपनी नौकरी के उतक्रिष्ट प्रदर्शन जीवन में आप या तो अपने लक्षक खुद के दम पर हासल करते हैं या फिर आप अपनी मदद करने के लिए दूसरों को राजी कर सकते हैं यह काम अकेले करने की कोशिश करेंगे तो शायद आपकी पूरी जिंदगी गुजर जाएगी और इसके बावजूद आपको सीमित परिणाम ही मिलेंगे अपनी मदद करने और अपने साथ सयोग करने के लिए दूसरों को राजी करके आप बरसों की कड़ी मेहनत से बच सकते हैं राजी करने की शक्ती से ही फर्क पड़ता है आप जीवन में जो चीज़ें पाना चाहते हैं उन्हें पाने में दूसरों को राजी करने और प्रभावित करने के आपकी योगिता उन सबसे महतपून योगिताओं में से एक है जिन्हें आप विक्सित कर सकते हैं लोगों को सहमत करने की शक्ति आपको आपकी मन चाही चीजें जादा तेजी से पाने में इतनी मदद कर सकती है जितना कोई दूसरी चीज नहीं कर सकती। ये सफलता और असफलता के बीच का फर्क भी हो सकती है ये आपकी प्रगती की गारंटी दे सकती है और आपकी बाकी योगताओं के सरवच पर इस्तमाल में आपको सक्षम बना सकती है राजी करने के शक्ति की बदौलत आपके ग्राहक, अधिकारी, सहकर्मी, साथी और मित्र आपका समर्थन वह सम्मान करेंगे आप दूसरों से जो कराना चाहते हैं, उनमें उसे करने की इच्छा जगाने के लिए दूसरों को राजी करने की जो योगिता आपके पास है, वो आपको अपने विवसाय तता समुदाय में सबसे महतपून व्यक्तियों में से एक बना सकती है तो अभाग्य से राजी करना, साइकल चलाने या टाइपराइटर पर टाइपिंग करने जैसी एक योगिता है, जिसे अध्यन और अभ्याज के जरिये सीखा जा सकता है आपको इस छेत्र में उतक्रिष्ट बनने का बुनियादी लक्षय बनाना चाहिए आपका लक्षय ये होना चाहिए कि आप उन लोगों को प्रोजसाहित और राजी करने में बेहत प्रभावी बन जाएं जो आपके लक्षय और उद्देश्य हासिल करने में आपकी सहायता और समर्थन करें। ये नितरत्व की सच्ची कसोटी है। सभी सच्मुझ प्रभावी लोग दूसरे लोगों को अपने साथ काम करने और उनसे अपने लिए काम कराने की कला में पारंगत होते हैं। ताकि वे अपने लक्षय तक पहुँच सकें। आप भी ऐसा ही कर सकते हैं। राजी करने का विप्रित है राजी ना करपाना और अप्रभावित होना। इसका मतलब है दूसरे लोगों के विवहार को प्रभावित करने की अयोगता या बहुत कम योगता होना। राजी करने की योगता, शक्तिशाली और अशक्त होने के बीच का फर्क है. आप या तो दूसरों को अपनी मदद करने के लिए राजी कर सकती हैं या फिर आप उनकी मदद करने के लिए राजी हो सकते हैं. या तो एक होता है या फिर दूसरा. जादतर लोग जागरुक नहीं होते हैं कि हर मानविय संपर्क में संप्रेक्षन और राजी करने की एक जटिल प्रक्रिया शामिल होती है इससे अंजान होने के कारण आम तोर पर भी दूसरों को अपनी मदद करने के लिए तैयार नहीं कर पाते हैं और दूसरों की मदद करने के लिए राजी हो जाते हैं सभी सफल लोग लोगों को सहमत या राजी करने में विशेशग्य होते हैं वो पहले से ही पूरी तरह सोच लेते हैं कि वे दूसरों से अपनी मदद कैसे करा सकते हैं वे काम करने से पहले पूरी योजना और रणनेती बना लेते हैं वे अपने लक्षियों को स्पस्टता से तै करते हैं और फिर वे उन लोगों को चुनते हैं जिनके सहयोग से वे अपने लक्षा तक पहुँच सकते हैं वे इस बारे में भी सोचते हैं कि दूसरों की मदद के बदले में उन्हें क्या देना होगा वे खुद को उन लोगों की मानसिक्ता में रखते हैं जिन्हें वे राजी और प्रभावित करना चाहते हैं और फिर वे अप्रत्यक्ष प्रयास के नियम का इस्तमाल करते हैं वे राजी करने और प्रभावित करने के अपने लक्ष अप्रत्यक्ष रूप से हासिल करते हैं राजी करने की कुझी है प्रोथसाहन या प्रेर्णा मोटिवेशन शब्द का पहला हिस्सा है मोटिव या प्रेर्णा हर मानविय कार्य किसी न किसी चीज से प्रेरित होता है आपका काम ये पता लगाना है कि दूसरे लोग किस चीज से प्रेरित होते हैं और फिर आपको उन्हें वो प्रेरना देनी होती है लोगों की दो मुख्य प्रेरनाएं होती हैं लाब की इच्छा और हानी का डर लाब की इच्छा लोगों को प्रेरित करती है कि वे जीवन में जिन चीजों को मुल्यवान समझते हैं उन्हें जादा चाहीं वे ज़्यादा पैसा, ज़्यादा सफलता, ज़्यादा स्वास्थय, ज़्यादा प्रभाव, ज़्यादा सम्मान, ज़्यादा अप्रेम और ज़्यादा खुशी चाहते हैं और कोई सीमा नहीं है किसी व्यक्ति के पास चाहे जितना हो उसके बावजूद वो ज़्यादा और ज़्यादा चाहता है आपको ये पता लगाना चाहिए कि वो कौन सी चीज है जिसे सामने वाला चाहता है और उसे पाने के लिए वो कोई चीज करने को तयार हो सकता है जब आप लोगों को ये दिखा देती हैं कि वे आपके लक्ष हासल करने में मदद करके अपनी मनचाही चीजें कैसे पा सकते हैं तो आप उन्हें अपनी तरफ से काम करने के लिए रोधसाहित और प्रेवित कर सकते हैं आप उन्ही राजी कर सकते हैं राश्टपती ड्वाइट डी आईजन हॉवर ने एक बार कहा था प्रेर्णा लोगों से वो कराने की कला है जो आप उनसे कराना चाहते हैं क्योंकि वे उसे खुद करना चाहते हैं आपको लगातार सोचना चाहिए कि आप लोगों से वे काम कैसे करा सकते हैं जो अपने व्यक्तिगत उद्देश्य हासल करने के लिए आपको उनसे कराने की जुर्वत है लोग हानी के डर से भी काम करने के लिए प्रेरित होते हैं ये डर दरसल लाब की इच्छा के मुकाबले ज़्यादा राजी करता है लोग वित्य हानी, स्वास्थय की हानी, दूसरों के सम्मान वा अनुमोदन की हानी किसी के प्रेम की हानी और किसी ऐसी चीज की हानी से डरती हैं जिसे वे अपनी मानते हैं खास तोर पर अगर उन्होंने इसे हासल करने के लिए कड़ी मेहनत की हो लोग परिवर्तन, जोखिम और अनिश्चितता से डरते हैं क्यूंकि इन में संभावित हानियों का जोखिम होता है लोग डरते हैं कि दूसरे उनसे फायदा न उठा लें क्यूंकि इससे उन्हें नुकसान हो सकता है आप भी जब लोगों को दिखा सकें कि आप उनसे जो काम कराना चाते हैं वो करके वे किसी तरह की हानी से बच सकते हैं तो वे अक्सर वो काम करने के लिए राजी हो जाते हैं सर्व श्रिष्ट प्रस्ताव वे होते हैं जहां आप लाब के साथ-साथ हानी से बचने का अफसर भी देते हैं सेल्स परसन कितने प्रभावी ढंग से बेशता है ये उसकी राजी करने के शक्तियों से तै होता है हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हर व्यक्ति बिक्री के छेतर में है कुछ लोगों को आजीविका कमाने के लिए बेशनी का विचार पसंद नहीं होता ना ही वे सेल्स पीपल को पसंद करते हैं लेकिन सच्चाई ये है कि हर व्यक्ति अपने आजीवी का किसी न किसी को, कुछ न कुछ, किसी न किसी तरह, कहीं न कहीं पर, किनी परिस्तितियों में अपने आजीवी का बेच कर कमाता है। हर मानविय व्यवहार में बेचना और राजी करना शामिल होता है। जब आप किसी नौकरी या प्रमोशन के लिए आविदन करती हैं, तो आप अपनी सेवाएं बेशते हैं। आप तब बेशते हैं जब आप डेटिंग करती हैं और जब आपकी शादी होती है। हर विचार विमर्ष में आप अपने विचारों की बिक्री करती हैं। जब आप अपने बच्चों से कुछ कराने की या उन्हें बिस्तर पर सुलाने की भी कोशिश करते हैं, तब भी आप उन्हें राजी करते हैं, आप हमेशा बेच रही हैं, एक मात्र प्रश्न है, आप इसमें अच्छी हैं या नहीं हैं, बिक्री और राजी करने में सबसे शक् संसार मांगने वालों का है भविश्य उन्हीं इस्तरी पुरुष का है जो खड़े होकर अपनी मनचाही चीज़ें मांगने में कभी नहीं डरते। राजे करने वाले लोग जानते हैं कि अगर वे कोई चीज मांगेंगे तो उनके साथ जो सबसे बुरी चीज हो सकती है वो ये है कि सामने वाला नहीं कह देगा लेकिन अगर सामने वाले ने नहीं कह भी दिया तो क्या वे उसी इस्तिती में रहेंगे जिसमें वे थे जब उन् मांगा ही नहीं था मांगने बार उन्हें वो चीज हासिल हो सकती है और उन्हें कोई नुकसान नहीं हो सकता कोई प्रयास नहीं कोई लाब नहीं यह आश्चार रजनक है कि आप सिर्फ मांग कर कितना कुछ हासिल कर सकते हैं जाहिर है आपको अच्छी तरह मांगना सीखना चाहिए, आपको विनम्रता से मांगना चाहिए, आपको विश्वास से मांगना चाहिए, आपको अपेक्षा से मांगना चाहिए, आपको सुखत लहजे में मांगना चाहिए, आपको मितरता पूर और खुश मिजाज अंदाज म मांगना चाहिए आपको खुलेपन और इमानदारी से मांगना चाहिए आपको इस तरह से मांगना चाहिए ताकि सामने वाला आपके आग्रह पर विचार करने में आराम देह महसूस करें लेकिन आपको अपनी मन चाही चीजें जरूर मांगनी चाहिए राजी करने और प्रभावित करने की बुनियाद ये है कि आप बुद्धिमानी से अपने मन चाही चीजें उन लोगों से मांगें जो आपकी मदद कर सकें आप जीवन में जो चीजें चाहते हैं उन्हें पाने के दो तरीके हैं पहला आप खुद के लिए अपने खुद के सर्वश्रिष्ट हितों से काम कर सकते हैं। इस तरह से आप थोड़ा सातों हासल कर सकते हैं लेकिन बहुत जादा नहीं। जो लोग पूरी तरह से खुद पर निर्भर होते हैं, उनकी शमताएं सीमित होती हैं। वे कभी अमीर या सफल नहीं बन पाएंगे। अपनी मन चाही चीजें पाने का दूसरा तरीका है लिवरेज का इस्तिमाल। लिवरेज में आप खुद को कई गुना करना सीखते हैं। फल स्वरूप आपको हर चीज खुद करने के तुलना में कही ज़्यादा परिणाम मिलते हैं। लिवरेज के तीन प्रकार हैं, जिनका विकास करके आप स्वयम और अपनी इस्तिती से सर्वश्रेष्ट लाब ले सकते हैं। इन्हें OPE, OPK और OPM कहा जाता है। इन अक्षरों का अर्थ है दूसरे लोगों के प्रयास, Other People's Efforts, दूसरे लोगों का ज्यान, Other People's Knowledge और दूसरे लोगों का धन, Other People's Money। जब भी कोई व्यक्ति शुन्य से अमीरी तक पहुँचा है, ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि वो इन तीन बहुगुणित करने वालों में से एक या ज्यादा का इस्तमाल करके अपनी लीवरेजिंग कर रहा था। खुद को बहुगुणित करके उसने कुछ वर्षों में ही इतना ज्यादा हासल कर लिया, जितना कई लोग पूरी जिंदिगी में भी हासल नहीं कर पाते। दूसरे लोगों के प्रयास से लीवरेज का मतलब ये है कि आप अपने उद्देशे के उपलवधी में दूसरे लोगों से अपने लिए और अपने साथ काम कराकर लीवरेजिंग करते हैं। कई बार उनसे स्वैचिक मदद मांग सकते हैं, हाला कि ये ध्यान रखें कि लोग किसी व्यक्तिगत पुरसकार के बिना लंबे समय तक काम नहीं करेंगे। बाकी मौकों पर आप अपनी मदद के लिए उन्हें नौकरी पर रख सकते हैं और खुद को ज़्यादा मूलवान कारे के लिए स्वतंत्र कर सकते हैं। प्रबंधन की परिभाशा है दूसरों के जरिये काम कराना। मैनेजर बनने के लिए आपको दूसरों को एक साजी दिशा में मिलकर काम करने के लिए राजी करने और प्रभावित करने में विशेशग्या होना चाहिए। प्रभावी मैनेजर राजी करने में माहिर होते हैं। वे आम तोर पर उतक्रिष्ट कम दबाव डालने वाले सेल्स पीपल होते हैं। वे लोगों को काम करने का आदेश नहीं देते हैं। जिस तरह सेना में कोई अधिकारी देता है। इसके बजाए वे उन्हें निश्चित काम या जिम्मेदारियां सुईकार करने के लिए राजी करती हैं। वे निश्चित डेडलाइन और प्रदर्शन के मान दंडों पर उनक की सहमती हासल करती हैं। जब किसी व्यक्ति को राजी कर लिया जाता है कि कि किसी काम को अच्छी तरह करने में उसका भी स्वार्थ है तो वो काम और परिणाम का स्वामित्व स्विकार कर लेता है। एक बार जब कोई कर्मचारी, स्वामित्व और जिम्मेदारी स्विकार क कर लेता है तो मैनेजर इस विश्वास के साथ एक तरफ हट सकता है कि काम समय सीमा में पूरा कर लिया जाएगा। आपके जीवन के हर हिस्से में आपके पास एक विकल्प होता है कि आप कोई काम खुद करें या उसे किसी दूसरे को सौपें। किसी दूसरे को उस काम को आप जितने ही उत्साह से स्विकार कराना राजी करने की कला में एक अभ्यास है। शुरुवात में ऐसा लग सकता है कि लोगों को राजी करने और विश्वास दिलाने में थोड़ा जादा समय लग रहा है। लेकिन इससे काम पूरा करने में आपका बहुत सा समय बच जाता है। अर्थ शास्त्र एक बेहत महत्वपूर्ण सिध्धान्थ है जिसे रिकार्डो का नियम कहा जाता है। इसे तुलनात्मक लाब का नियम भी कहते हैं। ये नियम कहता है कि जब भी आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए जो आपके किसी काम के हिस्से को आपके तुलना में प्रति घंटे कम राशी में कर सकता हो। तो आप अपने काम में जादा मूलेवान हिस्सों को हासल करने के लिए कमा सकते हैं। तो आपको काम का वो हिस्सा उस व्यक्ति को सौप देना चाहिए या आउट्सोर्स कर देना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप हर साल पचास हजार डॉलर कमाना चाते हैं तो उस राशी को दो हजार घंटों से विभाजित कर दें। अब आपके पास 25 डॉलर प्रती घंटे की राशी आ जाती है। पचास हजार डॉलर प्रती वर्ष कमाने के लिए आपको हर साल धाई सो घंटे, हर दिन आठ घंटे, हर घंटे 25 डॉलर का काम करना चाहिए। यह आसान गणित है लेकिन अचरच की बात यह है कि बहुत सारे लोग इसे नहीं जानते हैं। आपको कोई भी ऐसे चीज नहीं करनी चाहिए जिसमें प्रती घंटे 25 डॉलर या इससे ज़्यादा का भुगतान न मिलता हो। यदि यह आपके काम का कोई हिस्सा है जैसे फोटो कॉपी करना, पेपर फाइल करना, पत्र टाइप करना या व्याय के फॉर्म भरना जिसमें 25 डॉलर प्रती घंटे का भुगतान नहीं मिलता है तो आपको इसे करना छोड़ देना चाहिए। आपको प्रती घंटे कम राशी वाले किसी दूसरे व्यक्ति को इस काम को करने के लिए राजी करना चाहिए। आप छोटे काम करने के लिए दूसरों को जितना ज़्यादा राजी कर सकते हैं, आपके पास उन बड़े कामों को पूरा करने के लिए उतना ही ज़्यादा खाली समय हो जाएगा, जहां आपको ज़्यादा बड़ी धनराशी का भुकतान मिलता है. अपने काम के प्रती ये निती उस लिवरेज को विक्सित करने के लिए अनिवारे कुझी है, जिसकी ज़रुरत आपको अपने पेशे के सरवच भुकतान वाले व्यक्तियों में से एक बनने के लिए होती है. अपने शेतर में सफलता पाने के लिए आपको लिवरेजिंग के जिस दूसरे प्रकार को विक्सित करना चाहिए, वो है दूसरे लोगों का ज्यान. यदि आप सामाने से बड़े लक्षय हासिल करना चाहते हैं, तो आपको दूसरे लोगों के मानसिक शक्ति का दोहन पर इस्तिमाल करना होगा. सफल व्यक्तियों को हर वो चीज मालूम नहीं होती, जिसकी जुरुत उन्हें किसी खास काम को पूरा करने के लिए होती है. लेकिन वे अक्सर ये जानते हैं कि ऐसे ग्यान से संपन्न लोगों को कैसे खोजा जाए. एक बार हैंरी फॉर्ड को अदालत ले जाया गया और उन पर ये आरोप लगाया गया कि उनकी सीमिल शिक्षा की वज़े से वे अज्यानी हैं. आरोप खारिच कर दिया गया जब उन्होंने जज्ज को बताया कि वे अपनी डेस्क पर लगे कई बटनों में से एक को दबा सकते हैं और अपने सवालों का जवाब देने के लिए देश के सबसे ग्यानी लोगों को अंदर बुला सकते हैं. जज हेंडरी फौर्ड इस बात से सहमत थे कि आवशाग ज्यान पाने की योगता इसे याद करने की योगता से कहीं अधिक महतपून थी. आपको अपने सबसे महतपून लक्ष झासल करने के लिए किसी तरह की ज्यान की जरूरत है. आपको अपने सबसे महतपून लक्षे खासिल करने के लिए किस तरह के ग्यान की जरूरत है आपको जिस ग्यान की आवशक्ता होगी उसमें से कितना ग्यान आपके पास व्यक्तिगत रूप से होना चाहिए और कौन सा ज्ञान आप दूसरों से उधार ले सकते हैं, खरीज सकते हैं या किराय पर ले सकते हैं. ये कहा गया है कि हमारे सूशना आधारित समाज में आप ज्ञान के किसी भी हिस्से से कभे भी एक पुस्तक या दो फोन से ज़्यादा दूर नहीं होते हैं. ओनलाइन कम्प्यूटर सेवाओं के पास विशार डैटाबेस होते हैं, जिनकी मदद से आपको इंटरनेट से हटीक जानकारी आम तोर पर चंद मिनटों में मिल सकती है. जब भी आपको अपने लक्षय हासल करने के लिए किसी दूसरे व्यक्ति से जानकारी और विशेश अग्यता की जरूरत हो, तो अपनी मदद के लिए उन्हें राजी करने का सर्वश्रेष्ट तरीका बस ये है कि उनका सहयोग मांग लेए. जो भी किसी विशेश शेत्र में ज्यानी होता है, उसे अपनी उपलब्दियों पर गर्व होता है. किसी व्यक्ति की विशेश अग्यता पूर्ण सलह मांग कर, आप उसे सम्मान देते हैं और अपनी मदद करने के लिए प्रोचसाहित करते हैं. भले ही आप उस व्यक्ति को न जानते हों, लेकिन पूछने में न घवराएं. कई बार आप किसी मित्र को फोन कर सकते हैं, जो आपकी जरूरत की जानकारी या विशेश अग्यता रखने वाले व्यक्ति को जानता हो. इस तरह की नेटवर्किंग से आप सारी चीजों का खुद पता लगाने की कोशिस से बच सकते हैं, और आपके घंटों, सप्ताहों और महीनों की कड़ी मेहनत भी बच जाती हैं. लिवरेजिंग करने की तीसरी कुझी है दूसरे लोगों का पैसा. ये काफी हद तक आपकी राजी करने की योगेताओं पर आधारित होती है. अपने गुणों की लिवरेजिंग करने के लिए दूसरे लोगों का पैसा तथा संसाधन हासिल करने वा उनका इस्तमाल करने की आपकी योगेता वित्यसफलता का स्प्रिंग बोर्ड है. इसका मतलब ये है कि आप चीजें खरीद लेते हैं और भुक्तान टाल देते हैं. आप कोई चीज बेचते हैं और भुक्तान पहले ले लेते हैं. आप फरनीचर, स्थिर वस्तुएं या मशीन, किराई पर या लीज पर ले लेते हैं. आप में अफसरों का लाब लेने के लिए लोगों से पैसा उधार लेने की योगिता है ये उन सबसे महतपून योगिताओं में से एक है जिनें आप विक्सित कर सकते हैं पैसे के साथ ही ये सभी योग्यताएं दूसरों को राजी करने की आपके योग्यता पर निर्भर करती है कि वे वित्य छेत्र में आपकी मदद करें ताकि आप वो लिवरेज हासल कर सकें जिसकी जरूरत आपको अपने छेत्र में आगे और उपर बढ़ने के लिए है डॉलर से EDS शुरू की जो उन्होंने अपनी मा से उधार लिये थे उनके पास ये विचार था कि वे बड़े संगठनों का डाटा प्रोसेसिंग कारे ले लें लेकिन उनके पास ना तो पैसा था ना ओफिस ना ही संसाधन उन्होंने दरजनों संभावित ग्राहकों से बात की लेकिन हर एक ने उन्हें ठुकरा दिया आखिरकार उन्होंने एक पुराने ग्राहक से बात की जो उनकी सेवाएं खरीदने के लिए राजी हो गया ये उनकी पहली बिक्री थी समस्या ये थी कि रौस पैरो के पास कोई पैसा नहीं था जिससे वे अपनी बेची गई सेवाओं को बना और पहुचा सकें इसलिए उन्होंने अपने नए ग्राहक से पूछा कि क्या वो फीस की 50 प्रतिशत राशी का अग्रिम भुकतान करेगा ग्राहक सहमत हो गया और इस थरह आईडियस का जन्म हुआ वो छोटी बुनियाद से जो मांगने और राजी करने पर आधारित थी रौस पैरो ने बाद में संसार की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक बनाई और अमेरिका की राश्टपतिपद का चुनाओ भी लड़ा राजी करने की शक्ती का अर्थ है दूसरे लोगों के प्रयासों, दूसरे लोगों के ज्यान और दूसरे लोगों के धन का दोहन करके अपनी लिवरेजिंग करने के लिए लोग व्यवहार की योगिताओं का इस्तमाल करना इनमें से प्रतेक को पाने की कुझी है मांगना बैटकर उन सभी लोगों की सूची बनाए जिने आप प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जानते हैं जिनसे आप मदद मांग सकते हैं उनसे सलाह मांगे, विचार मांगे, मार्ग दर्शन मांगे, ज्यान मांगे, जानकारी के विशिष्ट हिस्से मांगे पश्ट कर लें कि आप क्या चाहते हैं और फिर जरुरत की चीज़ मांग लें सिर्फ मांगने से आपको इतना कुछ मिल जाएगा जिससे आप हैरान रह जाएंगे आपके कामकाजी और निजे जीवन ने राजी करनी की शक्ति के चार पी हैं ये हैं शक्ति, पावर, पदानुक्रम, पुजीशनिंग, प्रदर्शन, परफॉर्मेंस और विनम्रता, पुलाइटनेस ये सभी अनुभूती पर आधारित हैं राजी करनी का पहला तत्व है शक्ति कोई व्यक्ति आपको जितना ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावी मानता है, चाहे ये सही हो या ना हो इस बात की उतनी ही ज़्यादा संभावना होती है कि वो आपकी बात मानकर वो करने के लिए राजी हो जाए जो आप उनसे कराना चाहते हैं मिसाल के तौर पर अगर आप सीनियर एग्जेक्यूटिव या दौलतमन नजर आते हैं तो लोगों के आपके मदद करने की कहीं ज़्यादा संभावना होगी जो वे कदापी नहीं करते अगर वे आपको निचली श्रेणी का कर्मचारी मानते वे विसाय में शक्ती और प्रभाव पर कई पुस्तकी हैं जिने आप पढ़ सकते हैं वे आपको सिखाती हैं कि इसे कैसे विक्सित करना है और ज़्यादा प्रेरख कैसे बनाना है पोशाक, हाव भाव, नजरिये, व्यवहार और बॉडी लेंग्विज में छोटे-छोटे परिवर्तन दूसरे लोगों को अपनी मदद के लिए राजी करने में सच्चा फर्क डाल सकते हैं जिससे आप उनसे वो करा सकते हैं जो आप पाना चाहते हैं दूसरा पी है छवी, इसका अर्थ है वो तरीका जिससे लोग आपकी गयर मौजूदगी में आपके बारे में सोचते और बात करते हैं दूसरे लोगों के दिल और दिमाग में आपकी छवी ही काफी हद तक ये तै करती है कि आप उन्हें राजी कर सकते हैं या नहीं कल्पना करें कि आपको जानने वाले दो लोग बैठ कर आपके बारे में बात कर रहे हैं वे आपका वर्णन कैसे करेंगे, वे आप में कौन से गुण बताएंगे, वे किन शब्दों का इस्तमाल करेंगे और सबसे महतपून आपके बारे में सोचना उनके लिए कैसे सहायक रहेगा दूसरे लोगों को शामिल करने पर आप जो भी करते हैं उस हर चीज में आप अपने बारे में उनके अनुभूतियों और उनके मन में अपनी छवी को आकार दे रहे हैं और प्रभावित कर रहे हैं हर चीज महतपून होती है, कोई भी चीज तटस्त नहीं होती सफल लोग वे होते हैं जो लगतार अपने शब्दों और कारियों के बारे में सोचते हैं और ये भी कि वे दूसरों की अनुभूतियों को सकरात्मक तरीके से आकार कैसे दे सकते हैं तीसरा P प्रदर्शन के लिए है इसका मतलब है आप जो करते हैं उसमें आप कितने अच्छे हैं अपने शेत्र में आपकी सक्षमता और विशेशग्यता का स्तर क्या है परिडाम पाने की योगता के लिए जिन लोगों को उचा सम्मान दिया जाता है वे उसत कर्मचारी के तुलना में कहीं ज़्यादा राजी कर सकते हैं ये विशेशग्य शक्ती का हिस्सा है जिसके बारे में हमने पिछले अध्याय में बात की थी आपकी प्रदर्शन शमताओं के बारे में दूसरे लोगों की क्या अनुभूती है इससे इस बात पर भारी प्रभाव पड़ता है कि वे आपके बारे में कैसा सोचते और महसूस करते हैं इसलिए आपको अपने शेत्र के सर्वश्रेष्ट लोगों में से एक बनने के लिए खुद को समर्पित कर देना चाहिए अपने काम में उत्कृष्ट बनने की प्रतिष्ठा राजी करने वाला शक्तिशालि घटक बन सकती है ये आपको अपने आसपास के लोगों के साथ आपके सारे संपरकों में बेहत प्रभावी बना सकती है वे आपकी सलाह स्विकार करेंगे आपके मार्ग दर्शन के प्रति खुले होंगे और आपके आगरह माल लेंगे राजी करने की शक्ति में चौथा पी है विनम्रता लोग दो कारणों से चीजे करते हैं या तो इसलिए क्योंकि उन्हें वे करना चाहते हैं या फिर इसलिए क्योंकि वो उन्हें करने पड़ती हैं जब आप लोगों के साथ दयालुता, शिष्टता और सम्मान से पेश आते हैं, तो वे आपके लिए चीज़ें करना चाहते हैं। वे आपकी समस्याएं सुलजाने और आपके लक्ष हासल करने में मदद करने के लिए काफी दूर तक जाने के लिए प्रेरित होते हैं। दूसरे लोगों के प्रती अच्छा बनने से सबसे गहरी अवचेतन आवशक्ताओं में से एक संतुष्ट होती हैं। महतपून और सम्मानित महसूस करने के आवशक्ता। जब भी आप अपने विवहार से लोगों को महतपून महसूस कराते हैं, वे आपसे राजी या प्रभा प्रतिक्रिया भी बदल जाएगी। दूर दर्शिता और अभ्यास से, आप राजी करने या प्रभाव डालने में बेहत प्रभावी बन सकते हैं। आप अपनी व्यक्तिगर शक्ती हमेशा ये सोच कर बढ़ा सकते हैं कि आप अपने लक्षे हासल करने में दूसरों का समर्थन और सहयोग कैसे हासल कर सकते हैं। दूसरे लोगों के साथ संप्रिक्षन करें, राजी करें, सौधे बाजी करें, प्रभावित करने, सौपने और लोग विभार को प्रभावी धंग से करने के योगता आपको दूसरे लोगों के प्रयासों, दूसरे लोगों के ज्यान और दूसरे लोगों के धन का इस्तमाल कर करके leveraging करने में सक्षम बनाएगी आपकी राजी करने के शक्ति का विकास आपको अपने संगठन के सबसे शक्तिशाली और प्रभावी लोगों में से एक बना देगा ये आपके जीवन के हर शेत्र में आपके लिए द्वार खोल देगा क्या आप कभी ये सोचने के लिए रुके हैं कि हर व्यक्ति विक्री के छेत्र में है हर व्यक्ति किसी न किसी को कोई न कोई चीज बेच कर अपनी आजीवी का कमाता है हर व्यक्ति कमिशन पर काम करता है हमें जीवन में जो भी मिलता है लगबग हर चीज इस बात से तैह होती है कि हम दूसरों के जीवन और कामकाज में कितना मूल्यवान योगदान देते हैं हम जितना जादा और जितना बहतर बेशते हैं हम उतना ही जादा पैसा कमाते हैं हम जितना बहतर बेचते हैं, हमारा जीवन धी उतना ही बहतर बनता है। जब आप स्वयम को, अपने प्रॉडक्ट और सेवाओं को दूसरे लोगों को बेचने में बेहद उतक्रिष्ट बन जाते हैं, तो आपका जीवन अमीरी, पुरसकारों और सम्मान से भर जाएगा। कुछ लोगों को बेचने का विचार पसंद नहीं आता, कई वर्षों से लोगों को ये यकिन दिलाया जा रहा है कि आजीविका के लिए बेचने का विचार कोई बे स्वाज चीज है। लेकिन ये बकवास है, जो लोग बेचने के निंडा करते हैं, ये वे लोग हैं जो पर असल ये है आप कितने अच्छे हैं आपके पास जो एक मात्र सच्चा विकल्ब है वो ये है कि आप विक्री में या तो अच्छे हैं या फिर बुरे हैं लेकिन हर व्यक्ति हर समय विक्री के विवसाई में होता है बेचनी के योगयता का एक बेहद महत्वपून अमल है आत्म उन्नती आत्म उन्नती को इस तरह परिभाशत किया जा सकता है कि ये ज़्यादा लोगों ज्यादा स्थानों पर और ज्यादा बार खुद को ज्यादा प्रभावी धंग से बेच कर अपने जीवन में ज्यादा ते दूसरा 10-15 साल में कर सकता है यदि आप हर साल 20,000 डॉलर कमा रहे हैं तो प्रभावी आत्म उन्नती की बदौलत आप हर साल 50,000 या 1,000,000 डॉलर तक पहुँचने में सक्षम बन जाएंगे जो आप इसके बिना नहीं कर पाते अगर आपने बस अपना काम किया होता और गिल्ञादी नियम इस प्रकार हैं सबसे पहले ऑसत से जदा तेजगती से आगे निकलने वाला हर व्यक्ती किसी ना किसी तरह की आत्म उन्नती में संलंग्द हैं आत्म उननती एक तरह का बेचना है आपको जो एक मात्र निड़्नय लेना होता है ऑच रहे हैं कि आप इसका मेहनत के कई साल बज सकते हैं और आप कई हजार डॉलर कमाने में सक्षम बन सकते हैं जो आपकी उम्र और शिक्षा के इस्तर के लोगों से जादा होता है अपना सर्विश्रिष्ट पैर आगे कैसे रखना है ये सीखना आपके जीवन के हर पहलू के गुण्वत्ता को आश्च इसने लोग आपके बारे में सकरात्मक राय रखते हैं हर समुदाई हर विवसाई या उध्योग में सबसे प्रभावी और सफल लोग वही होते हैं जो सबसे जादा लोगों को जानते हैं और जिन्हें सबसे जादा लोग जानते हैं Harvard Business School के Dean Theodore Levitt के अनुसार किसी कमपनी की सबसे मूलेवान संपत्ती उसकी प्रतिष्ठा है इसके ग्राहक इसे किस तरह से जानते हैं इसी तरह व्यक्ति के रूप में आपकी सबसे मूलेवान संपत्ती ये है कि आपके संसार के महतवपून लोग आपको किस तरह से जानते हैं जिस तरह के लोग आपकी मदद करने की इस्तिती में होते हैं उनके मन में अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए आप जो भी करते हैं, हर वो चीज आपके जीवन और करियर को तेज मार्ग पर पहुँचाने में योगदान देती है चौथा, आत्म उन्नती अंत्त है किसी महत्वपून चीज पर आधारित होनी चाहिए आप धुए और आईनों का इस्तमाल नहीं कर सकते आप अपने शांदार पैतरों और अपने व्यक्तित्व की शक्ती से लोगों को चौंधिया कर आगे नहीं निकल सकते आपके पास देने के लिए कोई मुल्यवान चीज होनी चाहिए संशेप में आपको किसी ऐसे चीज में अच्छा बनना होता है जिसे दूसरे लोग मुल्यवान मानते हैं अध्यन के बाद अध्यन दर्शाता है कि आप सर्विश्रेष्ट क्लबों के सदस्य बन सकते हैं सबसे फैशनेबल प्रेटन्स थलों पर सैर सपाटा कर सकते हैं और सबसे सफल लोगों के साथ मेल जोल कर सकते हैं लेकिन अगर आपने अपने प्रयास के शेत्र में उत्करिष्ट बनने का समय नहीं निकाला है, तो आप जिन लोगों से मिलते हैं, वे आप में बहुत कम रुची लेंगे. आकर्शन का नियम कहता है कि आप अवश्यम भावी रूप से अपने जीवन में ऐसे लोगों को आकर्शित करते हैं, जो आपसे बहुत मिलते जुलते हैं. एक जैसे पंक वाले पक्षी एक साथ उड़ते हैं, ऐसे लोगों के साथ आपके ज़्यादा चीज़ें सांजी होती हैं, जो काफी हद तक आपके जैसे होते हैं, ऐसे लोगों के साथ जो अपने जीवन और विवसाई में विकास के आप जैसे ही इस्तर पर होते हैं. Fortune 500 Corporation के CEO, अपने ही इस्तर के दूसरे CEO के साथ उठना बैठना पसंद करते हैं. Academy पुरस्कार विजेता Film Star, बड़े नाम वाले दूसरे Film Star के साथ सामाजिक मेल जोल की प्रविर्टी रखते हैं. किसी बिक्री संगठन के शीर्ष सेल्स पिपल में एक दूसरे को आकरशित करने, सामाजिक मेल जोल करने और एक दूसरे के साथ समय बिताने की प्रविर्टी होती है. यदि आप शीर्ष लोगों के समूह में शामिल होना चाते हैं, तो आपको उसके कीमत चुकानी होगी. जो लोग आपकी सबसे ज़्यादा मदद कर सकते हैं, उनके साथ जुड़ने का अधिकार आपको अर्जित करना होगा. आत्म उन्नती का शुरुवाती बिंदू तब होगा, जब आप अपने शेत्र के सर्वश्यष्ट लोगों में से एक बनने का लक्ष तै करते हैं और उसके योजना बनाते हैं. आप अपने काम में जितने बहतर बनते हैं, आपके व्यवसाइख जीवन के मुख्य लोग आपका उतना ही ज़्यादा सममान करेंगे. जब आप बहतर बनते हैं, तो आप ऐसे लोगों के ज़्यादा समान बन जाएंगे जो जीवन के मार्ग पर आगे जा चुके हैं. आपको पुस्तके पढ़नी चाहिए, आडियो प्रोग्राम सुनने चाहिए और कोर्स वा सेमिनार में हिस्सा लेना चाहिए आपको ज़्यादा जल्दी शुरू करना चाहिए, ज़्यादा कड़ी महनत करनी चाहिए और ज़्यादा देर तक रुखना चाहिए आपको सलाह मागनी चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए आपके भीतर की जो बाधाएं आपको पीछे रोक रही हैं उनसे उबरने का आपको हर संभव प्रयास करना चाहिए आपको अनिवारे योगिताएं विक्सित करनी चाहिए जिनके जरुरत आपको अपने शेतर के शीर्ष दस प्रतिशत लोगों के समुह में शामिल होने के लिए है आत्म उन्नती के इस पहलू का अद्वध हिस्सा ये है कि ये पूरी तरह से आपके नियंतरण में है ये किसी दूसरे पर निर्भर नहीं है ये पूरी तरह से आप पर है आप ही हैं जो इसे घटित कराते हैं यदि आप अपने खुद के विकास की जिम्मिदारी नहीं लेते हैं तो इसे आपकी तरफ से कोई दूसरा ना तो ले सकता है ना ही लेगा कोई भी बचाव के लिए नहीं आ रहा है हारवर्ड युनिवरस्टी के डैविड मैकली लेंड ने बरसों तक उस विशे पर शोध किया जिसे उन्होंने उपलब्दी घटक कहा उनका एक निशकर्ष काफी आश्चर रजनत था उन्होंने पाया कि आप कितने सफल हुए ये तै करने में रेफरेंस ग्रूप यानि संदर्ब समुहू के आपके चयन की भूमे का किसी भी दूसरे घटक जितनी या उससे भी ज़्यादा महतवपून थी आपके संदर्ब समुहू की परिभाशा वे लोग हैं जिनके जैसा आप खुद को समझते हैं जिनके साथ आप कामकाज करते हैं, सामाजिक मेल जोल करते हैं और यहां तक की बड़े भी होते हैं जिन लोगों के साथ आप आदतन रूप से जुड़ते हैं वे आपके चलने, बोलने, सोचने, महसूस करने और विवहार करने के तरीके पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं घर पर या ओफिस में आपका संदर्ब समूँ, आपके नजरियों, विवहार, विश्वासों और चुनावों पर काफी ज़्यादा प्रभाव डालता है आप अचेतन रूप से इन लोगों के पैमानों के अनुरूप काम करने की कोशिश करते हैं चाहे वे सकरात्मक हों या नकरात्मक किसी भी शेत्र में लोग आम तोर पर उस शेत्र के दूसरे लोगों के नजरियों और विवहार को अपना लेते हैं खास तोर पर उन लोगों के जो सबसे ज़्यादा प्रशंसित और सफल होते हैं आपके साथियों के समुहु का आपकी वर्तमान व्यक्तित्व पर शक्तिशाली प्रभाव पड़ा है और आपके भावी व्यक्तित्व पर भी पड़ेगा कामकाज के बाद और वीकेंड के दौरान आप जिन मित्रों के साथ सामाजिक मेल मिलाप करते हैं उनका आपके हर काम और आपके हर उपलवदी पर भारी प्रभाव पड़ता है आपके जीवन में हर मुख्य या महतवपून घटना मित्रों और सहयोग्यों का नया समुह बनाने के लिए होगी अक्सर एक औसत सेल्समेन किसी ऐसी कंपनी में पहुँचता है जहां शीर सेल्स पेपल भरे हुए हैं कुछ ही महीनों में वो औसत सेल्समेन औसत से बहतर हो जाता है और आगे चलकर वो उस उध्योग में शीर सेल्स परसन बन जाता है आपके व्यक्तिगत संदर्ब समुह का परिवर्तन आपके अकांशाओं, लक्षियों, दिन चर्याओं और उपलब्दी के स्तरों को पूरी तरह बदल देता है कई लोगों का जीवन बिना सोची समझी बे तर्तीब घटनाओं की श्रंकला जैसा होता है जैसे मेले में बंप कार होती है उनके सामने जिस भी नौकरी का प्रस्ताव रखा जाता है वे उसे स्वीकार कर लेते हैं जो भी व्यक्ति उपलब्द होता है वे उसी के साथ लंच ले लेते हैं जिससे भी वे मिलते हैं या जो भी उस वक्त दर्वाजे के बाहर निकल रहा होता है, वे उसी के साथ समाजिक मेल मिलाप करने लगते हैं। उनके मानविय संबंध काफी हद तक अनियोजित और असमंदित होते हैं। उनके जीवन टकरावों और घटनाओं की श्रंकला से बने होते हैं, जिनमें बहुत कम योजना या उदेश्य होता है। दूसरी ओर सफल लोग अपने मित्रों, साथियों और सहकर्मियों का चैन बहुत सोच समझ कर करते हैं। सफल लोग अपने जीवन की योजना बनाते हैं, और फिर वे ऐसे लोगों को खोचते हैं, जिनकी योजनाएं और अकांशाएं उनके समान होती हैं। सफल लोग सपश्टता से जानते हैं कि अगर भी जादा तेजी से आगे बढ़ना चाते हैं, तो उन्हें क्या करने की जरूरत है और उन्हें किसे जाननी की जरूरत है। अपने युग में संसार के सबसे दौलत मंद व्यक्तियों में से एक बैरन रॉत्स चाइल्ड ने सफलता के अपने सूत्र वाक्यों में लिखा था, निरर्थक परिचे ना बनाएं। कुछ लोगों को ये बात थोड़ी अप्रजातांत्रिक या भावहीन महसोस हो सकती है। क्या आपको ओहदे, पद या शेत्रमी उनकी सफलता के स्तर को तवज्जो दिये बिना लोगों से सामाजिक मेल मिलाप नहीं करना चाहिए या उटना बैठना नहीं चाहिए। लेकिन ध्यान रखें, एक जैसे पंक वाले पक्षी इखटे उड़ते हैं। ये स्वभाविक है कि उच्छ सफल व्यक्तियों के शीर्ष 20 प्रतिशत लोग दूसरे उच्छ सफल लोगों के साथ उठते बैठते हैं। जब वे युवा और अनुभव हीन थे तो उनके रोल मॉडल उनके संगठन के शीर्ष सस्त लोग थे। उच्छ सफल व्यक्ति अपने आसपास के आम लोगों के साथ नहीं जुड़े। उनकी निगाहें जादा उचाई पर केंद्रित थी और बहुत कम समय में ही वे शीर्ष 20 प्रतिशत लोगों के समूँ में पहुँच गए। जैसे कि उन्होंने योजना बनाई थी। कई चीजें हैं जो आप पंक्ती में सबसे आगे पहुँचने, अपने करियर में छलांग लगाकर आगे पहुँचने और उन्नती करने के लिए कर सकते हैं। दूसरों ने ज़्यादा तेजी से आगे निकलने के लिए जो किया है, उनकी नकल करके आप खुद को उन प्रमुख लोगों के ध्यान में ला सकते हैं, जो सफलता की सीड़ी पर चरने में आपके मदद कर सकते हैं। अपने काम से शुरुवात करें। जैसा पहले कहा जा चुका है, अगर आप अपनी कंपनी में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आपको अपने काम में अच्छा होना चाहिए और लगातार बहतर बढ़ना चाहिए। कई बार लोग सोचते हैं कि वे व्यक्तित्व और राजनीती के दम पर आगे निकल सकते हैं, लेकिन राजनीती और दाओं पेच इनसान को एक सीमा तक ही आगे ले जा सकते हैं, और फिर वे पकड़े जाते हैं। प्रबंधन प्रामर्श दाता पीटर ड्रकर कहते हैं, सिर्फ सच्मुच सक्षम व्यक्ति ही राजनीती से उपर उठ सकता है। संगठनों में राजनीती का लक्षय आम तोर पर लोगों और संसाधनों पर नियंतरन हासल करना होता है। यदि आप अपने संगठन के सबसे मूलेवान व्यक्तियों में से एक हैं, तो आपको आगे निकलने के लिए रणनीती या दाव पेंचों की जरुवत नहीं होगी। आप उन मूलेवान संसाधनों में से एक होंगे, जिने आकरशित और प्रभावित करने के लिए दूसरे लोग उत्सुख होंगे। आप जो करती हैं, उसमें बहतर बन कर आप औजी राजनीती से उपर उठ सकते हैं। जब आप अमूले योगदान देने के बिंदू पर पहुँच जाते हैं, तो हर व्यक्ति जिसमें आपका बौस भी शामिल है, आपके पास आएगा। अपने काम में अच्छा बनना आपके आसपास के लोगों का सम्मान पाने की कुण्जी है। ये प्रभावी आत्म उन्नती के पीछे की उर्जा और शक्ती है। यदि आपके संगठन के बहुत से लोग अपने काम में अच्छी हैं, तो ऐसे इस्तिती में क्या किया जाए। आप भीड से अलग कैसे दिख सकते हैं। 104 वरिष्ट एक्जेक्यूटिव्स के अध्यन में बहु संख्यक लोगों ने कहा कि उनके संगठन में तीवर तरक्की या उन्नती की दो कुंजियां थी। पहली ये थी कि जिन लोगों को जादा वेतन और जादा तेजी से तरक्की दी जाती थी। उनमें स्पष्ट प्रात्मिक्ताएं तैय करने की योगता थी। उन्होंने इस पर ध्यान केंद्रत करना सीख लिया था कि क्या प्रासंगिक और महत्वपून था। इसलिए वे कम महत्व के काम उपर समय बर्बाद नहीं करते थे। वरिष्ट एक्जिक्योटिव्स ने कहा कि दूसरी कुंजी ये थी। कि उनके संगठन के सबसे सफल लोगों के पास तातकालिक्ता का एहसास था। वे काम को जल्दी से और अच्छी तरह पूरा कर लेते थे। महनती कर्मचारी की छवी बनाने से आप अपने बॉस की निगाह में जितनी तेजी से आएंगे उतनी किसी दूसरी चीट से नहीं आ सकते। ओफिस में बहुत सारे कर्मचारी आलसी होते हैं। Robert, Half International and Associates के अनुसार, उसत कर्मचारीों का 37 प्रतिशत कामकाजी समय, सामाजिक मेल जोल और सह कर्मियों के साथ निरर्थक हसी मजाक में गुजरता है। ओफिस का 15 से 20 प्रतिशत अतरिक्त समय, निजी कामकाज, लंबे कॉफी ब्रेक और लंच के घंटों, निजी फोन कॉल, खरीदारी और अन्य गैर कामकाजी गतिविधियों में बिताया जाता है। पल स्वरूप आम कर्मचारी 50 प्रतिशत से भी कम शमता से काम करता है। यदि आप सच मुझ उन्नती करना चाहते हैं, तो इस पष्ट प्रत्मिक्ताएं तै करें, और जितने समय काम करें, पूरे समय काम करें। जब आप ओफिस पहुंचें, तो अपना सिर्थ नीचा करें और पूरे कामकाजे दिन में काम करें। यदि आप विक्री के छेत्र में हैं और कार में बैठकर किसी ग्राहक से मिलने जा रहे हैं, तो पूरे दिन इस तरह व्यवहार करें, मानो आपका बॉस आपके पास वाली सीट पर बैठा हो। पूरे दिन की तनख्वा के बदले पूरे दिन का काम करने के लिए खुद को अनुसाशत करें। याद रखें, भले ही कोई ना देख रहा हो, लेकिन सच तो ये है कि हर कोई देख रहा है। आपके संगठन में हर व्यक्ति को इस बात का काफी अच्छा अंदाजा रहता है कि आप क्या करते हैं और आप इसे कितनी जादा बार करते हैं। हर व्यक्ति जानता है कि आप कितना जादा काम करते हैं और कितना जादा हासल करते हैं। हर व्यक्ति हर पल के लिए पारदर्शी होता है। सिर्फ मूर्ख व्यक्ति ही ये समझता है कि चूंकि कोई नहीं देख रहा है, इसलिए किसी को पता नहीं है। आज आत्म उन्नती का अर्थ है लेने वाले के बजाए देने वाला बनना। अपने सह कर्मियों की नौकरी में मदद करने के हर अफसर की तलाश करें। प्रतिस फर्दा के बजाए सहयोग पर ध्यान केंद्रित करें। यदि आप आगे बढ़ने में दूसरों की मदद करती हैं, तो ये दो तरह से आपकी और लोटेगा। आप दूसरों की जितनी ज़्यादा मदद करती हैं, बदले में वे भी आपकी उतनी ही ज़्यादा मदद करेंगे। बोने और काटने का नियम कहता है, आप बदले की उम्मीद के बिना जितना ज़्यादा देते हैं, आपको सबसे अप्रत्याशित शुरोतों से उतना ही ज़्यादा मिलेगा। हर संगठन में सफल लोग मदद करने के तरीकों की हमेशा तलाश करते रहते हैं, वे जितना बाहर निकलते हैं, उससे ज़्यादा अंदर डालने के तरीकों की हमेशा तलाश करते रहते हैं। आत्म उन्नती में आपको कभी ये चिंता करने के जरुरत नहीं होती कि श्रै किसे मिलेगा आप जितना ज़्यादा श्रै देते हैं उतना ही ज़्यादा आपकी ओर लोटेगा आप दूसरों की जितनी ज़्यादा मदद करती हैं, वे भी आपकी उतनी ही ज़्यादा मदद करना चाहेंगे आप बॉस के काम में और उनके अच्छा दिखने में जितनी ज़्यादा मदद करती हैं आपका बॉस अफसर के उतनी ही ज़्यादा द्वार आपके लिए खोल देगा जिससे आप ज़्यादा तेजी से आगे बढ़ जाएंगे आपके काम के बाहर आत्म उन्नती में आपको दो तीन समुदाइक संगठनों में शामिल होना चाहिए ये व्यवसाई क्लब हो सकते हैं जैसे लौइन्स, रोटरी या फिर प्रोपकारी संस्थाएं भी आप राजनीतिक या धार्मिक संगठनों में शामिल हो सकते हैं या फिर सार्थक काम या उदेशत से जुड़े अन्य गैर लापकारी संगठनों में भी शामिल हो सकते हैं आपको इन संगठनों में क्यों शामिल होना चाहिए? सबसे अच्छे कारण से हर समुदाय के सबसे प्रभावी लोग समुदायक संगठनों में शामिल होते हैं वे अपने समय और धन का योगदान देकर शहर को बहतर स्थान बनाना चाहते हैं यदि आप सबसे अच्छे लोगों से मिलना चाहते हैं तो उन संगठनों में शामिल हो जाएं, जिनके वे सदस्य हैं। एक बार जब आप किसी संगठन में शामिल हो जाएं, जिसमें आप विश्वास करते हैं, तो सक्रिय हो जाएं। पता लगाएं कि चंदा इखटा करने और संगठन की गतिविद्यों की कौन सी मुख्य समितियां हैं। इन समितियों में चामिल होकर स्वेच्छा से काम मांगें। बाहरी गतिविद्यों में हर सप्तहा दो-तीन रातों का समय दें। जहां आप इन संगठनों के लक्षियों में मदद करने के लिए पूरे दिल से काम करें। बहुत ही कम समय में आप महतुपूर्ण लोगों की निगाह में आने लगेंगे, जो आपके जीवन के दूसरे हिस्सों को प्रभावित कर सकते हैं। अपने राजनितिक दल में शामिल हूँ और दल या अपने पसंदिदा वह विश्वस्तिया उमिद्वारों के पक्ष में सक्रिय हो जाएं। यदि आप विबिन संगठनों में छुट-पुट चंदा देते हैं तो आपका नाम उनके डाक सूची से चुड़ जाता है। और वे आपको अपने मीटिंग में आमंतृत करेंगे। जो व्यक्ति किसी राजनितिक दल को 25 डॉलर का चंदा देता है, उसे उन्हीं मीटिंग में बुलाया जाता है, जिसमें 500 या 5000 डॉलर चंदा देने वालों को आमंतृत किया जाता है। किसी को भी कभी ये बताने के ज़रूरत नहीं है कि आपने कितना चंदा दिया है। थाने सामुदाइक मसलों में शामिल हूँ, अपने शहर की नगरपालिका की बैठकों में शामिल हूँ, थाने अकबार पड़ें और उनमें जब भी शहर के शीशस्त इस्तरी पुर्षों के बारे में लेक या खबर दिखें, तो उन्हें समर्थन या सहमती के पत्र लिखें यदि आपके मन में कोई सवाल या चिन्ताएं हूँ, तो उन लोगों को पत्र लिखें या फोन करें, जिनके नाम आप अकबार में या टेलिविजन पर देखते हैं याद रखें, आपका लक्ष जादा से जादा महतोपूर्ण लोगों से परिचर हासल करना है, इसलिए आपको बाहर जाकर उनके आसपास रहने के हर अफसर का लाब लेना चाहिए अपने सारी कोशिशें पाने के बज़ाए देने पर ध्यान केंदरत करें, आपको अकसर लंबे समय तक अपना समय और उर्जा देनी होगी, उसके बाद ही परिणा मिलेंगे लेकिन जब आपके साथ अच्छी चीज़ें होने लगती हैं, जो के निश्चित रूप से होंगी, तो ये सब सार्थक साबित हो जाएगा इतने बरसों से मैं कई इस्तरी पोर्षों से मिल चुका हूँ, जिन्होंने अपने व्यवसाय और समुदाय में बिल्कुल अंजान व्यक्ति के रूप में शुरुआत की थी लेकिन वे अपनी कंपनी, अपने उध्योग, अपने परोपकारी संस्थाओं, अपने राजनितिक दलों और अपने शहर के संगठनों की गती विध्यों में गहराई से शामिल हुए, जहां शीर्ष लोग इखटे होते थे बहुत ही कम समय में वे अपने सहकर्मियों से आगे निकलने लगे, उनकी सामुदाई गती विध्यों के माध्यम से वे जिन लोगों को जानते थे, वे शक्ती और प्रभाव के पदों पर बैठे थे उनके लिए द्वार खोल दिये गए और उन्हें बहतर नौक्रिया मिली, चूकि उन्हें पसंद किया जाता था, इसलिए उन्हें ज़्यादा तेजी से आगे निकलने के अफसर दिये गए हेरोडोर्ट्स ने एक बार लिखा था, पूरा जीवन कर्म और जोश है, अपने समय के कार्णियों और जोशों में शामिल ना होने में ये जोखिम रहता है, कि आपने दरसल जिन्दिगी को जिया ही नहीं आप जो करते हैं, उसमें बहुत अच्छा बनकर सतत आत्म उन्नति करने पर आपका ध्यान केंद्रित होना चाहिए आपका लक्ष अपनी कंपनी के लिए अनिवार्य बनना है आपको अपने समुदाए के महत्वपून लोगों से लगातार परिचर करना और बढ़ाना है जब आप दूसरे लोगों और उद्दिश्यों को देने के हर अफसर का लाब लेते हैं तो आप खुद को देवदूतों के समुह में पहुचा देंगे आपकी और जो पुरसकार लोटेंगे वे आपके प्रियासों की तुलना में बहुत ज़ादा होंगे इस बात की कोई सीमा नहीं है कि आप कितने प्रियास कर सकते हैं आज ही इसी मिनट ये निर्णेले कि आप अपने समुदाई के सबसे मशूर और सम्मानत लोगों में से एक बनने जा रहे हैं एक लक्षे बनाएं, एक योजना बनाएं और शुरू हो जाएं हो सकता है कि इसमें आपको तीन या चार या पांच साल लग जाएं लेकिन आपको पता चल पाए, इससे पहले ही आप अपने शेत्र के सबसे प्रभावी लोगों में से एक बनने की रहा पर होंगे अध्याई 11 आप जो करते हैं उसमें बहतर बने आज हम सूचना के युक में रह रहे हैं हमारी अर्थववस्ता में ज्ञान और विचार मूल्य के मुख्य श्रोत हैं जिनके साथ उन्हें तेजी से और प्रभावी ढंग से कर्म में बदलने की काबिलियत है और ध्योगिक युक से, सेवा युक से, सूचना युक तक की गतिविदियां इतनी तीवर रही हैं कि जादतर लोग इसके साथ साथ नहीं चल पाए हैं हमारा शिक्षा तंत्र अब भी विध्यार्थियों को ऐसे नौकरियों के लिए तयार कर रहा है जो तुलनात्मा गुरूप से अकुशल नौकरियां हैं जिनमें सीमित शिक्षा की जरुरत है लेकिन ये नौकरियां जादतर जा चुकी हैं आज नियम ये है आप जितना जादा सीखते हैं आप उतना ही जादा कमाते हैं भविश्य उन मुठी भर इस्त्री पुर्शों का है जो अपने ज्यान और योगिताओं का लगातार नवीनी करन करते रहते हैं वेखुत को उन नए अफसरों का लाब लेने के लिए लगातार तयार करते हैं जो हर दिन उत्वन हो रहे हैं इस अध्याई में हम मानसिक क्रॉस ट्रेनिंग या मिश्रित प्रशिक्षन के बारे में बात कर रहे हैं क्रॉस ट्रेनिंग शब्दावली खेल जगत से ली गई है विश्व विख्यात खिलाडियों को कई वर्शों से ये पता है कि शिखर प्रदर्शन केवल एक ही तरीके से किया जा सकता है और वो है संतुलिक तरीके से अपना शारिरिक विकास करना शारिरिक मिश्रित प्रशिक्षन वो प्रदरिया है जिसमें सहन शक्ती, शक्ती और लचीलेपन पर बारी-बारी से काम किया जाता है ये संतुलिक विकास सुनिश्चित करने का एक मात्र मार्ग है मानसिक मिश्रत प्रशिक्षन में आप अपने ज्ञान और युगिताओं के भंडार के साथ भी यही करते हैं आप अपनी शक्ती के शेत्रों पर काम करते हैं साथ ही उन शेत्रों पर भी जहां आपकी कमजोरियां आपको पीछे रोक रही हैं आप संतुलित तरीके से विकास करते हैं कुछ अर्थ शास्त्री और राजनेता कहते हैं कि ओसत आमदनी 189 से नहीं बड़ी है ये कथन सही भी है और जूट भी ये सच है कि ओसत आमदनी जादा नहीं बड़ी है क्योंकि अब बहुत सारे एकल अभिभावक घर हैं जिनके आमदनी कम होती है ये जूट इसलिए है क्योंकि शीर्ष 20 प्रतिशत लोगों की आमदनी आपके जैसे उन इस्तरी पुर्षों की आमदनी जो लगातार सीख रहे हैं और विकास कर रहे हैं समय के साथ लगातार बढ़ी है आउसत आमदनी नहीं बढ़ने का कारण ये है कि कम कमाने वालों की संख्या जादा कमाने वाले लोगों की संख्या से जादा तेजी से बढ़ी है आप उन लोगों की मदद नहीं कर सकते जो परिवर्तन की तीवर गती के साथ कदम मिलाने के लिए सीख नहीं रहे हैं और विकास नहीं कर रहे हैं लेकिन आप उन व्यापक योगिताओं को हासल करने के लिए खुद को समर्पित करके अपनी मदद कर सकते हैं जिनसे आप अपने शेत्र में सर्व श्रेष्ट स्तर पर प्रदर्शन करने में सक्षम बन जाते हैं शेक्षणिक स्तरों और आजीवन आमदनी के आपसे संबंदों का अध्यन करने वाले आंकडे काफी विजलित करने वाले हैं मिसाल के तोर पर जो व्यक्ति हाई स्कूल के पढ़ाई पूरी करता है वो अपने जीवन काल में औसतन लगभग 6 लाग डॉलर कमाएगा सूशना युब में हाई स्कूल तर की शिक्षा वाले व्यक्ति को कम वेतन वाले नौकरियां ही मिल सकती हैं जिन में बहुत कम दीर्ग कालीन संभावना होगी बहरहाल यदि कोई व्यक्ति हाई स्कूल के पढ़ाई पूरी कर लेता है और दो साल तक सामुदाई कॉलेज में पढ़ लेता है तो उसकी आजीवन आमदनी उचल कर 10 लाग डॉलर से जादा हो जाएगी इसका अर्थ है कि शिक्षा के दो अतिरिक्त वर्षों से आजीवन आमदनी में 66 परतिशत व्रद्धी हो जाएगी यदि कोई व्यक्ति कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर लेता है और लिबरल आर्ट की उपलबधी ले लेता है जिसमें 4 साल की पढ़ाई होती है तो उसकी उसत आमदनी 14 लाग डॉलर से जादा हो जाएगी यदि वो मास्टर्स दिग्री भी ले लेता है जिसमें 2 अतिरिक्त वर्ष लगते हैं तो वो व्यक्ति अपने जीवन काल में 20 लाग डॉलर कमाने की उम्मीद कर सकता है PhD होने पर जिसमें 7, 8 या इससे भी जादा साल का अध्यन करने की आवशक्ता होती है वो व्यक्ति अपने जीवन काल में 30 लाग या उससे जादा डॉलर कमाने की उम्मीद कर सकता है दो प्रकार के शिक्षा होती है औपचारिक और अनपचारिक आपचारिक शिक्षा वो होती है जो आपको स्कूल कॉलेज में मिलती है जिसमें कोर्स की जरूरत होती है और जिसके अंत में किसी तरह की उपाधी या प्रमाण पत्र मिलता है कई लोगों ने अपने शुरुवाती वर्षों में अच्छी आपचारिक शिक्षा को नजर अंदास कर दिया था जिम्मेदारियों और वित्यकर्तव्यों के चलते जादतर लोगों के लिए ये असंभव नहीं तो मुश्किल जरूर है कि वे आपचारिक शिक्षा पूरी करने के लिए पॉलेज या युनिवर्सिटी लोट सकें लेकिन अनापचारिक शिक्षा एक अलग ही मामला है ये वो है जो आप स्कूल कॉलेज छोड़ने के बाद अपने दम पर स्वर निर्देशित अध्यन और अनुभव से खुद सीखते हैं जिन परिणामों के लिए आपको भुक्तान मिलता है उन्हें पाने के लिए आपको जिस ज्ञान और योगिताओं की जरूरत है उनको सीखने में ये कहीं अधिक मुलेवान साबित होती है आप अपने पूरे व्यस्क जीवन में निजी और पेशिवर विकास की प्रती खुद को समर्पित करके अनौपचारिक शिक्षा हासल कर सकते हैं कुन्जी है नियमित रूप से पढ़ने का समर्पन यदि आप हर दिन सिर्फ एक घंटा पढ़ते हैं तो इसका मतलब है एक सप्ता हमें लगभग एक पुस्तक एक सप्ता हमें एक पुस्तक का मतलब होता है हर साल लगभग पचास पुस्तकें किसे अग्रणी विश्व विध्याले में PhD करने वाले व्यक्ति को डिजर्टेशन में 30-50 पुस्तकों के अध्यन और विश्लेशन के जरुरत होती है इसका अर्थ है कि आप हर दिन एक घंटे अपने शेत्र में पढ़कर ही हर साल एक व्यवहारिक PhD कर रही है अपने शेत्र के बाहर के विश्यों पर भी पढ़ें किसी अच्छे विश्व विध्याले से लिबरल आर्ट्स के उपाधी पाने के लिए विध्यार्थी के लिए ये जरूरी होता है कि वो इतिहास, दर्शन, मनोविज्ञान, साहित्य, कला और बहुत से अन्य विश्यों का अध्यन करे विचार और ज्ञान के कई शेत्रों के संपर्क में आने की वजह से विध्यार्थी पूर्ण विक्सित हो जाता है आप अपने दम पर भी काफी कुछ ऐसा ही हासल कर सकते हैं भले ही वर्तमान में आपको इन विश्यों में कोई ज्यान ना हो लेकिन एक समय में थोड़ा थोड़ा पढ़कर आप काफी सारा ज्यान हासल कर सकते हैं इन शेत्रों में से किसी एक में आपको कभी कबार कोई पुस्तक या पत्रे का उठा कर उस पर नजर डालनी चाहिए अपनी रुची के विशय के किसी सेमिनार या व्याख्यान में जाएं समाजिक दिश्टी से ऐसे लोगों के साथ उठे बैठें जिनकी भिन प्रश्ट भूमी हो उनसे उनकी विविद रुच्यों के बारे में पूछें सलाह मांगे कि कौन सी पुस्तकें पढ़नी चाहिए कौन सी चीजें करनी चाहिए और किन जगहों पर जाना चाहिए अपने विद्यमान ज्यान और योगिताओं के साथ यथा इस्ति की लीक में फंसने की स्वाभाविक प्रवर्ती का विरोध करें इसकी बजाए नए और भिन्ध विश्यों की परताल करके अपने शितिजों का विस्तार करने के लिए खुद को विवश करें आजीवन विद्यार्थी बने आज आप चाहे जो कर रहे हूँ अपना ज्यान और योगिता इतनी तेजी से दक्या नूसी बन रही है जितनी पहले कभी नहीं ही ज्यान लगभग हर शेत्र में तीन से पांच साल में दुगना हो रहा है इसका अर्थ है कि आपको इसकी बराबरी पर रहने के लिए ही तीन से पांच साल में अपने ज्यान को दुगना करना चाहिए यदि आप प्रगती करना चाहते हैं तो आपको इससे भी ज़्यादा तेज गती से सीखना होगा उसे उससे बहतर करने में सक्षम होना चाहिए वरना ऐसा करने वाला कोई दूसरा व्यक्ति आपसे आगे निकल जाएगा मानसिक मिश्रित प्रशिक्षन से अधिक्तम लाब पाने के लिए आपको सबसे पहले वो विशय तै करने की जरूरत है जिनमें उतक्रिष्ट बनकर आप अपने छेत्र में शीरशस्त दस्त से 20 प्रतिशत लोगों के सहमुह में शामिल हो सकते हैं आपको अपने शेत्र में शिखर तक पूरे रास्ते जाने का निर्नय लेना चाहिए या फिर वहाँ पहुँचने के लिए आवशक योगताओं वो विशय शग्यता को विक्सित करना चाहिए सौभागय की बात ये है कि दूसरे लोग आप से पहले ये कर चुके हैं इसलिए आप भी कर सकते हैं आपको तो बस उनके पदचनों पर चलने की जरूरत है हर शेत्र में बुनियादि सक्षमताईं मुख्य परिणाम शेत्र और अती महत्वपून सफलता घटक होते हैं आप इन में से प्रतेक शेत्र में कैसा प्रदर्शन करते हैं और कैसे परिणाम पाते हैं इसी से आपकी आमदनी, आपकी सफलता करस्तर और हर वो चीज तै होती है जो आप अपने करियर में हासल करते हैं यही आपको लक्षय हासल करने में सक्षम बनाते हैं हिसे व्यक्ति या व्यवसाई के लिए बुन्यादी सक्षमताईं वे धुरी हैं, जिनके चारों तरफ हर चीज घुंगती हैं, वे बुन्यादी योगताईं हैं, जिनसे कोई करियर या व्यवसाई संभव होता है आप में जितनी जादा बुनियादी सक्षमताइं होती हैं, आप उतने ही जादा सफल होंगे, चाहे आपके आसपास के संसार में कुछ भी हो रहा हो व्यक्तिगत बुनियादी सक्षमता बेचने या सौदेबाजी करने के योगिता हो सकती है ये सक्षमता काम करने और परिणाम पाने की आपके योगिता के लिए केंद्रिय है मुख्य परिणाम शेत्र वो योगिता है जिसके जरुरत आपको अपने काम में सकल परिणाम हासल करने के लिए होती है बेचने के लिए prospecting मुख्य परिणाम शेत्र है इसे मुख्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस शेत्र में कमजोरी बेचने की आपकी योगता को तबहा कर सकती है मुख्य परिणाम वे परिणाम हैं जिनने आपको पूरी तरह से पाना होगा तब ही आप अपने काम में सफल हो सकती है यहां एक महतपून बात पर गौर करें आपका सबसे कमजोर मुख्य परिणाम शेत्र ही आम तोर पर आपके आमदनी की उचाई को तै करता है आपकी शक्तियां आपको आगे बढ़ाती है जबकि आपकी कमजोरियां आपको पीछे रोकती है हो सकता है कि आप एक को छोड़कर हर मुख्य परिणाम शेत्र में उतकृष्ट बन जाए लेकिन वो एक कमजोरी ही आपके कम परदर्शन और कुंठा का कारण बन सकती है किसी भी नौकरी या व्यवसाई में अमुमन 5-7 योग्यता शेत्र ही होते हैं ऐसी कई चीजें हो सकती है जो आपको अपनी नौकरी करने या अपना व्यवसाई चलाने के लिए करनी होती है लेकिन आम तोर पर सफलता या असफलता तै करने वाले सचमुच महतपून काम सिर्फ 5-7 ही होते हैं बहुत जादा सफल होने के लिए आपको अपने व्यक्तिगत मुख्य परिणाम छेत्रों को पहचानना चाहिए और फिर उनमें से प्रतेक में बहुत अच्छा बनने की योजना बनानी चाहिए मिसाल के तौर पर यदि आप विक्री के छेत्र भी हैं तो आपके साथ मुख्य परिणाम छेत्र ये हैं प्रोस्पेक्टिंग, ताल मिल बनाना, ग्राहक की समस्या को पहचानना जिसे आपका प्रोड़क्ट या सेवा सुलजा देगी अपने प्रोड़क्ट या सेवा को समधान के रूप में पेश करना आपत्यों का जवाब देना बिक्री पूरी करना और रैफरल्ट वह दुबारा बिक्री मांगना तथा पाना अपने प्रोडक्ट या सेवा को बेचने में भारी सफल होने के लिए आपको इनमे से प्रतेक छेत्र में उतक्रिष्ट बनना होगा आप चाहे जिस छेत्र में हूँ आपका पहला काम अपने मुखे परिणाम छेत्रों को पहचानना है फिर प्रतेक छेत्र में आप खुद को एक से दस तक के पैमाने पर स्कोर दें जिसमें एक नियुन्तम है और दस अधिक्तम अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रतेक छेत्र में आपका स्कोर साथ या इससे ज़्यादा होना चाहिए आप पाएंगे कि नियुन्तम स्कोर वाले छेत्रों में आपको सबसे ज़्यादा मुश्किल आ रही है स्वा आंकलन के इस अभ्यास में आपको अपने साथ पूरी तरह इमानदार होना चाहिए आप बेहतर नहीं बन सकते यदि आप ये नाटक करें कि आप उस एक छेत्र में अच्छे हैं जिसने आपको पीछे रोक रखा है एक बार जब आप अपने मुख्य परिणाम छेत्रों में अपने स्कोर जोड़ ले तो अपने बॉस से कहें कि वो आपको हर छेत्र में स्कोर दे अपने सहकर्मियों और ग्राहकों से भी यही करने को कहें अपनी योग्यताओं पर फीडबैक के प्रती खुले रहें अपनी कमजोरियों को पहचानने पर ध्यान के इंद्रत करें ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपको खुद पर कहां काम करने की जुरुरत है यदि आप प्रबंधन में हैं तो साथ मुख्य परिणाम छेत्र आपकी प्रभाव कारिता को तै करते हैं ये हैं योजना बनाना, विवस्था बनाना, ताफ नियुक्त करना, काम सौपना, निग्रानी करना, मापना और प्रतिवेदन देना यदि आप इन साथ शित्रों में से किसी एक में कमजोर हैं तो इससे परिणाम पाने की आपकी योगता कम हो जाएगी और आप अपने बाके गुणों का पूरी तरह इस्तमाल नहीं कर पाएंगे मिसाल के तोर पर माल लेते हैं कि आप योजना बनाने, विवस्था बनाने, टाफ नियुक्त करने, निग्रानी करने, मापने और अपने परिणाम, अपने वरिष्ट अधिकारियों को बताने में उतकरिष्ट है आपको सिर्फ एक समस्या है, आप काम सौपने में कमजोर है किसी कारण से आप सही काम, सही तरीके से सही लोगों को नहीं सौप पाते हैं इस वज़े से आप और आपका स्टाफ दोनों ही कुंठित हैं और शम्ता से कम प्रदर्शन कर रहे हैं यदि आप काम सौपने में कमजोर हैं और बाकी हर चीज में अच्छे हैं तब भी आप मैनेजर के रूप में अपनी पूरी संभावना तक नहीं पहुँच पाएंगे या तो आप हमेशा कमजोरी से काम सौपते हैं या बिलकुल भी नहीं सौपते हैं शायद आप गलत लोगों को काम सौपते हैं या आप गलत समय पर गलत तरीके से काम सौपते हैं शायद आप इस तरह से काम सौपते हैं कि किसी को भी ये पक्का पता नहीं होता कि आप उनसे क्या अपेक्षा करते हैं और कितनी संख्या वो गुणवत्ता में करते हैं काम सौपने की अयोगिता प्रबंधन में असफलता का मुख्य कारण है लेकिन अच्छी बात ये है सारी कारोबारी योगिताईं सीखी जा सकती है ऐसी कोई योगिता नहीं है जिसे आपको अपने भंडार में भरने की जरूरत हो और आप उसे अध्यन वा अभ्यास के जर्ये ना सीख सकते हो यदि किसी ने किसी खास योगिता में महारत हासल की है तो ये इस बात का सबूत है कि आप भी ऐसा ही कर सकते हैं उत्कृष्टता आपकी पकड़ के भीतर है आपको तो बस आवशक योगिता को पहचानना है इसका लक्ष बनाना है, योजना बनानी है और हर दिन उस छेतर में बहतर बनने पर काम करना है कोई सीमा नहीं है हर मुख्य परिणाम छेतर के साथ परदर्शन का पैमाना शामिल होना चाहिए ये इस बात को नापनी का तरीका है कि आप उस छेतर में कितना अच्छा परदर्शन कर रही है और कितने बहतर बन रही है जिस तरह हर खेल में परदर्शन का एक पैमाना होता है चाहिए उचाई हो, गती हो या दूरी हो उसी तरह आप हर मुख्य परिणाम चेतर में स्कोर रखने का एक तरीका तै कर सकते है जब आप अपनी बुनियादी सक्षमताओं अपने मुख्य परिणाम चेतरों और परदर्शन के पैमानों को स्पष्ट कर लेते हैं तो इसके बाद आप DIY प्रोजेक्ट बन जाती हैं आप गती विधी या परदर्शन के उस चेतर को पहचानते हैं जहां बहतर होने से आपको सबसे ज़्यादा मदद मिल सकती है फिर आप उस चेतर में काम में जुट जाते हैं बहुत ही कम समय में आपको परिणाम दिखने लगेंगे आपका आत्म गौरव और आत्म विश्वास बढ़ जाएगा आप आगे की गती का एहसास विक्सित कर लेंगे आप जादा सकरात्मक और आशावादी बन जाएंगे आप अपने शेतर के शिखर की ओर बढ़ने लगेंगे प्रदर्शन के तीसरे शेतर को अती महतवपून सफलता घटक कहा जाता है ये वे पैमाने या अती महतवपून कारे हैं जैसे बलड प्रेशर और तापमान जो संगठन या व्यक्ति के स्वास्थे को सूचित करते हैं ये पैमाने सफलता या असफलता को पकड़ते और तै करते हैं इसलिए इन्हे अती महतवपून कहा जाता है मिशाल के तौर पर कैश फ्लो किसी विवसाई में अती महतवपून सफलता घटक है यदि मस्तिश्क में रक्त के प्रवाह की तरह किसी समय ये बंध हो जाता है तो कम्पनी मर सकती है दैनिक, सापताहिक और मासिक बिक्री अति महत्वपून सफलता घटक है जब तक वे शक्तिशाली और सकरात्मक हैं तब तक उद्ध्यम सफल हो सकता है यदि वे घटते या बंध हो जाते हैं तो कारोबार का अस्तित्व चोखिम में आ सकता है किसी भी विवसाई या करियर में आम तौर पर सिर्फ पांच से साथ अति महत्वपून सफलता घटक होते हैं कई बार तो सिर्फ एक या दो होते हैं आपका पहला काम उन मुख्य पैमानों को पहचानना है जो कारोबार के स्वास्त्य को सबसे ज़्यादा बताते हैं फिर उन पैमानों को बहतर बनाने के लिए हर संभव प्रयास करें अति महत्वपून सफलता घटकों पर ध्यान देने से आप उनमें आम तोर पर बहतर बनने लगते हैं मिसाल के तोर पर यदि आप कंपनी के हर व्यक्ति का ध्यान हर दिन या हर घंटे की बिक्री पर केंद्रित कराते हैं तो इससे आपकी बिक्री बढ़ जाएगी यदि हर व्यक्ति का ध्यान लागत कम करने पर केंद्रित है तो आपकी लागत कम हो जाएगी आपके काम के अति महत्वपून सफलता घटक कौन से हैं? ये बहुत महत्वपून प्रश्ण है जिसे आपको लगतार पूछते रहना चाहिए और इसका जवाब देते रहना चाहिए ये बताना आसान है कि मानसिक मिश्रित प्रशिक्षन में आपको खुद पर कहां काम करने की ज़रुरत है जिन छेत्रों में आप कमजोर हैं वही आपकी सबसे बड़ी समस्याओं के कारण है यही छेत्र आपको सबसे ज़्यादा कुंधित और चिंतित करते हैं इनी छेत्रों में सुधार करने से आपको सबसे अच्छे और सबसे तीवर परिणाम मिलेंगे कई कंपनियों में एक लोग प्रिय प्रबंधन तक्नीक का इस्तिमाल किया जा रहा है इसे 360 दिग्री का विशलेशन कहा जाता है इसमें प्रबंधकों का मूल्यांकन उनके आसपास काम करने वाले सभी लोग करती है किसे विभाग या कार समुह के भीतर के हर व्यक्ति को प्रशनावली भीजी जाती है हर व्यक्ति से कहा जाता है कि वो चरित्र, शमता और विवहार के संबंध में अपने वरिष्ट अधिकारियों का मूल्यांकन करें फिर प्रशनावलियों को इखटा किया जाता है और एक अलग मीटिंग में उसका सार बताया जाता है हर व्यक्ति को सर्वे के परिणाम बताये जाते हैं और फिर एक दाइरे के बीच में बठाया जाता है जहाँ दूसरे प्रबंधन उसके समिक्षा और मुल्यांकन करते हैं जही तरीके से करने पर ये अभ्याद बहुत मददकार हो सकता है प्रबंधक अच्छी तरह जान जाते हैं कि उनके अधिनस्ट और समकक्ष उनने किस तरह देखते हैं प्रबंदगों को अक्सर ये जानकर हैरानी होती है कि जिन छेत्रों में वे खुद को काफी अच्छा मानते हैं, उनके सहकर्मी और अधिनस्त उन छेत्रों में उन्हें काफी कमजोर मानते हैं मनो विज्ञान में एक शब्द है जिसे स्कोटोमा कहा जाता है, इसका अर्थ है ब्लाइंड स्पोट या अंधबिन्दू मनो विज्ञानिकों ने पाया है कि हमारे चरित्र और व्यक्तित्व हमारे जीवन के निश्चित छेत्रों में हम्मे से जादतर लोगों में अंधबिन्दू होते हैं हम्में विशिष्ट गुणों और लक्षणों के संदर्भ में अंधबिन्दू होते हैं अक्सर लोग उन छेत्रों में अंधे होते हैं जहां वे सबसे कमजोर होते हैं आपके स्कॉटमा क्या है? वे छेत्र कौन से हैं जिनमें आप खास तौर पर सक्षम नहीं है वे योगिताएं कौन सी हैं जिनने आपको प्रदर्शन के ज़्यादा उचे स्तर तक लाने के लिए मेहनत करनी चाहिए यदि आपको पक्का नहीं है तो दूसरे लोगों के पास जाकर फीडबैक मांगे याद रखी फीडबैक चैंपियन्स का नाश्ता है आप तब तक बहतर नहीं बन सकते जब तक कि कोई दूसरा इमानदारी से समिक्षा करके आपको उसका प्रतिवेंब न दिखा दे जैसे आप सचमुछ हैं बिना फीडबैक के आप बहतर नहीं बन सकते यदि आप विक्री के छेत्र में हैं तो ये अनिवारे हैं कि आप अपने सेल्स मैनेजर या किसी और को महीने में एक बार अपने साथ सेल्स कॉल पर ले जाएं और उससे अपने परदर्शन का मुल्यांगन कराएं जब ये व्यक्ति किसी सेल्स कॉल पर आपके साथ जाएं तो आपके ग्राहक से बातचीत करते वक्त उसे शान्ती से बैठना चाहिए और कुछ नहीं करना चाहिए इसके बाद उसे आपको सटीकता से बताना चाहिए कि उसने क्या देखा अच्छा भी और बुरा भी इस तरह के इमानदार फीडबैक के बिना आपके लिए बहतर बनना असंभव है जब आपको ये फीडबैक मिल जाए तो उस छेत्र में बहतर बनने का निर्ने लें ताकि ये आपके परदर्शन को सीमित न कर सके आपके पास आज जो भी ज्ञान और योगिता है वो भविशे के लिए परियाप्त नहीं है एक शैक्षनिक जर्नल में लिखा गया था कि आप आज अपने काम के बारे में जो जानते हैं उसका 99 प्रतिशत हिस्सा 10 साल में या शायद इससे भी जल्दी अप्रसंगित बन जा वें ग्रेड्सकी ने ये मशूर बात कही थी कि वे इतनी अच्छे हौकी इसके खेलते थे क्यूंकि जब जादतर लोग वहां जाते थे जहां गैन थी तब वो उस जगह की ओर जाते थे जहां गैन आने वाली होती थी ये आपके और आपके करियर के लिए एक बहतरीन उप्पा है पांच साल में आपके ग्यान कहां पहुँचने वाली है यदि आप उतकरिष्ट आजीविका कमाना चाहते हैं तो आज से तीन से पांच साल के भीतर आपको किस अतरिक्त ग्यान और योगिताओं की जरुरत होग वो कौन सी एक योगिता है जिसे यदि आप विक्सित करें और उतकरिष्ट अंदाज में करें तो आपको सबसे ज़्यादा मदद मिलेगी मानसिक मिश्रित प्रक्षिक्षन के संदर्ग में आपको तीन नियम जानने के जरुरत है नियम एक ये माइने नहीं रखता कि आप कहां से आ रही हैं माइने तो ये रखता है कि आप कहां जा रही हैं भविश्य अतीद से ज़्यादा महतपून हैं। आप अतीद को नहीं बदल सकते लेकिन अपने वर्तमान कामों को बदल कर आप अपने भविश्य को बदल सकते हैं। नियम 2. अपने जीवन को बहतर बनाने के लिए पहले आपको बहतर बनना होगा। यदि आप ज़्यादा कमाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा सीखना चाहिए। आज ग्यान मुले का मुख्य स्रोत है। यदि आप अपने जीवन की गुर्वत्ता को बहतर बनाना चाहते है तो आपको अपने ज्ञान और योग्यताओं की गुर्वत्ता को बहतर बनाना चाहिए नियम 3 आप खुद के लिए जो भी लक्षय तै करें उसे हासल करने के लिए आपको जो भी सीखना है उसे आप सीख सकते हैं कोई सीमाई नहीं है दिवाई आपके दिमाग में मौजूद सीमाओं के मानसिक मिश्रित प्रशिक्षन एक अनुसाशन है जिसका इस्तिमाल आप जीवन भर कर सकते हैं इसी समय ये निर्णय लें कि आप अपने काम के मुख्य परिणाम छेत्रों में अपनी योगिता के स्तर को बढ़ाएंगे अपने छेत्र के सर्वश्रेष्ट लोगों में से एक बनने का संकल्प लें आजीवन सीखने के प्रती समर्पित हो जाएं आपका मस्तिश्क एक मास पेशे की तरह होता है यदि आप इसका इस्तमाल नहीं करते हैं तो ये कमजोर हो जाता है लेकिन अगर आप पढ़ना जारी रखते हैं आडियो प्रोग्राम सुनना जारी रखते हैं अतिरिक्त कोर्स करते रहते हैं और अपने ज्यान वा योगिताओं के विकास पर काम करते रहते हैं तो आपका भविश्य असिमित होगा नियमित मानसिक मिश्रित प्रक्षिक्षन की आदर डाल कर आप अपने शेत्र के सबसे सक्षम, आत्म विश्वासी और समर्थ लोगों में से एक बन सकते हैं आप अपने सारे सपने पूरे कर सकते हैं और अपनी सारी महत्वा कांशाओं को हासिल कर सकते हैं आप सबसे आगे पहुंच सकते हैं और लोगों का नेतरत्व कर सकते हैं मानसिक मिश्रित प्रक्षिक्षन सूशना युक का उस्ताद बनने की कुणजी है और इसकी मदद से आप अपने भावी तकदीर की बागदोर थाम लेंगे जीवन में कुछ चीजें वैकल्पिक होती हैं और कुछ अनिवार्य होती हैं ये वैकल्पिक हैं कि आप कैरिबियन में अगली छुट्या मनाते हैं या नहीं लेकिन आप एक वैक्तिगत पुस्तकाल्य बनाते हैं और उतकरिष्ट पाठक बनते हैं ये अनिवार्य है यदि आप सफल्ता के बारे में गंभीर हैं तो इसे करने या ना करने का विकल्प ही मौजूद नहीं होता आपके सारे लक्षों को हासल करने के लिए ये बेहद अनिवार रहे बहुत सारे लोग हैं जो बहुत जादा नहीं पढ़ते हैं एक अध्यन के अनुसार अस्ते प्रतिशत अमेरिके परिवार ऐसे हैं जोनोंने पिछले साल एक भी पुस्तक ना तो खरीदी ना ही पढ़ी 58 प्रतिशत व्यस्क अमेरिकियों ने कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद किसी नौन फिक्षन पुस्तक को पहले पढ़ने से आकरी पढ़ने तक कभी नहीं पढ़ा आसत अमेरिकी हर साल एक पुस्तक से भी कम पढ़ता है वास्तव में अमेरिका के सबसे सफल इस्त्री पुर्षों के गैलप अध्यन के अनुसार हर महीने एक नौन फिक्षन पुस्तक पढ़ने से आप शीरसस्त एक प्रतिशत अमेरिकियों के समूह में शामिल हो जाएंगे कई कारणों से लोग उतना नहीं पढ़ते हैं जितना उन्हें पढ़ना चाहिए शायद हाई स्कूल पास करने के बाद भी पांच करोड़ अमेरिकियों की पढ़ने की योगताईं कमजोर है लोग इसले नहीं पढ़ते हैं क्यूंकि उन्हें कभी ये बताया ही नहीं गया है कि पढ़ना हर उस चीज के लिए कितना महत्वपूर्ण है जो वे जीवन में हासल करना चाहते हैं आज आजीवन सीखना किसी बिछेत्र में सफलता पाने की नियुनतम आवशकता है अगर आप विस्तरत लिखित निर्देश वो नियम पुस्तिकाएं पढ़ और समझ नहीं सकते तो आप आज फैक्टरी में काम करने वाले कर्मचारी भी नहीं बन सकते यदि आप विक्री, प्रबंधन, सेवा, प्रशाशन ये किसी अन्य शेत्र में हैं जिन में जानकारी और आंकणों की जरुरत है तो अच्छी तरह पढ़ने की आपकी योगेता आपके सफलता के लिए आधार भूत है आपके आमदनी काफी हद तक भाशा के ग्यान से तै होगी आपका शब्द भंडार जितना व्यापक होता है आप उतने ही ज़्यादा पैसे कमाएंगे अंग्रेजी भाशा में 6 लाग से ज़्यादा शब्द होते हैं जिन में तकनीकी शब्दावली शामिल है सबसे ज़्यादा भुक्तान और सम्मान पाने वाले लोग वे हैं जो इन शब्दों को आम आदमी से ज़्यादा जानते हैं और उनका इस्तमाल करते हैं सेक्ष्पियर संभवत्य पूरे अंग्रेजी साहित्य के सबसे मुखर लेखक थे और उनके ग्रंथों के विशलेशन से ये पता चला कि उन्होंने अपने सभी ग्रंथों में 20,000 से ज़्यादा शब्दों का इस्तमाल नहीं किया इससे पूरे 5,80,000 शब्द बच गए जिन्हें उन्होंने नहीं छुआ हाला कि उनका लेखन इस भाशा का सबसे ज्यानी और जटल स्रिजनात्मक लेखन माना जाता है हर दिन नए शब्द सीख कर अपनी शब्दावली को बढ़ाने का काम ही आपके आमदनी की योगिता को बढ़ा सकता है आपके जीवन शैली को बहतर बना सकता है आपके संदर्ब समुग को बढ़ा सकता है आपके लक्ष पाने की गती को बढ़ा सकता है और ऐसे अफसरों वो संभावनाव के द्वार खोल सकता है जिनकी आप आज कल्पना भी नहीं कर सकते कुछ लोग आलस की वजह से नहीं पढ़ते हैं उनके आसपास ध्यान भटकाने वाली इतनी सारी चीज़े होती हैं खास तोर पर टेलेविजन, रेडियो, सामाजिक मेल मिलाप और अन्य गतिविधियां की वे कभी पढ़ने जैसी गंभीर चीज़ पर पहुँच ही नहीं प इस आदत का उनके जीवन पर दुखत प्रभाव पढ़ सकता है लोगों के नहीं पढ़ने का एक और कारण ये है कि शायद वे सही शेत्र में काम नहीं कर रही हैं आप किसी काम के लिए बने हैं या नहीं ये टै करने का एक बहुत अच्छा इम्तिहान ये है कि क्या आप में इसके बारे में सीखने की इच्छा है यदि आप वो काम कर रहे हैं जो आपके लिए सही है तो आप सवभाविक रूप से उस शेत्र के बारे में हर चीज पढ़ने को उत्सुख होंगे आप बहतर और बहतर बनना चाहेंगे आप नए ग्यान के लिए भुके होंगे आप हर उस तक और लेक पढ़ेंगे हर आद्यो प्रोग्राम सुनेंगे और हर उस कोर्स में जाएंगे जिसमें आप जा सकते हैं आप उतकरश्ट बनने के लिए खृत संकल्प होंगे हर नई जानकारी आपको प्रोज्साहित करेगी और ज़्यादा सीखने के लिए प्रेवित बहरहाल यदि आप गलत छेत्र में हैं, तो आप अपने काम के बारे में सीखने को अरुचिकर कारे मानेंगे यदि ये आपकी नौकरी या पेशे की शर्त हो, तो आप पढ़ लेंगे, लेकिन उतना ही जितने में काम चल जाए आप चाहेंगे कि ये खतम हो जाए, जैसे दंत चिकित्सक का अपॉंड्मेंट अगर आप किसी कारण से अपने कारे छेत्र में जादा सीखने के लिए उत्सुक नहीं हैं, तो हो सकता है कि आप गलत छेत्र में अपना समय और जीवन बरबात कर रही हैं जो स्वा निर्मित करोडपती शून्य से अमीरी तिक पहुचे, उनका एक आमगुण ये था कि वे अपने काम से लगभग सम्मोहित थे वे बहुत सारा पैसा कमाने के बारे में बहुत जादा नहीं सोचते थे वे अपने काम में बहतर और बहतर बनने के बारे में ज़्यादा सोचते रहते थे वे अपने काम में पूरी तरह तल्लीन हो जाते थे पढ़ने और स्वव विकास के प्रती समर्पन की वज़े से वे अपने काम में बहतर बनते चले गए और अंततह उन्हीं जादा भुक्तान मिलता चला गया जब वे उचे स्तर की आमदनी कमाने लगे तब भी काम के प्रती उनका सम्मोहन जारी रहा अतिरिक्त धन को कारोबार से बाहर निकालने और फिजूल खर्ची करने के बजाए उन्होंने इसका दोबारा निवेश खुद में और अपने करियर में किया फल स्वरूप पे और भी ज़्यादा कुशल बन गए और उन्हें और उचा भुक्तान मिलने लगा फिर एक दिन उन्होंने अपनी आँखें खूली तो उन्होंने देखा कि उनकी नेट वर्थ दस लाग डॉलर से ज़्यादा हो चुकी है निरंतर सीखना और लगतार पढ़ना कुझी थी नियम ये है ज़्यादा कमाने के लिए आपको ज़्यादा सीखना चाहिए भविश्य तक्षम व्यक्ति का है उत्पादन का सबसे महतपून घटक, भूमी, श्रम, पूनजी या ज़्यादाद नहीं है ये ज्यान है Motorola Corporation अपनी सालाना आमदनी का 4.8 प्रतिशत अपने कर्मचारियों को परशिक्षित और विक्सित करने पर खर्च करता है Motorola के प्रशिक्षन प्रमुख का अनुमान है कि प्रशिक्षन पर जो एक डॉलर खर्च होता है उसके बदले में कमपनी को 30 डॉलर की अतरिक्त बिक्री और लाप मिलता है कल्पना करें 19 शिक्षा में निवेश पर 30 गुना फैदा जदतर लोगों के मामले में नियमित पढ़ने और निरंदर सीखने के छेतर में सबसे बड़ी बाधा ये है कि उन्हें पुराने पैरडाइम के हिसाब से पाला गया है चीजों को देखने के पुराने दृष्टिकोन के अनुसार शिक्षा एक ऐसी चीज थी जो दूसरे लोग आपको देते थे आपके जीवन के शुरुवाती 18 वर्षों में आप स्कूल गए और आपको इस तरह शिक्षा दी गई मानो आप निश्क्रिय वस्तु हों जब आप कॉलेज गए तब भी आपने वही कोर्स लिये जिनके सलाह दी गई थी आपने उन विश्यों पर अध्यन किया जो आवशक थे और आपने परिक्षा में वही जबाब लिखे जो पूछे गए थे जब आप कॉलेज से बाहर निकले तो आप शिक्षा का परिणाम थे ये तो वैसा ही था कि शिक्षा आपके साथ बस हो गई हो जिसमें आपने निश्क्रिय भूमिका भर निभाई और सही समय पर हर जरूरी काम किया लेकिन पढ़ाई पूरी होने के बाद समी करण 180 डिग्री घूम जाता है उस पल के बाद आप अपने शिक्षा के लिए पूरी तरह जिम्मिदार बन जाते हैं आप पुस्त की खरीदने, अध्यन के कोर्स की योजना बनाने, नए विशय सीखने और लगातार अपनी योगिताओं का नभीनी करण करने के लिए जिम्मिदार बन जाते हैं ये किसी दूसरे की जिम्मिदारी नहीं हैं, आप प्रभारी हैं, ये सब आप पर निर्भड करता है कई लोग ये सोचते हैं कि अगर उन्हीं अतिरिक्त प्रसिक्षन की जरुवत है, तो ये देने की जिम्मिदारी उनकी कमपनी की है तथ्य ये है कि अगर आपकी कंपनी आपको प्रशिक्षन देती है तो आपको ऐसे हर अफसर का लाव लेना चाहिए लेकिन अगर ये ऐसा नहीं करती है और नई कंपनियां प्रशिक्षन और विकास पर पैसे खर्श नहीं करती है तब भी आप ही निरंतर पढ़कर अपना मूले कायम रखने और बढ़ाने के लिए पूरी तरह जिम्मेदार हैं कोई दूसरा तरीका नहीं है यहां कुछ विचार दिये जा रही हैं जिनका अभ्यास जादतर सफल इस्त्रिपुरुष करते हैं आपके जीवन के गुणवत्ता पर उनका सकल प्रभाव आश्चर जनक हो सकता है सबसे पहले यदि आप अच्छे पाठक नहीं हैं तो इसी समय निर्ने लें कि उतकरिष्ट लीडर बनने के लिए आपको जितनी भी दूर तक जाना होगा आप जाएंगे इसके लिए आप कोई भी कीमत चुकाएंगे हर बाधा से उबरेंगे और जितनी भी राशी खर्च करनी पड़े खर्च करेंगे यदि आप ये नहीं जानते कि अच्छी तरह कैसे पढ़ना है तो अपने काम के बाहर की हर चीज़ को छोड़ दें और खुद को पढ़ने के प्रती समर्पित कर दें पुरसत के हर मिनट को पढ़ने में लगाएं मानो आपका भविश्य इस पर निर्भर करता हो क्यूंकि ये करता है क्यूंकि ये सच है इसमें एक सप्ताहा, एक महीने या एक साल लग सकता है इसमें और भी लंबा समय लग सकता है लेकिन ये माइने नहीं रखता उतकरिष्ट पाठक बनने पर आपके लिए ऐसे अफसरों के द्वार खुल जाएंगे जिनकी आप इस समय कलपना भी नहीं कर सकते दूसरा, Peed Reading का कोर्स करें The Evelyn Wood Reading Dynamics Program शायद इस काम के लिए तयार किया गया सर्वश्रेष्ट कोर्स है कई समुदायों में कई Speed Reading कक्षाएं भी आयोजित की जाती है Speed Reading टच टाइपिंग जैसी होती है आप एक-दो उंगलियों से जिनद की भर टाइपिंग कर सकते हैं या फिर आप इसे सही तरीके से करना सीखने का समय निकाल सकते हैं और अपनी गति को 50-60 शब्द प्रती मिनट तक बढ़ा सकते हैं पढ़ते समय आप अपने पढ़ने की गती को 50-70 शब्द प्रती मिनट से 300, 400, 500 या 1000 शब्द प्रती मिनट तक भी ले जा सकते हैं और लिखी गई सारी बातें समझ सकते हैं पीड रेडिंग के कोर्स बहुत अद्भुद होते हैं और आज के महत्वा कांशी लोगों के सफलता के लिए अनिवार रहें तीसरा, एक व्यक्तिगत लाइब्रेरी बनाए हालांकि सारवजनिक पुस्तकाल्य शोध के लिए बहुत सहायक होते हैं लेकिन आपको अपनी खुद की पुस्तकें भी खरीदनी चाहिए ताकि आप उन पर निशान लगा सकें और उन्हें अपने पास रख सकें लोग अकसर पूछते हैं कि उन्हें कौन से पुस्तकें खरीदनी चाहिए ये तै करने के लिए आप तुलनात्मक महत्व के नियम का इस्तमाल कर सकती हैं ऐसे पुस्तकें खरीदें जो इस पल आपके जीवन के लिए सबसे महतपून और प्रासंगिक हैं यहाँ पर एहम शब्द है प्रासंगिक व्यसक लोग सबसे अच्छी तरह तब सीखते हैं जब उनके द्वारा पड़ी जाने वाली चीज, उनके वर्तमान आवशक्ताओं, उनके कामकाज, उनके जीवन और उनकी वर्तमान इस्तिती के लिए त्वरित रूप से प्रासंगिक होती हैं यदि आप ऐसी सामगरी पड़ते हैं, जो आपके वर्तमान काम में सहायक नहीं हैं, तो आप इसके और आकरशित नहीं होंगे और जल्दी ही इसके जादतर हिस्से को भूल जाएंगे लेकिन जब आप ऐसी सामगरी पड़ते हैं, जो आपके कामकाज के लिए प्रासंगिक भी होती है और अमल में भी लाई जा सकती है, तो आपका मस्तिश्क हर तरह के विचारों से जगमगाने लगता है, कि आप ज़्यादा प्रभावी बनने के लिए इस नई जानकारी का इ कैसे कर सकते हैं, ये रोचक भी है और बेहत प्रेरत भी, कि आप नई पद्दतियां और तकनीके सीखते रहें, जो आपके जीवन को बहतर बना देंगी, अपनी खुद की लाईब्रेरी बनाते समय, अपने शेत्र के सबसे सफल लोगों से पूछें, कि वे कौन से पुस्तक के पढ़ने की सलहा देंगे, फिर सीधे बुक स्टोर जाकर उन्हीं खरीद लें, पेशेवर लोगों का एक लक्षन ये है कि सभी पेशेवर लोगों की घरेलू लाईब्रेरी होती है, जो उनके शेत्र की पुस्तकों से भरी होती हैं, यदि आप बिकरी के शेत्र में हैं, तो आपके पास सेल्स बुक की एक लाईब्रेरी होनी चाहिए, आपको बिकरी के शेत्र में हर दिन कम से कम एक घंटे, हर सप्ताह एक पुस्तक, हर साल पचास पुस्तके पढ़नी चाहिए, आपको अपने हुनर का सतत लगन शिल विध्यारती बनना चाहिए, बिकरी के शेत के बारे में इतना ज्यानी बनने का लक्ष बना लेना चाहिए कि कुछ वर्षों में आप इस पर क्लास ले सकें। जब आप सीखी गई चीज को सिखाने के बारे में सोचते हैं तो आप दरहसल उससे ज़्यादा याद रखते हैं जितना आप अपने लिए पढ़ते समय नहीं रख पाते। आपको हार्ट कवर पुस्तकें खरीदी चाहिए या सॉफ्ट कवर पुस्तकें। मेरी सला है कि आप किसी भी तरह की कोई भी ऐसी पुस्तक खरीद ली जो आपकी मदद कर सके। कुछ पुस्तकों का मूल्य 20 से 30 डॉलर होता है। आम आदमे शिकायत करता है कि वो इतनी महंगी पुस्तक खरीदने पर खर्श नहीं कर सकता। श्रेष्ट व्यक्ति पहचानता है कि उस पुस्तक में दी गई जानकारी से कड़ी महनत के एक-दो साल बच सकते हैं। अपना विशय सीखने में किसी लेखा को 10 या 20 साल लग सकते हैं। फिर पुस्तक लिखने में उसे 2-3 साल लग जाते हैं। फिर पुस्तक प्रकाशित कराने में एक-दो साल लग जाते हैं। आप चंद डॉलर में एक पुस्तक खरीद कर अपने शेत्र के सबसे चतुर लोगों में से एक की 20-25 साल की महनत के परिणाम पा सकते हैं। खुद को अच्छे पुस्तकों से भरे शेल्फ दे और अपनी पुस्तकों को विशे के हिसाब से श्रेणी बद करें। एक खंड बिक्री का हो तो दूसरा प्रबंधन का। परिवार और परवरिश पर एक खंड रखें। व्यक्तिगत प्रेणा और सफलता पर एक खंड रखें। यदि आपको उपन्यास पसंद हैं तो उपन्यासों का एक खंड रखें और फिर इतिहास का। अपने खंडों को वर्ण माला के क्रम में जमा लें या तो पुस्तक के शीरशक से या फिर देखक के नाम से इसे बहुत ज़्यादा आपचारिक या तंतरात्मक बनाने की जवरत नहीं है आपका काम अपनी लाइब्रेरी इस तरह से बनाना है ताकि आपको पता हो कि हर पुस्तक कहां रखी है आपको ये जानने के जरूरत है कि आपके पास कोई पुस्तक है या नहीं है और आपको ये जानने की जरूरत है कि जरूरत पढ़ने पर जानकारी कहां मिलेगी एक बार जब आप पुस्तक खरीद लें, तो पढ़ते समय हर मुख्य बिंदू को रिखांकित कर लें अगर आप कोई पुस्तक दुबारा पढ़ते हैं, तो अलग रंग के पैम से उन बिंदू को रिखांकित करें, जिने आप पहली बार में चूग गए थे अपने खुद की लाइब्रेरी बनाकर आप आजीवन विध्यारती बन सकते हैं आप अपने हर दिन का एक हिस्सा, पढ़ने, अध्यन करने और सीखने के प्रति समर्पित कर सकते हैं आप टैलिविजन देखना छोड़कर अपने समय का निवेश, अपने मस्तिश्क और अपने भविश्य में कर सकते हैं आपको अपने शेत्र की जानकारी अध्यतन करने के लिए ही हर दिन एक दू घंटे पढ़ने के जुरुवत होती है आपको अखबार, पत्रे काई, निउसलेटर, पत्राचार और अन्यसामगरी पढ़ने के जुरुवत होती है लेकिन इस प्रकार के पढ़ने से आप सिर्फ अध्यतन रहते हैं यदि आप आगे निकलना चाहते हैं तो आपको इससे ज़्यादा पढ़ना चाहिए आपको वर्तमान के साथ अध्यतन रहते समय भविश्य में निवेश करना चाहिए आपको ऐसी पुस्तके और लेक पढ़ने चाहिए जो आपको नए विचार और जानकारी दें जो आपके पास पहले नहीं थे आपको वो सामगरे नहीं पढ़नी चाहिए जिससे आप पहले से जानते हैं आजीवन पाठक बनना आपके भविश्य की कुन्जी है आप पढ़ने में धारा प्रवाह और कुशल बन सकते हैं जिस तरह अभ्यास और लगन से आप अपने शब्द भंडार का विस्तार कर सकते हैं भविश्य, सिर्फ, सक्षम लोगों का है जो लोग जादा जानते हैं वे हमेशा कम जानने वालों से जीट जाएंगे शरिश्य व्यक्ति की सची निशानी ये है कि वो आम आदमी से बहतर शिक्षित और ज़्यादा ज्यानी होता है आप जितना ज़्यादा पढ़ते हैं आप उतनी ही ज़्यादा बहतर बनते जाते हैं आप जितना ज़्यादा सीखते हैं सीखना आपके लिए उतना ही ज़्यादा आसान होता जाता है आप अपने मस्तिश्क को इतनी ज़्यादा चुनौती देते हैं और अपनी बुद्धिमता का लाब लेते हैं आप उतनी ही ज़्यादा चतरू बनते हैं सभी पाठक लीडर नहीं होते हैं लेकिन सभी लीडर पाठक होते हैं पढ़ना दिमाग के लिए वैसा ही है जैसे व्यायाम शरीर के लिए अगर आप अपने शेत्र के शिखर पर पहुँचना चाते हैं तो आज ही अपनी व्यक्तिकत लाइब देगी बनाना शुरू कर दें खुद को जीवन भर पढ़ने के लिए समर्पित करें ज्ञान के साथ और उस ज्ञान पर अमल करने पर मिलने वाली युगिताओं के साथ इस बात की कोई सीमा नहीं है कि आप कितनी दूर तक आगे जा सकते हैं अध्याइबारा कभी हार ना माने आप जीवन में संभवत है जिस सबसे बड़ी चिनोती का सावना करते हैं वो है डर पर विजय पाना और साहस का विकास करना विंस्टन चर्चिल ने एक बार लिखा था साहस को सभी गुणों में प्रमुक कहा गया है ये सही है क्योंकि बाकी सभी गुण इस पर निर्भड होते हैं डर मानव जाती का सबसे बड़ा शत्रू है और हमेशा से रहा है Franklin D. Roosevelt ने कहा था एक मात्र चीज जिससे हमें डरना चाहिए वो है डर वे दरसल ये कह रहे थे कि हम जिससे डरते हैं उस चीज के बजाए हमारे डर की भावना ही चिंता, तनाव और दुख का कारण है जब आप साहस और अटल आत्म विश्वास की आदट डाल लेते हैं तो आपके सामने संभावनाओं का एक बिलकुल नया संसार खुल जाता है जरा कल्पना करें यदि आपको पूरे संसार में किसी चीज से डर नहीं लगता तो आप क्या सपना देखने, बनने या करने की हिम्मत करते सौभाग्य से साहस की आदट भी दोहराव के जरिये ठीक उसी तरह सीखी जा सकती है जिस तरह कोई दूसरी आदत हमें लगातार अपने डरों का सामना करने और उनसे उबरने की जरूरत है ताकि हम उस तरह का साहस उत्पन कर सके जो हमें बिना डरे जीवन के अवश्यम भावी उतार चड़ावों से निपटने में सक्षम बनाए सिंडिकेटेड तंब लेखिका एन लेंडर्स ने लिखा था यदि मुझे मानवता को एक ऐसे सलाह देने को कहा जाए जिसे मैं सबसे उपयोगी सलाह मानती हूँ तो वो ये होगी उमीद करें कि मुश्किल जीवन का अवश्यम भावी हिस्सा है और इसके आने पर अपना सिर उपर रखे इससे सीधे निगाह मिलाएं और कहीं मैं तुमसे ज़्यादा बड़ा बनूंगा तुम मुझे नहीं हरा सकती इस तरह का नजरिया ही विजय की ओर ले जाता है डर से उबरने और साहज को विक्सित करने का शुरुवाती बिंदू सबसे पहले डर उत्पन करने वाले सभी घटकों का अवलोकन करना है जादतर डरों का मूल स्रोथ बच्पन की परवरिश है जिसकी जड में आम तोर पर विनाशकारी आलोचना पाई जाती है इससे हमें दो तरह के डर आ जाती है पहला है असफलता का डर जिसकी वजह से हम सोचते हैं मैं नहीं कर सकता मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता और दूसरा अस्विक्रिती का डर जिसकी वजह से हम सोचते हैं मुझे करना पड़ेगा, मुझे करना पड़ेगा और मुझे करना ही पड़ेगा। जब हम में ये डर होते हैं, तो हम अपना पैसा या अपना समय या किसी संबंध में अपने भावनात्मक निवेश को गवाने की आशंका से चिंतित हो जाती हैं। हम दूसरों की राय और संभावित आलोचना के प्रती अति सम्वेदन शील बन जाती हैं। कई बार तो इस बिंदू तक कि हम किसी ऐसे चीज को करने से घबराती हैं, जिसे कोई दूसरा नापसंद करता हो। हमारे डर हमें पंगु बना सकती हैं। वे हमें अपने सपनों और लक्षियों की दिशा में स्रिजनात्मक कार्य करने से पीछे रोक सकते हैं। जब हम डर के शिकंजे में होते हैं, तो हम जिजकते और विलंब करते हैं। हम अनिरनायक बन जाते हैं, हम टालमटोल करते हैं, हम बहाने बनाते हैं और पीछे रुके रहने के कारण खुचते हैं, हम कुंठित महसूस करते हैं, हम दो तरफा बंधन में अटक जाते हैं. मुझे करना पड़ेगा लेकिन मैं नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकता लेकिन मुझे करना पड़ेगा. डर का कारण अज्ञानता भी होती है. जब हमारे पास सीमि जानकारे होती हैं, तो हमारी शंकाएं हम पर हावी हो जाती हैं. हम अपने कारियों के परिणाम को लेकर तनाव पूर्म और असुरक्षित बन जाते हैं अज्ञानता की वजह से हम परिवर्तन से डरते हैं अज्ञात से डरते हैं और किसी नई या अलग चीज को आजमाने से बचते हैं लेकिन इसका उल्टा भी सच है किसी खास विशे के बारे में ज्यादा और बहतर जानकारी इखटी करने का काम ही उस छेतर में हमारे साहस और आत्म विश्वास को बढ़ा देता है आप इसे अपने जीवन के उन हिस्सों में देख सकते हैं जहां आपके मन में जरा भी डर नहीं था क्योंकि आप जानते थे कि आप क्या कर रहे थे दर में योगदान देने वाले दो अन्य घटक हैं बेमारी और ठकान जब आप ठके मांदे या बिमार होते हैं या जब आपके शारिरिक इस्थिदि ठीक नहीं होती है तो आप डर और शंका के प्रती ज्यादा प्रवृत होते हैं जो स्वस्त और उर्जा से भरपूर होने पर महसूस नहीं होता एक बार जब आप उन मुख्य घटकों को पहचान लेते हैं जिनके वज़े से आपको डर लगता है तो अगला कदम ये है कि आप अपने डरों को परिभाशित करे और उनका विशलेशन करे कोरे कागज के सबसे उपर ये प्रशन लिखें मुझे किस चीज से डर लगता है याद रखें सब भी बुद्धिमान लोग किसी न किसी चीज से डरते हैं अपने तथा अपने परिजनों के शारिरिक, भावनात्मक और वित्य बचाओं की चंता होना सामान्य और स्वभाविक है साहसी व्यक्ति वो नहीं है जिसे कभी डर नहीं लगता जैसा मार्क ट्वेन ने कहा था साहस डर का प्रतिरोध है डर पर महारत है डर के अनुपस्थिती नहीं है प्रश्ण ये नहीं है कि आपको डर लगता है या नहीं लगता हम सभी को डर लगता है एक मातर प्रश्ण है आप डर से कैसे निपटते हैं साहसी व्यक्ति वो होता है जो डर के बावजूद आगे बढ़ता है यहां एक महतवपून बिंदू है जब आप अपने डर का सामना करते हैं और अपने डर के स्रोत या कारण की ओर बढ़ते हैं तो आपके डर घट जाते हैं और आपका आत्मगौरव और आत्मविश्वास बढ़ जाता है जैसा इमर्सन ने लिखा था वो चीज कर दें जिससे आपको डर लगता है और डर की मृत्यू तै है इसका विपरित भी सच है आप जिस चीज से डरते हैं जब आप उससे कतराते हैं तो आपके डर बढ़ने लगते हैं और किसी बिंदू पर वे आपके जीवन को नियंतरत करने लगते हैं जब आपके डर बढ़ते हैं तो आपका आत्म गौरव, आत्म विश्वास और आत्म सम्मान उसी अनुसार घट जाता है छोटी बड़ी हर चीज लिखकर अपने डरों की सूची बनाएं जिनकी वज़े से आपको डर, तनाव ये चिंता होती है अपने कामकाजी या निजे जीवन के उन हिस्सों के बारे में सोचें जहां आपके डरों ने आपको पीछे रोक रखा है या आपको किसी नौकरी या सम्मंध में रुकने के लिए मजबूर किया हो सकता है जहां आप खुश नहीं है जाहिर है सबसे आम डर है असफलता का डर और अस्विक्रिती का डर कुछ लोग असफलता के डर से संचालित होते हैं ये अपनी गलतियों को तर्क संगत साबित करने या छुपाने में अपनी बहुत सारी उर्जा खर्च कर देते हैं बाकी लोग अस्विक्विती के डर से घबराते हैं वे दूसरों को कैसे नजर आते हैं इस बारे में वे इतने ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं कि उनमें स्वतंत्र कार्य करने की जराब योगिता नहीं होती जब तक उन्हें पूरा यकीन नहों कि कोई दूसरा अनुमोधन करेगा, तब तक वे कोई निर्णय नहीं ले सकते। एक बार जब आप अपने डरों की सूची बना लें, जो आपके सूचनी और विवहार के तरीकों को प्रभावित कर रही हैं, तो इसके बाद महत्व के कर्ण में उन्हें जमा लें। आपके हिसाब से आपके विवहार पर किस डर का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है? किस डर ने आपको सबसे ज़्यादा पीछे रोक कर रखा है? कौन सा डर दूसरे स्थान पर आएगा? आपका तीसरा सबसे बड़ा डर कौन सा होगा? अपने सबसे बड़े डर के संदर्ब में इन तीन सवालों के जवाब लिखें पहला, ये डर जीवन में मुझे कैसे पीछे रखे हुए है दूसरा, ये डर कैसे मेरी मदद करता है या इसने अतीत में मेरी कैसे मदद की है तीसरा, इस डर को मिटाने से मुझे क्या लाब होगा आप साहस और आत्म विश्वास की जिन आदतों को विक्सित करना चाहते हैं उनके अनुरूप कारे करके आप साहस बढ़ाने और डर मिटाने के प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं आप जिस दी चीज का बार-बार अभ्यास करते हैं वो अंततह एक नई आदत बन जाती है सांसारिक सफलता के लिए पहला और शायद सबसे महतुपून प्रकार का साहस होता है शुरू करने, नाओ खेने, विश्वास के साथ अपने लक्षे की दिशा में कदम रखने का साहस ये किसी नई या अलग चीज को आजमाने और अपने आराम देह दाएरे से बाहर निकलने का साहस है जब सफलता की कोई गारंटी ना हो प्रोफेसर रॉबर्ट, रॉन स्टेड ने बारा साल तक वैपसन कॉलेज में उद्यमिता विश्य पढ़ाया था उन्होंने अपने विध्यार्थियों का एक अध्यन करके पता लगाया कि पढ़ाय खतम करने के बाद उन्होंने जीवन में कैसा प्रदर्शन किया था उन्हें हैरानी हुई कि उनके दस प्रतिशत से कम सनातकों ने व्यवसायस शुरू किये थे और सफल हुए थे बाके विध्यार्थी दूसरी कंपनियों में नौकरी कर रहे थे और किसी दिन उद्य में बनने के सपने देख रहे थे कौन सी चीज इन दोनों सम्मूहों में फर्क का कारण थी उन्हें केवल एक ही गुण मिला जो सभी सफल उद्यमियों में समान था इंतजार करने के बजाए अपना विवसाय सचमु शुरू करने की प्रबल इच्छा रॉन स्टेड ने इसे गलियारा सिध्धान कहा उन्होंने पाया कि जब ये व्यक्ति अपने नए विवसाय में आगे बढ़े जैसे गलियारे में आगे बढ़ती हैं तो अवसर के द्वार उनके लिए खोल दिये गए जो आगे बढ़े बिना नजर नहीं आ रहे थे पता चला कि उनके उद्यमिता पाठ्ठक्रम के जिन सनातकों ने अपने सीखी हुई चीजों के साथ कुछ नहीं किया था वे शुरू करने से पहले परिस्तियों के बिलकुल सही होने का इंतजार कर रहे थे वे अनिश्चित्ता के गलियारे में नहीं चलना चाहते थे जब तक कि उन्हें सफल होने की पक्की गारंटे ना दे दी जाए जो आज तक कभी नहीं हुआ है भविश्य सुरक्षा खोजने वालों का नहीं है ये तो जोखिम लेने वालों का है जीवन इस माइने में उल्टा चलता है कि आप जितनी जादा सुरक्षा चाहते हैं आपको ये उतनी ही कम मिलती है लेकिन आप अवसरों को जितना जादा चाहते हैं ये उतना ही संभव है कि आप वो सुरक्षा हासल कर ले जिसे आप चाहते हैं। जब भे आप डर या चिंता महसूस करें और आपको अपना साहत बढ़ाने के जरुद हो तो अपना ध्यान अपने लक्षियों की ओर मोड लें। कल्पना करें कि आपके लक्षे वास्त विकताई हैं। कल्पना करें कि आप पहले ही वैसे व्यक्ति बन चुके हैं जो आप बनना चाते हैं और उस जिवन का अनंद ले रही हैं जिसे आप जिना चाते हैं। आपका चीतन मन एक समय में जिर्फ एक ही विचार कायम रख सकता है। इच्छा का विचार या डर का विचार। जब आप अपने लक्षों के बारे में सोचने और लगतार बात करने के लिए खुद को अनुशाशत करते हैं तो आपके डर खतम हो जाते हैं। जब आप इस बात पर ध्यान केंदरत करते हैं कि आप अपने लक्षों को कैसे हासल कर सकते हैं तो आपका आत्म विश्वास और साहस बढ़ जाता है। आप अपनी भावनाओं और अपने भविश्य पर पूरा नियंतरन ले लेते हैं। एक आगरता का नियम कहता है कि आप जिस पर भी ध्यान केंदरत करते हैं वो आपके जीवन में बढ़ता है। आप अपने लक्षों पर जितना ज्यादा ध्यान केंदरत करते हैं आप उतनी ही ज्यादा लक्षय हासल करेंगे। डर पर विजय और साहस का विकास, सुखद, सफल जीवन की अनिवारे शर्ते हैं। जब आप साहस की आदत विक्सित करने के लिए खुद को समर्पित करते हैं, तो अंततह आप उस बिंदू तक पहुँच जाएंगे जहां आपके डरों का आप पर कोई नियंतरन नहीं रह जाता है। वे अब आपके निर्णय लेने में मुख्य भूमिका नहीं निभाते हैं। आप बड़े, चुनोती पून, रुमांचक लक्षय तै करेंगे और आपको ये विश्वास होगा कि आप उन्हीं हासल कर सकते हैं। आप शान्ती और आत्मों विश्वास के साथ हर इस्तिती का सामना करने में समर्थ होंगे। आप ऐसे बन जाएंगे इसे कोई बाधा नहीं रोख सकती। अगर आप हमारे समाज में सबसे सफल इस्तरी पुर्शों में से किसी एक के साथ बैठ सकें और उससे सफलता केवे सारे सबक सीख सकें, जिसे सीखने में उसे पूरा जीवन लगा था, तो क्या होगा। क्या आपको लगता है कि इससे आपको जादा सफल बनने में मदद मिलेगी? यहाँ एक और सवाल है, क्या होगा अगर आप अब तक संसार में हुए सौ सबसे सफल इस्तरी पुर्शों के साथ बैठ सकें, और उन से उनके नियम, उनके सबक और उनके सफलता के रहसे सीख सकें, क्या इससे आपको अपने जीवन में जादा सफल बनने में मदद मिलेगी? क्या हो अगर आप समय के साथ एक हजार से जादा बेहत सफल इस्तरी पुर्शों के साथ बैठ सकें, दो हजार या तीन हजार बेहत सफल इस्तरी पुर्शों के साथ? आप शायद जवाब देंगे कि इन इस्तरी पुर्षों के साथ समय बिताने का अफसर पाना बड़े सौभागय की बात होगी उन्होंने अपने लक्षे हासल करने के लिए जो सीखा है उसे सीखने से आपको बहुत मदद मिलेगी बहर हाल सच तो ये है कि ये सारी सलाह और जानकारी आपका जरा भी भला नहीं कर पाएगी जब तक आप अपने सीखी हुई बातों पर निश्चत कर्म नहीं करते हैं यदि सफलता के बारे में सीखने से ही आपके जीवन में महान चीज़े आ सकती तो आपके सफलता की गारंटी थी आत्मा अनुसाशन ही कुंजी है आत्मा अनुसाशन सफलता का सबसे महतपून गुण है आत्म अनुसाशन का मतलब ये है कि आपकी चारितरिक शक्ति और इच्छा शक्ती के अधार पर आपके भीतर ये योगिता है वो करने की जो आपको करना चाहिए जब भी आपको उसे करना चाहिए चाहे आपका मन हो या ना हो चरित्र किसी संकल्प पर तब अमल करने की योगिता है जब वो उत्साह जा चुका हो जिससे संकल्प लिया गया था आद्म अनुशाशन का संबंद सीखी बातों से नहीं होता इसका संबंद तो इस बात से होता है कि आप बार-बार कीमत चुकाने के लिए खुद को समर्पित और अनुशाशत कर सकते हैं या नहीं जब तक कि आप अपने लक्ष तक नहीं पहुँच जाते आत्म अनुशाशन आपकी यात्रा की हर अवस्था के लिए आवशक है सबसे पहले तो आपको अपने लक्ष तै करने के आत्म अनुशाशन की जरूरत है फिर आपको उन तक पहुँचने की योजनाय बनाने के आत्म अनुशाशन की जरूरत है आपको नई जानकारे के साथ अपनी योजनाओं को लगातार बदलने और उन्नत करने के आत्म अनुसाशन की जरूरत है आपको हर दिन योजनाओं बनाने, अपने समय के उपयोग के प्रात्मिक्ताइं तै करने और किसी भी समय की जा सकने वाली सबसे महतपून चीज़ पर ध्यान के इंद्रत करने के आत्म अनुसाशन की जरूरत है आपको हर दिन खुद में निवेश करने, निजी और पेशेवर रूप से विकास करने, आवशक चीज़ें सीखने के आत्म अनुसाशन की जरूरत है ताकि आप वे लक्षे हासल कर लें जो आपके लिए संभव है आपको संतुष्टी में विलंब करने, पैसे बचाने और निवेश करने के आत्म अनुसाशन की जरूरत है ताकि आप अपने कामकाजे जीवन में विद्यस्वतंतरता हासल कर सकें आपको अपने लक्षियों और सपनों पर अपने विचार के इंद्रत रखने के आत्म विश्वास की जरूरत है और उन्हें अपने शंकाओं वा डरों से दूर रखने के आत्म अनुसाशन की भी जरूरत है विपत्यों वा समस्याओं के सामने आने पर आपको कुरोधित या कुंठित होने के बजाए सकरात्मक बस रजनात्मक तरीके से प्रतिक्रिया करने के आत्म अनुशाशन की जरूरत है लगन सक्रिय आत्म अनुशाशन है शायद आत्म अनुशाशन का सबसे महान प्रदर्शन तब होता है जब आप मुश्कल परिस्थतियों में भी लगन से जुटे रहते हैं लगन सक्रिय आत्म अनुशाशन है लगन मानव चरित्र की महान को सौटी है आपकी लगन वास्तव में खुद में और सफल होने की योगिता में आपके विश्वास का सच्चा पैमाना है जब भी आप विपत्ती और निराशा के बावजूद लगन से काम करते रहते हैं तो आप लगन की आदट डाल लेते हैं आप अपने चरित्र और व्यक्तित्वों में गर्व, शक्ति और आत्म गौरव का निर्मान कर लेते हैं आप ज़्यादा शक्तिशाली और ज़्यादा संकल पुवान बन जाते हैं लगन के जर्ये आप अपने आत्मा अनुशाशन को बढ़ा लेती हैं, आप अपने भीतर सफलता के लोह गुण को विक्सित कर लेती हैं, जो आपको आगे की ओर और जीवन की हर बाधा के पार ले जाएगा. पूरे इतिहास में इस्तरी पुर्षों की महान उपलब्धियों का इतिहास लगन की विजय का इतिहास हैं, हर महान इस्तरी पुरुष को सफलता और उपलब्धी के शिकर तक पहुँशने से पहले जबरदस्त मुश्किलों और विपत्यों का सामना करना पड़ा था, उनके अ से महान, कूट नितिग्य या राजनैक मानते हैं। वे जीवन भर अपने साहत और लगन के लिए मश्हूर और सम्मानित थे। द्वित्य विश्वयुद के सबसे स्याह घंटों में जब जर्मिनी के वायू सेना ब्रिटेन पर बंबारी कर रही थी, तब इंग्लैंड नाजी आकरमन के खिलाफ अकेला खड़ा था। चर्चिल के संकल्प और उदेशे के लगन शीलता ने पूरे देश को प्रेवित कर दिया, कि वो जूशता रहे, हाला कि बहुत से लोगों को लग रहा था, कि इंग्लैंड के हार तै थी। जॉन F. कैनेडी ने कहा, चर्चिल ने अं 1940 को दिया गया। ये चर्चिल का राष्ट के नाम संदेश था, जिसका अंत इन शब्दों के साथ हुआ। हम खेतों में लड़ेंगे, हम मैदानों और सडकों पर लड़ेंगे, हम पहाडियों में लड़ेंगे, हम कभी समर्पन नहीं करेंगे। अपने जीवन के बाद के वर्षों में चर्चल ने अपने पुराने प्रारंबिक स्कूल की एक क्लास को सम्भोधित किया लोगों ने उनसे कहा था कि वे वहां के युवा चात्रों को अपने जीवन की महान सफलता का रहस्य बताएं वे सभा के सामने जाकर खड़े हुए, अपनी कुर्सी पर जुके, थोड़ा कापे और फिर बुलंद अवाज में बोले मैं अपने जीवन के सबकों का सार नौ शवदों में बता सकता हूँ कभी हार मत मानो, कभी, कभी हार मत मानो जैसा चर्चल ने पाया और जैसा आप भी पाएंगे, जब आप अपनी महान सफलता की ओर उपर और आगे की तरफ बढ़ेंगे तो लगन का गुण इस बात की गारंटी दे देता है कि आप अंत्तह जीच जाएंगे राष्टपती कैलविन कूलिस जन्ता के सामने बोलने के इतने अनिच्छुप थे कि उन्हें खामोश कैल का उपनाम दे दिया गया था लेकिन इस विशे पर उनके सरल, लेकिन यादगार शब्दों के लिए वे इतिहास में याद किये जाएंगे उन्होंने लिखा था, संसार में कोई भी चीज लगन की जगय नहीं ले सकती योग्यता नहीं, योग्य असफल लोगों से जादा आम कुछ नहीं है प्रतिभा भी नहीं, अब पुरस्कृत प्रतिभा लगभक एक क्युवंदती है शिक्षा नहीं, संसार शिक्षत आवाराओं से भरा पड़ा है केवल लगन और संकल्प ही सर्व शक्ति मान है लगन सफलता की कसोटी है ऐसा लगता है कि सफल विवसाईयों और उधम्यों में अदब्य इच्छा शक्ति और अटल लगन होती है जो भी व्यक्ति किसी विछेतर में भारी सफल होता है उसे जवर्दस्त विपत्ती से उबरना होता है अकसर कई वर्षों तक इसके बाद ही वो अंतदह जीत पाता है 1895 में अमेरिका बहुत बुरी मंदी के शिकंजे में था पूरे देश में कंपनिया डूब रही थी और हजारों लोगों की छटनी की जा रही थी मिडवेस्ट में रहने वाले एक विवसाई ने इस मंदी में अपना होटल गवा दिया अब उनके पास बहुत कम पैसे और धेर सारा समय था उन्होंने देश की मौजूदा मुश्किलों के बावजूद दूसरों को लगन और डटे रहने की प्रेणा देने के लिए एक पुस्तक लिखने का निर्ने लिया उनका नाम था औरिसन स्वैट माडन उन्होंने एक अस्तबल के उपर एक कमरा लिया और पूरे एक साल तक दिन रात महनत करके एक पुस्तक लिखी जिसका शीर्शक था Pushing to the Front इस पुस्तक में बहुतेरे इस्त्री पुर्षों की कहानिया बताई गई थी जिन्होंने बार-बार लगन का इम्तिहान दिया तब कहीं जाकर वे अंततह सफल हो पाए आखिरकार काम पूरा हो गया शाम को उन्होंने आखिरी पेज खतम किया और धकान वभूक की वजह से डिनर लेने के लिए सड़क पार एक छोटे कैफे में गए जब वे वहाँ बैट कर खाना खा रहे थे तो अस्तबल में आग लग गई जब तक वे लोटे तब तक उनकी आट सो पेज से जादा की पांडोलिपी जलकर राख हो चुकी थी पहले तो वे निराश और हताशा की भावनाओं से अभिभूत हो गए लेकिन फिर उन्हें एहसास हुआ कि उनकी पूरी पुस्तक का सार ये था कि विपत्ति आने पर लगन का परीचर देना चाहिए उनकी आंतरिक शक्तियों का दोहन करते हुए वे दुबारा काम में जुट गए और अपनी पूरी पुस्तक दुबारा लिखने में एक और साल लगाया उन्होंने हार नहीं मानी जब पुस्तक पूरी हो गई तो वे इसे लेकर कई प्रकाशकों के पास गए लेकिन मंदी अब भी अपने तीसरे साल में थी इसलिए प्रेरख पुस्तक छापने में किसी भी प्रकाशक नी रुची नहीं ली उन्होंने अस्विकृती को शांती से स्विकार किया और बहतर समय का इंतजार करने का निर्ने लिया वे शिकागों जाकर रहने लगे और उन्होंने दूसरी नौकरी कर ली एक दिन उन्होंने अपने मित्र के सामने अपनी पुस्तक का जिक्र किया जिसकी एक प्रकाशक से पहचान थी पांडू लिपी पढ़कर प्रकाशक बहुत रोमान्चित हो गया उसे महसूस हुआ कि ये पुस्तक ठीक वैसी ही है जैसी लोगों को किसी मंदी के बीच में ये किसी दूसरे समय पढ़नी चाहिए बाद में पुशिंग टू दि फ्रंट प्रकाशत हुई और देश भर में शानदार बेस्ट सेलर बनी ये हजारों लोगों के लिए प्रेरणा और प्रोथसाहन का स्रोथ बनी कई शीर्स विवसाईयों और नेताओं ने कहा कि Pushing to the Front ही वो पुस्तक थी जिसने अमेरिका को 20. सदी में पहँचाया इसका पूरे देश में निर्ने लेने वालों के मस्तिशक पर जबर्दस्त प्रभाव पढ़ा और ये स्वाव विकास पुस्तकों के इतिहास की सबसे महान पुस्तक बन गई Henry Ford, Thomas Edison, Harvey Firestone और J.P. Morgan जैसे दिगजों ने इस पुस्तक को पढ़ा और इस पर बातचीत की Orison Swede Marden अपनी पुस्तक में कहते हैं सफलता के लिए दो अनिवारे आवशकताएं हैं पहली है किसी काम से चिपकना और दूसरी है उससे चिपके रहना लगन के गुण का जिक्र करते हुए उन्होंने लिखा था नहीं, उस इनसान के लिए कोई असफलता नहीं है जो अपनी शक्ती जानता है जिसे कभी ये पता ही नहीं होता कि वो हार चुका है संकल्प वान प्रयास के लिए कोई असफलता नहीं है सिर्फ अजय इच्छा शक्ती है उस इनसान के लिए कोई असफलता नहीं है जो गिरने के बाद हर बार उपर उठ जाता है जो रबड की गैन की तरह दुबारा उचल जाता है जो बाकी सभी के हार मानने के बावजूद लगन से जुटा रहता है जो बाकि सब के पीछे मुढने के बावजूद आगे बढ़ता रहता है Confucius का यही आश्या था जब उन्होंने 4000 साल पहले कहा था हमारी सबसे महान कीरती कभी न गिरने में नहीं है बलकि गिरने के बाद हर बार उठने में है विश्व केस शुरुवाती वाक्सिंग चैंपियनों में से एक James J. Corbett ने कहा था आप एक और राउंड लड़कर चैंपियन बनते हैं जब परिस्तियां मुश्किल होती हैं तो आप एक और राउंड लड़ते हैं योगी बेरा ने कहा था ये तब तक खतम नहीं होता जब तक की ये खतम नहीं होता सच्चाई ये है कि जब तक आप जुटे रहते हैं तब तक ये कभी खतम नहीं होता Albert Hubbard ने लिखा था कोई असफलता नहीं है सिवाए इसके की कोशिश करना छोड़ दिया जाए मन के अलावा कहीं कोई हार नहीं है उद्देशे के हमारी खुद की नहित कमजोरी के अलावा कोई भी अवरोद ऐसा नहीं है जिसे सचमुच ना लांगा जा सके विंस लॉंबार्डी ने कहा था एहम बात ये नहीं है कि क्या आपको गिराया जाता है एहम बात तो ये है कि क्या आप दोबारा उपर उठते हैं इन सफल इस्तिर पुर्षों ने अपने अनुभव से सीखा कि कोई भी सार्थक चीज हासल करने में लगन बहुत महतपूर्ण होती है सफल इस्तिर पुर्षों की पहचान, उनके संकल्प, उनके अटल इरादे, मैदान छोड़ने की उनकी अनिच्छा से होती है चाहे परिस्तितियां कितनी भी मुश्किल हो जाएं एक गुण विवसाय में, वित्य संग्रह में और जीवन में सफलता की पूरी गारंटी देता है वो गुण है अदम में इच्छा शक्ती और जुटे रहने की इच्छा चाहे जो हो जाए जब तक कि आप सफल न हो जाएं लगन आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है शायद आपकी सबसे बड़ी संपत्ती किसी दूसरे से ज़्यादा लंबे समय तक तिके रहने की काबिलियत है फॉप्स मेकजीम के संस्थापक, बीसी फॉप्स ने मंदी के सबसे स्याह दिनों में एक बड़ा प्रकाशन खड़ा किया था उन्होंने लिखा है, इतिहास ने दर्शाया है कि सबसे उलेखने विजयताओं को आम तोर पर विजय पाने से पहले दिल तोड़ने वाली बाधाओं से मुकाबला करना पड़ा वे इसलिए जीते क्यूंकि वे अपने पराजय से हताश नहीं हुए जॉन डी रॉकफेलर एक जमाने में संसार के सबसे अमीर स्वा निर्मित इनसान थे उन्होंने लिखा था, मैं नहीं सोचता कि कोई दूसरा गुण किसी भी तरह के सफलता के लिए इतना अनिवार है जितना के लगन का गुण ये लगबग हर चीज को हरा देती है, प्रकति को भी कॉन्रेड हिल्टन ने एक सपने और लुबॉक टेकसास के एक छोटे होटल से शुरुवात की थी और आगे चलकर उन्होंने विश्वो में सबसे सफल होटल कॉर्परेशनों में से एक बनाया उन्होंने कहा था, सफलता कर्म से जुड़ी नजर आती है सफल लोग आगे बढ़ते रहते हैं, वे गलतियां तो करते हैं, लेकिन वे कभी कोशिश या होसला नहीं छोड़ते आविश्कार के इतिहास में सबसे सफल व्यक्ति थॉमस एडिसन बीस्वी सदी के किसी भी अन्य आविश्कारक से जादा प्रियोगों में असफल हुए थे उन्होंने अपने दर्शन का वर्णन इस तरह किया था, जब मैं पूरी तरह निर्णय ले लेता हूं कि कोई परिणाम पाने लायक है, तो मैं उसमें आगे बढ़ जाता हूं और कोशिश के बाद कोशिश करता जाता हूं, जब तक कि ये हो नहीं जाता जिस व्यक्ति के मन में विचार आता है, वो उस बिंदू तक इस पर काम करता है, जहां ये असंभव नजर आने लगता है, और फिर वो हताश हो जाता है ये हताश होने के जगह नहीं है Alexander Graham Bell ने इन शब्दों में लगन का वर्णन किया था ये शक्ति क्या है, ये मैं नहीं बता सकता मैं तो सिर्फ इतना जानता हूं कि ये मौजूद है और ये तभी उपलब्द होती है, जब मनुश्य उस मानसिक अवस्था में होता है जिसमें वो सटीकता से जानता है कि वो क्या चाहता है और तब तक होसला ना छोड़ने के लिए पूरी तरह संकल्पवान होता है जब तक कि ये उसे मिल नहीं जाती डैना कॉर्परेशन को सबसे महान सफलता की कहानियों में से एक बनाने वाले रैनी मैक फर्सन ने अपने दर्शन का सार इन शब्दों में बताया था आप बस लगे रहते हैं मैंने हर वो गलती की जो की जा सकती थी लेकिन मैं बस लगा रहा निराशा अवश्यमभावी है बुद्धिमान लोग अपने सर्वश्रेष्ट हितों में काम करते हैं वे उन समस्याओं और मुश्किलों की संख्या को कम करने के लिए हर संभव चीज़ करते हैं जो उनकी रोज मर्रा की गतिविध्यों में सामने आ सकती हैं लेकिन हमारी सर्वश्रेष्ट कोशिशों के बावजूद हताशाएं और विपत्तियां जीवन के ऐसे सामान्य और स्वभाविक हिस्से हैं जिन से बचना संभव नहीं है कहा गया है कि केवल दो ही चीज़े अवश्यमभावी हैं मौत और टैक्स लेकिन अनुभव साबित करता है कि निराशा भी अवश्यमभावी है चाहे आप खुद को और अपनी गतिविधियों को कितनी भी अच्छी तरह व्यवस्तित कर लें आपको जीवन में असंख्य निराशाओं, विपत्तियों और कष्टों का अनुभव होगा आप अपने लिए जितने उचे और चुनोती पूर्ण लक्षत तै करते हैं आपको उतनी ही जादा निराशाओं और मुश्किलों का अनुभव होगा यही पिरोधा भास है विपत्ति का सामना करने, उससे प्रभावी धंग से निपटने और उससे सीखे बिना विकास करना और पूरी शमता तक विकास करना आपके लिए संभव नहीं है जीवन के जादतर महान सबक आपको उन विपत्तियों और अल्प कालीन पराजियों की बदौलत मिलते हैं जिन से बचने की आपने पूरी कोशिश की है विपत्ति आपके सर्व श्रेष्ट प्रयासों के बावजूद बिना बुलाए, अनपेक्षित और अन्चाही आती है लेकिन विपत्ति के बिना आप उस तरह के इंसान नहीं बन सकते जो उन महान लक्षों को हासल करने में सक्षम है जो आपके लिए संभव है विपत्ति हमारा इम्तिहान लेती है पूरे इतिहास में महान चिंतकों ने इस विरुदा भास पर विचार किया है और वे इस नतीजे पर पहुँचे है कि विपत्ति वो इम्तिहान है जिसमें उतीर होने पर ही आपको कोई सार्थक चीज हासल हो सकती है यूनानी दार्षनिक हैरोडॉट्स ने कहा था विपत्ति किसी इंसान की शक्ति और गुणों को निकाल कर सामने लाती है जो इसकी अनुपस्तिती में सोए पड़े रहते जब आप अपनी सबसे बड़ी चुनौतियों का सामना करते हैं और जब आप उन पर सकरात्मक वस्रजनात्मक तरीके से प्रतिक्रिया करते हैं तो शक्ति, साहस, चरित्र और लगन के बहतरीन गुण आपके अंदर से निकल कर सामने आते हैं हर व्यक्ति रहा के हर कदम पर मुश्किलों का सामना करता है बहुत सफल व्यक्ति और कम सफल व्यक्ति के बीच का फर्क बस ये है कि बहुत सफल व्यक्ति विपत्ति का उपियोग ज्यादा शक्तिशाली बनने के लिए करता है जबकि कम सफल व्यक्ति मुश्किलों और अब्राहम जैलेजनिक के शोध का निशकर्ष था कि निराशा पर आप जिस तरह से प्रतिक्रिया करते हैं, ये इस बात का काफी सटीक सूचक है कि जीवन में आपके सफल होने के कितनी संभावना है. जैलेजनिक का मानना था कि यदि आप निराशा से जादा से जादा सीख कर प्रतिक्रिया करते हैं और फिर इसे अपने पीछे छोड़ कर आगे बढ़ते रहते हैं, तो आपके द्वारा महान लक्ष हासिल करने की बहुत जादा संभावना है. ये तब तक नहीं हो सकता जब आप निराशा को खुद पर हावी होने की अनुमती दे देते हैं. सफलता हमेशा असफलता से एक कदम आगे मिलती हैं. आपके सबसे महान सफलताएं लगबग हमेशा आपके सबसे बड़ी असफलताओं के एक कदम आगे मिलती हैं. जब आपके भीतर की हर चीज आपको कोशिश छोड़ने के लिए कहती है पूरे इतिहास में इस्तरी पुरुष ये पाकर चकित हुए हैं कि उनकी महान सफलताएं सारी निराशा और सारे विपरित प्रमाणों के बावजूद जुटे रहने के पल स्वरूप मिली लगन का ये अंतिम कार्य जिसे अकसर लगन का इम्तिहान कहा जाता है तभी महान उपलब्धियों से पहले आता है H. Ross Parrot जिन्होंने 1000 डॉलर से EDS इंडस्ट्री शुरू की और इसे लगभग 3 अरब डॉलर की संपत्ती में बदला इतिहास के सबसे सफल स्वर निर्मित उध्यमियों में से एक है उन्होंने कहा था जादतर लोग उसी समय छोड़ देते हैं जब सफलता मिलने को होती है वे एक गज की रेखा पर कोशिश छोड़ देते हैं वे मैच के आखरी मिनट में जीतने के गोल पोस्ट से एक फुट दूर कोशिश छोड़ देते हैं हैरोडॉर्ट्स ने भी लिखा था कुछ लोग लक्षे के बेहत करीब पोहँशने पर होंसला छोड़ देते हैं जबकि इसके विपरित बाकी लोग आखरी पल में पहले से ज़ादा जोशीली कोशिश करके जीत हासल करते हैं लगे रहने और जुटे रहने का ये सिद्धान कई महान इस्तरी पोर्षों के जीवन और कामकाज में देखा जा सकता है फ्लॉरिंस स्कोवल शिन ने लिखा था हर महान काम, हर बड़ी उपलब्धी तभी सामने आई है जब सपने को कायम रखा गया और अक्सर बड़ी उपलब्धी के प्रकट होने से पहले असफलता और हताशा नजर आई है निपोलियन हिल ने अपनी विख्यात पुस्तक Think and Grow Rich में लिखा था जब सफलता किसी मनुष्य के जीवन में आती है तो उससे पहले काफी अस्थाई पराजय और शायद थोड़ी असफलता मिलना तैह है जब पराजय किसी व्यक्ति को हरा देती है तो सबसे आसान और सबसे तार के काम होता है छोड़ देना बहु संख्यक लोग यही करते हैं Harriet Beecher Stowe जिन्होंने Battle Him of the Republic लिखी थी ने ये शब्द लिखे हैं तो कभी हार न माने क्यूंकि यही वो जगय और समय है जहां रुक बदलने वाला है आप जो नहीं देख पाते हैं जादतर लोगों को जिसके होने का अंदाजा भी नहीं होता वो खामोश लेकिन अदम में शक्ति है जो आपके निराशा से जूचते समय आपको बचाने के लिए आती है आप जो नहीं देख पाते वो खामोश लेकिन अदम में शक्ती है जादतर लोगों को जिसके होने का अंदाजा भी नहीं होता है जो आपके निराशा से जूजते समय आपको बचाने के लिए आती है Claude M. Bristol ने लिखा था सतत और संकल्प वान प्रयास सारे प्रतिरोध को तोड़ देता है सारी बाधाओं को घटा देता है James, Whitcomb, Riley ने इसे इस तरह लिखा था सबसे अनिवारे घटक है लगन ये संकल्प कि कभी भी अपनी उर्जा या उत्साह को उस हताशा से कमजोर नहीं होने देना है जिसका मिलना तै है हर चीज के बावजूद जुटे रहने सहन करने की शक्ति यही विजेता का गुण है लगन हार माने बिना बार-बार पराजय का सामना करने की योगता है भारे मुश्किलों के सामने लगे रहने की योग्यता है एक अज्यात लेखा की कविता है जो मेरे ख्याल से हर व्यक्ति को पढ़नी चाहिए और याद करनी चाहिए और खुद के सामनी दोहरानी चाहिए जब भी होस्ला छोड़ने या कोशिश करने का प्रलोबन हो जिस रहा पर आप चल रहे हैं जब वो चढ़ाई जैसी दिखें जब पैसे कम हो और कर्ज जादा हो जब आप मुस्कुराना चाहते हो लेकिन आप परिशान हो जब चिंता आपको थोड़ा सता रही हो अगर जरूरी हो तो आराम करो लेकिन कभी हार मत मानो जीवन विचत्र है इसमें गुमाव और मोड है जैसा हम में से हर एक ये बात सीखता है और कई असफल इंसान बाद में समझते हैं कि वे जीद सकते थे बशरते वे जुटे रहें हार न माने भले ही गती धीमी हो आप एक और कोशिश से सफल हो सकते हैं सफलता तो असफलता का ही दूसरा रूप है शंका के बादलों की सुनहरी लकीर है और आप कभी नहीं जान सकते कि आप कितने करीब हैं जब मंजल बहुत दूर दिखती है तो ये पास हो सकती है लेकिन इसलिए संघर्ष में डटे रहें जब मुसीबत सबसे अधिक हो जब परिस्तितियां सबसे बुरी नजर आ रही हो तब आप हार न माने